नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rational World में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि Rational World पे एक हफ्ते के लिए अपलोडिंग वीडियो या स्ट्रीमिंग रोक दी गई थी और तमाम आपने अगर जो पोस्ट पढ़े होंगे तो आपको आइडिया लग गया होगा कि किस तरह से हम लोगों की आवाज़ को रोकने की कोशिश की जा रही है, जो बहुजन वर्ग की आवाज़ है, जिसमें हम अपने प्रश्नों को उठाते हैं, इतिहास के उन तमाम प्रश्नों को उठाते हैं जिसको एक तरफा लिखा गया है, जिसमें कभी बहुजन समाज का इतिहास ही नहीं लिखा गया है। समाज में और भी जो बहुत सारी कुरीतियाँ हैं, अंधविश्वास है, और कॉन्स्टिट्यूशन हमें इस बात की इजाज़त भी देता है कि हम लोग साइंटिफिक temperament की बात करें, क्योंकि एक सुंदर भारत के भविष्य के लिए साइंटिफिक temperament का होना बहुत ज़रूरी है। तो भी आपने देखा कि किस तरह से आचार अशांत जो हैं बिल्कुल अशांत हो गए हैं, जबकि उनका कोई भी हम लोग आ, उनके मटेरियल हम यूज नहीं कर रहे थे और उन्होंने कॉपीराइट स्ट्राइक दी जो कि अगले तीन महीनों तक बनी रहेगी। और चैनल को पूरी तरह से उन्होंने डिलीट करने की भी तैयारी करवा ली थी, लेकिन एक हफ्ते तक तो बैन भी लगा था, पर ये बैन अब हम लोग स्ट्रीमिंग कर सकते हैं। ये बैन एक हफ्ते का हटा है, पर स्ट्राइक तो पड़ी रहेगी। तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि और भी हमारे बैकअप चैनल हैं, अनटोल्ड हिस्ट्री है, जिस पर कल वीडियो पड़ी है। आप लोग जो कम्युनिटी पोस्ट है उस पर उसका लिंक अवेलेबल है, उसको क्लिक करके उससे जुड़ सकते हैं, क्योंकि बैकअप चैनल होना बहुत ज़रूरी है। अगर हम चाहते हैं कि हम लोगों की आवाज़ जो है लगातार पब्लिक तक जाती रहे, लोग जो लेटेस्ट रिसर्च हैं, जो हमारी बातें हैं, जो हमारे महापुरुषों की बातें हैं, जिसको कभी भी मेन स्ट्रीम मीडिया या ये लोग आने नहीं देते हैं बाहर, तो वो चीज़ें जानी चाहिए। तो मैं एक बार फिर कहूँगा कि इस वीडियो को भी आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, क्योंकि बहुत सारी पब्लिक है, उनको पता नहीं होगा कि आज से यहाँ पे स्ट्रीमिंग स्टार्ट हो रही है और आगे से यहाँ पे स्ट्रीम होती रहेंगी। तो इसीलिए जिनको नहीं पता है उनको आप लोग वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके इसकी जानकारी दे सकते हैं। आज हम लोगों ने टॉपिक रखा है कि चमत्कार क्या होता है और चमत्कार से जुड़ी हुई जो बातें हैं उस पर हम लोग आज डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। उससे पहले ये लीगल Disclaimer है, जिसमें हम लोग ये बार बार मैं बताता हूँ कि हम लोगों का जो चैनल का उद्देश्य है या जो प्रेजेंटेशन होती है, स्ट्रीम्स होती हैं, डिबेट होती हैं, इन सब का उद्देश्य जो है साइंटिफिक temperament को इंकरेज करना होता है। तो मैं लिंक यहाँ प्रोवाइड कर रहा हूँ। बहुत सारे मैंने देखा कि कमेंट में बहुत तमाम सारे लोग हैं जो चमत्कार की बातें करते हैं और कहीं ना कहीं चमत्कार जो है वो गॉड के तरफ, ईश्वर के तरफ जो एक काल्पनिक चीज़ है, उसके तरफ उनको जोड़ता है। क्योंकि देखा गया है ऐसे बिल्कुल देखा गया है कि जब भी कोई भी ये बात जब कहेगा कि ईश्वर होता है, गॉड होता है, तो फिर वो अगली बात चमत्कार की करेगा। उसे ऐसा लगता है कि मैं कुछ दुआ करूँगा, कुछ दुआ सलाम करूँगा, कुछ उसको खुश करने के लिए जो इंसानी होता है, एक इंसान होता है जिसकी तारीफ़ करने पर इंसान खुश हो जाता है। जैसे पहले राजा होते थे, चापलूस राजा होते थे, तो भाट उनके अ, उनके लिए तरह-तरह के गाने बनाते थे और राजा बड़ा खुश हो जाता था अपनी प्रशंसा सुन के। तो पब्लिक में ऐसा एक भ्रम है कि जो ईश्वर होता है, जो गॉड होता है, जो अल्लाह होता है, ये तमाम जो चीज़ें हैं ना, ये अपनी प्रशंसा की ख्वाहिश में है। हम और दूसरी एक बात रखी गई है डर की, कि आपको उनसे डर कर ये काम करना पड़ेगा या फिर आप जो है उसकी खुशामद करते रहेंगे। तो ये दो तरीके किए गए हैं और पब्लिक तो ये ऐसा करेगी, लेकिन कब करेगी? तो इसके लिए एक डोप्ड मटेरियल इस्तेमाल किया गया है और वो डोप्ड मटेरियल का नाम है चमत्कार। क्योंकि आप क्यों बिलीव करोगे किसी पे, किसी अननोन चीज़ पे जिसको ना आपने देखा है, ना सुना है, ना जाना है? आप उस पर क्यों बिलीव करने लगे? कब से बिलीव करने लगे? कोई भी अफवाह उड़ा सकता है। तो इसके लिए कुछ लोगों ने चमत्कार शब्द का प्रयोग किया कि ईश्वर जो है ना वो चमत्कार करता है। वो राजा को रंक बना सकता है, रंक को राजा बना सकता है, उसकी खुशामद करोगे तो आपको मनचाही चीज़ें मिल सकती हैं। वो आपको अगर उसकी बात नहीं मानोगे तो आपको वो नरक में ले जाकर, जहन्नुम में ले जाकर गर्म आग में आपको जलाते रहेगा। तो बहुत सारी कहानियाँ बना दी गई हैं और ये सारी चीज़ें कहीं न कहीं एक चमत्कार की तरह हैं। जो चीज़ें आप नॉर्मली देखते हैं, तो वो चीज़ें आप समझ सकते हैं कि प्रैक्टिकली जो चीज़ें नहीं घटती हैं, पर यहाँ चमत्कार के माध्यम से उसको ऐसा दिखाया जाएगा कि ये चीज़ हो गई है। जैसे एग्ज़ाम्पल के लिए कोई ये दावा कर दे कि हनुमान जी जो हैं आकाश में उड़े और उड़कर जाकर सूर्य को खा गए। फिर कोई दूसरा कोई बंदा ये दावा कर दे कि मोहम्मद साहब जो है वो गए और किसी बुराक उराक पर बैठकर गए और आसमान में चले गए। तो ये सारी चीज़ें जो हैं एक चमत्कार की तरह, क्योंकि कभी नहीं देखा गया कि मोहम्मद साहब ने इतनी जंग भी लड़ी और उन्होंने कभी कोई ऐसी बुराक का इस्तेमाल किया हो, उस पर बैठ कर गए हों। ये तो बड़ा आसान होता, आसमान अगर किसी के पास चमत्कारिक शक्ति होती तो आराम से किसी चीज़ पर बैठी है, ऊपर से जाइए और पूरे सेना को आप कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे आज अमेरिका कर रहा है, अमेरिका ज़मीनी लड़ाई कम लड़ता है, उसका जो एयर स्ट्राइक है वो सबसे दमेदार है, वो आसमान से सैटेलाइट से सारी चीज़ें कंट्रोल कर सकता है। तो अगर आपके पास किसी के पास भी पावर थी आसमानी पावर थी, अगर हनुमान जी अगर आसमान में जाकर सूर्य को खा सकते थे या मुहम्मद किसी बुराक पर बैठकर ऊपर जा सकते थे, तो ये तो सबसे अच्छा होता कि उस समय आसमान में जाकर और जो दुश्मन की सेना है उसको कंट्रोल करे ऊपर से। ऊपर से तो आप एक पत्थर भी फेंक दोगे, ऊपर से बड़ा सा कोई चीज़ भी फेंक दोगे, तो नीचे गिरेगा तो वो ग्रेविटी के कारण वो और तेज उसका वेग होगा और बहुत ज़्यादा फोर्स से वो तो मरना ही मरना है नीचे वाला तो। और नीचे वाले की चीज़ ग्रेविटी के अगेंस्ट में ऊपर बहुत ऊपर तक तो आ नहीं पाएंगी, क्योंकि उस समय तो आज की तरह मिसाइल लॉन्चर तो बने नहीं थे। तलवार भाला कितना भी फेंकेगा उतना ऊपर जाएगा, कुछ दूर तक जाएगा, ग्रेविटी का प्रभाव पड़ेगा और नीचे जाएगा। तो ये तो सबसे बड़ा वो था, थिंकिंग थी कि अगर किसी पे ऐसी पावर थी कि वो लोग ऊपर जा सकते थे, तो पूरी दुनिया फतह के लिए तो सबसे बड़ी ये चीज़ थी। अच्छा, ईश्वर अल्लाह भी अगर ऐसा कुछ होता तो उसको अगर अपनी कोई किताब उताब भी प्रचार करानी होती तो उसके पास सबसे अच्छा माध्यम था कि उसके जो मैसेंजर लोग थे, उसके जो अवतार थे, वो आसमान में जाते हैं, किताबें ऐसे आराम से छींट सकते थे या एक ब्रॉडकास्ट कर सकते थे कि भैया देखो हम जो है ईश्वर या वो चीज़ हैं, सुप्रीम पावर हैं या अवतार हैं या मैसेंजर हैं और हमें ही भेजा गया है, दो चार चमत्कार देते हैं, पूरी पब्लिक अपने आंखों से चमत्कार देखती और सब मान लेती। फिर ऐसी क्या खता हो गई कि ऐसा कोई चमत्कार भी पब्लिक को ओपनली नहीं दिखाया गया? और चमत्कार की बातें कौन कर रहा है? तो उनके नाम पर आज जो दुकान खोल के बैठे हैं वो छोटी-छोटी चमत्कार की बात करते हैं। कोई बोलता है कि कोई ग्राहक जाता है किसी बाबा के पास तो वो बिना जाने देखे समझे उसकी बीमारी बता देता है, उसका नाम बता देता है। अब ये चमत्कार हो गया भाई साहब। कोई बोल रहा है कि जो अ, मिट्टी की जो मूर्ति है उसमें हम दूध पिला रहे हैं और दूध पीने लगी वो। आपने देखा होगा उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे में जब गणेश जी को दूध पिलाया गया, अभी कुछ दिन पहले भी दूध पिलाया गया है गाय वगैरह को, मिट्टी की मूर्ति को पिलाई गई है। तो चांद के भी दो टुकड़े करने की बात कर दी गई। और कुछ तो ऐसे बेवकूफ़ बच्चे हैं जो नासा का नाम लेकर ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि देखो उस पर एक लकीर दिखती है ना चांद पे, नासा ने खोज दिया है। तो ये आप देखें कि अगर चमत्कार नाम की कोई चीज़ होती तो सेंट्रल रूप से ऊपर से जो ईश्वर अल्लाह गॉड है एक बार में ब्रॉडकास्ट करके सबको दिखा देता, लेकिन नहीं कर पाया क्योंकि होती ही नहीं है। ये तो उनके नाम पे जो दुकान नीचे खोल खोल के बैठे हैं उनको ये दिखाने की ज़रूरत पड़ रही है ताकि लोग उनकी बात को मान सकें, इसलिए चमत्कार की ज़रूरत है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं लिंक मैंने दे दिया है और जो लोग भी चमत्कार पे इस पर डिबेट करना चाहते हैं, जिनको भी लगता है उनके किसी भी ईश्वर अल्लाह गॉड में पावर है, शक्ति है, तो वो लोग आके अपना पक्ष यहाँ पे रख सकते हैं। उनकी बातें पूरी सुनी जाएगी, देखा जाएगा कि भैया इनके चमत्कार या जो इनकी जो ये आश्चर्यचकित करने वाली जो बातें सुनाते रहते हैं, उन चीज़ों में कितना दम है। अच्छा, यहाँ पे जो है सचिन लाकड़ा जी का सुपर स्टिकर आया है, शुक्रिया आपका। और इसके बाद यहाँ पे नागसेन जी ने जी ने लिखा है जय भीम एस जे सर जी, बहुत शुक्रिया आपका, जय भीम आपको नागसेन जी। चले अब यहाँ पे आए हैं राजेश पटेल जी आए हैं, चले इनसे दो बातें ले लेते हैं। जी राजेश जी, कैसे हैं आप? आपकी माइक म्यूट है।
हेलो।
हाँ जी, बोलिए।
हाँ सर। अ, सर थोड़ा दो मिनट के बाद हमको लीजिएगा तो थोड़ा कुछ काम कर रहे हैं, लीड वगैरह ढूंढ रहे हैं, बाद में बात करते हैं आपसे।
अच्छा जी, ठीक है, ठीक है। आपको इसके बाद आप जब आते हैं तो फिर आपको जोड़ लिया जाएगा। यहाँ पे 982 आए हुए हैं, चलें इनको मैं जोड़ता हूँ, इनसे थोड़ी बातें करते हैं। हाँ जी, 982 बताएं क्या कहना चाहते हैं?
Sir very good evening. आवाज आ रही है सर आपको?
जी, वेरी गुड इवनिंग। हाँ जी, आ रही है, बोलिए।
सर एक अ, मैं अ, मैं सारी आपके बातों को मानता हूँ, जैसे अ, जो भी संस्कृत वगैरह लैंग्वेज है उसका कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस नहीं है, लेकिन जब जातक कथाएं लिखी थी तो किसने लिखी थी ये सर? तो इसका राइटिंग ऑथर कौन है इस स्टोरीज का?
देखें, आपने सुना होगा बचपन में भी गाँव में बहुत सारे ऐसे लोग होते थे जो कथा कहानी सुनाया करते थे।
जी।
तो कहीं न कहीं कुछ कहानियाँ जो है ना पब्लिक बनाती है बच्चों को सुनाने के लिए। हर माँ-बाप जो हैं इतने चतुर चालाक ज़रूर होते हैं जो अपने बच्चे को कुछ ऐसी चीज़ें ज़रूर बताना चाहते हैं कि जिसको सुनकर अ, बच्चा जो है उनके पिता की बात को मान जाए। जैसे पिता चाहते हैं कि रात में बच्चा बाहर ना निकले, बच्ची बाहर ना निकले, तो वो कुछ ऐसी डरावनी सी कहानी सुनाएँगे कि रात में कोई बच्चा निकला और किसी भूत-प्रेत या कोई ऐसा दानव था उसने उसको पकड़ लिया। तो उसी तरह से अगर वो चाहते हैं कि बच्चा बाहर ना निकले तो वो कुछ न कुछ कहानी ऐसी सुनाएँगे या वो उसको चाहते हैं कि मेरा बच्चा पढ़ लिख कर कुछ आगे बढ़े, तो भी वो कुछ ऐसी कहानी प्रेरणादायक सुनाएँगे। तो हमेशा ही कहानियाँ ईजाद होती रहीं, जातक कथाएँ भी इसी तरह से ईजाद की गईं, काफ़ी बाद में ईजाद की गईं। लेकिन जब देखा गया कि भाई बुद्ध का प्रभाव बहुत ज़्यादा है और बुद्ध के नाम पर पब्लिक जो है अ, बिल्कुल आंख मूंद कर बिलीव करने को तैयार है, तो इसीलिए इन जातक कथाओं को बुद्ध से जोड़ने की कोशिश की गई।
कुछ लोगों ने तो उसको ये तक कह दिया कि बुद्ध के पुनर्जन्म की कहानी है, ताकि लोगों में ना ये विश्वसनीयता बन जाए कि अ, बुद्ध से ही रिलेटेड ये कहानियाँ हैं और लोग इसको अ, फ़ॉलो करें, इनसे वो शिक्षा लें। तो जो भी समाज में जो अ, समुदाय होता है, जो समाज को अपनी शिक्षाएँ देता है, वो हमेशा ही देख पब्लिक की भावना को देखता है कि वो अपनी जो चीज़ें बेच रहा है, अपनी चीज़ें जो पब्लिक को दे रहा है, वो कैसे उसकी बात को मान लेंगे। जैसे आज देखें आपकी जब सलमान खान, जब शाहरुख खान ब्रांड एम्बेसडर थे, अब तो उनकी लोकप्रियता घटी है, तो कोई भी कंपनी जो है आसानी से उनका इस्तेमाल कर लेती थी अपना प्रोडक्ट बेचने के लिए। वो दिखा देगी कि देखिए शाहरुख खान भी जो हैं, ये तेल इस्तेमाल करते हैं, ये रिचार्ज करवाते हैं, गोविंदा जो हैं ये इस तेल का अ, प्रचार करते हैं, ये बड़ा ठंडा-ठंडा कूल-कूल होता है। और पब्लिक जो उनकी मूवी देखा करती थी, जो पब्लिक ऑलरेडी उनसे अ, बिलीव करती थी कि हाँ यार गोविंदा बड़ा अच्छा हीरो है, बड़ा अच्छा एक्टिंग करते हैं, तो वो पब्लिक उनसे इन्फ्लुएंस्ड होकर वो उस प्रोडक्ट को लेती थी। तो जातक कथाओं का यही कहानी था। समाज में जो एक मैसेज दिया जाता था, एक जो अ, पब्लिक को मैसेज दिया जा रहा था, और चूँकि बुद्ध तब तक काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय थे, तो उसको बुद्ध के साथ जोड़ दिया गया और बाद में वो त्रिपिटक का हिस्सा भी बन गई। बस ये सी कहानी है। जी, अ, 982। अपने माइक अनम्यूट कर लीजिए।
तो ये बात आपकी बिल्कुल सही है, लेकिन जो स्टोरीज को फिर इंटरकनेक्ट किया है, जैसे एक एक कैरेक्टर बढ़ाया गया है, ये कैसे शुरुआत कैसे हो गई और ये कैरेक्टर किसने किसने ऐड किए हैं, इसके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन है क्या सर?
नहीं, आपका जो प्रश्न था उससे और अभी का जो प्रश्न है, ये दोनों बिल्कुल अलग हो रहे हैं। अभी आपका जो प्रश्न था कि आप जो कहते हैं संस्कृत वगैरह का, उससे और आप अ, जातक कथाओं से कनेक्शन जोड़ रहे थे। अभी आपका प्रश्न थोड़ा अलग हो गया है। मैं जानना चाहता हूँ आपका मूल प्रश्न क्या है? आपने जो शुरू में मूल प्रश्न रखा था, उसमें आप कुछ और अ, च- चाहते हैं क्लियरिफिकेशन?
जी, मैं एग्जांपल देता हूँ। फॉर एग्जांपल जैसे जातक कथा में जो रामायण की जो जातक कथा है उसमें जो कैरेक्टर्स है, राम है, सीता है और लक्ष्मण लखन जैसे आप बोलते हो उसे, तो ये रिलेशनशिप उनका अलग है। लेटर स्टेजेस में जैसे जैसे <clears throat> जैनी रामायण इंट्रोड्यूस हुआ, उसमें रावण कैरेक्टर इंट्रोड्यूस हुआ, फिर अलग अलग कैरेक्टर्स हनुमान इंट्रोड्यूस हो गए। तो ये इसका कार्यकाल कब शुरू हुआ है, मतलब ऐसे जो किसने ये कैरेक्टर्स ऐड किए हैं, इसके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन है क्या?
अच्छा, यहाँ पे मोतीलाल पात्रे जी का सुपर स्टिकर है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और इसके बाद से विजय चौहान जी का भी सुपर स्टिकर आया है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका विजय चौहान जी। जी देखें, अब आपके हम प्रश्न पर आते हैं। आपने कहा कि जातक कथाओं में जो पात्र चुने गए हैं, तो देखें ये दुनिया जो है ना हमेशा प्रोग्रेसिव है, हमेशा किसी न किसी चीज़ का इवोल्यूशन होता है। ये बिल्कुल भी आश्चर्य की बात नहीं है कि एक कहानी को बाद में थोड़ा सा एक्सटेंशन कर दिया जाए, उसको बढ़ा दिया जाए। आप देखें कि स्कूल में जो बच्चे रिसर्च करते हैं या कोई प्रोफेसर अगर रिसर्च कराते हैं, तो बच्चा जो पहला वाला बच्चा होता है वो थोड़ा बहुत उसमें रिसर्च करता है। उसके बाद आने वाले जो बच्चे होते हैं उसी रिसर्च के काम को कुछ लेते हैं और उसमें कुछ फर्दर चीज़ें जोड़ते हैं, ऐड करते हैं और वो रिसर्च आगे बढ़ता है। हमारे पूरे दुनिया में जितनी भी रिसर्च अभी हो रही है सब ऐसे ही हुई है। सबने, किसी ने गैलीलियो के काम को उठाया, किसी ने कोपरनिकस के काम को उठाया, फिर बाद में न्यूटन के काम को उठाया गया, फिर आइंस्टीन को उठाया गया। इसी तरह से चाहे टेस्ला हो या फिर थॉमस अल्वा एडिसन हो, सबके काम को बाद वालों ने उठाते हैं और उस पर वो चीज़ें आगे बढ़ती हैं और आप देख रहे हैं कि हम कैसे धीरे-धीरे आगे बढ़ते गए। तो ये दुनिया जो है ना वो प्रोग्रेसिव है। तो उसी तरह से ये बिल्कुल भी आश्चर्य की बात नहीं है कि अगर किसी कहानी में भी, अगर कोई कहानी है उसमें भी कुछ चीज़ें जोड़कर और उस चीज़ों को बढ़ाया जाए। हमारे सामने एक एग्जाम्पल है भारत। पहले भारत नाम का एक ग्रंथ हुआ करता था, उसके आदि पर्व में भी साफ-साफ ये बात लिखी हुई है कि पहले जो है व्यास नामक एक व्यक्ति जो है 8000 श्लोक लिखता है, फिर श्रुति श्रोवा जो है या ऐसा ही नाम है, उस जो है बढ़ाकर 24,000 श्लोक करता है और फिर बाद के जो है उससे भी बाद में कोई आता है वो तो उसको 96,000 कर देता है। आज की डेट में वो 1 लाख से भी ज़्यादा अवेलेबल है। तो ये चीज़ें हमेशा बढ़ती रही हैं, इसमें कोई सी भी नई बात नहीं है, बिल्कुल भी नई बात नहीं है। एक और एग्जाम्पल देता हूँ मैं, प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देता हूँ। आप स्पाइडरमैन की कहानी पढ़ें। स्पाइडरमैन का जब आपने सन 2002 में पहला पार्ट आया था, फिर उसके बाद से तीन पार्ट आते गए, दो दो तीन तीन साल के अंतराल में आते गए। उन तीन पार्ट की जो कहानियाँ थी, फिर इसके बाद से अमेजिंग स्पाइडरमैन लाया गया, उसके दो पार्ट आए थे, उसमें आप देखेंगे वो कहानी बिल्कुल उससे डिफरेंट हो गई थी, उसी की स्पाइडरमैन की ही, लेकिन अब जो है डायरेक्टर जो है उसमें चेंज कर रहे हैं, मार्वल से ही वो पब्लिश्ड हो रही हैं, लेकिन अब उसका जो है चेंज किया जा रहा है। जहां फर्स्ट पार्ट में जो एक्टर पीटर है, टोबी मैगवायर थे, उनके हाथों से ही जाले निकल रहे थे, जबकि जो अमेजिंग स्पाइडरमैन में जब हीरो ही चेंज होता है तो वहाँ पे अब हाथों से ना निकलकर आर्टिफिशियल एक सर्किट बनाई जाती है जिससे वो जाले निकल रहे थे। और अब अब जो पार्ट आया है फार फ्रॉम होम है, इसमें इसमें फिर से वो चीज़ों को चेंज किया गया है जो पहले पार्ट से बिल्कुल डिफरेंट है। तो मार्वल के ही अंडर में वो कहानी पब्लिश्ड हो रही है, वो स्टोरी चल रही है, लेकिन अब चीज़ों में परिवर्तन कर दिया गया है। तो उसी तरह से जातक कथाएँ जो हैं भारत में जिस तरह से हिस्सा थी और उन कहानियों को ही आगे बढ़ाकर उसमें कुछ जोड़-तोड़ की गई, कहानियों को एक्सटेंड किया गया। यहाँ पे राम जातक कथाओं में सीधे घर वापस आ जाते हैं, सीता उनकी बहन होती है, लेकिन जैन रामायण में वो पति-पत्नी बना दिए जाते हैं। और पति-पत्नी बनाने का भी मुख्य कारण था कि राम जो है रावण से लड़ेगा क्यों? राम जो है रावण से लड़ेगा क्यों? क्योंकि उस समय का जो कल्चर था उसमें कोई स्त्री जो थी उसको दूसरा कोई व्यक्ति अगर भगा ले जाता था और ले जाकर शादी कर लेता था, ऐसी बहुत सी कहानियाँ आप पुराणों में देखेंगे। जैसे कृष्ण जो है, कृष्ण का भाई जो है, नहीं कृष्ण का जो आप कहें कि वो फुआ का बेटा था ना, तो एक तरह से भाई ही हुआ अर्जुन, और उसकी बहन सुभद्रा है। तो अर्जुन जो है सुभद्रा को भगा कर ले जाता है और कृष्ण इस चीज़ को देखता है, बलराम गुस्सा होता है, देखें ये चले गए, ये शायद चले गए, तो वो भगा के ले जाता है, तो कृष्ण उल्टे सपोर्ट करता है अर्जुन का, ठीक है ना। कृष्ण जो है वो अर्जुन का सपोर्ट करता है, अच्छा भगा के ले जा रहे हो, ठीक है, अब ले जाके तुम शादी कर लेना। तो यहाँ पे आप देखें कि बहन को अगर कोई बंदा भगा के ले जा रहा है तो भाई जो है सपोर्ट कर रहा है। तो इसीलिए इस कहानी, इस तरह की कहानियाँ थी कि लड़की को कोई भगा के ले जाता था तो पब्लिक उतनी टेंशन नहीं लेती थी। आप पूरे रामायण महाभारत की कहानियाँ पढ़ेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि उपन्यास उपनिषदों में आपने देखा कि यहाँ पे लड़कियाँ सप्लाई की जाती थी। एक राजा जो है वो एक ऋषि को अपनी कन्या रेखा को अपनी कन्या दे रहा है, पहले तो धन संपत्ति दिया तब भी वो ज्ञान देने को राजी नहीं हुआ, जैसे ही लड़की ऑफर किया तुरंत वो तैयार हो गया ज्ञान देने के लिए। तो लड़कियाँ जो है ऑफर की जाती थी कि भैया इस लड़की को ले लो, ऋषि मुनियों को दे दी जाती थी। उसको कोई वैसे आज की तरह बहुत ज़्यादा इज, इज्जत जो बोल देते हैं ना कि हमारी इज्जत की वस्तु हो गई है, वह उस तरह का नहीं था उन कहानियों के अनुसार। तो इसीलिए बहन को अगर कोई भगा के ले जाता तो राम का बहुत बड़ा ऐसा तुक नहीं बनता कि वो लड़ने जाता रावण से। तो इसीलिए उस कहानी को शायद इन लोगों ने मॉडिफाई करके पत्नी बना दिया और उसके इज्जत से जोड़ा कि ये तुम्हारी पत्नी को ले गया है, अब तुमको जाना पड़ेगा। तो ये चीज़ें हुई होंगी। खैर ये चले गए, ये मुझे लगता है कि धार्मिक व्यक्ति थे और सहन नहीं कर पाए जब थोड़ी सी सच्चाई सामने आ गई तो। लेकिन इसीलिए इन कहानियों का एक्सटेंशन होना कोई बड़ी बात नहीं है। अच्छा, यहाँ पे जो है अर, अरिन शाह जो हैं ये आए हुए हैं, इनका सुपर स्टिक, अच्छा सुपर स्टिकर आया हुआ है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका अरिन शाह जी। और इसके बाद से जो है वी एल हरि नायडू जो हैं, इनका ये लिख रहे हैं, the strength of spider thread is much than the strength of steel, the elasticity of spider web is higher than steel. हाँ हरि नायडू जी, बिल्कुल, जब हम काल्पनिकता की बात करते हैं तो हम कुछ भी कर सकते हैं। काल्पनिकताओं में तो लोगों ने चमत्कार बना रखा है। खैर मैं चाहता हूँ कि किसी को चमत्कार वाले जो बंदे हों वो लोग आएँ, थोड़ा-सा बात करें, जो टॉपिक है उस पे आकर थोड़ी चर्चाएँ करें। नेचुरल वर्ल्ड जो हैं ये लिखते हैं, सर आपको सभी साथियों को जय भीम नमो बुद्धाय। जी बहुत शुक्रिया आपका, जय भीम नमो बुद्धाय आपको। अच्छा देखें अब कौन आए हुए हैं यहाँ पे। ये भारतवंशी आए हुए हैं, चलें इनसे दो बातें ले लेते हैं। हाँ जी भारतवंशी, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
जय भीम सर।
हाँ जी, जय भीम। बोलिए।
चमत्कार पे मैं आपको एक छोटी सी मेरी रियल स्टोरी बना बताना चाहता हूँ। हम दो भाई थे।
जी।
उस वक्त मेरी उम्र यही ग्यारह बारह साल की थी।
ओके।
मेरा भाई थोड़ा भावुक हो जाऊँगा थोड़ी सॉरी वैसे। तो उस वक्त पाँच साल का था मेरा भाई करीब। तो वो किडनैप हो जाता है।
हुँ, हुँ।
तो उसको मेरे पिताजी ढूंढ के तो ले आते हैं, लेकिन जहाँ से उसको किडनैप किया जाता है वो डर जाता है।
ओके।
और मेरे जो परिवार थे वो अंधभक्ति में इतने चूर थे कि उन उसको डॉक्टर के ले जाने की बजाय उसको मतलब बाबाओं को दिखाना शुरू कर देते हैं।
हुँ, हुँ।
और कुछ दिन ऐसा खेल चलता है, वो जो भाई मेरा बावड़ी बावड़ी के ऐसे कुछ नाम लेता था, वो डरता था, उसके पास मम्मी पापा होते तो वो उसको सांत्वना मिल जाती, वो चुप हो जाता। इतना खेल चलता रहा और एक अचानक सुबह चार बजे मेरी मम्मी घर की सफ़ाई कर रही थी और अचानक आया और बावड़ी बावड़ी कहकर वो वहीं पर दम तोड़ दिया। तो मैं बताता हूँ अंधभक्ति में कितने चूर हो जाते हैं लोग, मतलब डॉक्टर से ज़्यादा बाबाओं पे भरोसा करते हैं। और मैंने तब से थोड़ा सा सीखा कुछ आप आप जैसे लोगों से, और तुलना शुरू करी कि अवलोकन शुरू करा कि कौन सही है।
ओके।
कोई आपने जो ग्रंथों के, मैंने ऐसे ही एक्सप्रेस नहीं किया कि जैसे आपने बता दिया, मैंने दोनों की बात सुनी, उन उनका नाम है टनाटुनियों की भी आपकी भी। फिर मैंने आपने जो ग्रंथों के बारे में बताया उनको रिसर्च कर करा तो देखा कि आप सही बोल रहे हैं और वो ढिंडोरा पीट रहे हैं बिना बिना बात के। तो सर इस बात पे आपको बहुत बहुत धन्यवाद, क्यों आपकी वजह से मैं उन जंजालों से छूट के आया हूँ।
हुँ, हुँ।
जिस जंजाल में कैद था मैं उनसे छूट के आया हूँ।
ओके।
और ये इतनी मतलब कड़ी बेड़ियाँ हैं, बहुत भयंकर बेड़ियाँ हैं जिससे इंसान बन जाता है और कुछ अच्छा बुरा नहीं सोचता अपना।
हुँ, हुँ।
Okay, okay.
तो ऐसी और कुछ मैं सर क्या नाम है, अपने अपने जो महापुरुष है, संत रविदास जी है, कबीरदास जी का तो सबको पता है, वो पाखंड के विरुद्ध थे। यहाँ तक कि गोरख गोरखनाथ जी की भी पता चल चल जा, जाता है कि वो बजरियान से आए हैं, लेकिन बहुत से संत हुए, जैसे धन्ना जाट हुआ, संत तुकाराम हुआ, नामदेव हुआ, संत रविदास जी हुआ।
हुँ, हुँ।
अब भी इनको धार्मिक जंजालों में इतना फंसा रखा है कि इनकी रियल स्टोरी नहीं मिलती। तो आप इनकी रियल स्टोरी लेके आओगे ना तो बहुत अच्छा होगा, हमें कुछ जानने को और मिलेगा।
जी, जी। ज़रूर, ज़रूर मैं लाऊँगा।
ये कहना चाहता
हम मैं सारे महापुरुषों पर अ, ले आने का प्रयास करूँगा, जो भी उनके रैशनल विचार थे, उन सबको एक-एक कर हम लोग लाएँगे। ओके, शुक्रिया।
एक बात और
अच्छा देखें, ये कुछ और कहना चाहते थे।
जी की स्टोरी पढ़ी ना आपने आपने जो बेगमपुरा का नाम सुना था, मैंने रविदास जी की किसी बुक में बेगमपुरा का नाम नहीं सुना था। उसने तो उसमें एक कोई रविदास रामायण के बारे में बहुत चर्चा हो रही थी और उस पर विश्वास नहीं होता था कि वे संत शिरोमणि रविदास जी ने लिखी है, क्योंकि उनके जो धोए थे और उनकी जो उससे मतलब मैच नहीं खा रही थी। वो बेगमपुरा की जो आपने बात बताई वो तो कहीं मिलती नहीं, तो उनकी तो रियल स्टोरी आनी चाहिए।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हाँ, हाँ। जी, बिल्कुल। बिल्कुल, हम लोग जो भी अ, पक्ष है, उन पक्षों को ही हम लोग लाने का प्रयास करते हैं, जिन पक्षों को छुपा दिया जाता है, बताने से लोग अ, बताना नहीं चाहते हैं कि असलियत कहीं सामने ना आ जाए। ओके, ठीक है भरतवंशी जी, शुक्रिया।
ठीक है सर, जय भीम।
हुँ, जय भीम। अच्छा, यहाँ पे आकाशदीप आए हुए हैं, ये डिबेट करना चाहते हैं। तो इनको भी मैं जोड़ ले रहा हूँ। हाँ, आकाशदीप, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
सर नमस्कार पहले तो।
हाँ जी, नमस्कार।
जय श्री राम।
अच्छा जी, हाँ बताएँ।
सर आपके हिसाब से भगवान होते हैं या नहीं होते?
अच्छा, मेरे हिसाब से आप क्यों जानना चाहते हैं? अगर आपका कोई पक्ष है तो आप अपना पक्ष रख दीजिए।
हम पक्ष रखेंगे, पहले आपका क्लियर करना, आप जो मतलब एक तरीके से गुमराह करने का काम कर रहे हो।
अच्छा, मैं गुमराह करने का काम कर रहा हूँ।
तो हम आपका राय जानना जरूरी है हमारे लिए, हमारे लिए आपके आंसर जरूरी है।
आप फिर से आप आईडी अच्छा, आप आईडी बदल के फिर से आए हुए हैं। नहीं तो आपका आंसर दे दिया गया है ना कि ये चैनल किसी भी अ, किसी भी सुप्रीम गॉड वगैरह को नहीं मानता। ये तो आपको ऑलरेडी बता दिया गया है, इसमें आपको जानना क्या है?
अच्छा, भगवान को नहीं मानते आप?
नहीं, भगवान का डेफिनिशन क्या है वो डिपेंड करता है ना कि आप क्या डेफिनिशन परोस रहे हो हमें। वो तो उस पे डिपेंड करना हमारा जो डेफिनि हाँ।
राम है, कृष्ण है, आप इनको नहीं मानते?
नहीं, इसमें मानना क्या है?
राम को नहीं मानते आप, कृष्ण को नहीं मानते, हनुमान।
आप हमें मतलब क्या क्या चीज़ एविडेंस आप दोगे तब तो मानेंगे ना, आप एविडेंस दीजिए ना। इसमें मानने वाली या ना मानने वाली कौन-सी बात है?
आपका खुद का एविडेंस है आपके साथ कि आप इंसान कैसे बने?
आप एविडेंस दो हम मानेंगे। हाँ, इसका इसका प्रॉपर एविडेंस है।
हाँ बताइए, आप कैसे इंसान बने?
एक देखें यहाँ य देखें, आप यहाँ पे जो मूल मुद्दा लेकर आए थे ना, उस मुद्दे से आप भटक गए।
आपके पास एविडेंस है तो। मूल मुद्दा हम आपकी नेगेटिव।
आपका जो आपका मूल जो मुद्दा था वो था कि ईश्वर है कि नहीं है। आपने ईश्वर का जब पूछा मुझसे, मैंने जवाब दे दिया कि हाँ, ये नहीं मानते हम लोग। अब आपको यहाँ पे क्या करना था कि अब आपको जवाब देना था अपने पक्ष का कि ईश्वर है, जो कि आपने कहा भी था कि पहले आप जवाब देंगे फिर मैं जवाब दूँगा। तो वो आप सीधे यू टर्न मार के आप मुद्दा बदल दिए यहाँ पे। आप इंसान के इवोल्यूशन पे आप जा रहे हैं। तो इससे ये पता चलता है कि आप शायद या तो डिबेट में इंटरेस्टेड नहीं हैं या फिर आपके ना बहुत आईक्यू बहुत लो है। आपको ये भी नहीं पता है कि आप डिबेट करने क्या आए थे या कैसे तुरंत ही 2 मिनट नहीं हुआ कि आप मुद्दे से भाग गए। तो मैं आपसे ये आकाशदीप यही कहूँगा कि आप जिस मुद्दे पर डिबेट करने आए हैं, उसी मुद्दे पर रहें और फालतू की जो अ, बीच में जो चीज़ें खड़ी होती हैं, उनको थोड़ा-सा अवॉइड करें, क्योंकि उससे मूल मुद्दा फिर अ, वैसे ही पेंडिंग ही रह जाता है। तो चलें अब आपकी बारी है, आपने मुझसे पूछा था और मैंने जवाब दे दिया, अब आपकी बारी है कि ईश्वर है, कैसे है, उसका आप सबूत दीजिए। जी, आकाशदीप।
हाँ बिल्कुल, हम सबूत देंगे सर। एक बच एक बच एक बच्चा पैदा होता है, ठीक है?
हुँ, दीजिए।
एक बच्चा पैदा होता है तो उसको सुनने की शक्ति, सांस लेने की शक्ति या बनने की शक्ति, ये कौन बनाता है? विज्ञान बनाता है या भगवान बनाता है? या अपनी माँ बनाती है पेट में कि हाँ बेटा ये तेरे नाक लगा दिया, ये तेरे कान लगा दिया, ये तेरे हाथ लगा दिए, ये तेरे पैर लगा दिए? या भगवान लगाता है या इंसान लगाता है? आप भगवान को नहीं मानते ना, तो ये कैसे उत्पन्न हो जाता है इंसान बिना भगवान के? आप पैदा करके दिखा दीजिए, भगवान है कि नहीं, हम बताएँ अभी आपको। बोलिए सर।
जी, आपका आपका स्टेटमेंट कंप्लीट हो गया और कुछ इसमें बोलना है?
नहीं बस इतना इतना ही बहुत है अभी तो। अभी तो आगे शुरू हुआ है सर, अभी आंसर बहुत है।
हाँ, तो आप अपनी पूरा स्टेटमेंट रख दीजिए ताकि मैं समझ सकूँ, आपके पूरी बातों को समझ सकूँ, उसी हिसाब से उत्तर दिया जाएगा।
हम आपको एक एक चीज का आंसर देखो, जो मैं क्वेश्चन जितना करता जा रहा हूँ उतना का मुझे रिप्लाई मिलता रहेगा ना, तो मजा आएगा सर डिबेट में, ताकि आपकी भी क्लियरिटी हम कर पाए अच्छे से।
बताते जाएँ। आप मैं चाहता आप चाहता हूँ आक आकाशदीप आप मेरा चैनल यहाँ पे ओपन है, सभी लोग मेरे कंटेंट देखते हैं, सबको मेरी बातें पता हैं। आप यहाँ पे अ, चूँकि नए हैं पब्लिक के लिए, तो मैं चाहता हूँ कि आप पूरा अपना स्टेटमेंट रख दीजिए, ताकि मैं आसानी से आपकी बातों का जवाब दे सकूँ।
बिल्कुल।
और बताइए क्या-क्या आपको लगता है कि जो भगवान आपका ईश्वर बना दिया है?
इंसान से बड़ी चीज और क्या लोगे आप? प्रत्यक्ष, सबसे बड़ा प्रत्यक्ष तो हम खुद ही हैं।
सबसे बड़े बड़े उदाहरण तो हम खुद ही हैं, इससे बड़ा उदाहरण आप क्या लोगे?
हुँ, हुँ। ओके।
हाँ जी।
हाँ, और बताएँ आप और बताएँ।
नहीं, अब आप इसी, मेरा सबसे बड़ा महत्वपूर्ण उदाहरण यही है सर। अब आप आप क्लियर कर दीजिए कि भगवान नहीं है। हमारी तरफ से हम हमें बना दिया, हमें इतना बड़ा इंसान बना दिया।
अच्छा तो आप
हम इंसान की जूनी में है या वो पशु हो चाहे पक्षी है, जिस भी जूनी में है वो भगवान की देन है और भगवान ने ही बनाया है। यदि दम है तो साइंस बना के दिखा दे।
अच्छा जी, तो आप जो है आप साइंस पे बिलीव नहीं करते हैं। आप इसको भगवान वर्सेस साइंस आप इसको अ अच्छा फिज़िक्स के आप टीचर हैं।
करते हैं साइंस के ऊपर बिलीव, मैं भी एक साइंस का टीचर हूँ, फिजिक्स का टीचर हूँ। हाँ जी बिल्कुल, साइंस को बहुत अच्छे से फिजिक्स का टीचर हूँ।
कितनी कितनी क्लास तक आप पढ़ाई किए हैं?
तो मैंने एमएससी कर दिया कि सर फिजिक्स से, उत्तराखंड यूनिवर्सिटी से।
अच्छा, उत्तराखंड यूनिवर्सिटी से आपने एमएससी की है फिज़िक्स से और उसके बाद से आप फिज़िक्स के टीचर हैं।
जी।
अच्छा जी।
हाँ जी, और आपने हमने पढ़ाई भी मतलब कि टीचर पना भी छोड़ दिया, अब हम खुद का बिजनेस करते हैं।
अच्छा ए एक अच्छा अच्छा, खुद का बिज़नेस भी करते हैं, ओके ग्रेट।
हाँ जी।
चलें अब अब आप आते हैं आपके प्रश्नों पे, आपने जो प्रश्न खड़े किए हैं उस पे पहले मैं टिप्पणी करूँगा और फिर जो है आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगा।
हाँ
तो पहले टिप्पणी करूँ या प्रश्न पूछ लूँ?
सर, एक चीज क्लियर और करना चाहूँगा।
हुँ, कर दीजिए क्लियर।
आप अपने कोई भी ग्रंथ, कोई भी बुक आप नहीं उठाओगे, क्योंकि आप बुक को और किताब को, ग्रंथ को आप मानते नहीं हो। तो आप मुझे, मैं आपका लिखा हुआ पर्चा नहीं मान्य करूँगा कि ये इसमें लिख रखा है, ये इसमें लिख रखा है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
जैसे आप नहीं मानते ऐसे हम भी नहीं मानते।
हुँ, हुँ।
तो जैसे मैंने उदाहरण दिया, आप ऐसे प्रत्यक्ष में प्रमाण करके दिखाइए।
ठीक है, कोई बात नहीं है। हुँ, आपने चलिए ठीक है आकाशदीप, आपने अपनी पूरी बातें रख ली हैं, अब आते हैं आपके मुद्दे पर। आपने कहा कि आप फिज़िक्स पढ़ते हैं, तो फिज़िक्स में जो सबसे पहला जो रूल होता है ना, वो होता है कि अगर दुनिया में कोई भी कारण घट रही है, कोई भी इवेंट घट रही है, तो उसके पीछे ना हम उसकी स्टडी करते हैं कि उसके पीछे साइंटिफिक कारण क्या होगा। साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट अ, उसके पीछे जो घटा है, उसके पीछे क्या है, उस कारण का हम पता लगाते हैं। कार्यकारिणी सिद्धांत, अगर कोई कार्य हुआ है, तो उसके पीछे का एक्चुअल कारण क्या रहा होगा, ये हम पता लगाते हैं। इससे आप अ, इसमें आप कितना सहमत हैं आकाशदीप? इस बात से?
सर आपके अनुस आपके अनुसार तो वन परसेंट भी सहमत नहीं हूँ, क्योंकि आप ग्रंथ को मानते नहीं है।
मैं पूछ रहा हूँ कि देखें आकाशदीप, मुझे लगता है कि आपको शायद कान की प्रॉब्लम है, आपको सुनाई नहीं पड़ा मैंने अभी जो कहा है। मैंने अभी कहा कि आपने कहा कि आप फिजिक्स में एमएससी किए हुए हैं, तो फिजिक्स का जो सिद्धांत होता है वो ये होता है कि जो भी घटनाएँ घटी हुई हैं या घट रही हैं, उसके पीछे कुछ न कुछ कारण होता है और उन कारणों की वो साइंटिफिक स्टडी करता है। तो क्या फिजिक्स ऐसा काम करता है? मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ क्योंकि आपने बताया कि आप फिजिक्स के टीचर हैं, प्लस फिजिक्स में आपने एमएससी कर रखी है। तो मेरा ये प्रश्न है आकाशदीप।
बिल्कुल करता है।
आप करता है, चलें गुड।
अब ये बताएँ कि कोई बच्चा जब जन्म लेता है, जैसा कि आपने कहा कि आपको बड़ा इसमें हैरानी होती है कि कोई बच्चा जन्म लेता है, जन्म लेने के बाद से उसको नाक से साँस लेने की, आँख से देखने की या फिर अ, सूँघने की या इस तरह की जो भी फिनोमेना आ जाती है बच्चे में, वो कैसे आती है? तो अब ये एक इवेंट है कि कोई भी जीव जो है वो अपने बच्चे पैदा करता है, अगर वो अपने बच्चे नहीं पैदा करेगा, पूरी दुनिया में दो चीज़ें बिल्कुल सर्वमान्य है। एक है प्रोडक्शन, प्रोड्यूस करना। जब तक प्रोडक्शन नहीं होगा तो उसकी वंश जो है ना संतति आगे नहीं बढ़ेगी। और दूसरी जो बात है वो है डिश डिश डिस्ट्रॉय, मतलब वो चीज़ डिस्ट्रॉय होती है। तो डिस्ट्रॉय होगी फिर प्रोडक्शन होगा, ये हमेशा चलते रहता है। तो इंसान मरता है, जन्म भी लेता है, ये चीज़ हमेशा चलते रहती है। अब क्या है कि हमें पता लगाना है कि भाई इंसान बच्चा जो है जन्म क्यों लेता है, कैसे लेता है। आपने इसमें एक चीज़ जोड़ दिया कि भगवान लेता है, भगवान लेता है। जबकि आप चूँकि फिजिक्स पढ़े हुए हैं, आपने कहा कि भाई धर्म ग्रंथों का भी हमें उदाहरण नहीं लेना है, कोई बात नहीं, मुझे ज़रूरत ही नहीं है। धर्म ग्रंथों का तो हम उनको उदाहरण दिखाते हैं ना जो धर्म ग्रंथ मानते हैं। आप हो सकता है आकाशदीप की आप धर्म ग्रंथ यहाँ से जब बाहर जाएँ वहाँ पे मानते हो, यहाँ पे आप झूठ-मूठ का पब्लिक को दिखाना चाह रहे हो कि मैं तो पूरी तरह से नंगा हो जाऊँगा, धर्म ग्रंथ अगर दिख, दिखा, दिखा दिया इस ने तो। तो शायद इसीलिए आप बच रहे हैं, कोई बात नहीं, मैं आपको इस बात की छूट देता हूँ, मैं नहीं दिखाऊंगा धर्म ग्रंथ, हम उसी पे बात कर लेते हैं। तो एक बच्चा जब जन्म लेता है तो उसके पीछे कारण क्या हो सकते हैं? पहला तो कारण ये हो सकता है कि भाई बच्चा जन्म लिया है तो ऑफ कोर्स उसके माता-पिता होंगे। माता-पिता कहने का मतलब कि उन दोनों ने अपने एक बच्चा सोचा होगा, कैसे भी करके जो एक सिस्टम है, एक नेचुरल सिस्टम है कि हाँ प्रोडक्शन होता है। कोई भी जीव की वंश इसीलिए आ रहा है क्योंकि वो प्रोडक्शन करता आया है, चाहे वो पेड़ पौधे हों, चाहे जीव जंतु हों। तो अगर माता-पिता हैं तो ही उनका बच्चा होगा, माता-पिता नहीं होंगे तो नहीं होगा। पेड़ भी जो होता है, बहुत सारे पेड़ होते हैं, आप देखेंगे कि जब अकेले होते हैं तो उन पे फल नहीं लगता। गांव में लोग बोलते हैं कि यार ये बांझ पेड़ हो गया है, इतना बड़ा हो गया, इसमें फल ही नहीं लग रहा है, लेकिन लोग उसका कारण नहीं जानते हैं। पेड़ भी जो होता है ना वो फूल पत्तियां बनाता है और उसमें जो मधु होती है, जो भौरे होते हैं, वो क्या करते हैं कि उन पराग कणों पर बैठते हैं, उन फूलों पर बैठते हैं, उनके जो पैर होते हैं उनमें उस पराग कणों के जो बीज होते हैं वो चिपक जाते हैं। फिर वो जब किसी दूसरे पेड़ पर जाकर बैठते हैं जो उसी उसी का पेड़ होगा, तो वहां पे वो चीज़ पड़ती है, तो वहां से प्रोडक्शन होता है, फूल पत्तियां बननी शुरू होती है। ये एक साइंटिफिक प्रोसेस है। बहुत लोग इस बात को नहीं जानते हैं, न जानने के कारण जो है वो समझते हैं कि यार ये पेड़ तो इसमें फल ही फूल नहीं रहा है। तो ये पूरा एक नेचुरल प्रोसेस है। इसी तरह से जब माता पिता होंगे तो बच्चा वो पैदा करेंगे करेंगे। अच्छा, जब बच्चा जब पैदा करेंगे, ऐसा नहीं है कि कोई चमत्कार हो गया, कोई भगवान आया, दो माता पिता हैं, बॉय हैं और गर्ल है, दोनों खड़े हैं, या फिर उसने कहा कि भैया मुझे बच्चा दे दो। जैसे एलजीबीटी आप देख लीजिए, अभी बहुत सारे लोग जो हैं पुरुष-पुरुष रह रहे हैं, महिला-महिला रह रही हैं, वो क्यों नहीं बच्चे पैदा कर पा रही हैं? अगर वो किसी ईश्वर को मान भी लें और खूब पूजा पाठ कर लें, आपके जितने भी तमाम कर्मकांड है सब काम कर लें, क्या उनका बच्चा पैदा हो जाएगा? नहीं होगा। क्योंकि बच्चा पैदा होने के लिए जो नेचुरल, जो प्राकृतिक नियम है, वही चीज़ होनी चाहिए, वो फुलफिलमेंट पूरी होनी चाहिए, तब पूरा होगा। इसमें भग, भगवान चमत्कार कर ही नहीं सकता, बिल्कुल नहीं कर सकता। चमत्कार हम उस चीज़ को बोलते हैं जो प्राकृतिक नहीं हो। यहाँ पे हर चीज़ प्राकृतिक चल रही है ना। एक महिला है, एक पुरुष है, उन दोनों का निषेचन होता है, निषेचन होने के बाद से अब वो फर्टाइल होगा कि नहीं होगा, बहुत तीन महीने तक का पीरियड देखा जाता है फर्टिलाइजेशन का, फिर नाइन मंथ तक जो है वो भी देखा जाता है। बहुत सारा बच्चा तो डिलीवरी के समय में भी डेथ हो जाती थी पहले तो। पहले भी तो लोग धार्मिक होते थे, पहले भी आपका भगवान था, फिर बच्चा क्यों मर जाता था या माँ क्यों मर जाती थी? आपने कहा कि आप साइंस पे बिलीव नहीं करते, जबकि साइंस ने ही इन बच्चे को जन्म लेकर बचाया है। आप देखें कि पहले जो मौत हो जाती थी, इतना बड़ा जो ताजमहल खड़ा है उसके पीछे की भी कहानी यही है कि वो अपने चौदहवें बच्चे जन्म दे रही थी और वो महिला मर गई। तो आप ये देखें कि पहले मृत्यु रेट इतना हाई था, साइंस ने इसको कम किया। भगवान तो आपका क्या पहले नहीं था क्या? साइंस के आते ही भगवान का भी काम बढ़ गया क्या? साइंस ने तो रोक लिया बच्चे मृत्यु दर को, जन्म दर को, मृत्यु दर को। आपका भगवान क्यों नहीं रोक पा रहा था अगर पहले से था तो? कभी आपने डेटा देखा है? एक बार भी डेटा उठा कर देखा है आपने? ये तो बड़ी आसानी से कह दिया कि भाई बच्चा जन्म लेता है तो उसमें ईश्वर जो है कैसे वो नाक सांस ले रहा है, ये ले रहा है, वो ले रहा है, हैं? कभी आपने ये सोचा कि बच्चा जब पहले प्राचीन काल में क्यों मृत्यु रेट इतनी हाई होती थी, भगवान क्या करता था वहाँ पे? बैठ के छप्पर छिलता था क्या वहाँ पे? घास छिलता था क्या वहाँ पे जब बच्चे जन्म लेते थे तो? तो ये चीज़ें जो है ना, आपने एक डाटा सुनाने का हमें प्रयास किया पब्लिक को, लेकिन वो बड़ा आधा अधूरा था। साइंटिफिक स्टडी क्या होती है कि जब हम किसी चीज़ को देखते हैं, किसी इवेंट को देखते हैं, तो साइंटिफिकली देखते हैं, हर पैरामीटर को देखते हैं। आपने तो बड़ा आसानी से एक चीज़ उठा के देख दिया कि भैया बच्चा जन्म लिया, हमारी तरह कैसे हो गया, कैसे ये हो गया, हमको बड़ा आश्चर्य लग रहा है। दूसरा पहलू आपने नहीं देखा कि बच्चे तो प्राचीन काल में भी जन्म लेते थे, मर जाते थे, माँ मर जाती थी। आज साइंस ने बचा लिया है और आप बोल रहे हैं कि हम साइंस ही नहीं मानेंगे। आपको तो ये तक नहीं पता है, आपको शर्म आनी चाहिए कि आप यहाँ पे साइंस के माध्यम से जुड़े हुए हैं। आपके भगवान ने तो आपको यहाँ नहीं जोड़ा। आपका भगवान जो है यहाँ पे जोड़ देता बिना किसी इंटरनेट के, बिना किसी लैपटॉप के या बिना किसी मोबाइल के, यहाँ पे जोड़ के दिखा देता ना आपका। हम भी मान लेते कि आपका भगवान है, करके दिखा लीजिए। साइंस के उपकरणों का आप इस्तेमाल करके बिना साइंस की बिजली इस्तेमाल किए हुए आप रात भर जो है रह नहीं सकते हैं।
बिना बिजली इस्तेमाल किए आप मोबाइल नहीं चार्ज कर सकते हैं। आप कोई काम तक नहीं कर सकते हैं। आपके घर में जो आटा पिस कर आता है वो उसका आप पता लगा लीजिए कहाँ से पिस कर आता है। चक्की से पिस कर आता है। चक्की को चलाने के लिए क्या चाहिए? भगवान चला रहा है क्या वो चक्की? है? या तो बिजली से चलती है या पेट्रोल डीजल से चल रही है। पेट्रोल डीजल भी क्या करता है? वो भी बिजली ही पैदा करता है उसमें, और उसके माध्यम से वो कन्वर्ट हो रहा है, फिर जाके वो चक्का चल रहा है, फिर पिस रहा है। तो हर जगह जो है साइंस, साइंस ने जो खोजा है उससे आपका दाना पानी चल रहा है, उससे आपका जीवन चल रहा है, उससे आप सोशली जुड़े हुए हैं। और इतने एक कहता है ना कि बेशरम बन जाना, आपने कहा कि आप फिजिक्स के एमएससी किए हुए हैं, इतने आप बेशर्म कैसे हो सकते हैं? आप सोच रहे होंगे कि आपने जिस लैंग्वेज का प्रयोग किया मैं वो लैंग्वेज नहीं प्रयोग करूंगा। मैं सिर्फ इतना पूछना चाहता हूं कि कोई व्यक्ति इतना बेशर्म कैसे हो सकता है कि सारा चीज़ उपयोग करे साइंस का और झूठ मूठ का आकर बवंडर खड़ा करे कि कोई भगवान है वो कर दिया है। अरे भगवान कैसे कर देगा? अगर आपके बच्चे भगवान पैदा कर रहा है, आपका कोई रोल नहीं है, इट्स ओके। हो सकता है कि आपके घर में बच्चे जो हैं भगवान ही पैदा करता आया हो। आपने कहा ना कि धर्म ग्रंथ का उदाहरण मत दीजिएगा, जानते थे कि आपके धर्म ग्रंथों में लिखा हुआ है कि आप मुंह से पैदा होते आए हैं, जो कि अनसाइंटिफिक बात है। अगर आपका ईश्वर जो है मुंह से पैदा करवाता आया हुआ था, आपको ये बात पता थी, इसलिए आपने आके शुरू में कह दिया कि भाई धर्म ग्रंथ का उदाहरण मत दीजिएगा, और फिर बोल रहे हैं कि भगवान पैदा करता है। तो नास्तिकों के बच्चे भगवान कैसे पैदा कर दे रहा है? नास्तिक को तो भगवान की जरूरत नहीं पड़ रही है। नास्तिक लोग तो खुद ही बच्चे पैदा करते हैं, जो नेचुरल प्रक्रिया है उसका इस्तेमाल करते हैं। आपके घर में बच्चे पैदा हो रहे हैं, अब पता नहीं आपका कोई रोल नहीं है, आपके माता पिता का कोई रोल नहीं है, भगवान कैसे आके पैदा कर देता है? हमें तो नहीं समझ में आ रहा है। तो यहाँ से ये पता चलता है कि हर चीज़ जो है नेचुरल प्रक्रिया के द्वारा ही हो रही है। कोई भी ईश्वर अल्लाह का यहाँ पे कोई रोल नहीं है। ये आपको जाता है कि आप कितने बेशरम बेहया टाइप के हैं कि आप खुद उसको किसी दूसरे को क्रेडिट दे दें, सब चीज़ जानते हुए। या आप पर्सनली मत लीजिएगा कि मैं आपको बेशर्म कह रहा हूँ, बेहया कह रहा हूँ। मैं उस चीज़ को कह रहा हूँ जो बंदे अनसाइंटिफिक रूप से कहते हैं कि मैं साइंस पढ़ा हुआ हूँ और अनसाइंटिफिक बात करते हैं, उनके लिए मैं कह रहा हूँ कि वो कितने बेशर्म हैं कि हर चीज़ को इग्नोरेंस इसको कहते हैं, इग्नोर करना। तो यहाँ से आपकी बातें जो है ना पूरी तरह से गलत साबित होती है। चलें आकाशदीप, कुछ और कहना हो तो बताएं आपको।
हाँ बिल्कुल कहना है, सुनेंगे तो आप। आपने बहुत बड़े उदाहरण दिए, आ, आपने काफी कुछ बोल लिया।
हाँ बिल्कुल सुनेंगे, बोलिए। हम्म हम्म।
जैसा आपने बताया कि ऐसे ऐसे वो भौरे हो गए, तो ये माँ बाप भी तो कैसे बने होंगे, या माँ बाप ने जिसको बनाया वो भी कैसे बने होंगे, या ये प्राकृतिक भी आपने बनाई है?
हम्म।
ये प्राकृतिक आपने बनाई है क्या, या साइंस ने बना आके पहले साइंस आई थी या प्राकृतिक आई थी?
हम्म हम्म।
अच्छा, आप पूरी अपनी बात रख लीजिए, पूरी बात रख लीजिए ताकि मैं उत्तर दे पाऊँगा।
और नहीं, पहली बात तो अभी एक बार हिंदी में पहले तो यह समझ लो कि आप फालतू लैंग्वेज यूज़ नहीं करोगे। समझ में आ गई बात? मैं थोड़ा आडू फौजी आदमी हूँ।
तो ये आपको भी नहीं यूज़ करना चाहिए था, ये आपको भी नहीं यूज़ करना चाहिए था।
नहीं, मैं बता रहा हूँ, मैं अब बता रहा हूँ हिंदी में तरीके से समझा रहा हूँ।
हाँ। हाँ, तो यहाँ पे तरीके से नहीं समझावट होती है। मैंने आपसे बोल दिया कि आप इसको पर्सनली नहीं लीजिए लीजिएगा क्योंकि ये आपके लिए इस्तेमाल नहीं हो रही थी। फिर भी अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी बातें पूरी तरह से डिबंक हो चुकी है, अब आपके पास कोई जवाब नहीं है, तो आप मुद्दा बदल रहे हैं। जैसे आपका भी मुद्दा था कि बच्चा जो है वो जन्म लेता है, वो चीज़ें आपको समझ में नहीं आती और आपने झूठ बोला था। आपके झूठ पर ये प्रहार था कि आप बेशर्म हैं। कोई साइंस बंदा पढ़ा हुआ बंदा, फिजिक्स का पढ़ा हुआ बंदा जो कहे कि हम जो है साइंस पर ही बिलीव नहीं करते हैं, तो वो फिर बेशर्म है। आपको अधिकार नहीं है पढ़ने का। अगर कोई बंदा ये बात कहता है कि हम फिजिक्स, क्या ज़रूरत थी आपको फिजिक्स पढ़ने की? अगर आपको फिजिक्स पे बिलीव नहीं है, साइंस पे बिलीव नहीं है, क्या ज़रूरत है? क्यों मोबाइल लेके यहाँ पे खड़े हुए हो? क्यों आए हो मोबाइल से, क्यों जुड़े हुए हो? साइंस की चीज़ें क्यों इस्तेमाल कर रहे हो? आपको अगर ऐसा यहाँ पे पब्लिक को आप क्या बेवकूफ़ समझ रखे हैं क्या आपने यहाँ पे? अगर आप पब्लिक को ये बात मान रहे हो कि हाँ भाई पब्लिक जो है वो उसको गॉड पे बिलीव करना चाहिए, तो आप अपने चमत्कार के माध्यम से यहाँ जुड़ो ना। अपना बैठ जाओ योग ध्यान करने के लिए और योग ध्यान करते करते कोई ऐसा चमत्कार दिखाओ जिससे यहाँ पे जुड़ जाओ। क्या ज़रूरत है आप साइंस का आप यहाँ पे बिल्कुल मैंने बिल्कुल सटीक शब्द आपके लिए इस्तेमाल किया है बेशर्म, इसको बेशर्मी कहते हैं। आप हमें साइंस के सारे इक्विपमेंट इस्तेमाल कर रहे हो, मैंने ये सारे उदाहरण दिए कि हर चीज़ जो है आप साइंस का उदाहरण दे रहे हो और फिर मुझसे कह रहे हो कि मैं साइंस को ही ना मानूँगा, पब्लिक साइंस को ना माने। और आप एक घटिया चीज़ इस्तेमाल कर रहे हो कि ये सारी चीज़ें जो है फिर गॉड ने बना दी और पब्लिक उस पर बिलीव कर ले। तो बिल्कुल सटीक मैंने आपके लिए शब्द इस्तेमाल किया है कि आप बिल्कुल बेशर्म हैं और मेरे ख्याल से आप शायद डिबेट के इच्छुक नहीं थे आगे, अन्यथा मैंने आपको बोल भी दिया था कि आप इसको पर्सनली न लीजिए, लेकिन आपने इसको पर्सनली लिया, शायद आप डिबेट के इच्छुक नहीं थे और भाग भी गए हैं, ये भाग भी गए। चलें, तो भाग गए तो इनका अंतिम स्टेटमेंट लेने का कोई मतलब ही नहीं बनता है अब तो, क्योंकि ये कुछ बोलेंगे भी नहीं। खैर, यहाँ पे प्रयाग सिंह जो हैं, इनका सुपर स्टिकर आया हुआ है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका प्रयाग सिंह जी। और अच्छा, ये आ गए हैं, आ गए हैं तो इनसे मैं फिर से पूछ लूँगा कि फर्दर ये डिबेट करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि अगर कोई डिबेट करेगा तो उसको साइंटिफिक रूप से भी आगे बढ़ना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप जो है आगे यहाँ पे आप कहें कि धर्म ग्रंथ भी मत दिखाओ और ये भी गाना गाएं, आपकी साइंस भी खराब है, आप फिर साइंस के ही सारी चीज़ें इस्तेमाल करें, तो फिर बात नहीं बन पाएगी। तो मैं इनका अभी स्टेटमेंट भी लूँगा। प्रयाग सिंह जी का सुपर स्टिकर था। इसके बाद से नेचुरल वर्ल्ड ने यहाँ पे कुछ लिखा है, इंसान अपने जीवन में जो कुछ भी करता है डीएनए में कोडित होता है।
इसी से बच्चे की मानसिकता का निर्णय होता है। धर्मांधता से बच्चे जन्मे बच्चे में ज्ञान है इनका। अच्छा, ये आपने <laughs> इनके डीएनए पर ही बात कही है। खैर, हाँ, क्योंकि कोई भी आँख मूंद के इस तरह की बातें करता है तो लोग पब्लिक ऐसा ही कहेगी। यहाँ पे रक्षित श्रीधरन लिख रहे हैं, क्या आकाशदीप टेंथ ट्वेल्व स्टडी का एवोल्यूशन चैप्टर भी भूल गया? अरे ये कुछ नहीं पढ़ाए होंगे, मैं गारंटी दे रहा हूँ ना, ये कुछ बंदा नहीं पढ़ा होगा, ये बंदा कुछ भी नहीं पढ़ा होगा। ये तो इन लोगों की तो बीमारी है ना झूठ बोलने की, केवल झूठ बोल दो कि हम एमएससी किए हुए हैं, हम एमटेक किए हुए हैं, ये झूठे लोग हैं। ये जो बंदा फिजिक्स का जो पहला नियम है कि कोई इवेंट घट रहा है, बच्चे जन्म ले रहे हैं, आपको पता लगा होगा ना साइंटिफिक कारण क्या है। ऐसे क्या है कि आप जो है आके आँख मूंद के कह दो कि भैया भगवान ने बनाया है और बाकी दुनिया बेवकूफ़ बैठी हुई है मान लेगी। यहाँ पे यज्ञ यज्ञ नारायण जी लिखते हैं, यह शख्स बिना माँ बाप के ही पैदा हुआ है। हाँ, यज्ञ नारायण जी, इनकी बात से तो यही लग रहा था, इन्होंने सीधे कह दिया कि भाई भगवान पैदा कर देता है। अब बताइए भगवान पैदा कैसे कर देगा बच्चे को? बिना पुरुष के, बिना महिला के, बिना सेक्स के, या फिर आजकल तो टेस्ट ट्यूब बेबी बना रहा है, बिना इन सब के भगवान कैसे पैदा कर देगा? भगवान पैदा करता है तो फिर जिन बच्चों जिनके बच्चे नहीं पैदा हो रहे थे वो टेस्ट ट्यूब बेबी से कैसे बच्चे पैदा करवा ले रहे हैं? ये भी तो सवाल आएगा ना। अगर भगवान पैदा करता है तो साइंस तो उनसे भी बड़ा हो गया। चले इसके बाद से जो है यहाँ पे रिट गुरंग जो हैं, इन्होंने अच्छा इनका भी सुपर स्टिकर आया है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका रिट गुरंग जी। तो चले मैं इनको फिर से जोड़ रहा हूँ, अगर ये समय न व्यर्थ करते हुए सीधे मुद्दे पर अगर डिबेट करते हैं तो मैं इनको जो है बात करूँगा, और फिर ये मुद्दा अगर भागेंगे मुद्दे से, इधर उधर की बातें करेंगे, टाइम पास करेंगे, तो मैं नहीं समय दे पाऊँगा। चलिए आकाशदीप जी बताएँ आगे क्या कहना चाहता है, कैसे आप गॉड को प्रूफ करेंगे?
पहले प्राकृतिक आई थी या विज्ञान आया था? और जो जितने नीचे फालतू के कमेंट कर रहे हैं, तुम्हारी औकात नहीं है कि मुझे गलत प्रूव कर सको।
हम्म तो पूरा स्टेट आप अपना पूरा स्टेटमेंट रख लीजिए।
और तुम्हारे पूर्वज को पूर्वजों को लाके सामने खड़ा कर सकता हूँ, इतनी औकात मेरी है।
अच्छा तो
तुम्हारे में औकात है तो मेरी सच्चाई बता के दिखा दो।
आकाशदीप जी, आप मैं फिर से आपसे ये कहूँगा कि कमेंटेटर लोग आपको बिल्कुल कमेंट करेंगे, क्योंकि कमेंटेटर जो हैं एक हज़ार से ज़्यादा लोग देख रहे हैं, तो बिल्कुल जिस तरह की लैंग्वेज आप प्रयोग करेंगे, जिस तरह का आप सुपरस्टिशन या अंधविश्वास परोसने की कोशिश करेंगे, उस तरह की वहाँ पे आएगी कमेंट। आपको क्या लगता है, मैं हम लोग चैनल यहाँ पे है, यहाँ पे इतनी सारी गालियाँ आप जैसे लोग जो हैं नीचे कमेंट में इतनी गालियाँ बकते रहते हैं, तो आपको क्या लगता है हर बंदे को जाकर हम यही जवाब देते रहेंगे कि दम है तो आके ये कर ले वो कर ले? तो इसीलिए कमेंटेटर जो कमेंट कर रहे हैं उस पर आप समय व्यर्थ करने की बजाय आप सीधे अपने मुद्दे की बात रखें, ठीक है ना? आप क्या कहना चाहते हैं, आप अ, कैसे ईश्वर को प्रूफ करेंगे? क्योंकि अभी तक आपने ईश्वर को प्रूफ करने से संबंधित कोई सबूत वगैरह नहीं दिए। अभी तक आपने ना सिर्फ कुछ क्वेश्चन खड़े कर रहे हैं, क्वेश्चन खड़ा करना कोई सबूत नहीं होता है। समझ रहे हैं? क्वेश्चन खड़ा करने का मतलब ये होता है कि आप आपको कोई चीज़ नहीं पता है, उसके बारे में आप जानना चाहते हैं। इसका ये मतलब होता है। इसका ये मतलब नहीं होता है कि भगवान होता है। आपने कह दिया प्रकृति आई या साइंस आया, तो भाई प्रकृति आ गई या साइंस आ गया, ये जान भी जाओगे तो इससे भगवान कहाँ सिद्ध होगा? इससे कुछ नहीं सिद्ध होगा ना। तो आप जो बार-बार ये चीज़ पूछ रहे हो कि इंसान के पहले कौन आया, वो क्या आया, वो जान भी जाओगे तो इससे भगवान सिद्ध नहीं होता। यहाँ पे आपने जो मूल प्रश्न रखा है कि ईश्वर जो है अ, ईश्वर होता है, भगवान होता है, कोई गॉड होता है, सुप्रीम पावर होता है, तो आपको उसका प्रूफ देना पड़ेगा और उससे रिलेटेड आप बातें रखिए ना। आप उल्टे 2-4 ऐसे प्रश्न पूछ रहे हैं जिसके उत्तर कोई हाँ दे, ना दे या कुछ भी दे दे तो भी आपके भगवान प्रूफ नहीं हो पाएगा। तो आकाशदीप आप मुद्दे पर रहें और अ, जो ज़रूरी बातें हैं ईश्वर को प्रूफ करने की, वो बातें बताएँ। जी।
अच्छा हो गया आपका सर, बड़ी मेहरबानी। अब सुनिए मेरी बात, भगवान भगवान को हम प्रूव करके दिखाते हैं।
हाँ, तो आप अपनी बातें रखें। हाँ, बत हाँ, कीजिए।
यदि विज्ञान की औकात इतनी बड़ी है तो विज्ञान मेरी मन की बात बता के दिखा दे कि मेरे मन में चल क्या रहा है। और यदि विज्ञान ही है तो आप कह रहे थे मृत्यु दर, अब मृत्यु मृत्यु और जल्दी होने लग गई विज्ञान के कारण। पहले आदमी सौ साल जीता था, अब आदमी की विज्ञान के कारण बावन साल एज हो गई है। यदि आप साइंस देखते हो ना, साइंस के अकॉर्डिंग अब इंसान की एज बावन साल हो गई है साइंटिफिक के अकॉर्डिंग, यदि साइंटिफिक आप जाओगे तो। तो यदि इतनी है और आज भी ऐसे संत महात्मा हैं जो आपके पूर्वजों को आपके सामने खड़ा कर सकते हैं, इतनी औकात है उनके अंदर। यदि विज्ञान के अंदर औकात है, विज्ञान यदि करना चाहता है तो दिखाए, या हम दिखाते हैं कि हाँ भगवान है, हम प्रत्यक्ष में प्रमाण दिखाएँगे। और रहा, एक बार मैंने देखा था बागेश्वर धाम का भी आपने एक वीडियो बनाया था, यदि तुम्हारे में यदि इतना ही है कि।
आकाशदीप देखें, ये तू तड़ाक वाली लैंग्वेज पर मैं आ गया ना, तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी आपको। और दूसरा चीज़ कि आप मुद्दा मत बदलिए। अभी जो आपसे कहा गया कि आप ईश्वर का गॉड का प्रूफ दीजिए, तो आपने उसका प्रूफ ना देते हुए मुद्दा ही बदल दिया। आप क्या बात करने लगे हैं कि डेथ रेट जो है वो 100 वर्ष होती थी पहले, जो कि पूरी झूठी नॉलेज है। आप झूठ क्यों बोले कि आप फिजिक्स के स्टूडेंट हैं? कोई भी फिजिक्स का स्टूडेंट इतना बेवकूफ़ गधा टाइप की बात नहीं करता है, इतनी बेवकूफ़ी भरी बात नहीं करता है। पूरी दुनिया को पता है, आप एक सिंपल सा गूगल रिसर्च भी कर लेंगे कि डेथ रेट अंग्रेजों के समय में क्या थी, प्राचीन काल में क्या थी, तो आपको पता चल जाएगा कि भाई डेथ रेट जो है वो काफ़ी कम थी। एक छोटा सा जो है मैं आपको वर्ल्ड डेटा का दिखाता हूँ और उससे भी थोड़ा सा हेल्प मिलेगी पब्लिक को कि कैसे डेथ रेट जो है ना वो कम होते जा रही है। पहले जो है ये ये कुछ कह रहा है, आ, एक मिनट, मैं आपको दिखाता हूँ कि डेथ रेट जो है वो कैसे प्राच था। एवरेज लाइफ जो है 27 साल थी, एक मिनट, भारत की, और अब कैसे कैसे ये बढ़ते जा रही है। Average life of Indians.
Google, यदि गूगल के अकॉर्डिंग जाओगे ना सर, गूगल मेरा गाँव का पता भी ढंग से नहीं बता सकता, गूगल की तो छोड़ दो आप।
अरे आप काहे रो काहे रहे हैं? आपसे मैंने अभी यहाँ पे थोड़े मांगा है, कोई डेटा थोड़े मांगे आपसे।
रो नहीं रहा।
आपसे कुछ मैंने थोड़े मांगा है कि आप रो रहे हैं। अभी तो यहाँ बात चल रही है कि भाई क्या सच्चाई क्या है, और ये डेटा जो है गूगल से नहीं मांगा जा रहा है, गूगल कोई डेटा नहीं देता है, ठीक है ना। गूगल कोई भी डेटा नहीं देता है, सर्च इंजन देती है। वो सर्च इंजन से पता चलता है कि भाई क्या आ, क्या चीज़ें जो हैं सच्चाई है, और वो डेटा ऑफिशियल है, नॉन ऑफिशियल है, उस पर रिसर्च होती है। ऐसा नहीं होता है कि कोई मुँह उठा के और कोई सा भी परोस दे और कह दे कि ये सही है तो वो सही मान लिया जाएगा। अच्छा, यहाँ पे विकास विकास कुमार जी का सुपर स्टिकर है, बहुत शुक्रिया आपका विकास जी। थोड़ा सा डेटा देखते हैं कि क्या कहता है एवरेज लाइफ वगैरह। मुँह उठा के आप क्या सोच रहे हैं कि मुँह उठा के कुछ भी गोबर बक देंगे, अब पब्लिक बेवकूफ़ है, और फिर आप कहेंगे कि भाई कोई वो ऑफिशियल डेटा दिखाएगा तो डेटा भी ना माने, साइंस की भी ना माने, डेटा की भी ना माने। आप बोल रहे थे कि आप प्रूफ कर दीजिए, भाई आप प्रूफ कर देते ना यहाँ पे। आपने इतना सारा कहा कि बिना जो है इसके इसके ये प्रूफ कर दीजिए तो हम ये मान लें। मैं तो कह रहा हूँ कि सिंपल आप क्यों मोबाइल अपना फेंक दीजिए, अभी उठाइए मोबाइल फेंक दीजिए कूड़े में, और बिना मोबाइल के अपना थोड़ा सा वो ध्यान वाला जो शक्ति था ना आपका, जो गीता में कहा गया है कि बैठे बैठे घर से जो देख लेता था आंख से कि मैदान में क्या चल रहा है, कृष्ण क्या बोल रहा है, अर्जुन क्या बोल रहा है, मतलब देखता था वो तो समझ में आता था, कान से सुन कैसे लेता था यही नहीं समझ में आता था। कोई चीज़ देख रहा है तो उसके लिए विजुअल होना और ऑडियो दोनों चीज़ होना चाहिए ना। पूरी दुनिया जानती है कि वीडियो ऑडियो की जो रेट होती है वो गलत होती है, मतलब वो होती है डिफरेंट होती है। जैसे साउंड है, आपने देखा होगा कि बिजली जब गरजती है तो बिजली अमूमन 700-800 मीटर ऊपर होती है, 500 से 700-800 मीटर ऊपर होती है, बादल होते हैं, क्लाउड्स होते हैं। तो जब जो दृश्य विजुअल जो व्यू होता है, जब वहाँ से गरजता है तो जो उसकी गरज जो होती है वो बाद में सुनाई पड़ती है, चमक पहले दिखाई देती है। तो देखने की विजिबिलिटी जो है उसकी स्पीड ज़्यादा होती है, और सुनने की ऑडियो जो होता है ना वो काफ़ी लेट पहुंचता है। आप लोग इतने ज़्यादा अनसाइंटिफिक थे, इतने ज़्यादा अनसाइंटिफिक थे कि वो बंदे को ये तक, जिस बंदे ने कहा कि भाई वो आंख से देख लेता था, सुन लेता था, उसको ये नहीं पता था कि आंख से देखा जा सकता है, सुना नहीं जा सकता। जिस जगह पे वो हस्तिनापुर में बैठा था, वो हस्तिनापुर आज मेरठ का जगह है। और मेरठ से कोई बंदा अगर देख रहा है कुरुक्षेत्र में तो दूरी पता है कितनी हो जाएगी? तकरीबन साढ़े तीन सौ किलोमीटर से भी ज़्यादा हो जाएगी। तो इतनी बड़ी, इतनी जो जो दूरी है, जब हम बिजली का जो मैंने एग्जाम्पल दिया कि पहले चमक सिर्फ 507 एक किलोमीटर भी नहीं होता बादल क्लाउड, उसका भी जो चमक है वो पहले दिखती है और गरज बाद में सुनाई पड़ता है। तो जरा सोचिए कि वहाँ पे जो कृष्ण दिखाई पड़ रहा होगा और अर्जुन दिखाई पड़ रहा होगा, मान लेते हैं एक पल के लिए मान लेते हैं कि हाँ उसको दिख गया, तो वो दोनों जब कम्युनिकेट करते होंगे <laughs> तो वो ऑडियो तो उसका बहुत बाद में आता होगा। कभी-कभी आप मूवी देखते हैं ना, जब थोड़ा सा ऑडियो और विजुअल इधर-उधर हो जाता है तो मुंह कभी और चला रहा होता है, साउंड कभी और आता है। ऐसे हालत हो जाते हैं, वो भी इतना लंबा दूरी, एक किलोमीटर में जब इतना वेरिएशन है तो इतने साढ़े तीन सौ किलोमीटर में कितना बड़ा वेरिएशन हो जाता है। तो आपको इतनी साइंटिफिक स्टडी पता नहीं है, आप मूर्खों की तरह आप यहाँ पे बात कर रहे हैं कि मुझे ये प्रूफ कर दो, वो प्रूफ कर दो। अरे भैया, मैं तो कह रहा हूँ कि बिना मोबाइल फेंक दो कूड़े में, अब आप, आप हमें ही प्रूफ करके दिखा दो ना भगवान को, हमें क्या प्रूफ करने की जरूरत है। हम तो जानते हैं कि आप मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हो, इंटरनेट इस्तेमाल कर रहे हो, साइंस का इस्तेमाल कर रहे हो। तो जो बंदा हमारे सामने ही साइंस की चीज़ें इस्तेमाल कर रहा है, वो कह रहा है कि हम साइंस नहीं मानेंगे, तो ऐसे बेवकूफ़ को हम क्या उससे बहस करेंगे? हुँ? ऐसे बेवकूफ़ को तो समय देना भी समय की बर्बादी करना होता है। तो ये कुछ डेटा है, इसमें देखें ये क्या कहता है ये data. Was Indian a low expectancy country in 1947? Doctor Brahma dot com ये क्या कर रहे हैं? In 1947 the average life of expectancy India was 32 years. Yes, you read the right. The average human being born in India was expected life only 32 years of age. लीजिए भाई साहब, 32 इयर्स एज थी और करंट में तो 58 से भी ऊपर हो गई है, 58 60 तक पहुंच गई है करंट में, कई देशों में तो 80 85 तक पहुंच गई है। और आज़ादी के समय में 32 इयर्स एवरेज लाइफ थी। हैं? आप जो है यहाँ पे बेवकूफ़ समझे हैं क्या कि मुंह से कुछ भी खोल के गपोड़ देंगे, आप पब्लिक चेक भी नहीं करेगी कि आपकी डेटा सही है कि नहीं सही है। हुँ? भाग भी गए अभी ये। तो 100 साल की जो आप लाइफ बता रहे थे ना, वो बिल्कुल झूठी बातें थी, फर्जी बातें थी। चलें, आप शायद डिबेट करना भी नहीं चाहते, आपकी शायद उतना आपको ज्ञान भी नहीं है। आप किसी पढ़े लिखे एजुकेटेड जो बंदा हो ना, उसको लेकर आइए। आप अपनी बात को यहाँ पे कह भी नहीं पाएंगे, आप इतना हंसाएंगे, इतनी कॉमेडी करेंगे तो हम लोग डिबेट नहीं कर पाएंगे। मैं चाहता हूँ कि पब्लिक का भी समय ना खराब हो। हो सकता है आप अन अनएजुकेटेड हो, लेकिन जो पब्लिक देख रही है ना, वो एजुकेटेड पब्लिक है, तो उसका समय ना खराब करें। आप एक काम करें, जाएं, आपका जो भी सबसे पढ़ा लिखा बंदा हो, जो सबसे बड़ा, जो जिसको आप कहते हैं कि जो गपोड़ी लाल हो, उसको लेकर आइए, ठीक है ना? उससे हम डिबेट करेंगे। जो सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा बंदा होगा, जिसको थोड़ा सा समझ में आया होगा कि डेटा क्या होती है।
जो बंदा खुद ही इंटरनेट और साइंस की चीज़ें इस्तेमाल करके हमें ज्ञान दे कि साइंस बड़ा कि भगवान बड़ा, उसको हम क्या उससे डिबेट करेंगे। चले, यहाँ पे महिपाल सिंह जी ने मेंबरशिप लिया है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका मेंबरशिप लेने के लिए। और इसके बाद से जो है यहाँ पे सुजाता पाटिल जी हैं, इनका भी यहाँ पे सुपर स्टिकर आया हुआ है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका सुजाता पाटिल जी। इसके बाद से वरुण जी ने यहाँ पे लिखा हुआ है, ब्राह्मण धर्म में क्या ऐसी बात है कि इसको फ्यूचर में ले जाना चाहिए? क्या ब्राह्मण धर्म में हॉस्पिटल स्कूल बनाए, जन मानुष से सेवा की, ह्यूमैनिटी को सर्व किया, क्या दिया है? हाँ, बिल्कुल आपने सही क्वेश्चन खड़े किए हैं वरुण जी। ये देखें कि ब्राह्मण धर्म तो कभी भी बात ही नहीं करता हॉस्पिटल की, कभी भी बात नहीं करता। ये तो कुछ लोग जो हैं, जो थोड़े बहुत आयुर्वेद आयुर्वेद खोल के बैठे हुए हैं, वो भी आयुर्वेद जो है उससे कुछ साइंटिफिक है नहीं, उसमें बीपी इलाज करने तक की मशीन नहीं है आयुर्वेद में, एक्सरे वगैरह तो छोड़ ही दीजिए। सब चीज़ जो है गेस पर होता है, कहीं हड्डी उड्डी टूटी या कुछ भी हो गया तो किसी ने कुछ गेस कर लिया, ये वो उस आधार पर देता है, कोई प्रॉपर साइंटिफिक वो भी नहीं होता है। हालांकि अब पुराना मेथड है तो लोग थोड़ा बहुत इस्तेमाल करते आए हैं, तो इन इन इसने तो कुछ नहीं दिया है, स्कूल खोलने की बात नहीं है। भाई भारत की पूरी खुदाई हो गई, उत्खनन हो गया, ब्राह्मण धर्म का आज तक एक गुरुकुल नहीं मिला। ये तो सारा काम कागजी है ना इनका। और इनने तो शूद्रों को पढ़ा पढ़ने से मना किया, इनने तो अपनी स्त्रियों को पढ़ने से मना किया, ये तो अपनी स्त्रियों को वेद नहीं सुनने देते, पढ़ने नहीं देते, तो ये क्या करेंगे? तो ब्राह्मण धर्म कहीं से भी फ्यूचर में ले जाने लायक नहीं है। जो लोग इसके समर्थक हैं वो पूरी तरह से आप समझें कि अंधभक्त हैं, और ये वो लोग हैं जो भारत को डुबाना चाहते हैं, पूरी तरह से मटियामेट करना चाहते हैं भारत को, वो लोग ही ब्राह्मण धर्म का समर्थन करेंगे। ह्यूमैनिटी को सर्व किया, कुछ नहीं किया, ये तो बोलता है कि वैदिक हिंसा को हिंसा नहीं माननी चाहिए। जो जिसका प्रिंसिपल ऐसा हो कि हिंसा करके, अब बोल रहा है कि अभी मनुस्मृति के चैप्टर फाइव का आप थर्टी वन से लेकर thirty five, thirty six, thirty nine श्लोक तक आप देख लीजिए, पूरे हिंसे हिंसे की बात हुई है। यज्ञ कराइए, मांस खाइए, सब चीज़ की, और ये बाहर मार्केट में प्रचार करते हैं कि भैया मांस नहीं खाना चाहिए। तो जिनकी बात ही दोहरी है, अंतर्विरोध है, जिनकी किताबों में इतना ज़्यादा अंतर्विरोध है, कुछ ब्राह्मण खाता है, कुछ ब्राह्मण नहीं खाता है, और वो दोनों अपनी अपनी गा रहा है। जो नहीं खाता होगा उससे मिलेगा, कहेगा कि भाई ब्राह्मण धर्म में कोई मांसाहार नहीं है। जो खाता होगा वो कहेगा कि हाँ हाँ हमारे उसमें मांसाहार लिखा हुआ है। तो जो खुद ही बटा हुआ है वो धर्म क्या ज्ञान देगा आपको? कुछ नहीं दे सकता। तो ये फर्जी चीज़ें हैं। बिल्कुल आपने सही क्वेश्चन खड़ा किया है। अच्छा, इसके बाद विकास कुमार यहाँ पे लिखते हैं, science journey sir, Uh, you have changed my life by debunking myths about our history, magical spells, etc. And also now cut my nails, hair, bath, etc. on any day, any day of week. Not waste my time in lighting diya, etc. Morning and evening. जी, बहुत शुक्रिया आपका विकास कुमार जी। अगर आपको ये देखकर science journey को या Rational World देखकर आपको अगर कुछ सीखने को मिला है तो इसका क्रेडिट आपको जाता है कि आपने अपने नाक, कान, आँख सारी चीज़ें जो हैं ओपन रखी, आपने रेशनैलिटी को प्रेफरेंस दिया। नहीं तो देखने वाले तो यहाँ पे बहुत सारे आते हैं, डिफेंड करने पहुँच जाते हैं। वो बंदा ही वो रेशनल जो बंदा होगा, रेशनल जिसकी थिंकिंग होगी, वही इन चीज़ों को समझ सकता है। तो इसका क्रेडिट आपको भी जाता है विकास कुमार जी, शुक्रिया आपका। चलिए देखें अब कौन आए हैं डिबेट के लिए। मैं लिंक फिर से दे दे रहा हूँ, जो लोग भी डिबेट के इच्छुक हैं आ जाएं, डिबेट करें और अनर्गल क्लेम ना करें, वही क्लेम करें जिसको वो प्रूफ कर सकें, ठीक है ना। हवाबाजी ज़्यादा देर तक यहाँ नहीं चलेगी, फिर मैं ज़्यादा समय नहीं दे पाऊँगा। चलिए गार्जियन ऑफ Humanity आए हुए हैं, चले इनसे थोड़ी बातें करते हैं। जी, गार्जियन ऑफ Humanity बताएं क्या कहना चाहते हैं?
जी नमस्कार सर।
हाँ जी, नमस्कार।
हेलो, आवाज़ आ रही है सर?
हाँ, बैकग्राउंड साउंड आ रही है आपकी।
जी भी। हेलो।
हम्म हम्म हाँ, बोलिए बोलिए गार्जियन ऑफ
ओके, जय भीम नमो बुद्धाय सर।
Humanity.
अ, जुड़ने के लिए धन्यवाद।
जी जी।
और ऐसे लोगों को जवाब देने की ज़रूरत मैं नहीं समझता, क्योंकि ये लोग ऐसे हैं अ, जिनको समझ नहीं है।
हम्म हम्म।
कांशीराम साहब ने एक बार, कांशीराम साहब की बात मैं बताता हूँ।
आपकी साउंड नहीं आ रही है, आपकी साउंड नहीं आ रही है, बैकग्राउंड साउंड ज़्यादा आ रहा है।
हाँ, हेलो, हेलो, आ रही है सर अब?
हाँ। हाँ हाँ, आ रही है, लेकिन बैकग्राउंड साउंड भी आ रहा है, बोलिए।
ओके सर, तो अ, मेरा क्वेश्चन ले लीजिए फिर अ, फिर मैं बंद कर देता हूँ। अ, मैं गोंडवाना लैंड के बारे में जानना चाहता हूँ, ये गोंडवाना लैंड क्या है और इसका इतिहास क्या है?
ठीक है। ठीक है, ठीक है। गार्जियन ऑफ Humanity देखें, गोंडवाना लैंड का इतिहास वैसे तो नहीं मिलता है। आर्कियोलॉजिकल जो एविडेंस की बात आती है, हम लोग आर्कियोलॉजी पे काम करते हैं और गोंडवाना लैंड का इतिहास जो क्रिएट किया गया है, जो बनाया गया है, उसमें काल्पनिकता का पुटअप बहुत ज़्यादा है, अनुमान का पुटअप बहुत ज़्यादा है।
जो प्रॉपर एक आर्कियोलॉजी होती है, अब कोई ये बहाना बना सकता है कि हाँ, प्राचीन काल में कबीले ही होते थे, आदिवासी ही समाज होता था, पूरी दुनिया में पाया जाता था, तो इसीलिए वही होगा। तो ठीक है, उसमें कोई दो राय नहीं है कि ऐसा चीज़ होता था, लेकिन उसमें आर्कियोलॉजी का बहुत ज़्यादा अभाव है। फिर भी मैं उस पर अभी स्टडी प्रॉपर करूँगा कि गोंडलवा गोंडवाना लैंड पर आर्कियोलॉजी के क्या-क्या सबूत एविडेंस परोसे गए हैं, दिए गए हैं, और उसके आधार पर जो कुछ भी बन सकेगा उसको मैं आगे आप लोगों को आप लोगों के सामने कभी स्ट्रीम करूँगा। फ़िलहाल मुझे गोंडवाना लैंड का इतिहास जो है कुछ खास दिखता नहीं है, जिस तरह से उसको दिखाने की कोशिश की गई है या जो मटेरियल अभी तक अवेलेबल है उससे मैं सेटिस्फैक्ट सेटिस्फैक्ट्री नहीं मानता हूँ। तो इतनी सी ही बात है। जी, guardian of humanity.
Okay sir, thank you so much. YouTube का चैनल तो ना, नाम तो नहीं लूँगा, लेकिन यूट्यूब पे एक ऐसी चैनल है जो इस बात को बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं, गोंडवाना लैंड की और उसका बहुत सारा सबूत है वगैरह, और वो लोग इसको सिंधु की सिंधु की जो हमारी संस्कृति है उसके साथ में जोड़ रहे हैं कि यही संस्कृति है जो गोंडवाना लैंड में आई है। इसके बारे में आप क्या कहना है?
अच्छा, आपका आपका बैकग्राउंड साउंड बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो मैं समझ गया कि बहुत सारे चैनल ऐसा प्रमोट कर रहे हैं। कोई बात नहीं, मैं जब स्ट्रीम लाऊँगा तो वो सारी चीज़ें कर दूँगा, क्योंकि इतिहास जब भी लिखा जाएगा ना, तो काल्पनिकता के आधार पर हम सिर्फ कल्पना कर सकते हैं। जैसे जिन लोगों को वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल स्थापित करना था, खुद को रेशनल बोलने वाले तक लोगों ने स्थापित कर दिया। चाणक्य जिसका कोई सबूत नहीं है उसको स्थापित कर दिया खुद को रेशनल बोलने। तो ऐसे बहुत से इतिहासकार हैं जो फर्जी में और ब्राह्मणिकल सिस्टम उनका जो अपना प्रोपेगेंडा है उसको एस्टेब्लिश कर देते हैं और खुद को रेशनल भी बोलते रहेंगे। तो इसीलिए इस पर को, अ, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है कि गोंडवाना लैंड का भी जो एक्चुअल इतिहास है उस पर हम अ, उसको भी हम लोग सामने लाएंगे और उसके पीछे जो काल्पनिकता खड़ी की गई है, जो चीज़ें बताई गई है, वो सारी चीज़ें भी क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, गार्जियन ऑफ ह्यूमैनिटी। अच्छा, यहाँ पे कुरुख कुरुख पिपल जी जो हैं, इनका सुपर स्टिकर आया है, शुक्रिया आपका। और इसके बाद से दिलीप अग्निहोत्री जो हैं, इनका भी सुपर स्टिकर आया है, नहीं मेंबरशिप लिया इन्होंने, ओके शुक्रिया आपका मेंबरशिप लेने के लिए। इसके बाद से आ, साईं बाबा भजन जी का भी सुपर स्टिकर आया है, बहुत शुक्रिया आपका। और देखिए कौन आए हैं। अच्छा, आज तो मत्स्य राज भी आए हैं, चले इनसे भी बातें करेंगे। उससे पहले जो हैं बालवी पुनिया आए हैं, इनसे पहले बात कर लेते हैं। जी बालवी पुनिया, बताएं क्या कहना चाहते हैं।
नमस्कार सर।
हाँ जी, नमस्कार।
आ, सर आ, आपसे थोड़े दिनों से सुन रहा हूँ सर आपको दो महीना हुआ है सर। आ, पहले क्या था जैसे वो भाई ने अभी सुपर चैट भेजी थी कि आ, आ, दिया वगैरह जलाने चले जाते थे सर लेकिन आपकी स्ट्रीम सुनी सर चार पांच बार तो आपके जो सर तर्क हैं आपके साइंटिफिक हैं पूर्णतः तो उनसे सर मन बदल गया विश्वास उठ गया इन चीजों से मेरा सर।
ओके। हुँ, हुँ।
तो मैं अपने घर वालों को भी बोलता हूँ सर कि भाई मत मानो कोई ये नहीं है कुछ नहीं है।
ओके।
वो कहते हैं कि भाई आपको नहीं मानना है कोई दिक्कत नहीं है भाई हम तो मानते हैं ऐसा है। तो एक और बात है सर जैसे अपना देश आजाद हुआ सर तब तक तो हम लोगों को सर पढ़ने पढ़ने की कोई आजादी भी नहीं थी सर। बाबा साहब कितनी दिक्कतों में पले बड़े सर है ना पड़े। उसके बाद सर अभी अपनी तीसरी चौथी पीढ़ी चल रही है सर जो अभी पढ़ाई की है जिन्होंने थोड़ी सी समझदार हुए हैं सर जो।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
और जैसे आप जैसे सर बंदे हैं जो स्ट्रीम वगैरह कर रहे हैं सर जागरूक कर रहे हैं बंदों को तो अभी आ, जो युवा पीढ़ी है अपनी सर वो थोड़ी जागरूक हो रही है सर।
हुँ, हुँ।
उसके पहले तो सर अपने को पढ़ने ही नहीं दिया जाता था ना सर।
जी।
और अभी से ये बंदे जैसे वो थोड़ी देर पहले एक लड़का आया था सर वो कैसे उतावला हो रहा था सर है ना कि फोन पे ही लड़ाई कर लूंगा सर ऐसा बोल रहा था
हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ। हाँ, हाँ।
वो। बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं सर पहली बार जुड़ा हूँ सर आपसे मैं वैसे ही ट्राई कर रहा हूँ सर।
जी।
जी जी धन्यवाद सर बस इतना ही था सर।
जी, ओके, ओके।
Thank you sir.
जी, ओके, शुक्रिया, शुक्रिया बाली पुनिया जी। तो अ, देखा आपने, और वो लड़का जो है वो भाग गया है और मैसेज कर रहा है प्राइवेट चेक अ, चैट में कि दम है मुझसे मेरे प्रश्नों का उत्तर देने का। तो उसको उसको तो यही नहीं पता है कि उसका प्रश्न है क्या। वो तो हर मिनट में अपने मुद्दे बदल दे रहा है। उसने आते ही 2 मिनट में अपना मुद्दा बदला था, फिर उस बंदे से आगे जब उसके जवाब दिए गए, फिर उसने मुद्दा बदला। तो मुझे तो लगता है कि उस बंदे में दम ही नहीं है डिबेट करने की। जिसको डिबेट में दम करने अ, डिबेट अ, जिसको करनी होती है ना, वो मुद्दे पे डिबेट करता है। और उसके लिए बिल्कुल ज़रूरी है कि थोड़ा-सा जो बंदा पढ़ा-लिखा हो, जिस बंदे को ये तक नहीं पता है कि एवरेज लाइफ 100 साल थी कि अ, 32 साल बता रहा है। ये जो डॉक्टर्स की जो वो है, डॉक्टर जो भी था, वर्मन जो भी था, तो ये एग्जैक्ट आंकड़ा है, आप किसी गवर्नमेंट पे भी जाकर देख सकते हैं। 27 से 32 साल की उम्र बताई गई है। आज जो है 58 से लेकर 62 एवरेज लाइफ बढ़ गई है। आज लाइफ बढ़ रही है साइंस से। वो बंदा उल्टा बता रहा है कि पहले 100 साल जीते थे। तो जिसको नॉलेज ही नहीं है उस पर समय खराब करने से भी मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। खैर वो तो भाग ही गया।
और यहाँ विकास कुमार जो हैं, इन जी का सुपर स्टिकर आया है, बहुत शुक्रिया आपका फिर से। और यहाँ पे श्रेय तारंग जी हैं, इनका भी सुपर स्टिकर आया है। इसके बाद वरुण जी ने यहाँ पे लिखा है, एस जे एक दिन आप डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स के चार्टर का आर्टिकल पढ़ो और दिखाओ ब्राह्मण धर्म कैसे कंपेयर होता है उन ह्यूमैनिटी स्टैंडर्ड पर। हाँ, ये आपका बहुत अच्छा सलाह है वरुण जी। इसको हम ह्यूमन राइट्स जो होता है ना, डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स, उसको उस पर एक दिन बाकायदे स्ट्रीम करते हैं, कंपेयर करेंगे दोनों को कि आज जिस ब्राह्मण धर्म को बचाने के लिए बच्चों को फंसाया जा रहा है उसमें, और ह्यूमन राइट्स क्या कहती है, इन दोनों में क्या रिलेशन हो सकता है, क्या दोनों समकक्ष हैं, एक जैसे हैं या एक दूसरे का विरोध कर रहे हैं। अगर कर रहे हैं तो फिर ह्यूमन राइट्स का विरोध करके हम किसी चीज़ को आगे कैसे बढ़ा सकते हैं? फिर तो हम तो सबसे बेवकूफ़ बंदे हो गए, सबसे हम निर्दयी, क्रूर और तानाशाह और कह सकते हैं कि बेकार वाले बंदे हो जाएंगे ना, जब हम ह्यूमन राइट्स को ही नकार देंगे। इसका हम दावा पूरी दुनिया को ठोकते रहते हैं, दिखाते रहते हैं कि देखो उस धर्म में ह्यूमन राइट्स नहीं माना जाता उसमें, और जब ब्राह्मण धर्म में ही ह्यूमन राइट्स को अगर नहीं मानेगा तो फिर उसका सवाल ही नहीं पैदा होता। तो शुक्रिया आपका वरुण जी, अच्छा आपने टॉपिक सुझाव दिया है। अच्छा, अब देखें यहाँ पे और कौन आए हुए हैं। मैं थोड़ा सा जो डिबेटी हैं उनको थोड़ा सा मौका देना चाहता हूँ, उनकी बातें सुने, पब्लिक भी सुने। एविडेंस ट्रूथ आए हुए हैं, चलें इनसे डिबेट करते हैं। जी एविडेंस ट्रूथ बताएं क्या कहना चाहते हैं? क्या आप हमें सुन पा रहे हैं evidence truth? Are you there? I think he is not listening us. Okay चलें, और कौन है यहाँ पे? मनराखान केवट आए हुए हैं, तो इनको भी जोड़ लेते हैं। इससे पहले जो है इंडियन सोल्जर जी का सुपर स्टिकर आया है, शुक्रिया आपका इंडियन सोल्जर जी। इनको जोड़ लेते हैं। मनर खान केनवट जी, जी बताएं क्या कहना चाहते हैं आप?
जय भीम, जय जोहार सर।
हाँ जी, जय भीम, जय जोहार।
जी, मेरा नाम मनराखन केवट है जी।
बोलिए। मनराशन,
मनराखन।
अच्छा मनराखन केवट, ओके बोलिए बोलिए।
जी।
हाँ बोलिए, क्या कहना चाहते हैं?
हाँ हाँ जी सर, मैं यही कहना चाह रहा था कि आ, ये लोग जैसे धर्म के बारे में इतना भ्रम फैला रहे हैं ये लोग।
आ, एक दूसरे को लड़ा रहे हैं।
साउंड आपकी थोड़ी कम आ रही है।
हेलो।
थोड़ी सी साउंड आपकी कम आ रही है।
नेटवर्क की वजह से होगा सर, क्योंकि गांव में जो है नेटवर्क बहुत दिक्कत करती है।
अच्छा, बोलिए बोलिए।
आ, ये लोग इतना धर्म की वजह से इतना भ्रम फैला रहे हैं कि लोगों को देखो देश में पूरा अशांति फैला हुआ है। इन लोगों का मनसबा क्या है समझ में नहीं आ रहा है यहाँ पे। सर इस पर आप क्या कहना चाहेंगे सर?
देखें, इनका मनसबा तो बिल्कुल क्लियर है। इनका एक ही मनसबा है कि ब्राह्मणिकल सुप्रीमेसी जो है ना वो बनी रहे, ब्राह्मणवाद जो है वो बना रहे और बाकी पब्लिक जो है उसके गुलाम की तरह रहे, उनकी गुलामी करें। ये इनका मेन मोटो रहता है। उस मोटो को बरकरार रखने के लिए ये तरह तरह की चीज़ें करते रहते हैं। और आप देखें कि कभी भी इनके बच्चे जो हैं इन उन चीज़ों में कभी लिप्त इनके बच्चे नहीं पाए जाएंगे जिन चीज़ों को ये ओबीसी एस सी एस टी से करवाते हैं। दंगे फसाद में आप पाएंगे कि कोई भी ब्राह्मण जो है मरते हुए नहीं पाया जाएगा कि कोई ब्राह्मण बंदा जो है वो जाके दंगा फसाद किया फिजिकली। स्टेटमेंट देगा घर में बैठे हुए, घर में बैठे हुए भड़का देगा बाकी पब्लिक को, लेकिन कभी वो जाकर दंगे फसाद में फिजिकली इन्वॉल्व नहीं होगा। तो ये इनको हमेशा ही पब्लिक लड़ती झगड़ती, जो अंग्रेज को जो कहते हैं ना कि अंग्रेजों ने कहाँ से सीखा था, इन्हीं से सीखा था कि पूरे पब्लिक में फूट डाल दो। अगर किसी को ये बात कहना होता कि भाई हम जो हैं भारत के लोग, भारत का जो बहुसंख्यक है वो एक है, तो एक होने के लिए वो रोटी बेटी संबंध से लेकर सब चीज यूनिटी की बात करता ना। इन्होंने आज तक बात की है कभी यूनिटी की? आज तक कोई एक सिंगल उदाहरण दे दे कि ब्राह्मण धर्मी जो हैं इन्होंने यूनिटी की बात की हो।
जी नहीं सर, बिल्कुल नहीं।
हमेशा ये दंगों की बात करते हैं। दंगे करने के लिए इनको ओबीसी एससी एसटी चाहिए, यूनिटी नहीं चाहिए। ये कहते हैं ना हिंदुत्व है, देखो हिंदुत्व की ब्लास्फेमी कर दिया, हिंदू से ये घृणा करता है, एंटी हिंदू है, एंटी ये है। भाई ये हिंदू का एक सिर्फ लेवल चस्पा, इनको यूनिटी से थोड़े मतलब है। इन्होंने आज तक थोड़े कहा है कि चलो अब तुम हिंदू हो गए हो तो चलो अपनी बेटी तुम्हारे घर ब्याह देता हूँ, तुम हिंदू हो गए हो तो चलो तुम्हें नौकरी मैं दे देता हूँ। क्यों नहीं कहते ये? इंटरव्यू में तुम्हें हिंदू के नाम पर तुम्हें नौकरी दे दूंगा, क्यों नहीं देते ये? क्यों वहाँ पे कास्ट देखकर पीछे कर देते हैं और वहाँ पे दुबे चौबे ब्राह्मण पांडे सांडे दीक्षित फिक्षित शिक्षित इन्हीं सबको क्यों हायर किया जाता है? तो ये इनका उद्देश्य कभी भी यूनिटी है ही नहीं। ये सिर्फ भारत के जो ओबीसी एससी एसटी बहुजन वर्ग है उसको गुलाम बनाए रखना चाहते हैं। यही इनका उद्देश्य दिखाई देता है, साफ साफ दिखाई देता है। जिस दिन ये लोग खड़े होके ये बात कहना शुरू कर देंगे, जिस दिन ये अपनी बहू बेटियों को सीधे ओपनली कहना शुरू करेंगे कि हाँ भाई अब कोई जो है कास्ट सिस्टम नहीं रहा, हम सबसे रोटी बेटी ब्याहते हैं, हम सबसे वो कर रहे हैं, आप प्रैक्टिकली जिस दिन करने लगे उस दिन मैं मानूंगा कि हाँ ये कुछ सोच रहे हैं ओबीसी एससी एसटी का।
जी।
जब तक ये नहीं करते तो ये मान के चलिए कि ये ओबीसी एससी एसटी को गुलाम बनाए रखना चाहते हैं।
जी।
जी सर, हमने देखा अभी टीवी में चल रहा था वो एक अभी मुद्दा बना हुआ है काली पर। तो लोग जो है ये काली काली करके लगा हुआ है मुद्दा।
हुँ, हुँ।
एक मुद्दा आया था उसका किसी का कन्हैया का जिसको सर कलम कर दिया था, उसका एक मुद्दा बना था। लेकिन एक समाचार आया था अपने मीडिया टीवी मीडिया वाले दिखाए थे अपने अपने लोकल समाचार वाले थे। उसमें किसी एस सी एस टी के एस टी था शायद, उसको बम से उड़ा दिया था, उसको कोई टीवी अखबार वाला नहीं दिखा रहा है।
हाँ, ये कभी भी अ, इनको किसी भी एससी-एसटी वर्ग से ओबीसी वर्ग के जो हत्याएँ होती हैं, जो उत्पीड़न होता है, उनका मकसद उसको दिखाना नहीं होता है, क्योंकि ये जानते हैं कि ये लोग खुद ये काम करते हैं। तो ये कभी भी उन मुद्दों को नहीं दिखाएँगे। ये क्या दिखाएँगे जिसमें कोई भी एक मुस्लिम एंगल जुड़ा हुआ हो। अगर मुस्लिम एंगल जुड़ा हुआ है तो तुरंत हिंदू-मुसलमान करने पर उतारू हो जाएँगे। और वैसे जो है ये ओबीसी, एससी, एसटी को खुद मार लें, पीट लें, उसका शोषण कर लें, उसका सदियों से शोषण है, कुछ भी कर लें, वो कोई भी मुद्दा नहीं बनने वाला, ना ये बनने देंगे ये। क्योंकि ये खुद कर रहे हैं। जैसे मुस्लिम का एंगल अगर कहीं से भी मिल गया, उसको ऐसे चीड़-चीड़ के, फाड़-फाड़ के चिल्लाएँगे, जैसे लगेगा कि जैसे इनको बहुत ज़्यादा चिंता हो गई है ओबीसी, एससी, एसटी की। वैसा दिखाने का प्रयास कर और यहीं पे बहुजन फँस जाता है। ये बहुजन को लगता है कि हाँ यार, हम पर अत्याचार कर दिया मुस्लिम ने, लो चलो अब हिंदू-मुसलमान हो गया। लेकिन जहाँ पे ब्राह्मणिकल सिस्टम ब्राह्मणवादी दिन-रात अत्याचार कर रहे हैं, वो कोई मामला हाइलाइटेड नहीं किया जाता और न ही इनको एहसास भी हो पाता है बहुजन को कि हमारे साथ हो रहा है। एक के साथ हो गया, दूसरा बैठ के शांति से बैठा हुआ है, हिंदू-मुसलमान होगा, सब लोग खड़े हो जाएँगे। तो ये चीज़ें चल रही हैं। ठीक है, ठीक है अ, मन खान केवट जी।
सर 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 हाँ, सर जी मुझे तो ये लगता है कि अ, जैसे हम लोग अ, बहुत सारे जो पढ़े लिखे लोग हैं हमारे, वो हमेशा शिक्षा स्वास्थ्य और रोजगार पे ही बात करते हैं।
हाँ।
तो इन मुद्दों को भटकाने के लिए ऐसा कुछ हो रहा है लग, लग रहा है।
हुँ। देखें, स- आप एक चीज़ समझिए, आपको शिक्षा, रोज़गार और ये इस जितनी भी आप बातें कर लीजिए हाँ, स्वास्थ्य की ये जितनी भी बातें कर लीजिए, आपको मिल जाएगी, शिक्षा भी मिल जाएगी, रोज़गार भी मिल जाएगा, लेकिन आप पोज़ीशन देखिए कि आपको कहाँ पे मिलेगा, इस चीज़ को थोड़ा अच्छे से समझिएगा।
स्वास्थ्य।
शिक्षा आपको मिलेगी तो प्राइवेट स्कूल अन- प्राइवेट स्कूल में आपके पास धन-संपदा नहीं है, बहुजनों के पास इतनी नहीं, कुछ लोगों के पास है, सबके पास नहीं है। तो अल्टीमेटली जो भारत का जो सबसे लोअर वर्ग है, जो गरीब वर्ग है, गरीब तबका है, उसके लिए सरकारी संस्थान खोलेंगे और उस संस्कारी अ, सरकारी संस्थान में इतनी ज़्यादा अ, वो चीज़ें होंगी अ, मतलब कि वो बच्चा उसमें पढ़कर कभी कुछ बन ही नहीं सकता, आज के कॉम्पिटिशन दौर में। तो आप शिक्षा कहोगे, खोल देंगे ना ये।
ये खोल देंगे, लेकिन आप उसको पढ़ के भी इनसे नहीं कॉम्पिटिट कर पाएँगे क्योंकि इनका बच्चा अब कहीं विदेश में पढ़ रहा होगा, कहीं टॉप स्कूल में पढ़ रहा होगा। तो हमारी जो समस्या एक्चुअल समस्या है ना कि हम लोग ये कह भी देंगे कि हमें शिक्षा चाहिए, रोज़गार चाहिए, वो दे देगा ना वो, उसमें भी वो खोज लेगा वो। स्वास्थ्य चाहिए, हॉस्पिटल की आप बात करेंगे कि नहीं हमको मंदिर नहीं चाहिए, हमको हॉस्पिटल चाहिए, हॉस्पिटल भी खोल के तो बैठे हुए हैं। जितने धनाढ्य हैं, जिनके पास पैसे हैं, सब हॉस्पिटल खोल के बैठे हैं। पैसा जो देता है उसको ले लेते हैं और गरीबों के लिए जो सरकारी जो सदर हॉस्पिटल टाइप के खोले हैं, उसकी हालत देख लीजिए कितनी खस्ता है। इतनी खस्ता हालत है कि मतलब उसमें तो जानवर तक घूमते हुए पाए जाते हैं, कुत्ते-बिल्ली तक घूमते हुए पाए जाते हैं। कहीं पे भी पिकदान पड़ा हुआ है, कहीं कोई थूक दे रहा है, इतनी बुरी हालत है। तो ये आपको दे देंगे, स्वास्थ्य भी दे देंगे, वहाँ पे आप लाइन लगाइएगा, आपकी बीमारी 4 गुना और ज़्यादा बढ़ जाएगी, उसको देख के ही आपकी बीमारी और बढ़ जाएगी। तो ये स्वास्थ्य भी दे देंगे, शिक्षा, रोज़गार अ, रोज़गार की बात करते हैं। रोज़गार में ये क्या करेंगे ना जब रिज़र्वेशन की बात आएगी, तो रिज़र्वेशन में आपको कुछ प्रतिशत दे भी देंगे ये आपको, वो भी दे देंगे। गाली भी देते रहेंगे, गाली देते-देते कुछ प्रतिशत आपको रोज़गार भी दे देंगे, लेकिन आप देखिए तो सही कि वो रोज़गार से आपको हासिल क्या होगा? एक क्लर्क बन गए, क्लर्क की पोस्ट आई, नाले अ, साफ़ करने की पोस्ट आई, छोटी-छोटी पोस्टें आई, उसमें आपको दे देंगे खूब। टॉप पोज़ीशन पे आपको कभी नहीं बैठने देंगे। जहाँ पे इनका कोलेजियम सिस्टम होगा, वहाँ पे आपको नहीं घुसने देंगे, जो टॉप पोज़ीशन है। जहाँ पे उम, अ, ये लेटरल एंट्री हो रही है, वहाँ पे आपको नहीं घुसने देंगे ये। जहाँ पे हायर पोस्ट है, वहाँ पे आपको नहीं घुसने देंगे। तो छोटी-छोटी कुछ-कुछ चीज़ें 85% जनसंख्या को उसमें से 0.001% को कुछ थोड़ी-मोड़ी चीज़ें दे भी दे दी गई, इससे समस्या कहाँ सॉल्व हो रही है? समस्या तब सॉल्व होगी जब पूरा का पूरा प्राइवेट सेक्टर पर बहुजन वर्ग का कब्ज़ा हो। जब तक पूरे प्राइवेट सेक्टर पर बहुजन का कब्ज़ा बहुजन जब अ, धनाढ्य बन के नहीं निकलेंगे, बहुजन जब बिज़नेस नहीं करेंगे, बिज़नेस करके बहुजनों को अधिकार वो खुद से नहीं देना शुरू करेंगे, तब तक ये तो कुछ नहीं देंगे ये। ये तो सिर्फ़ एक बैलेंस अ, विश्व में दुनिया को दिखाने के लिए दिखाते हैं ना। ये तो अपने मनुस्मृति को पूरी दुनिया में जस्टिफ़ाई करते फिरते हैं कि नहीं मनुस्मृति का गलत अर्थ लोग निकाल लिए, ये कर लिए, वो कर लिए। हर चीज़ को ये जस्टिफ़ाई करते फिरेंगे। तो हम लोगों की मूल जो समस्या है ना, सिर्फ़ यहीं तक सीमित नहीं है शिक्षा, रोज़गार या स्वास्थ्य तक। हम लोगों की समस्या ना उस हक को लेना है, उस हक को जिसको इन्होंने ऑलरेडी दबा रखा है, इनके भीतर की जो मंशा बनी हुई है कि हम उसको नीच बना के रखेंगे, नीच समझते हैं, उसे समझने वाली मंशा को ही खत्म करना है।
उस मनसा को मारना है। उस मनसा जो है ना इनकी, कि वो इन अधिकारों को देने के बाद से अब देखें इतनी बार अ, आप जो संच अ, 1947 के बाद से क्या बहुजन समाज रोड पे नहीं आया है आंदोलन करने के लिए? कितनी बार आया? और जब भी कुछ खुलता है उसमें आप देखें कि खोला जाएगा बहुजनों के नाम पे हक ले रहा होगा ब्राह्मणवादी। खोल तो दिया जाएगा आपके नाम पे, हक किसी और को मिल रहा होगा, बहुजनों को कभी नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ें हैं और ये जो आपने कहा कि हम लोगों को बहकाने की या अ, असल मुद्दों को गायब करने की, तो ये तो हमेशा से करते आए हैं कि जो थोड़ी-मोड़ी मिल रही है वो भी ना मिले। अब पब्लिक उसी में उलझी रहे। जैसे आपको कहेंगे कि भई आपकी इतनी बड़ी जनसंख्या है 85% 0.0001% चलो रिज़र्वेशन दे देते हैं, फिर एक दूसरा बंदा आएगा रिज़र्वेशन को गाली देगा, पूरी पब्लिक उस 0.0001% के रिज़र्वेशन पे लड़ती रहेगी दिन-रात। और 85% की समस्या जो है, उस पर अब कोई नहीं बात कर रहा है, ना बहुजन ही बात कर पाएगा और ना ही ये ब्राह्मण। पकड़ा दिया, फँसा दिया अब उस पे। क्या तुम लोग उसी पे बात करो, उसी पे टिके रहो। तो इस तरह से बाकी जो बहुजन है ना, उनकी जो ज़रूरतें हैं, उनकी जो अ, जो चीज़ें रिक्वायरमेंट है, उस पर अब कोई नहीं बात कर रहा। ये पूरा एक ब्राह्मणिकल सिस्टम का एक सोचा-समझा साज़िश है। एक मुद्दे को पकड़ो, उनको देने का दावा करो और दूसरा गाली देना शुरू करे, पूरी पब्लिक जो है उस पर आकर फँस जाए और फिर उनको कोई भी हक समाज में। ये ए एक्चुअल चीज़ें चल रही हैं। ठीक है।
जी सर।
ठीक है, चलें? ओके।
ठीक सर, धन्यवाद।
अच्छा, वरुण जी ने यहाँ पे कुछ प्रश्न पूछे हैं। इसको थोड़ा-सा पढ़ लिया जाए, सुपर चैट आई है। यहाँ पे वरुण जी लिख रहे हैं कि SJ declaration of human rights article 1 की पहली लाइन ये है, ब्राह्मण धर्म से उल्टा all human beings are born free and equal in dignity and rights. हाँ, ये आपने बड़ा सही पॉइंट यहाँ पे दिया है। बिल्कुल सही कहा है आपने कि ब्राह्मण धर्म तो पहला ही चीज़ ये कहता है कि भैया सब जो है ब्रह्मा के अनइक्वल पार्ट से जन्म लिए हैं। कोई मुँह से पैदा हो रहा है, कोई इससे पहले ही बोल देता है पैर तो नीचा होता है, ठीक है ना, इसने कह दिया। जबकि ह्यूमन राइट्स जो है वो क्या कह रहा है कि सभी लोग जो हैं वो फ्री बॉर्न हैं, इक्वल डिग्निटी और राइट्स के साथ पैदा होते हैं। पहला डिफरेंस तो यही आ गया। दूसरी बात वरुण जी ने यहाँ पे लिखी है, बधाई हो फाइनली कास्ट सिस्टम खत्म हो गया, आज मिश्रा जी के घर कुशवाहा जी पैदा हुए हैं, आज नए दौर का सृजन हुआ है, नया फ्यूचर। अच्छा। <laughs> देखिए वरुण जी ने यहाँ पे एक एक हास्य कहा है कि ये तभी खत्म होगा जब मिश्रा जी के यहाँ जो है कुशवाहा जी पैदा होंगे। <laughs> देखिए इसके बहुत व्यापक मतलब हैं। ये जो बात इन्होंने कही है इसका मतलब यही हुआ कि इंटरकास्ट जब आप मैरिज करेंगे तो ऑलरेडी जब इस तरह की आप खुद ही हटाना फेंकना शुरू कर देंगे। काहे लिए आप मिश्रा जी रहेंगे, काहे लिए आप अ, कुशवाहा जी रहेंगे या दुबे जी रहेंगे, यादव जी रहेंगे, चौबे जी रहेंगे, छब्बे जी रहेंगे, क्यों रहेंगे फिर? जब इंसान एक सा है, रोटी-बेटी का संबंध अ, जब शुरू होगा ये सारी चीज़ें खत्म होंगी। तो ये उस पर इन्होंने एक सार्केज़्म दिया है। कार्तिक तिरैया यहाँ पे लिखते हैं, मेरे भाई न्यू एलन आ गया, स्वागत करें, जय भीम। अच्छा, कार्तिक तिरैया, क्या आप ही न्यू एलन हैं क्या? आप न्यू एलन की बातें करते हैं। के लिखते हैं यहाँ पे, के बिकम, अच्छा के जी ने मेंबरशिप लिया है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका मेंबरशिप लेने के लिए। चलें देखें और कौन आए हुए हैं डिबेट के लिए, तो उनसे बातें की जाए। के जी ने फिर से यहाँ पे सुपर स्टिकर किया है। एक मिनट, बी एल दीप जी, अच्छा हाँ यहाँ पे के जी का है, ठीक है, शुक्रिया आपका के जी सुपर स्टिकर के लिए। चलें मत्स्य राज आए हैं, इनकी भी दो बातें ले लेते हैं। जी मत्स्य राज बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
जय भीम सर।
हाँ जय भीम।
सर पहले मैं चमत्कारों के ऊपर बात करने से पहले थोड़ा सा मैं इस पे कर लेता हूँ सर, भाषा विज्ञान पे।
हाँ हाँ जरूर।
सर एक आप वीडियो बनाओ पूरा डिटेल भाषा विज्ञान के ऊपर सर,
ओके।
क्योंकि इतिहास में सबसे ज्यादा जो लोग कंफ्यूजन है ना सर, वो भाषा को लेकर ही है।
हम्म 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 हम्म।
इतिहास में और इतिहास में और हम जो शैक्षणिक इतिहास है उसमें भाषा विज्ञान को कोई जगह नहीं दी गई, और जो सबकी सबसे ज्यादा कंफ्यूज लोग इसी चीज में है। जैसे जैसे अभी आया था गोंडवाना लैंड की बात कर रहा था ना सर अभी थोड़ी देर पहले, तो उसमें गो- गोंडवाना लैंड की जो कल्पना की गई ना वो भी भाषा भाषा विज्ञान के आधार पर की गई है।
हाँ, हाँ। जी जी।
उसमें ये ये माना जाता है कि पहले जो सर ये जो जैसे गोंडवाना में गोंड पा, लोग पाए जाते हैं जो द्रविड़ भाषा समूह के लोग हैं,
हम्म हम्म।
और और वो ये क्लेम करते हैं कि सर जैसे आज अपना जो पाकिस्तान के अंदर नहीं है सर बलूचिस्तान,
हम्म हम्म।
वहां पर भी एक भाषा पाई जाती है ब्राहुई,
हाँ हाँ।
और वो भी सर द्रविड़ परिवार की भाषा है।
हम्म हम्म।
और अपने सर एक बिहार में और आम और आम भाषा पाई जाती है, वो भी द्रविड़ परिवार के बिहार में सर।
हम्म हम्म।
राजमहल की पहाड़ियों में भी माल्टो भाषा पाई जाती है, जो भी द्रविड़ परिवार की है। उड़ीसा में भी उड़ीसा में भी खंड भाषा पाई जाती है, जो भी द्रविड़ परिवार की है।
ओके।
हुँ, हुँ।
तो सर उनका ये मानना है कि जब पाकिस्तान में, बलूचिस्तान में जो भाषा बोली जाती है ब्राहुई, वो द्रविड़ परिवार के, इसका मतलब पहले ये जो द्रविड़ परिवार की जो भाषा पूरे मतलब उत्तर भारत में ज़्यादातर भागों में बोली जाती थी। और उसका उन्होंने जो प्रमाण दिया है, वो प्रमाण ये दिया है कि जो जैसे उत्तर भारत में कई जो जगह है ना सर, गाँवों के नाम है, जो स्थानिक जो वो है नाम, वो उनमें जो भाषिक तत्व है ना सर, वो द्रविड़ परिवार की भाषाओं का है।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो ये ये क्लेम उनका पुष्ट हो जाता है सर, जब वो जगह को जाकर नाम देखते हैं ना कि जैसे उत्तर भारत में है जो वो भाषिक तत्व के गाँवों के नाम कैसे मिल गए जो द्रविड़ परिवार से संबंधित है।
हुँ, हुँ।
तो इस आधार पर वो क्लेम करते हैं सर। और दूसरा ये है कि इसमें जैसे ये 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 भी क्लेम करते हैं कि जितने भी जो जो सर ना शिव पार्वती हनुमान ये कार्तिकेय गरुड़ और जो मृत्यु के बाद जो पिंडदान संस्कार है, ये सारे द्रविड़ परिवार से संबंधित हैं, ये भी क्लेम करते हैं और भाषाविद इसको मानते भी हैं, लेकिन इन चीज़ों पे फोकस नहीं किया जाता और इस इस वजह से ये सारा श्रेय ये ले जाते हैं सर, ये वैदिक वाले।
हुँ, हुँ। ओके।
तो इसलिए सर एक तो ये है कि आप एक भाषा विज्ञान को अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर पर इस पर सर वीडियो बनाइए कम से कम, क्योंकि काफी बड़ा विषय है ये, लेकिन इतिहास में इसे सम्मिलित नहीं किया गया है, इसे सम्मिलित किया गया है सर जो अपने हिंदी नहीं है उसमें भाषा विज्ञान को, अपने जो जो अपना कॉलेज का जो वो है सिलेबस उसमें इसको उसमें सम्मिलित किया गया है।
हुँ, हुँ। ओके।
जैसे उसमें उसमें जैसे भाषा विज्ञान में साफ लिखते हैं क्योंकि कि ये जो वैद जो वैद जो प्राचीन आर्य भाषा है वो ईरानी भाषा से मिलती जुलती है, वो साफ कहते हैं इसमें।
हुँ, हुँ।
और इतिहास में ये भी माना गया है कि जो याद संस्कृति है जो बल्ख से निकली है सर अफगानिस्तान के ऊपर से मध्य जिसे वो माना जाता है बल्ख प्रदेश, और ये वहां पर ईरान का जो ये पार्शियन गुरु था जरथुस्त्र, उसका जन्म भी आजकल वहीं लोग मतलब वहीं माना गया, इतिहासकारों ने कि वहीं से निकले हैं ये लोग।
हुँ, हुँ।
और ये तो और सर इसमें दूसरी बात ये भी है कि जो आ, कई चीजें हैं जैसे असुर शब्द है, तो ये माना गया है इस भाषा विज्ञान में कि असुर शब्द है जो असीरियन शब्द है, असीरिया नहीं है सर, जैसे ये असीरिया वहां से निकला ये असुर,
हुँ। हुँ, हुँ।
और भारत और असुर है जो वहां पर सर इसका अर्थ होता है असीरियन भाषा में बट मतलब स्वामी या देवता, यानी बड़ा बड़े उसके लिए यूज किया जाता है असुर शब्द है जो। और और जो अवेस्ता है ना सर, भारतीय ईरानी अवेस्ता, उसमें भी जिसे असुर को अहुर हो गया है, लेकिन इसे भी वहां इसका मतलब इसका अर्थ वही है स्वामी या देवता।
हुँ, हुँ।
लेकिन सर लेकिन और ये और ये ईरानी जो देव शब्द को राक्षस राक्षस मतलब देव को ये राक्षस मानते हैं, ईरानी है जो देव को राक्षस मानते हैं, जबकि देव हमारे बुद्ध में बुद्धिस्ट धर्म में इसको अच्छा माना जाता है देव शब्द को। और उसी उसी वैदिक जो वैदिक ऋग्वेद में देव को सर वो माना गया है क्या, वही जो ईरानी मानते हैं ना सर बुरा असुर, उसके लिए यूज किया गया है, मतलब उसके लिए राक्षस के लिए।
हुँ, हुँ, हुँ।
लेकिन बाद में ये बाद में यही असुर शब्द है जो राक्षस के लिए यूज होता है उसमें वेदों में। यानी पहले तो वो अपने ईरानी भाइयों के साथ साथ उसे ए, मतलब असुर को वो मानते हैं, मतलब देवता के सब तुल्य मानते हैं, अच्छा मतलब आ, स्वामी के रूप में मानते हैं असुर को, और फिर बाद में वो असुर को मानते हैं क्या राक्षसवासी।
ऐसा लग रहा है कि जैसे हम जैसे बुद्धिस्टों में और ईरानियों में तकरार हुई हो, तो पहले वो असुर को देवता मान देवता मानते हैं ईरानी, तो बुद्धिस्ट उसे असुर को राक्षस मानते हैं और वो देव को राक्षस मानते हैं ईरानी लोग। <laughs> तो वेद में ये शब्द के दो अर्थ आते हैं असुर शब्द के। पहले तो आता है इसका अर्थ स्वामी के रूप में, अच्छा के रूप में, बाद में आते हैं बुरे के रूप में। तो भाषा से कहीं ना कहीं चीज स्पष्ट होती है सर, कि मतलब ये साफ पता चल रहा है और कि ये इधर से आए हैं।
हुँ, हुँ। हुँ। एक एक्चुअल में देखें, घालमेल क्या हुआ है, उस घालमेल को थोड़ा-सा समझने की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हेलो। हाँ जी सर बोलो।
हाँ, घालमेल ये हुआ है कि जब भाषा विज्ञान बना लिया गया था ना, तब तक आर्कियोलॉजिकल एविडेंस को इग्नोर किया गया था या तब तक आर्कियोलॉजी पे काम ही नहीं हुआ था।
हम्म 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 हम्म।
विलियमसन जो थे 1700 अ, 1774 1794 इसके अ, दौरान ये भाषा विज्ञान पर काम कर रहे थे और इसमें इन्होंने भाषा विज्ञान पर अपनी सारी चीज़ें बना ली थी। इन लोगों ने ये सोच लिया था कि संस्कृत ही पुरानी लैंग्वेज है और वेद-वेद सब पुराने हैं, ये सारी चीज़ें उस समय बना ली गई थी।
ले, लेकिन
और आर्कियोलॉजी के आर्कियोलॉजी के आधार पर जो अ, सामने आया, वो आया है कनिंघम महोदय के सामने से। वो उसके काफ़ी समय बाद, मतलब इ इवन 1837 में जब जेम्स प्रिंसेप पढ़ लेते हैं, जेम्स प्रिंसेप के बाद कनिंघम आते हैं, तो ये लोग अब आर्कियोलॉजी से मैच कराना शुरू करते हैं, तब देखते हैं कि इतिहास तो बिल्कुल उलट रहा है।
हम्म, जी जी सर।
अब क्या होता है कि जिन्होंने भाषा विज्ञान के आधार पर इतिहास गढ़ रखा था ना, उसको ब्राह्मणिकल सिस्टम से वो मैच कर रहा था क्योंकि तब ना बुद्धिज़्म की बात ही नहीं आ रही थी और ना आर्कियोलॉजिकल एविडेंस की कोई ज़रूरत थी।
हम्म हम्म हम्म
वो पूरी तरह से स अ, जो ब्राह्मणों का जो अ, जो उन्होंने अपना परोसा था, उसके समर्थन में थी।
हम्म।
कोई एविडेंस की बात ही नहीं थी। सब उनके वेद के आधार पर, उनकी भाषा के आधार पर कि संस्कृत पुराना है, वो आधार पर तय कर लिया गया था। तो अब यहाँ पे दो फाड़ हो गई। आर्कियोलॉजी के हिसाब से दूसरा इतिहास सामने आ गया और जो हवा-हवाई गप जैसे ब्राह्मण हाँकते हैं, वैसे हवा-हवाई भाषा विज्ञान के आधार पर जो तय कर दिया गया था भाषा वाला, वो चीज़ पहले था, अब वही चीज़ लेकर चलाकर आइए पूरे इतिहास को लिख दिए। सारा इतिहास जो है उसी भाषा विज्ञान के आधार पर लिख दिए।
पर सर भाषा
ये कभी डीएनए नहीं पढ़ाते इतिहास में।
सर भाषा विज्ञान
हाँ, बोले, बोले।
भाषा विज्ञान में सर पोल खुल रही है इनकी, लेकिन इन्होंने उन्हीं तथ्यों को उठाया जो इनके फेवर में थे, इनके जो जो
हाँ। न अ, जब आर्कियोलॉजी की बात आई ना, तो फिर से भाषा विज्ञान पर जिनकी नज़र गई, तो उन्होंने लूपहोल खोज लिए कि किन-किन चीज़ों को इग्नोर किया गया था, किन-किन चीज़ों को इग्नोरेंस की गई थी।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन इन ब्राह्मणिकल सिस्टम के लोगों ने वो लूपहोल को फिर से दबाने का प्रयास किया और उसको उजागर नहीं किया और अपना प्रोपेगेंडा जहाँ सेट हो रहा था, उसी को उठा के पब्लिक में परोसना शुरू किया।
हम्म,
तो इसीलिए हाँ, इसीलिए एक्चुअल हिस्ट्री नहीं सामने आ पाई है।
बिल्कुल सर सर भाषा विज्ञान
हाँ, बोलें, बोलें।
भाषा भाषा विज्ञान सर साफ कह रहे हैं कि पहले इनकी भाषा ईरान से मिल उनसे मिल रही है, ईरानियों से अवेस्ता से मिल रही है। बाद में इसमें 2000 शब्द आए हैं जो द्रविड़ भाषा के हैं, आस्ट्रिक के हैं, यूनानी के हैं। यहाँ तक कि सर 1000 शब्द तो द्रविड़ भाषा के हैं इनके इसमें संस्कृत में। 1000 शब्द सर क्या होता है इतने तो कुल शब्द होंगे और 1000 जिसमें आस्ट्रिक है, यूनानी है, रोमन है, अरबी है, तुर्की है, चीनी है, ये शब्द आ रहे हैं सर उसमें। हेलो।
इन इन्होंने अपने ग्रंथ तभी रचे हैं क्योंकि इनको इनकी जो चीज़ें थी ना रचने वाला जो समय ड्यूरेशन था, तभी इन्होंने वो शब्द इस्तेमाल किए होंगे ना।
हाँ जी सर।
अभी तक इनकी इनकी जितनी भी लेखनी है, पुरानी लेखनी थोड़े पाई गई है इनकी।
सर एक बार सर आप इस पे फोकस करो।
लिखावट का तो सारा काम किया इन्होंने मुगलों के समय में, मुस्लिम समय में। जी।
एक तो सर आप ईरानी एक तो भाषा विज्ञान पर और एक ईरान वगैरह का जो इतिहास है ना उससे उससे काफी चीजें क्लियर होती हैं सर। ईरान के इतिहास से जैसे एक तो इनका जो हित्ती हित्ती का जो ये कहते हैं ना कि उसमें चार शब्द मिल गए तो ये हमारा वो हो गया। जो हित्ती जो हित्ती में जो मिला है बोगाज कोई अभिलेख सर इनका, तो हित्ती भाषा है जो
उस उस पे डिबेट हो चुकी है, उस पे Rational World पे ही डिबेट अवेलेबल है और उस पे मैं फिर से अलग से वीडियो भी बना दूँगा कि उन्होंने जो दावा की दावा किया है ना कि इनके शब्द मिलते हैं, दरअसल इनके शब्द हैं ही नहीं वो।
हाँ सर पर हाँ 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 सर देखी थी वो मैंने। हाँ लेकिन हम्म, हाँ बस बस सर पर उसको सर भाषा भाषा विज्ञान के टॉपिक के अंदर उसको फिर सम्मिलित करना सर आप उसको, क्योंकि उसमें ये पता चल रहा है जो हित्ती परिवार की भाषा कुछ कुछ लोग तो ये कहते हैं कि वो जो जैसे भारोपीय परिवार का अलावा उसमें जो सामी परिवार है ना सर, सेमेटिक, जिसमें ये आ, सुमेरिया की भाषा है, असीरिया की भाषा है, बेबीलोनिया की जो भाषा है, उनसे ज्यादा मैच खाता है वो।
इनके शब्द ही नहीं हैं। हाँ, हाँ। हुँ। हुँ, हुँ।
तो मतलब ना उसकी उनकी इनकी लिपि ना उनका वो भाषा परिवार समूह तक भी लोग उस पर उंगली उठा रहे कि भाषा भारतीय भाषा परिवार भी नहीं है। और भारतीय भाषा जो भारतीय यूपी जो भाषा परिवार में आता है तो उसमें भी जैसे दो भाग बांट रखे हैं सर, कैंतम और सतम, यानी एक जो सौ को कैंतुम कहते हैं और एक सौ को सतम कहते हैं। तो कैंतुम परिवार से ज्यादा मतलब उससे ज्यादा मैच कर रही है वो इतनी की जो भाषा है, नहीं कोई लेना देना नहीं है, बिल्कुल जीरो परसेंट उसका वो है सर इनके फेवर में। और एक सर ईरान के इतिहास में एक एक काल आया था मीडियन empire.
हुँ, हुँ। अच्छा, एक 1 Minute ज़रा रुकिएगा, मतलब सिराज जस्ट 1 मिनट रुकिएगा, यहाँ पे वरुण जी ने लिखा है, भाई ये सब प्रोपेगेंडा है गोंडवाना और पोंग अ, पंजिया लैंड को गोंड जाति से कुछ लेना-देना नहीं है।
Okay okay sir okay. हम्म।
Gondwana land million years old है, टू डिफरेंट थिंग्स। हाँ, ये बिल्कुल सही बात।
हाँ हाँ बिल्कुल वो अलग वो है, हाँ इसका भी एक उन्होंने हाँ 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 हाँ
ये जो बिल्कुल अलग चीज़ है ना, गोंडवाना लैंड तो मिलियंस इयर्स अगर पुराना है, तो आज के ह्यूमन civilization से कुछ लेना-देना नहीं है।
हाँ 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 वो कुछ उसका भी एक थ्योरी चला रखी है सर।
तो हाँ, बोलें, बोलें।
मैं ये कह रहा था सर, जो ईरान में एक युग आया था मीडियन एम्पायर, जिसे हिंदी में माद साम्राज्य कहते हैं, 600 ईसा पूर्व, 680 ईसा पूर्व।
हुँ, हुँ। जी।
तो उसमें एक राजा हुआ था सर रिष्टि बेग।
ओके।
वो हुआ था पाँच सौ पिचासी ईसा पूर्व ऋष्टिवेग सर। उसके बाद उसको ऋष्टिवेग को हटाया था क्रूस ने,
हुँ, हुँ।
जिसने सर वो हकामनी साम्राज्य की स्थापना की थी, हकामनी साम्राज्य सर पाँच सौ पचास ईसा पूर्व में। तो जो ऋष्टिवेग, जो ऋष्टिवेग का जो सर वो ऋष्टिवेग और क्रूस, ऋष्टिवेग को हटाया था क्रूस ने, तो वो पूरी कहानी जो कृष्ण और कंस है ना उससे मिलती है सर उनका इतिहास पूरा।
ओके।
यानी जो क्रूस का बचपन है, जो वही कृष्ण का जो बचपन है ना सर, उसको वहां से लेके जाया गया था जेल में से, उसको वहां पहुंचाया गया था।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो उससे मिलती है सर कृष्ण की पूरी वो मतलब क्रूस की पूरी कहानी, जो हकामनी साम्राज्य की स्थापना की थी ना ईरान में सर क्रूस ने, और ऋष्टिवेग उसको उसका उसका वो बताया गया है, जो वो मतलब कंस को जैसे कृष्ण हटाता है ऐसे क्रूस है जो ऋष्टिवेग को हटाता है, और उस क्रूस को उसके माता पिता को जेल में उसको बच कैसे वहां से निकाला जाता है, मतलब पूरी मैच करती है उससे।
हाँ, हाँ, हाँ।
<laughs> ऐसा लगता है कि उस कहानी को यहाँ पर जो अपने जो वो थे बुद्धिस्ट की जातक कथाओं के जो पात्र थे उनको उठा के और उस कहानी में फिट कर दिया। मतलब पात्र तो यहाँ के ले लिए नाम तो, और कहानी वहां की थी।
हुँ, हुँ।
जो ये अपना जो कृष्ण के जन्म
हखमनी साम्राज्य कब का था? कौन सी सदी का था हखमनी साम्राज्य?
सर ये पाँच सौ पचास ईसा पूर्व, पाँच सौ पचास ईसा पूर्व,
अच्छा, यानी कि
जिसमें वो होता सर दारा हुआ था, जिसने सिंधु घाटी में अपने वो किया था ना आक्रमण, दारा दारा हुआ था सर, जिसे डेरिस बोलते हैं, और एक उसके बाद जरक्सिस हुआ था।
हुँ, हुँ, हुँ। ओके, ओके, ओके। हुँ, हुँ, हुँ।
तो इस पे भी आप सर ईरान
हाँ, तो ये देखिए ये ये चीज़ जो है ना हमें 2-3 चीज़ें समझनी होगी कि बुद्धा जिस इलाके में थे, वो जगह और ईरान वाला जो जगह है वो बिल्कुल अलग जगह है।
हम्म हम्म
वहाँ की संस्कृति बुद्धा के समय में अ, हावी नहीं थी बुद्धिस्ट पे।
हम्म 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 हम्म
ये थोड़ा-सा हमें क्षेत्र समझना पड़ेगा। उस क्षेत्र में सर्वस्तिवाद बुद्धिज़्म पनपा था।
हम्म हम्म
जो पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान वाला जो क्षेत्र है, उधर सर्वस्तिवाद बुद्धिज़्म का कब्ज़ा था और इसीलिए कहानियाँ जो है ना बहुत सारी जो मैच करेंगी, ये भी मैच करेगा कि बौद्धों की बहुत सारी कहानियाँ जब ये वहाँ जाती हैं, बाहर जाती हैं, तो विदेशों में बुडापेस्ट और जगह-जगह पे इनकी जातक कथाओं की कहानियाँ, बुद्ध की कहानियाँ जो हैं, वहाँ पे प्रचलित हो जाती हैं, उनके किरदारों में फिट कर दी जाती हैं।
हम्म हम्म
तो बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं लाऊँगा धीरे-धीरे करके, एक-एक करके सारी चीज़ें आती जाएँगी।
हाँ सर, वो उसके बारे में जो वो एक, एक वो एक हुआ था सर पैगंबर मानी, जिसने मानने के बाद की स्थापना की थी दो सौ दो सौ इकतालीस ईस्वी के आसपास।
हुँ, हुँ।
तो उसने उसने चार पैग उसने मानक के बाद में ये है कि चार पैगंबर हैं सर उसमें, जरथुस्त्र है एक तो जो ईरानियों का है, एक बुद्ध है, एक उसमें ईसा मसीह है, और एक मानी जो मानी खुशियों में है।
हाँ, हाँ। हुँ, हुँ।
और बाद में ईरान में काफी फल फूला था ये, और उसके बाद ये समाप्त हो गया।
ओके।
और अब बाद में जो चाइना में नहीं सर, उइगर वहाँ उस क्षेत्र में बचा रहा ये मानिक के बाद। और मानी को फांसी पर लटका दिया था इन किसने सर, ये जो जो बाद में जो आया था ससानी राज्य, मतलब इसके जो हकामनी के बाद वहां पर ईरान में सासानी राज्य स्थापित हुआ था, सासानी साम्राज्य।
हुँ, हुँ।
तो उसका एक राजा था सापुर, उसने माँ जरथुष्ट जो जरथुष्ट था ईरानी, जो फारसी धर्म था ईरानी, उसको मतलब राज्य धर्म घोषित करके मानी को फांसी पे लटका दिया था।
हुँ, हुँ।
तो मानी के टाइम में ये कहा जाता है कि ये जो बुद्धिस्ट धर्म ईरान तक, उससे भी आगे ग्रीक तक, वहां तक काफी फैला था इधर चाइना में, क्योंकि ये जो रूट था ना सिल्क रूट, उस पर पड़ता था ये जो ईरान का ये जो मान्य के जहाँ रहता था।
हुँ, हुँ।
तो ये बात है सर दो सौ चौबीस, मतलब ये माना दो सौ चौबीस हिसाब, मतलब दो सौ चौबीस ईस्वी के आसपास की बात है, दो सौ चौबीस ईस्वी के बाद उस टाइम खूब फला फूला बुद्ध धर्म है जो, और मानने के बाद अब तो खाली समाप्त हो चुका है। लेकिन ये है कि अब ये बचा है तो केवल उइगर, उइगर में जो चीन का हिस्सा है वहाँ बचा था, उसी टाइम समाप्त हो गया ये, जब इसको वहाँ का ईरान में इसको जरथुष्ट को, जरथुष्ट को वहाँ का वो घोषित कर दिया था ना सर, इसको पर्सियन धर्म को ईरान का राजधर्म घोषित कर दिया था सापुर ने, जो कि ससानी साम्राज्य का एक राजा था।
हुँ, हुँ। ओके, ओके।
तो उस टाइम बुद्धिस्ट, बुद्धिस्ट धर्म। सर मैं इस पे बात करूंगा सर चमत्कारों के ऊपर थोड़ा सा।
हाँ, हाँ। अच्छा इस इनका थोड़ा पढ़ लें वरुण जी कुछ यहाँ पे कह रहे हैं। ये लिखते हैं कपूरीवाज का दिमाग ऐसे काम करता है कि संस्कृत वर्ड मैच करता <chuckles> मैच करते रहते हैं।
ओके ओके सर।
अब्राहम को ब्राहम से जोड़ देंगे, जिसका इनके बाप से भी कोई रिलेशन नहीं है।
<chuckles>
हाँ, ये बिल्कुल सही कहा है इन्होंने जब ताजमहल को तेजो महल अ, बनाया था और सरस्वती को सारा अ, स्वाति बनाया था, उसी समय इन्होंने ब्राहम को अब्राहम, अब्राहम को ब्राहम बना के ब्रह्मा बनाया था।
<laughs> ये तो
ये पूरे वही लोग हैं।
हाँ सर ये <chuckles>
ये लोग जो है ना, ये लोगों ने अपने बाबूजी इतनी बार बदले हैं, इतनी बार बाबूजी बदले हैं। अंग्रेज़ आया, तुरंत बाबूजी बना लिया अब्राहम को, कि हम विदेशी हैं हम विदेशी हैं। सब लाइन से लिख रहे हैं विदेशी हैं। मुगल आए, इन्होंने बाबूजी विदेश में बना लिया अपना। आज जब देश पे कब्ज़ा है, तो आज बाबूजी भारत में खोज रहे हैं ये। तो ये बाबूजी बदलने में माहिर हैं। बिल्कुल सही कहा वरुण जी, शुक्रिया।
सर प्राकृत
हाँ, बोलिए मुदस्सिर आप चमत्कार पे बात करते हैं, चलें।
सर एक बात थोड़ा सा एक बोल दूं, प्राक जो प्राकृत भाषा के जो प्राचीनता दर्शाने में एक, एक वाक्पति राज था जिसने बुक लिखी थी सर, गौड़ बहु, वाक्पति राज हुआ था, उसने एक बुक है उसकी गौड़ बहु, प्राचीन बुक है, उसमें वो लिखता है कि जल सागर में प्रवेश करता है और सागर में से ही निकलता है, उसी प्रकार सभी भाषाएं प्राकृत में ही प्रवेश करती हैं और प्राकृत से ही निकलती हैं।
हुँ, हुँ। हुँ।
तो ऐसे एग्जाम, ऐसे, ऐसे एग्जाम्पल नहीं देते जिसमें जो प्राचीन लेखक है जो प्राकृत को बताते हैं ना कि सारी भाषाएं इसी में, जैसे सागर जल में समाता है, जल से निकलता है, जल है जो सागर में से निकलता है और सागर में समा जाता है, उसी प्रकार प्राकृत सारी भाषाएं प्राकृत में से निकलती है और प्राकृत में ही समा जाती हैं।
हुँ, हुँ।
ऐसे उन्होंने मतलब वो लिख रखे हैं सर, दोहे लिख रखे हैं, प्राकृत भाषा में ही लिख रखे हैं ये भी। तो ऐसे एग्जाम्पल ये नहीं देते। नमी साधु का एक काव्य अलंकार है, उसमें भी उसने प्राकृत को बताया कि प्राकृत सब भाषाओं की जननी है। ऐसे एग्जाम्पलों को ही हटा देते हैं सर, ये और चीज लाते हैं। हाँ सर मैं बात कर रहा था सर चमत्कारों की।
हुँ, हुँ।
तो मैं सर दिल्ली था, दिल्ली जॉब कर लगी थी मेरे एक बार। तो मैं क्या था कि वहाँ जैसे मैं बस का इंतजार कर रहा था तो एक वो चमत्कार दिखा रहा था, वो जादू टोना दिखाने वाला। तो उसने खोपड़ी पर आ, कुछ जो मानव खोपड़ी, मानव बोला तो मानव खोपड़ी का हिस्सा है, कपाल है, तो उसमें वो पानी उस लोगों को पहले तो अपनी बातों में फँसाता है, फिर कहता है कि जगह नहीं छोड़ना, अभी मैं खोपड़ी पे पानी दूँगा और आग इसमें अ, जो आत्माओं का मतलब वो होगा, आत्माएँ होंगी तो वो जलेंगी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो उसमें पानी छिड़क पहले तो घंटे में से पानी पीता है, फिर पानी को उसमें जैसे हाथों से छींटा मारता है उसमें अ, विस्फोट होता है, मतलब आग लगती है एकदम से। तो अब <chuckles> मैं तो सर साइंस का था पहचान गया।
हुँ, हुँ। सोडियम।
हाँ, हाँ, उसमें क्या कर रहा है वो मामा खा रहा था और मामा खाते-खाते उसने पता नहीं कब उस पुड़िया में से एक स- सोडियम का टुकड़ा उस खोपड़ी के अंदर डाला और पानी फेंका उसमें आग लगा दी।
सोडियम।
<chuckles> तो ऐसे बहुत से चमत्कार है सर, उसके बारे में आप है ना एक वीडियो बनाओ स्पेशल जो इन चमत्कारों की पोल खोले। जैसे अ, कुछ चमत्कार दिखाते हैं ना सर कि हवन कुंड में आग लगा देते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
सुना होगा सर, हवन कुंड में आग लगा देते हैं ना घी डाल के, उसमें वो क्या करते हाँ।
हाँ, हाँ। उसमें उसमें पहले कहेंगे कि देखो हम पानी डाल दिए हैं, फिर एक सोडियम लेंगे, थोड़ा-सा रगड़ेंगे और उसमें से अ, धुआँ निकलना शुरू हो जाएगा।
<chuckles>
कहेंगे देखो बहुत बड़ा चमत्कार दिखा दिया मैंने।
नहीं सर, ए- एक और साइंस ट्रिक और है इसकी। <chuckles> एक और साइंस ट्रिक है सर इसकी, वो क्या करते हैं पोटेशियम परमैंगनेट को पहले पीस के सर पोटेशियम जो परमैंगनेट होता है ना अपना, उसको पहले पीस के वो उसमें अ, मिला देते हैं हवन स- जो हवन सामग्री होती है ना उसमें।
हुँ, हुँ, हुँ। हाँ, हाँ। हुँ, हुँ। हुँ।
और उप- और जब घी के रू- घी नहीं लेते, वो लेते हैं प्याली में सर ग्लिसरीन।
ओके।
जब जब उसमें आप जब पोटेशियम परमैंगनेट मिले हवन सामग्री में तो आप जैसे ही ग्लिसरीन डालोगे ना सर
हुँ, हुँ।
तो वो जल उठता है क्योंकि अ, पोटेशियम परमैंगनेट में ऑक्सीजन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है और ग्लिसरीन एक एक है जो कार्बनिक कंपाउंड होता है। और उसमें सर वो उसमें कौन-सी छिपे बिक्री होकर वो जल उठता है।
हुँ, हुँ।
ये है इसका पीछे का साइंस सर।
हाँ, तो ये यही सब तो दिखा के पब्लिक को बेवकूफ़ बनाते हैं ना। गॉड जो है गॉड गॉड ऐसे स्थापित होता है।
बिल्कुल सर। बिल्कुल सर, बिल्कुल।
चमत्कार दिखाएँ ये साइंटिफिक रूप से, साइंटिफिक जो केमिकल रिएक्शन है उसको दिखाकर अ, स्थापित कर दिए गॉड को और पब्लिक इतनी बेवकूफ़ है।
हुँ, हुँ। हुँ।
<chuckles>
<chuckles> हाँ सर, और एक वो सर वो नारियल में से वो निकालते हैं ये अ, क- फूल निकालते हैं और उसमें से लाल रंग निकालते हैं।
हुँ।
जो नारियल के पीछे जो 3 आँख होती है ना सर
हुँ, हुँ, हुँ।
उसमें एक आँख क्या होती है थोड़ी नरम होता है उसका, तो उसमें क्या करते हैं उसमें से वो निकाल के भी गिद्दा उसमें से कली डाल देते हैं कली, जो कली अंदर जाती है ना सर तो नमी की वजह से वो खिल जाती है। तो लोग सोचते हैं अच्छा ये तो फोड़ा है हमारे सामने फूल है इसके अंदर कैसे जा सकता है? तो एक ये करते हैं उसमें। <chuckles> और एक सर ये व्हिस्की को वो कर देते हैं सफ़ेद, जो रेड कलर की व्हिस्की होती है ना ब्राउन कलर की। हेलो।
हाँ, हाँ, मैं सुन रहा हूँ सुन रहा हूँ। बोलिए, बोलिए।
हाँ जी सर, तो व्हिस्की में सर ये सोडियम थायोसल्फेट डाल के उसका वा- रंग है जो स- सफ़ेद कर देते हैं ये सर। और एक जब बाब- वो पैर और होता है ना सर जब बाबा जी उसपे से चलता है चद्दर पे चादर पे होके तो उसके पैर है जो लाल निशान बना देते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
उसमें क्या करते हैं सर ये उस जो व्हाइट वो होती है वो होती है चद्दर सूती उसको पहले ही सर उसमें उसमें धोते हैं सर हल्दी के पानी हल्दी के पानी में उसे धो के सुखा देते हैं सर। फिर उसके बाद क्या करते हैं कि बोलो बाबा के अब पैर धो पैर धुलाओ साहब, तो वो क्या दूध से धुलाओ, दूध नहीं होता, वो चूना का पानी होता है सर सफ़ेद।
ओके।
अच्छा।
हाँ, जब बाबा जी जब उस चद्दर पे चलता है तो चूना का पानी हल्दी से वो जो हल्दी जो चद्दर होती है ना सर हल्दी का पानी में सूखी हुई, तो रिएक्ट करती है तो हम जानते हैं हल्दी तो लाल हो जाती है सर चूने के पानी में अपन साबुन आपने बनियान के जब सब्ज़ी लग जाती है और अपन साबुन से धोते हैं तो वही लाल हो जाती है सर।
हुँ, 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 हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो वही वही ट्रिक वो वहाँ अपनाते हैं कि बोलो बाबा ने <laughs> जैसे कदम बाबा के कदम इसमें पड़े लाल हो गया।
हुँ, जी। तो ये सब कारनामे हैं और अ, साथियों आपने देखा है मत्स्य राज जो हैं ये अ, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव जानकारी भी देते रहते हैं और आपने देखा है कि चमत्कार के कई किस्से इन्होंने सुनाए हैं।
एक
हाँ, कुछ और भी बताना चाहते हैं, वो भी सुन लेते हैं। जी, मत्स्य राज बताएँ।
सर एक वो हम जैसे किसी बाबा जी के पास गए सर कुटिया में तो वो क्या करता है कि हमारे सामने आ, वो एक वो कहता है वो लाओ एक भगोना लाओ पानी का लाता है उसमें से वो पानी पीता है इसका मतलब ठंडा पानी है।
हुँ, हुँ।
फिर उसमें क्या करता है सर वो चावल डलवाता है अपने भक्तों से चावल डाल दो उठा के चावल डाल देता है और उसे ढक देता है और आधे घंटे बाद वो चावल पक जाते हैं बिना किसी आग के बिना किसी उसके। तो बड़े चमत्कार होता है सर उसमें कह रहे ये तो बाबा ने कुछ नहीं किया या फिर कई बार क्या करते हैं बेवकूफ़ बनाने के लिए उसको एक नीचे एक छोटा दिया रख देते हैं। तो ऐसा लगता है कि अच्छा दिया की इतनी सी लौ में कैसे पक गए चावल? उसमें भी सर वो चावलों में ऑलरेडी चावल के आकार जो के वो एक वो होता है वो जैसे चूना जैसे चूना का हम चूना को पानी में डालते हैं ना सर तो वो पानी उबलने लग जाता है। ऐसे ही ऑलरेडी क्या करते हैं कि ये च, च, उसके चावल के आकार के जो कैल्शियम कार्बोनेट जो पानी में पानी को उबालता है उस उसको उसमें पहले ही उसके साथ वो कर देते हैं मिक्स कर देते हैं और जैसे ही पानी में डाल के चावल को ऊपर से उसको ढक देते हैं तो वो पानी उसमें वो अंदर उबलता है और चावल पक जाते हैं सर। तो उसका प्रसाद फिर भक्तों को दे देता है वो।
हुँ, हुँ।
तो भक्ति सोचते हैं अरे बाबा ने चमत्कार कर दिया या तो बिना आग के या दिया के लो में चावल पका दिए।
<chuckles>
<chuckles> और वो बड़े बड़े वो होते हैं सर।
हाँ।
<chuckles>
हाँ, तो हाँ जी, बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा है। यही छोटी-मोटी ट्रिक्स जो होती हैं, पब्लिक जो आम जनता नहीं जान पाती है और ये बाबा ढाबा देखें, थोड़े से तो ये अपडेटेड होते हैं आम जनता से, तभी ये बेवकूफ़ बना पाते हैं तभी ये बेवकूफ़ बना पाते हैं और लोग जो हैं खुद अपडेट रहना नहीं चाहते।
हाँ। बिल्कुल सर। <chuckles>
और दूसरा कोई जैसे हम लोग अपडेट जब करते हैं कि थोड़ी-सी आप लोगों को अपडेट होने की ज़रूरत है, तो उनको लगता है कि यार उनके आस्था पे हम लोग प्रहार कर दिए।
बिल्कुल सर ये
भई हम लोग आपको अपडेट होने की बात करते हैं कि ऐसी-ऐसी चीज़ें तकनीक आ गई है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
ज़रा सोचें, ये आज तक किसी बाबा ने आपको कोई सेलफ़ोन बना के क्यों नहीं दे दिया?
हाँ सर, बिल्कुल, बिल्कुल।
ये चमत्कार दिखा दिया, आपको बिजली बना के क्यों नहीं दे दिया, आपके घर में रोशन कर दिया?
हुँ, हुँ।
आपके यहाँ बैटरी वगैरह बना के, चार्जर बना के क्यों नहीं दे दिया? इतने चमत्कार दिखाता है।
बिल्कुल सर।
चमत्कार दिखा रहा है वो अ, दान-दक्षिणा आपसे ले रहा है। हुँ।
बिल्कुल सर। सर इस पर एक सीरीज़ आई ना एमएक्स प्लेयर पर आश्रम।
उसको तो <chuckles> हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
उसमें काफ़ी भंडाफोड़ किया <chuckles> उसमें सर काफ़ी मतलब ज-
थर्ड थर्ड पार्ट तो और ज़बरदस्त है, एक बदनाम आश्रम।
हाँ सर।
हुँ, हुँ।
<chuckles> उसका वो सर उन्होंने उसका कारण है सर बदलने का।
आश्रम में रखा था लेकिन भोपाल में वो भक्तों ने अंध भक्तों ने उस पर वो कर दिया था ना उस पर उस, उनके शूटिंग उस पर शेड्यूल पर हमला कर दिया था उसके उन पर कि ये हाँ तब उनकी हमारे आप आश्रम को बदनाम कर रहे हो हमारे इंडियन कल्चर फलाना ढीका तो बेचारों को मजबूरी में बदलना पड़ा उसका नाम आश्रम की जगह एक बदनाम आश्रम रखना पड़ा।
हुँ, हुँ। अच्छा, ओके। <laughs>
ये देखो क्या करते
देखिए, ये ये चीज़ें भी चल रही हैं, बताएँ।
हाँ भोपाल में था इसका वो लगा हुआ था सेट सर उस पर इन्होंने अंधभक्तों ने कौन सा था ये कौन से दल वाले उन्होंने उन्होंने उसको आए थे अखबार में बकायदा बॉबी देओल और प्रकाश झा कौन है इसका वो डायरेक्टर उसको उन्होंने बकायदा इन्होंने तोड़फोड़ की थी सर वहां पर।
<chuckles> हाँ। हाँ, उसने अ, वो किया है कि राजस्थान सरकार और मध्य प्रदेश सरकार दोनों को डेडिकेट किया है, समर्थन जताया है कि इन लोगों ने हेल्प की है।
हाँ हाँ हाँ।
हाँ, ठीक है ठीक है, मुदस्सिर राज।
हाँ हाँ। उसमें उसमें सर एक खूबसूरत चीज बताई गई उसमें खूबसूरत चीज ये बताई गई है कि जब जैसे कहीं जाते हैं ना भक्त उसमें आश्रम में और वहां जाते ही तो हमारा पूरा शरीर का दुख दर्द खत्म हो जाता है, सारी टेंशनों से हम मुक्त हो जाते हैं सर।
हाँ, और कुछ कहना है? हुँ, हुँ।
उनको अफीम का प्रसाद <laughs> अफीम का प्रसाद या फिर ऐसे कोई <laughs> वो इनको खिला देते हैं और ये सोचते हैं कि बाबा के यहाँ आते तो चमत्कार हो गया, हमारे तो शरीर का दुख दर्द दुख दूर हो गया और हमारी सारी टेंशन खत्म हो गई।
हाँ, हाँ, हाँ।
सर ये भी देखो, ये भी एक वो है चमत्कार। और सर <laughs> एक बात और बताता हूँ, गाँव में जो सबसे पहले बाबा जाते हैं ना सर अपना डेरा डालते हैं
हाँ, हाँ, हाँ।
तो तो ये करते क्या है कि गांव के जो जो बदमाश होते हैं ना सर <laughs> उनको इकट्ठा करते हैं, उनको अपना चेला चपाटा बनाते हैं, वो प्रचार करते हैं फिर बाबा का, अरे बाबा बहुत है, बाबा ने हमारा ये कर दिया वो कर दिया, पूरा गिरोह सक्रिय होता है सर ये गाँव में।
हुँ।
मैंने देखा है, मैंने खूब देखा है सर। जैसे गांव के कई लोग जाते हैं ना, अरे चलो बाबा के माँ, तो मैं वहां जाके ये अवलोकन करता हूँ कि जो गांव के सबसे बदमाश होते हैं ना उसके आश्रम में बैठे पाते हैं और वो अफवाहें उड़ाएंगे, अरे मैं बाबा जब से आया मैंने शराब पीना छोड़ दिया है, मैंने चोरी करना छोड़ दिया है, मेरा ये हो गया, मेरा वो हो गया, और ये सब मिल बांट के खाते हैं सर।
हाँ, हाँ।
<laughs> और और जैसे ये इनका ग्रो जैसे आपने पहले बताया था, मैं सुन रहा था, उसमें अच्छा बताया था कि जैसे मैं कोई गांव का बाबा फेमस हो गया सर, मैं जाऊंगा उसके पास तो उसके दुकानदार पूछेगा भाई कहाँ से आया है, अच्छा अच्छा, वो पूरा पता ले लेगा और वो फोन करके बता देगा उसको पूरी चीज, और वो वहां जाके बाबा उसको बता देगा अच्छा तू वहां से आया है, उस गांव से आया है, ऐसे ऐसे करके ये अपना चमत्कार के नाम पे लोगों को बेवकूफ बनाते हैं सर।
जी, जी। बिल- बिल्कुल सही कहा है आपने।
हाँ जी सर, तो ये है सर इस पे चमत्कार पर जो एक साइंस सीरीज ली सर आप, जिसमें ये जितने भी चमत्कारों को आप है ना हाँ, जो स्पष्ट करो सर उनको, और फिर ब- इनसे पूछो सर अ, ओ- इसमें डिबेट में कि आपके साथ क्या चमत्कार हुआ, फिर उस सारे चमत्कारों को सर इकट्ठा करके उसके पीछे का जो विज्ञान है वो अगले एपिसोड में लेके आओ सर।
हाँ, हाँ, आज भी मैं स्वागत करता हूँ उन तमाम लोगों का जिनके-जिनके साथ चमत्कार हुआ है और चमत्कार के नाम पर क्या-क्या हुआ है, वो आके मैं स्वागत करता हूँ, आएँ अपनी बातों को रखें।
हाँ।
हम लोग भी तो देखें ना किसके साथ क्या चमत्कार हुआ है, तभी तो उसका हम लोग सर्जरी करेंगे ना।
हाँ। हाँ उसके पी
हुँ।
बिल्कुल सर, आप फिर उसके पीछे के विज्ञान आप नेक्स्ट एपिसोड में लेके आइए ताकि उनको बेचारों का अ, जो <laughs> थोड़ा सा ठीक है सर।
हुँ, हुँ। जी, जी, ओके, ठीक है ठीक है मुदस्सिर राज। चलें, आने के लिए शुक्रिया आपका।
और यहाँ पे वरुण जी ने देखें एक बड़ी अच्छी बात लिखी है, ये लिखते हैं एसजे माफ़ कीजिए भाषा के लिए, ब्राह्मण सब चीज़ में बोलते हैं ये हमारे एंसेस्टर ने 2000 साल पहले ही कर दिया। क्या कोई ब्राह्मण आएगा कि सबसे पहले हमारे एंसेस्टर ने 2000 साल पहले पाद मारा? हाँ, ये ये बिल्कुल सही क्वेश्चन इन्होंने खड़ा किया है कि भाई जब सारा काम जो है 2000 साल पहले ही ब्राह्मण के पूर्वजों ने कर दिया, ब्राह्मण के ऋषि मुनियों ने कर दिया, तो ये सारा काम भी उन्होंने ही कर दिया होगा। दुनिया के जितने काम जब उन्होंने ही सारा काम कर दिया है, तो सारे काम करके बैठे होंगे। तो ये एक बड़ा गजब का लॉजिक इनका ब्राह्मणों का लगता है कि ये पहले तो कहते हैं कि सारा काम जो है इनके पूर्वजों ने कर दिया, ये निठल्ले बन के घूमते हैं। निठल्ले ही तो हैं। फिर क्या किया इन्होंने आज तक? अंग्रेज आए, उनके चाटुकार बन गए, मुस्लिम आए, उनके चाटुकार बन गए। तो इनके क्या पूर्वज भी जो है वो चाटुकारिता ही करते थे क्या वो? चाटुकारिता में किताब लिखते थे क्या? अल्लाह उपनिषद लिख दिए, ये लिख दिए। हम्म? तो ये अच्छा सवाल आपने खड़ा किया है, शुक्रिया आपका वरुण जी। चलें अब देखते हैं और कौन डिबेट के लिए आए हुए हैं, तो डिबेट करेंगे। देखिए मैं साथियों बताता हूँ, जो चमत्कारिक पुरुष लोग हैं ना, उनको थोड़ा सा आप लोग मौका दीजिए। चमत्कारी पुरुष जब आएंगे तो उनका चमत्कार सबको सुनने को मिलेगा ना, ठीक है। चले यहाँ पे एक आए हुए हैं, what should I do, इनको मैं जोड़ता हूँ। बोलिए what should I do, क्या कहना चाहते हैं?
अ, नमस्ते। अ, आवाज आ रही है?
आपके साथ भी कोई चमत्कार हुआ है? जी।
हाँ हुआ है। हालांकि मैं अभी तीन टॉपिक पे बात करना पसंद करूंगा।
हाँ, आ रही है, आवाज़ आ रही है।
हाँ, मैं तीन टॉपिक पे बात करना पसंद करूंगा। दो टॉपिक तो चमत्कार से रिलेटेड है और एक टॉपिक थोड़ा सा पॉइंट से हट के है, है ना।
हाँ। हम्म, हम्म।
तो मैं शुरुआत करता हूँ थोड़ा सा पॉइंट से हट के।
हम्म, हम्म।
जैसे मैं नास्तिक बन जाता हूँ, है ना, तो हम लोग को उसके बाद क्या क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, ये मेरे साथ हो रहा है।
अच्छा जी।
और ये चीजें मैंने पापा से सीखा। पापा उस कम्युनिटी में रह के उस कम्युनिटी में बुराई करते थे, पर उस कम्युनिटी में रहते थे, है ना। पर सोसाइटी से निकाल दिया गया।
हम्म, हम्म।
तो बाद में जब हम लोग के साथ ये क्वेश्चन खड़ा होता है कि हम मरने के बाद कौन हम लोग को रिस्पॉन्सिबल लेगा, क्योंकि जब मैं पापा जब डेथ हुए थे तब उसमें मैं भी नहीं था, और हॉस्पिटल में जब डेथ हुए थे तो उनके सामने सिर्फ एक ही व्यक्ति था।
हम्म, हम्म।
और ना फिर वो डेड हो गए, उस समय मैं बहुत दूर था।
हम्म, हम्म।
जब वो वहां से बॉडी लेके आए तो हमारे कम्युनिटी ने भी एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं कर दिया, मना कर दिया। तो फिर उनके ब्रदर ने जैसे तैसे कन्विंस करा सभी को। उसके बाद जब उनको कब्रिस्तान लेने गए, वहां भी, भी हमारे डिस्कस करना पड़ा कि इनको यहाँ हम नहीं अ, रख सकते। मतलब वो एक क्वेश्चन खड़ा हो जाता है हमारे सामने कि अगर हम ये कम्युनिटी को नास्तिक बन के हम निकल जाते हैं तो हम उसके बाद क्या करें? ये चीजें मैंने अभी इन फीचर्स अभी आज ही मेरे साथ कुछ घटना हुई और ये चीजें मैं अपने बच्चों के साथ भी फेस करता हूँ। बच्चे हम तो अभी दूसरी कम्युनिटी में रहते हैं, दूसरी जगह पे रहते हैं, तो वहाँ भी सबको मालूम है कि मैं ये सब चीजों को नहीं मानता, तो वहाँ पर मेरे बच्चों के साथ तो बिहेवियर खराब होता है। हम अपने कम्युनिटी में आते हैं तो वहाँ भी बच्चों के साथ बिहेवियर करता तो इवन आप बात नहीं मानोगे, मैं डेढ़ साल से अकेले रह रहा हूँ, मतलब इवन मैं वाइफ भी छोड़ के चले गई है। तो वो चीजें मुझे अक्सर खाई जाती है कि अगर चलो ठीक है कल को मैं घर पे ही कुछ हो जाएगा तो मेरे कुछ गिने चुने दोस्त है उनके अलावा किसको पता चलेगा। और ये चीजें मैं डेढ़ साल से बहुत फेस कर रहा हूँ और ये चीजें हो सकती है बहुत से लोगों के साथ नेगेटिव फेस करना पड़ता है। आज ही मेरा जब एक्सीडेंट हो गया, आज ही, और आप अच्छा टॉपिक भी मिल गया था, आ, आज मेरा एक्सीडेंट हो गया तो मैंने शायद किसी दोस्त से हेल्प मांगी, मेजर एक्सीडेंट था और अभी भी मैं थोड़ा सा पाँव में फ्रैक्चर है। तो मेजर तो सभी लोग ऐसे मजाक कर रहे थे कि हाँ तुम अपने समाज वालों को बुलाओ, वो आ जाएंगे हेल्प करने के लिए वो। फिर मैंने एक दोस्त को बुलाया, वो भी बोल रहे कि तुम अपना मतलब टिंच कर रहे थे। फिर जिसके यहाँ गया था वो कुछ लोगों ने मेरे घर छोड़ के आए, ये कंडीशन थी। तो कभी आज भी मैं बहुत सोच रहा हूँ कि इसके बाद हम क्या करें अगर हम ये सब चीजें काट कर देते हैं, उसके बाद हम लोग का मरने के बाद क्या है, कहाँ, मतलब ये हमेशा क्वेश्चन खड़ा होता है कि हमारे डेड बॉडी में कोई होगा कि नहीं होगा, पता नहीं नगर निगम वाले आके ले जाएंगे, झोंक देंगे, क्या करेंगे, मतलब ये फेस होता है। मेरे फ्रेंड जितने भी वो सब बहुत हार्ट्स बहुत बहुत बिलोंग करते हैं रिलीजियस में। एक तो ये हो गया मेन टॉपिक, इसका सॉल्यूशन होना चाहिए, है ना। दूसरा ये जो आ, का, काला जादू।
ठीक ठीक है, एक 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 मिनट ठीक। इसमें आपने जो कहा है कि इसके बाद से क्या करें, तो थोड़ा-सा इसको डिस्कस अच्छा आप और भी प्रश्न रखना चाहते हैं, चलिए वो भी सुन लेता हूँ।
हाँ। हम्म,
लेकिन उससे पहले मेरा एक प्रश्न है कि क्या आप व एथिस्ट हैं?
हाँ।
नास्तिक हैं? अ, नहीं आप अ, प्रॉपर एथिस्ट हैं या अभी आप जो है अ, थोड़ा-सा आप उम, बिलीव करते हैं ईश्वर वगैरह पे, आत्मा वगैरह पे, धार्मिक ग्रंथों पे?
नहीं देखिए, अ, इंसान एक बिन पेंदा लोट लोन मत नहीं नहीं बाबा नहीं, इंसान एक बिन पेंदा लोटा के समान है।
या या किसी बाबा वगैरह पे?
जो अपना स्वार्थ दिखता है वो उस हिसाब से ढलने की कोशिश करता है। मैं अगर बाहर जाता हूँ तो ऑब्वियसली मैं ना सभी लोगों को बताता हूँ, पर जहाँ मेरा सेल्फ होता है तो वहाँ थोड़ा सा मुझे इन्वॉल्व होना पड़ता है बच्चों के खातिर कि हाँ चलो ठीक है, अ, यहाँ चले जाते हैं वहाँ चले जाते हैं। वो चीज़ अब मैं अपने बच्चों के कारण करना पड़ रहा ना, तो वो सिर्फ एक फॉर्मेलिटीज बोल सकते हैं हम लोग। तो एक अ, अगर मैं हंड्रेड परसेंट बोलूँ तो हंड्रेड परसेंट में, पर हाँ कुछ फैमिली के लिए थोड़ा सा मेजर रखना पड़ता है, क्योंकि मैंने कहा ना कि मेरे बच्चे भी मुझे बहुत याद करते हैं, डेढ़ साल हो जाएगा अभी कुछ दिन बाद, तो बच्चे भी याद करते हैं। मतलब वो हमारे सोसाइटी में बोला कि या तो फिर अलग हो जाओ, तुम मानते हो तो तुम अलग हो जाओ ताकि तुम्हारे बच्चों पे इफेक्ट नहीं पड़े, तुम्हारे बच्चों में शादी में कौन आएगा, तो ये फॉर्मेलिटीज है, रीति रिवाज है, कौन करेगा। इस तरह से हम लोग के कम्युनिटी में बात होती है। तो वाइफ भी थोड़ा सा अम, अलग हो गई है, वो अलग ही रहती है और मैं भी अलग रहता हूँ। तो मैंने कहा ठीक है बच्चों को अच्छा सा, हम तो चलो ठीक है हम तो अपनी जी गए, कम से कम बच्चों की लाइफ के लिए तो थोड़ा हम लोग थोड़ा सिक्योर तो हो जाए, वो जब बड़े होंगे तब अपना फ्यूचर देखेंगे।
हाँ कहिए।
चलें, दूसरा प्रश्न आप कुछ कहना चाहते थे, वो भी बोल दीजिए, दूसरा और तीसरा पॉइंट।
हाँ दूसरा क्वेश्चन है। हाँ जहाँ तक ब्लैक मैजिक का है सवाल, अ, मैं बिहार से बिलोंग, बिहार से थोड़ा सा मेरा टच में है, थोड़ा सा अलग स्टेट में टच में। तो एक काला कौवा आके हमारे छत पे चिल्लाता था, तो हमारे नाना बोलते थे कि कोई मेहमान आने वाला है। ये मेरे साथ बहुत ट्रेजरी हुआ है और वाकई में दो दिन, एक या दो दिन के अंदर मेहमान आते थे। उस समय तो शायद लेटर भी नहीं चलते थे और टेलीग्राम। ये मेरे साथ एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार बारी। फिर मैं जब अपने होम टाउन पे आया, वहां पर भी मैंने देखा, तो मैंने खुद अपने माँ को बोला कि मम्मी मेहमान आने वाले हैं। तो मम्मी भी मानती थी हाँ मेहमान आने। और वाकई में मैंने वो चीज नोटिस करी कि दो दिन के अंदर, अभी तो मुझे नहीं मालूम, अब तो पता नहीं क्या हुआ, वो दो दिन के अंदर मैंने हंड्रेड परसेंट ये चीजें मेरे साथ अनहैप्पीनेस हुई या कुछ ट्रेजरी या अनलक हो गई, ये मैंने देखा कि कौवा चिल्लाता है तो गे, गेस्ट आते हैं। उस समय तो लेटर लिख, लेटर लिखते थे तो इतना लेट पहुंचते थे कि मेहमान गेस्ट आने के चले जाते तब लेटर पहुंचता था, मतलब एक हिंट भी नहीं मिलता था कि हाँ गेस्ट आने वाले हैं। तो हम लोग तो पहले समझ जाते कि गेस्ट आने वाले हैं। और एक सिक्स सेंस था मेरे अंदर, या तो मैं बोलूँ मेरी दादी मरी थी तब मुझे दो दिन पहले ही पता चलेगा कि मम्मी कुछ होने वाला है। मेरे नाना मरे थे तब भी मुझे, नानी और दादी मतलब चारों को मैं बहुत प्यार करता था, पर उसके दो दिन पहले मुझे बड़ा अजीब सा फीलिंग होता था, ये मैंने एक नोटिस करा था। और मम्मी फिर हम लोग को जब हो जाता था ये कि दो दिन के अंदर हो जाता था, तब मुझे नोटिस होता था कि यार ये कुछ है, कुछ मतलब एक लगाव होता था, ये सिक्स सेंस होता है कि हाँ कुछ कोई अपना कुछ होने वाला है, और ये चीज होती थी। ये एक हो गया अनहैप्पीनेस। सेकंड अनहैप्पीनेस ये मेरे साथ खुद हुआ। मैं पक्का ऊपर विश्वास करता था उस समय, और मैं जब भूत वूत को नहीं मानता था। मैं पढ़ाई में बहुत अच्छा था, और मेरा खुद का जब मैं पंद्रह साल का था तो मैंने खुद अपने घर में लाइब्रेरी और प्रैक्टिकल रूम्स बना लिए थे। उसमें प्रैक्टिकल करता था, बहुत अलग पढ़ाई करता था। तो सब लोग आस पड़ोस वाले बोलते थे कि बड़ा होकर साइंटिस्ट ही बनेगा, मतलब कुछ अलग करेगा। पढ़ाई में मैं बहुत बोलता, पर अनहैप्पीनेस मेरे साथ अगले दिन क्या हुआ कि मैं अपने घर का पूरा सामान तोड़ दिया, बहुत कीमती सामान थे, घर का सामान तोड़ना चालू कर दिया, बिस्तर पेटी करके तोड़ा फाड़ी करना चालू कर दिया। और इवन मैं अपने बुक से जो प्यार करता था उसको मतलब तीन चार दिन में डिस्ट्रॉय कर दिया, पूरा मार्कशीट वार्कशीट चला दिया, मुझे नहीं पढ़ना, मुझे तो बस अलग अलग रहना है, मैं कुछ नहीं आता, कुछ नहीं मानता, ये सब करके। इवन मैं try to attempt to suicide, मतलब इवन यहाँ तक पहुंच गया था, घर छोड़ के चले गया था, फिर वापस आ गया, फिर वापस इवन सेवनटीन ईयर्स में मैं पुलिस स्टेशन में लिखवा के आया कि मैं अपने मर्जी से घर छोड़ना, मतलब उस समय बालिग मतलब मेच्योर भी नहीं था, एडल्ट नहीं था। तो इस समय तो फिर मैं घर चले गया, फिर वहां पर अनअफसोस, फिर ये इसके बाद आप ट्रेजरी होती है। फिर किसी ने बताया कि तुम्हारे घर में जिन है, तो मैंने कहा कि ये क्या होता है भैया, हम तो ये सब चीज़ों पे विश्वास नहीं करते। तो मेरी माँ के आंखों में देखा कि ये देखो जिन तैर रहा है, तो मैंने कहा ये सब फालतू बातें है। और फिर मैं मेरे उंगली में देखा, बोले जिन है, तो मैंने कहा मेरे उससे ये सब मतलब नहीं, मतलब बहुत ज्यादा टेंशन में था मैं। मैंने कहा ये सब विश्वास फालतू बात है, अंधविश्वास हम लोग बात नहीं करते। तो बोले कि ठीक है मैं अगले दिन आता हूँ तुम्हारे घर में, ठीक है। वो अलग कम्युनिटी का आया, हमारे सोफे में बैठा और पीछे बस वो चुपचाप बैठा, और मैं उससे बड़बड़ा रहा कि तुम फालतू बात हो ये सब। मैं हालांकि मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ बड़ों को, पर मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्यों मार्कशीट जला दी, क्यों बुक जला दी, मुझे आज तक नहीं पता।
तो उसने बोला कि ठीक है तुम मैं खोदने के लिए कुछ लेके आओ। तो किचन में गया तो चम्मच, मैंने कहा कि चम्मच लेके जाता हूँ, चाकू से मार दूंगा, पर मेरा हाथ अपने आप चाकू में जा रहा था। तो मैंने कहा ये क्या हो रहा है, तो बड़ी मुश्किल से मैं चम्मच उठाया। मेरे पीछे बहुत बड़ा बैकयार्ड है, बोले चलो ठीक है चलो। तो वो बहुत बड़े बैकयार्ड में गया और कोने में ले आके सिर्फ दो बार मारा और सात गठान की रस्सी निकाली। तो मैंने कहा ये क्या चीज है, बोले यही चीजें समस्या है। तो मैंने कहा ये ये तो फालतू चीज है। तो बोले ठीक है इसको फेंक के आओ। तो मैं कहीं फेंक के आ गया बाहर, अ, शायद ले गया वो। उसके ले जाने के बाद मैंने कहा कि ये तुमने छुपाया है, इतने बड़े एरिया में कोई नहीं जानता। तो बोले मैं कल ही बाहर से आया हूँ, विदेश से आया हूँ। तो मैं उस समय शौक रह गया, मैंने कहा यार इसको कैसे मालूम इतने बड़े बैकयार्ड में वो चीजें वहाँ कोने में छुपे। और आप बात नहीं मानोगे, जिस दिन वो जब ले गया, मैंने उससे पूछा कि क्यों किसने छिपाया, तो बोले हम ये नहीं बताते। वो जिस दिन ले गया तब मेरे ब- कंधे से ऐसा वेट हट गया, मतलब मैं उसको विश्वास नहीं करता, मैं उसको विश्वास नहीं करता, विश्वास करता तो ठीक है मैं एक तरह से मन गणित कहानी बताता था। तो वो चीजें हट गई। तो मैंने कहा कि हाँ कुछ चीजें है जो ये चीजें पे विश्वास कर सकते हैं अपन। ये हो गया एक सेकंड हैपनेस। थर्ड है कि अंधविश्वास, जैसे बोलते हैं कि अभी थोड़ी देर पहले कोई डिबेट करने आया था कि भगवान होता है, तो ये सबसे पहले कि स्कूलों में जब हम एंट्री करते हैं तो वहां पर अपने सबसे पहले एंट्री करते हैं स्कूल में, साइंस में जब एंट्री करते हैं।
ये आपका थर्ड था। थर्ड आप बता चुके हैं, आप फोर्थ बताने जा रहे हैं।
हाँ नहीं ये थर्ड पॉइंट, थर्ड पॉइंट है,
थर्ड नहीं थर्ड अ, आपका जो सेकंड सेकंड पॉइंट जो था, वो काला कौवा बोलता था, ब्लैक मैजिक।
थर्ड पॉइंट था। हम्म हम्म, हाँ
सेकंड अ, थर्ड पॉइंट था आपका कि आप भूत-प्रेत नहीं मानते थे, आपकी माँ के में जिन तैर रहा था, तो ये थर्ड पॉइंट था।
हम्म, हाँ।
फोर्थ पॉइंट आप बताने जा रहे हैं।
फोर्थ ये है कि जैसे कि अभी फोर्थ ये ब्लैक मैजिक नहीं, ये थोड़ा सा टॉपिक से हटके, जैसे कि कहते हैं साइंस भगवान को नहीं मानता।
नहीं, पहला आपने कहा था ना 3 आपने कहा था कि आप 3 पॉइंट बताएँगे, पहला अलग है, तो अब पहला आप बता चुके हैं।
हाँ ये अभी अचानक सडनली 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 याद आया मुझे, सडनली याद आया।
हाँ। हुँ, अच्छा चौथा फिर से आपको सडनली याद आया, ठीक है, वो भी बता दीजिए।
तो जब हम, हाँ हाँ, तो ये कभी बड़ी मुश्किल से आपके यहाँ तो एक तो मिलती है सीट। <laughs> तो पहली बात, जैसे साइंस में एंट्री करते हैं तो हम भगवान को नहीं मानते, तो ये बात बहुत अपने आने अपने से अपने हर जगह कम्युनिटी पे कि जब हम स्कूल में एंट्री करते हैं तो अपने अ, भगवान का फोटो, चर्च में जाओ तो क्रॉस का रहेगा, अ, अ, कुछ हिंदू बैकग्राउंड में जाओ तो वहाँ सरस्वती का, मतलब हम लोग को जब एंट्री करते हैं बच्चों में तभी से भगवान की अ, वो डाल दिया जाता है। इवन नासा में भी बहुत से लोग बोलते हैं कि भगवान को नहीं मानते फिर भगवान का फोटो क्यों लगा रखा है, मूर्ति क्यों लगा रखा है। तो ये चीजें हम लोग के साथ बहुत अ, बचपन से ये सब चीजें घुसा दिया जाता है कि भगवान होता है और इसी से साइंस की जर्नी चालू होती है। तो ये सब चीजें बंद हो जाए तो शायद बहुत ज्यादा इम्प्रूवमेंट हो। ठीक है।
अ, अच्छा, जी, जी। तो देखें what should I do मेरा एक और प्रश्न है आपसे कि आपकी वाइफ़ जो आपसे अलग रही हैं, वो क्या मैटर है?
हम्म।
मतलब क- अ, वो किस कारण से अलग रह रही हैं?
आम, सोसाइटी में ही कहते हैं कि तुम्हारा पति तो नहीं मानता है ऊपर वालों को, तुमको बच्चों का फ्यूचर देखना है, हम लोग तुम लोग का हेल्प करेंगे, तुम लोग को मतलब लेडीजों का रहता ही है उनका कि हम लोग को तुमको नहीं मारते। मैं उनके यहाँ जाता हूँ तो वहाँ डिस्कस होता है, मैं अपने जो बड़े लोग होते हैं उनसे डिस्कस करता हूँ। मैंने कहा माना ये सब चीज़ हटाओ, ये चीज़ें नहीं होती है, तो वो डिस्कस चलते रहता है हमारा। तो हम लोग का मतलब वो हम लोग को उसके साथ मेल मिलाप नहीं हो पाता है उनके साथ। तो अभी तो मैं डेढ़ साल से तो जा भी नहीं रहा हूँ कम्युनिटी में। पर वाइफ को उनने अपनी तरफ कर लिया कि अब तुमको तुम्हारे बच्चों को देखना है, शादी कैसे करना है, शादी में कोई आएगा नहीं तुम्हारे साथ। अ, क्योंकि वो मेरे पापा को जानते हैं, जो मेरे साथ मेरे पापा के साथ घटना हुई, तो मैं आज भी अभी मतलब वो सोच के रोने लग गया था कि मेरे पापा बहुत अच्छे इंसान थे, बहुत अच्छे। पर जब उनकी डेड बॉडी जब हॉस्पिटल में जब डेथ हुई तो उनके साथ सिर्फ एक ही पर्सन था, क्योंकि वो कम्युनिटी से ऑपोजिट ही जाते थे। तो मैंने कहा कि अगर हम लोग के साथ ऐसा होगा तो हम लोग कैसे क्या मतलब मजबूरी में हमको वापस उस कम्युनिटी में जाना पड़ेगा।
अच्छा, आप किस कम्युनिटी से बिलॉन्ग करते हैं? मतलब आप कास्ट बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपली अ, कैटेगरी, कॉन्स्टिट्यूशनल कैटेगरी बता सकते हैं, ओबीसी, एससी, एसटी, जनरल।
जनरल से।
अच्छा जी, ठीक। ओके, ओके, चलें अब आपके मुद्दे पर थोड़ी सी बातें कर लेते हैं। हाँ, यहाँ पे पहले तो सचिन लाकरा जी का यहाँ पे सुपर स्टिकर आया है, शुक्रिया आपका सचिन लाकरा जी। फिर इसके बाद हाँ, सोनम कुमारी जी का भी सुपर स्टिकर आया था, शुक्रिया आपका सोनम कुमारी जी। देखें, what should I do, मैंने जो आपकी प्रॉब्लम समझी वो ये पाया कि आप पूर्ण रूप से एथिस्ट नहीं हैं, क्योंकि एथिस्ट जो होता है उसको किसी तरह के भूत जिन्न मानने की ज़रूरत नहीं होती है। आपने पहले केस में बताया कि एक एथिस्ट जो है वो क्या करे, वो अकेलापन महसूस करता है, उसके पिताजी मरते हैं तो वो अकेला होता है, उसको कम्युनिटी के लोग नहीं होते हैं, बीवी अलग हो जाती है। ये सारी बातें आपने बताई कि बहुत अकेलापन महसूस होता है, आप अकेले रह रहे हैं। देखिए, एक एथिस्ट जो है वो कभी अकेला नहीं होता है, कोई भी एथिस्ट अकेला नहीं होता है, क्योंकि जीवन जीने के लिए एथिज्म जो है वो सिर्फ एक सोच है, जीवन जीने की कला अलग है, उसका कुछ भी रिलेशनशिप से लेना देना नहीं है एथिज्म का। एक अच्छा मानसिक व्यक्ति जो होगा, स्वस्थ मानसिक व्यक्ति जो होगा, वो रिलेशनशिप और जो उसकी विचारधारा है उसमें सामंजस्य बैठा बैठा लेता है। आप देखें कि दुनिया में ऐसे बहुत से एक्टर हैं, आप प्रकाश राज का उदाहरण ले सकते हैं, साउथ में हीरो हैं, और भी बहुत सारे हीरो हैं जो जो बिल्कुल एथिस्ट हैं, जो खुलेआम एथिज्म की बातें करते हैं, लेकिन इन्होंने दुनिया से तालमेल बैठा लिया है। प्रकाश राज की फिल्में आती हैं, आज भी आती हैं, कोई ये नहीं कहता कि भाई आप जो है एथिस्ट हैं तो मैं आपको नौकरी नहीं दूंगा।
और वो विलेन का रोल करते हैं, बहुत अच्छा रोल करते हैं। प्रकाश राज जो है मंच पे जब जाते हैं तो आपने देखा होगा कि जो भक्त लोग होते हैं उस मंच को गोमूत्र से धुलवाते हैं कि यहाँ प्रकाश राज आया था, ये तो राक्षस आ गया था भाई, एथिस्ट का, धुलवाते हैं। फिर भी उनकी फ़िल्में बनती हैं। बेतहाशा वो अपनी ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, पैसे कमाते हैं, अच्छे पैसे कमाते हैं। फ़िल्में उनको ऐसा नहीं है कि उनको चीज़ें नहीं मिलती या वो अकेला म अकेलापन महसूस करते हैं या ऐसे बहुत से लोग कमल हसन हैं। कमल हसन की अ, जो है उनकी बेटी एक तो बुद्धिस्ट से शादी कर ली, एथिस्ट हैं प्रॉपर वो भी। उनकी फ़िल्में हिट होती हैं, सुपर डुपर हिट होती हैं। ये लोग एथिस्ट हैं, प्रॉपर एथिस्ट हैं। तो देखें आपको एथिज़्म जो है ना वो आपके अकेलापन या फ रिलेशनशिप के लिए ज़िम्मेवार नहीं है। कोई भी अगर ये कहे कि मैं एथिस्ट हूँ इसलिए मुझे कोई कम्युनिटी से बाहर निकाल दिया, तो इसका मतलब कि अ, गड़बड़ी जो है ना हमें थोड़ा-सा अपने अंदर झाँकने की ज़रूरत है कि प्रॉब्लम एथिज़्म के साथ नहीं है, प्रॉब्लम हमारे अपने थिंकिंग लेवल के साथ है। शायद हम उसको अपने को समझ नहीं पा रहे हैं या हम उस मैच्योरिटी लेवल को बढ़ा नहीं पा रहे हैं, सामंजस्य नहीं बैठा पा रहे हैं। वाइफ़ के साथ जो आपने कहा कि वाइफ़ भी छोड़ के चली गई, उसका कारण भी एथिज़्म नहीं है। किसी की वाइफ़ जो है वो एथिज़्म के कारण नहीं छोड़ सकती हैं, वाइफ़ के साथ जो रिश्ता होता है, रिलेशन होता है, वो एथिज़्म या अ, उम, थेइज़ अ, थीज़्म इसके कारण नहीं होता है, वो एक रिलेशनशिप होता है, मैच्योरिटी लेवल होता है। वो मैच्योरिटी लेवल अगर विकसित होती है तो हमें इसमें कोई एथिज़्म ये बहुत बड़ा पॉइंट नहीं दिखता है, आस्तिकता-नास्तिकता की। क्योंकि भारत की जो डेमोक्रेसी है इसमें जब अ, मुस्लिम और हिंदू जैसे विपरीत विचारधारा के लोग भी साथ रह सकते हैं, दंगे भी होते रहते हैं, फिर भी साथ रह लेते हैं, तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। एथिस्ट लोग रहते हैं, पहले भी रहे हैं, बुद्ध जैसे एथिस्ट लोग रहे हैं, समाज में रहे हैं। वो एथिस्ट व्यक्ति जो ईश्वर नहीं मानता, आत्मा नहीं मानता, वो घरों में जाके उनके बौद्ध भिक्षुओं ने लोगों से भिक्षा माँगकर लोगों से संबंध वो रिलेशनशिप रखा, उनको शिक्षाएँ दी, पूरा भारत बौद्धमय हो गया। तो अगर हमारे पूर्वजों ने ऐसी चीज़ें जो हैं उस समय जिस समय साइंस नहीं था, आज तो आपके पास साइंस है, दिखा सकते हैं भाई देखो साइंटिफिकली भी ये गलत है। उस समय तो कुछ नहीं था, तब भी उन लोगों ने अपने मैच्योरिटी लेवल से, अपने सामंजस्य लेवल से लोगों को समझाने में सफल हुए, पब्लिक का सपोर्ट लिया, पूरा भारत बौद्धमय बन गया, भारत ही नहीं पूरा विदेश, जितने कनेक्टेड प्लेस थे वो तक बौद्धमय बन गए। चीन, जापान से लेकर कोरिया, श्रीलंका, म्यांमार कोई नहीं बचा, ईरान नहीं बचा, मंगोलिया नहीं बचा, हैं। तो आप देखें कि ये सारा जो खेल है ना, इसको हम एथिज़्म के नाम पर कहते हैं, तो एक तरह से कहीं न कहीं हम भाग रहे हैं अपनी प्रॉब्लम से।
What should I do इसमें आपको बिल्कुल भी डिमोरलाइज होने की ज़रूरत नहीं है। आपको अपनी मैच्योरिटी लेवल जो है ना उसको डेवलप करने की ज़रूरत है। आपने जो शुरू में जो पॉइंट रखा था ना, उसकी आपने काट खुद ही बता दी। जब आप पॉइंट टू और थर्ड डिस्कस कर रहे थे तभी उसे पता चल गया कि आप जो है एथिज्म भी प्रॉपर फॉलो नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपने एथिज्म को ही इन सब का जिम्मेवार बनाया। आपने पॉइंट टू डिस्कस किया था ब्लैक मैजिक। आपको ऐसा लगा कि कोई काला कौवा बोलता है और कोई आ जाता है। एक एथिस्ट कभी ऐसा नहीं सोचता। एक एथिस्ट जो है उसका कारण तलाशता है। आपने यहाँ पे कहीं पे भी कारण नहीं बताया। आपने हमेशा उस प्रोबेबिलिटी को बताया कि एक कौवा जो बोलता है और लोग कहते हैं कि आ जाएगा और कोई आ जाता है, ये प्रोबेबिलिटी है। मैं कहता हूँ कि बिल्ली रास्ता क्रॉस करे और मैं जाऊँ, बार-बार मैं मैं भी रास्ता क्रॉस करूँ। बिल्ली जब रास्ता क्रॉस करे सबसे पहले मैं क्रॉस करता हूँ। काली बिल्ली हो तो सबसे पहले और करता हूँ मैं क्रॉस। मैं क्रॉस करूँगा, मेरे साथ क्या बुरा होता है? होता है बुरा। मैं तो कभी नहीं उससे जोड़ता, क्योंकि मैं इस चीज़ को मान के चलता हूँ कि जब मैं बिल्ली को नहीं क्रॉस कर रहा था तब भी मेरे साथ बुरा होता है। मैं उस पॉइंट को इग्नोर कर देता हूँ। लेकिन जब मेरे माइंड में ये बैठा हुआ है कि अब बिल्ली क्रॉस की थी इसलिए मैंने क्रॉस किया था, अब कुछ बुरा होगा तो मैं तुरंत उससे जोड़ लेता हूँ। तो ये हम इंसानी फितरत है। भाई लोगों के घर में हमेशा ही कोई ना कोई आता जाता रहता है। कौवा भी रोज बोलता है, ऐसा थोड़े है कि एक दिन ही आके उसी दिन बोलता है। कौवा भी रोज बोलता है, पर डे बोलता है। इतने सारे कौवे हैं। किसी दिन आपकी ये आपकी वो है कि आपका चांस है कि आपके कान में उसका आवाज़ सुनाई पड़ गई, तो आपने सोच लिया कि आज कोई आएगा। तो ये प्रोबेबिलिटी होती है, इसका कोई सिद्धांत नहीं होता है कौवा बोल दिया तो आ जाएगा, रोज बोलता है वो। आप जाइए ना, आप एक काम कीजिए, एक एक ऑडियो जो है ट्रांजिस्टर जो है उसके साथ फिट कर दीजिए कौवे का, लगा लीजिए और देखिए कि रोज सुबह शाम आपको कौवे की ही आवाज़ सुनाई पड़ेगी। एक कौवा घर में पाल लीजिए, जड़े में रख लीजिए, सुबह शाम बोलेगा, फिर चेक कर लीजिए आपके यहाँ कोई आता है कि नहीं आता है। तो आप तरह तरह से इस चीज़ को चेक कर सकते थे, लेकिन आपने फिर भी उस चीज़ को एज ए बिलीव कर लिया कि हाँ ये कोई ब्लैक मैजिक है और मुझे समझ में नहीं आ रहा ऐसा कैसे हो जाता है। एथिस्ट कभी ऐसा नहीं सोचता। एथिस्ट की जो सोच है वो प्रॉपर साइंटिफिक होती है, वो कारण पता लगाता है। वो कभी कोई चीज़ें नहीं समझ में आती तो उसको एज ए सुपरस्टिशन नहीं मानता। थर्ड पॉइंट आपने कहा कि आपकी माँ की आंखों में आपको जिन दिख गया और एक दूसरे कम्युनिटी का जो बंदा है वो आया और वो बोला कि भाई मैं तो विदेश से आ रहा हूँ, उसको कुछ भी नहीं पता था। आपके बैकयार्ड में गया, वहाँ से रस्सी निकाली और आपका जो आप सामान आप, आप अलग प्रैक्टिकल करते थे, सब काम करते थे और फिर आप जो है सामान एक दिन अचानक इधर उधर फेंकने लगे।
और आपकी माँ के आँखों में जिन आ गया था इसलिए शायद आप ऐसा करने लगे थे और वो जैसे ही रस्सी निकाल कर बाहर हटवा दिया, फेंकवा दिया, बता दिया यही समस्या की जड़ थी, आपकी समस्या की जड़ खत्म हो गई। ये एक मानसिक भ्रम है। ठीक है ना? इसका कहीं भी किसी न तो जिन से लेना देना था, ना किसी चमत्कार से लेना देना था। ठीक है ना? कुछ भी लेना देना नहीं था। इसका कारण ही बिल्कुल अलग होगा। कई बार इंसान जो है परेशान होता है, जैसे आपने बताया भी कि आप अकेले रहते हैं, अकेले पढ़ते थे, लोग बोलते थे साइंटिस्ट बन जाएँगे, लेकिन आप अगर आज साइंटिस्ट नहीं हैं तो कहीं न कहीं थोड़ा-सा आपको मैच्योरिटी लेवल बढ़ाने की ज़रूरत है। इन चीज़ों को समझने की ज़रूरत है कि कहाँ पे अ, चीज़ें आप लैक कर रहे हैं। किन पॉइंट्स का आप कारण नहीं ढूँढ पाए हैं, बल्कि उस घटना को ही आपने एक्सेप्ट कर लिया है कि हाँ, ऐसा हुआ था, आप उसका कारण नहीं ढूँढे हैं। इसमें से किसी का भी आपने कारण नहीं ढूँढा है, जो आपने हमें बताया है। तो इसीलिए ये चीज़ें ना अ, बिल्कुल भी वो चमत्कार से रिलेटेड नहीं है और आपकी जो मूल समस्या थी कि एथिज़्म में हम अकेलापन महसूस करते हैं, वो कोई अकेलापन महसूस नहीं होता है, हम लोग भी एथिस्ट हैं। आपको रिलेशनशिप रखने की ज़रूरत है, अच्छी रिलेशनशिप रखने की ज़रूरत है। आपको आस्तिकों से भी अच्छे से बात करने अ, सीखना होगा। आपके पास-पड़ोस में या कहीं रिश्तेदार भी आपके आस्तिक होंगे, उनसे भी अच्छे से मिलना है। नास्तिकता सिर्फ़ एक विचारधारा है, रैशनैलिटी है। वो ये नहीं है कि हर जगह जाके आप इस बात को गाना गाएँ कि भई ईश्वर नहीं होता तुम क्यों मान रहे हो? ईश्वर नहीं होता तुम क्यों मान रहे हो? ये नहीं होता है अ, रैशनलिज़्म या ए एथिज़्म। एथिज़्म वो होता है कि इट्स ओके, आप मान रहे हो इट्स ओके. मैं नहीं मानूँगा क्योंकि ये चीज़ गलत है, आपका भी किसी दिन मैच्योरिटी लेवल आएगा, आप मेरी बात को समझोगे, पर इसका ये मतलब नहीं कि हम दोनों आपस में बात करना छोड़ देंगे। इसका ये मतलब नहीं है कि हम खाना-पानी बंद कर देंगे। इसका ये मतलब नहीं है कि अब उसके साथ कोई घटना हुई वहाँ पे जाके मैं उसका मज़ाक उड़ाऊँगा। इसका ये भी मतलब नहीं कि वो जो बंदा अगर कोई अच्छा चीज़ कह रहा है तो मैं उसके लिए अ, उसको अ, शाबाशी भी नहीं दूँगा। एथिज़्म का ये कतई मतलब नहीं होता है, द्वेष रखना, ये कतई मतलब नहीं होता। तो यहाँ पे आपने जो भी बातें बताई हैं ना उसमें अ, सिर्फ़ एक पॉइंट अ अ, आप सही कर लें कि लोगों से व्यवहार हमें कैसे रखना है। मैं आपको सलाह दूँगा, एक बुक है how to make friends and influence people by Dale Carnegie. Hindi में उसकी अ, का नाम है लोक व्यवहार और डेल कार्नेगी की लिखी हुई है। उस बुक को आप एक बार पढ़िएगा, पूरा आप पढ़िएगा, आपको उससे बहुत मदद मिलेगी। ठीक है ना? ठीक है, what should I do? चलें।
Thank.
हाँ, ओके, शायद थैंक यू बोलना चाहते थे, कोई बात नहीं, वेलकम. अच्छा, यहाँ पे अनामिका जी जो हैं, ये इन्होंने लिखा है, सर मेरे फादर हार्डकोर एथिस्ट थे, लोगों से डिबेट करते थे और कंडेम भी करते थे, उनके फ्यूनरल पर बहुत लोग आए थे। हाँ, ये बिल्कुल अ, बहुत सही कहा है अनामिका जी कि लोगों से जो व्यवहार होता है वो आस्तिकता नास्तिकता पर नहीं निर्भर करता है। आप देखें कि बुद्ध जो हैं, बुद्ध की अस्थि के लिए सबने मारा-मारी कर ली थी, मैं ले जाऊंगा, मैं ले जाऊंगा, हैं। और आपने सुना है आज तक किसी ब्राह्मण की मृत्यु के बाद उसकी अस्थि के लिए किसी ने मारा-मारी की हो? बुद्ध के लिए, जो सबसे बड़े नास्तिक कहे गए, उनके लिए मारा-मारी हुई। कबीर की अस्थियों के लिए मरने के बाद से उनकी जो लाश था उसके लिए मारा-मारी हुई। भाई ब्राह्मण तो दिन रात कबीर को गाली देते थे, वो करते थे, वो करते थे, लेकिन उनके लिए मारा-मारी हो रही है। ब्राह्मणों का आपने सुना है इनके किसी ऋषि के अस्थि के लिए कहीं मारा-मारी हुई हो? आज तक किसी ने सुना है? नहीं सुना होगा। तो जो रेशनल विचारधारा होते हैं ना, उनकी पहुंच वैसे ही बहुत बड़ी हो जाती है। तो अच्छा कहा आपने अनामिका जी, शुक्रिया। चलिए देखें और कौन आए हुए हैं, और कोई चमत्कारी पुरुष आए हुए हों तो वो अपनी बातें रखें। रोहित कुमार आए हुए हैं, चलें इनसे बातें लेते हैं। जी रोहित जी, बताएं क्या कहना चाहते हैं? रोहित जी अपनी माइक अनम्यूट करें।
हेलो सर, नमस्कार सर।
हाँ हाँ नमस्कार जी, बोलें।
आ, सर मैं सर ये कहना चाहता हूँ सर, आप बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं। और सर मैं सर पहली बार आपसे बात कर रहा हूँ। और सर ये है कि अभी भारत में बहुत से सर मतलब बहुत पिछड़ी जातियां हैं सर, उनमें बहुत कम इम्प्रूवमेंट हो रहा है। सर कैसे होगा ये आगे चल के? और एक तो शिक्षा लेवल बहुत ही, कुछ बच्चे पढ़ना नहीं चाहते हैं या पढ़ाए पढ़ नहीं पा रहे सही से। सर पढ़ पा रहे तो सर उन्हें जॉब नहीं मिल रही है। ये चीज़ सर बहुत दिक्कत है। और सर जब तक शिक्षा नहीं होगी सही से तब लोग समझदार नहीं बनेंगे। और सर समझेंगे नहीं तो वो सर कैसे आगे बढ़ सकते हैं।
जी जी रोहित कुमार जी, आपने बिल्कुल सही कहा है। देखें इसमें जो है ना, बहुजन जो वर्ग के जो लड़के हैं उनको हमें ना इस तरह से तैयार करना होगा कि वो अपनी इंडस्ट्री खड़ी करें।
ठीक है ना? ब्राह्मणिकल सिस्टम के बच्चे जो हैं उन्होंने अपनी खड़ी की है, वैश्य समाज के बच्चों ने खड़ी की है। जब वो खड़ा कर सकते हैं तो अपने बच्चे क्यों नहीं खड़ा कर सकते? उन्होंने पूरी प्राइवेट इंडस्ट्री खड़ी की और सारे प्राइवेट इंडस्ट्री में आप जाकर देख लीजिए 97-98% जो बच्चे हैं वो ब्राह्मणिकल सिस्टम के बच्चे हैं। और अन्य बहुजन समुदाय का भी उसमें जो कुछ होगा ना, कोई अगर होगा, वो उनकी ही तरह सोच रखता होगा, इस कारण से उसको लिए होंगे। विपरीत सोच को वो रखते भी नहीं है अपने में। तो उन्होंने अपना किया है और उनको जॉब दे रहे हैं, अपनी विचारधारा को आगे बढ़ा रहे हैं, तो वो फाइनेंशियली स्ट्रांग हैं। यहाँ पे फाइनेंशियली बच्चे जो रोजगार के लिए घूम रहे हैं, आज बच्चे अपने कल जैसे बात हुई थी, पिछले स्ट्रीम में बात हुई थी, सिनेबीज आए थे, उन्होंने भी एक अच्छी बात कही कि बहुजन समाज के बच्चे जो हैं उनको माता-पिता से लेकर सब लोगों ने एक ये ख्वाब दिखा रखा है कि बेटा अगर थोड़ा सा अच्छे से पढ़ लोगे तो रिजर्वेशन का फ़ायदा मिलेगा और तुम्हें जो है जॉब मिल जाएगी। पर उस बच्चे को मिल सकती है, सारे बहुजन समुदाय को नहीं मिल सकती ना। वो पूरे जॉब का सिर्फ 2% हिस्सा है, उस 2% हिस्सा में से 7.5% ही तो उसको मिल रहा है ना रिजर्वेशन। उससे पूरे के पूरे बहुजन समाज जो है 85% बहुजन समाज की समस्या नहीं सॉल्व होनी है। अगर 10 लाख भी रोजगार मिल जाए बहुजन समाज के बच्चों को, हालाँकि 10 लाख तो पूरी टोटल वैकेंसी भी नहीं होती है, तो भी समस्या नहीं सॉल्व होगी। सॉल्व तभी होगी जब बच्चे जो है ना बहुजन समाज से बच्चे निकलकर और अपनी अपनी इंडस्ट्री खड़ी करें और सब के सब जो है हजारों हजारों बच्चों को, लाखों लाखों बच्चों को, हर बच्चा जो है रोजगार देना शुरू करे, तब ये प्रॉब्लम सॉल्व होगी। तो वो हमारे लिए कभी नहीं करेंगे। आज जो रिजर्वेशन की जो प्रतिभाग प्रतिभागिता की जो बात आती है, वो भी बाबा साहब की देन है, इनकी थोड़ी देन है। तो बाबा साहब ने ही हम लोगों को कुछ दिया, आज हम लोगों के ऊपर जिम्मेवारी है कि हम इंडस्ट्रीज अगर खड़े कर सकते हैं तो खड़े करें और बच्चों को रोजगार दें। हम लोगों को भी तो अपनी आने वाली जनरेशन के लिए कुछ करना पड़ेगा ना। अगर हम नहीं करेंगे तो हम किससे मांग रहे हैं? ब्राह्मणिकल सिस्टम से मांग रहे हैं कि भैया हमको रोजगार दे दो, थोड़ी वैकेंसी निकाल दो। अरे निकाल देगा, दे देगा, कितना प्रतिशत जॉब मिलेगा? तो अभी भी हमारे जो जो बच्चे हैं उनको ये चीज़ समझाने की ज़रूरत है कि उनको भी जो मार्क जुकरबर्ग है, बिल गेट्स हैं, ये लोगों ने जैसे एम्पायर खड़ा किया है, इतने इतने लोगों को नौकरियां दी हैं, इस तरह की हमें अपने बच्चों को तैयार करना होगा और ये मेंटलिटी डेवलप करनी होगी। आज आप देखें कि जितनी भी इंडस्ट्री खड़ी है, हम हमेशा कहते हैं कि देखो ये रिलायंस है, अंबानी है, अडानी है, ये वैश्य वर्ग से आते हैं, वैश्यों का इस पर कब्जा है। तो भाई वैश्यों का कब्जा क्यों है? क्योंकि हमने उसकी मेंटलिटी वैश्यपन में है। वैश्यपन मतलब कि जो इंडस्ट्री खड़ा करना, पैसे बनाना, व्यापार करना। जब उनकी मेंटलिटी हो सकती है तो हम अपने बहुजन बच्चों को क्यों नहीं ये मेंटलिटी पैदा कर सकते हैं?
एक बार शुरू तो करें सारे पेरेंट्स बच्चों को कि बेटा इंडस्ट्री खड़ी करो, व्यापार करना सीखो, चालाक बनो, बुजुर्ग मतलब मैच्योरिटी लेवल लेकर आओ। नौकरी करोगे, खुद खुद कमा लोगे, घर के परिवार को चला लोगे, समाज को थोड़े चला पाओगे। इंडस्ट्री खड़ा करोगे तो और हज़ार, डेढ़ हज़ार, दो हज़ार, दस लाख अपने बहुजन बच्चों को भी जॉब दे सकोगे। तो ये चीज़ जो है ना हमें इसको प्रोत्साहन देना पड़ेगा अपने बच्चों को, उनको ट्रेंड करना पड़ेगा। ये बच्चे बचपन से बचपन में ही ये चीज़ें वो की जाती हैं। एक कहा जाता है ना कि पेरेंटिंग की जाती है, मेंटलिटी एक डेवलप की जाती है। ये चीज़ें ना डेवलप करनी पड़ेगी। तो शुक्रिया आपका रोहित कुमार जी, आप आए और खूबसूरत आपने फीडबैक दिया। ओके। ठीक है। रोहित जी शायद आपने म्यूट कर लिया है, कोई बात नहीं, चलें। अच्छा, इसके बाद से जो है सुजाता शिंदे जी का भी सुपर स्टिकर आया है, शुक्रिया आपका सुजाता जी। चले देखें और कौन आया है, कोई डिबेट के लिए आया है क्या? नीरज जैन आए हुए हैं। हाँ जी नीरज जैन जी, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
नमस्कार सर जी।
हाँ जी नमस्कार।
सर जी मैं चमत्कार पे ही बात करना चाहता हूँ।
हाँ बोलिए।
सर जी तीन महीने पहले मेरे साथ एक बहुत बड़ा चमत्कार हुआ
ओके।
जिसे आप यकीन नहीं मान सकते।
चमत्कार होता ही है, जिसको कोई यकीन ना करे उसी को तो चमत्कार कहते हैं। जब यकीन कर लेगा तो चमत्कार कहाँ रह जाएगा।
और वो चमत्कार वो चमत्कार ये था कि मुझे आपका चैनल मिल गया सर।
<laughs> अच्छा। ओके।
और मैंने आपकी वीडियो जैसे ही देखी मेरे मन की सारी धुंध निकल गई।
हम्म, हम्म। ओके।
तो इससे बड़ा चमत्कार क्या हो सकता है सर?
हम्म, अब ये आपने प्रैक्टिकल चीज़ को चमत्कार बता दिया। लोग पब्लिक भी सोच रहे होंगे अरे ये कौन से चमत्कार बताने जा रहे हैं। <laughs> ठीक है, ठीक है नीरज जैन जी, शुक्रिया फीडबैक देने के लिए। और कुछ कहना है आपको?
बस सर। नहीं सर मुझे यही कहना था बस।
ओके, ओके, शुक्रिया। अच्छा, ये लकी आए हुए हैं, चलें इनसे भी बातें ले लेते हैं। हाँ जी लकी, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
हाँ हेलो हाँ सर। आ, मुझे आपसे ये जानकारी लेना था सर कि आपने कहा कि ईश्वर नहीं होते हैं।
जी। हम्म हम्म।
ठीक है।
अच्छा जी।
हाँ तो ये चीज मतलब माइंड में एब्जॉर्ब नहीं करता कि ईश्वर नहीं होते क्योंकि ईश्वर जो है ये सारे संसार को बनाया हर जीव जंतुओं को बनाया जैसे हमें बचपन से शिक्षा दिया जाता है कि ये जो भी बना है वो ईश्वर ने बनाया मतलब अल्लाह ने बनाया है गॉड ने बनाया है जिसमें कि इंसानों को सबसे अलग बनाया है जो कि तर्क करना जानते हैं मतलब समझना जानते हैं तर्क करना जानते हैं जो कि किसी भी अन्य सजीव में दिया नहीं गया है। मतलब कोई भी जंतु ये सब में आपका तर्क करने की क्षमता नहीं दी गई। तर्क समझ रहे हैं सर? सेंस लगाना।
हुँ, हुँ।
तो ये चीज है कि सेंस लगाना सिर्फ इंसानों के अंदर दिया गया है और ये बहुत सारी किताब भी आई है ईश्वर की, जो कि ये एक ईश्वर की ऊपर तर्क करने के लिए कहा जाता है। और जैसे हम एक मुस्लिम कम्युनिटी से आते हैं, जो कि हम स्कॉलर तो नहीं है इस्लाम के, बट पढ़े थोड़े से तर्क करने की क्षमता रखते हैं, जो तर्क करते हैं। तो ये हम लोगों को बताया गया है कि ईश्वर जो है वो हम लोगों को बनाया है, प्लस एक ईश्वर ही है जो कि निराकार है, कुछ नहीं है।
हुँ, हुँ।
ये आपका हर किताब में और आज से पाँच हजार साल पहले मतलब इब्राहिम अलैहिस्सलाम जिसको हम लोग कहते हैं और क्रिश्चियन लोग उसको अब्राहम कहते हैं, जो कि ईश्वर एक ईश्वर की पूजा की लेके वो दुनिया से लड़ते रहे, इस तरीके से वो आगे बढ़ते रहे। लास्ट में इस्लाम भी आया जो कि एक ईश्वर की ही पैगाम दिया और जितनी भी उसके अंदर आया कि वो एक ईश्वर की ही आराधना करने के लिए कहा गया, ठीक है। तो ईश्वर को समझने के लिए जैसे हम जानते हैं कि ये पूरी सृष्टि में ईश्वर ने ही बनाया है, इस चीज को भौगोलिक दिशाएं और बहुत सारे क्या कहते हैं किताबें जो कि हमें तर्क करने पे मजबूर करता है कि नहीं ईश्वर है, ठीक है। जैसे कि हम कुरान की कुछ आयतें हैं जो कि हम कुरान तो ऐसे पूर्ण रूप से पढ़े नहीं है, लेकिन कुछ कुछ आयतें हैं जैसे तर्क करने के लिए हमें ये देता है, सेंस लगाने के लिए कहता है कि बिग बैंग, ठीक है। आज मतलब कि साइंस इतना डेवलप हुआ तो हमें पता चला कि नहीं बिग बैंग द्वारा दुनिया जो है वो वजूद में आया, मतलब सामने आया। तो जब हम मतलब कि आज से कितना साल पहले, मतलब ज्यादा से ज्यादा बीस साल या तीस साल पहले बिग बैंग का ये हुआ होगा मेरे अनुसार।
वो वो ज़रा बत वो आयत बता दीजिए जिसमें बिग बैंग दिया गया है कुरान की।
हम बता देते हैं, सूरह अंबिया है, सूरह नंबर 21 आयत नंबर 30 में है कि क्या कहते हैं अल्लाह फरमाता है, मतलब ईश्वर फरमाता है, अंबिया
सूरा अंबिया सूरा अम्ब सूरा अंबिया आयत 21 हाँ, आयत 21 हाँ।
आयत नंबर इक्कीस, सॉरी सूरह नंबर 21 आयत नंबर 30, ठीक है।
अच्छा 21-30 सूरा अंबिया। अच्छा कुरान की वेबसाइट कौन-सी है आप लोगों की?
हाँ उसमें उसमें वेबसाइट नहीं, हम लोगों तो इसमें क्या कहते हैं अपनी किताब में ही जो उसका ये होता है, क्या कहते हैं हाँ, हिंदी डब में होता है, तो कोई वेबसाइट नहीं नहीं ऑफिशियल वेबसाइट नहीं सर, नेट पे नहीं।
नहीं, आप लोगों की ऑफ़िशियल ऑफ़िशियल वेबसाइट भी तो है ना?
देखिए यह इस्लाम जो कहता है वो क्या कहता है कि हम खुदा ने मतलब इंसानों को बनाया, दुनिया में भेजा, ठीक है। और यहाँ आप अपने आप को जीवन जीते हुए, संघर्ष करते हुए, ईश्वर की आराधना करते हुए अगर आप सफल हो जाते हैं तो आपको जन्नत अता की जाएगी।
नहीं, मैं
ठीक है।
1 मिनट। हाँ, आपने सूरा अंबिया में सूरा अंबिया में आपने बताया, सूरा नंबर 21 और 33 ये मैं थोड़ा-सा खोल
तो बिग बैंग देखिए देखिए सूरह अंबिया, सूरह नंबर इक्कीस, हाँ हाँ, आयत नंबर नहीं, आयत नंबर तीस,
अच्छा आयत नंबर 30 है ना?
तीस, हाँ, और, और सूरह नंबर इक्कीस है।
सूरा नंबर आयत अल अन अंबिया 30 30 से 33 30-33।
सूरह नंबर होता है आपका, नहीं सर, सूरह नंबर इक्कीस है, आयत नंबर तीस है, इसको ई किया जाए।
हाँ, वही मैं बोल रहा हूँ ना, वही वही बोल रहा हूँ।
हम्म
मैं शेयर कर रहा हूँ थोड़ा-सा पब्लिक को भी दिखना चाहिए ना आप क्या बताना चाह रहे हैं।
हम्म
बिग बैंग पब्लिक को भी तो दिखना चाहिए ना, क्योंकि मोहम्मद साहब को तो
हम्म बिग बैंग हम सेंस लगा सकते हैं। देखिए कुरान एक साइंस की किताब नहीं है, ये एक सेंस की किताब है। इंसानों को तर्क दिया जाता है कि आप सेंस लगा के सूरह अंबिया आयत नंबर तीस।
नहीं आपने आप नहीं देखिए वो उतना उतना वो हाँ, उतना चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। ये आपने जो कहा है मैंने यहाँ पे ओपन कर दिया है।
नहीं सर, हम हाँ
हुँ, अब इसमें क्या चीज़ आप क्या बताना चाह रहे थे?
डिड हाँ देखिए आप इसका मतलब ये कहना है कि जो सूरह अंबिया बिग बैंग के बारे में आपका जो ये कुरान फरमा रहा है, एक सेकंड, तो ये बिग बैंग के बारे में जो बता रहा था आपका आ, कि क्या कहते हैं, अल्लाह ताला फरमाता है कि क्या क्या इन मतलब कि आ, जो इन, इन ये हैं जो बुत पूजते हैं, क्या उन लोगों को ये नहीं पता कि आसमान जमीन सब एक थे, इसे हमने अलग किया।
कौन-सा बिग बैंग बताना चाह रहे थे? हाँ, बताइए इसमें क्या क्या बता रहा है?
तो अलग का थॉट होता है कि एक बार में हमने खोला, किसी चीज को खोला, तो एक बार में खुलता है तो उसको हम सेंस लगा सकते हैं। हम ऐसे साइंटिफिक चीज से हम इसको बिलोंग नहीं कर सकते, क्योंकि आ, यहाँ पे सिर्फ अल्लाह फरमाता है कि आप मेरी निशानियों को तर्क करें और इन कहता है ईश्वर को पहचाने, ठीक है, जो कि एक ही ईश्वर है। तो ये जैसे फरमाता है एक बैग खुला, तो आज हम ये साइंस डेवलप करने के बाद हम इस चीज पे तर्क करते हैं कि आज साइंस भी कह रहा है कि ये दुनिया जो अस्तित्व में आया वो एक ब्लास्ट करके आया, मतलब एक बैग खुला। तो उस तरीके से हम इसको तालमेल मिला दे
कि कहाँ पे कहाँ पे साइंस साइंस ये बात का साइंस ये कहाँ पे कहता है कि एक ब्लास्ट के तहत आया?
बिग बैंग।
बिग बैंग एक ब्लास्ट थोड़े है।
आज आज, आज की साइंस कह रहे हैं ना बिग बैंग ब्लास्ट है, एक बार में पूरी दुनिया ये आया, वजूद में आया।
नहीं बिग ये किसने ये किसने आपको बता दिया है? ये किसने बता दिया है कि अ, स जो बिग बैंग बिग बैंग है और वो एक ब्लास्ट है?
आप आप सर्च आप सर्च कीजिए सर, जहाँ तक हमें नॉलेज है, हम हम देखिए उतना डिबेट तो करने नहीं आए क्योंकि हमें इस्लाम का पूरा जानकारी नहीं है, बट तर्क करते हैं सारे धर्म में कि सारे धर्म को तर्क करके हम ये करते हैं कि इसमें जस्टिफाई कौन सा अलग होता है। तो हमें कुरान का सबसे अलग पड़ा लगा लगा तो हम वो सिर्फ आपसे पूछना चाहते हैं इसमें कि साइंस आज कह रही है बिग बैंग के बारे में, तो ये चीज आपका इससे हम तालमेल कर सकते हैं। दूसरा मेरा सवाल है, चलिए एक ये हो गया, दूसरा फिंगरप्रिंट्स है ना सर?
नहीं, पहले हम पहले हम इसी पे डिस्कस करेंगे ना, पहले तो एक ही पॉइंट क्लियर हो जाए, ठीक है ना?
हाँ सर बताइए।
जब तक ये नहीं क्लियर हो पाएगा तो पब्लिक भी कन्फ्यूज़ रहेगी ना।
हम्म।
आपने इसमें बताया कि इसमें बिग बैंग आपको दिखता है और आपने बिग बैंग को बता दिया कि एक ब्लास्ट है, बिग बैंग एक ब्लास्ट नहीं है।
हाँ सर बोलिए। हम्म।
ठीक है ना? बिग बैंग जो है ब्लास्ट ही नहीं है।
सर हमें तो गूगल गूगल तो वही बिग बैंग बताया, एक बैग
बिग बैंग हाँ, वो अ अच्छा जी, मैं अभी देख लेता हूँ क्या कहता है गूगल।
बिग बैंग का मतलब क्या सर, वो जानकारी दे दी क्योंकि हमें भी ज्यादा जानकारी तो नहीं है जो कि हम आपसे ये करें, बट तर्क कर सकते हैं।
बिग बैंग भी खोल नहीं, आपको अच्छा ये किसने आपको अच्छा आपके आपके ये मैंने खोल रखा है, इसमें तो कहीं नहीं लिखा है बिग बैंग, आपने बिग बैंग से खुद ही जोड़ लिया, ये किसने सिखाया है आपको?
हाँ आप पढ़िए बिग बैंग, देखो एक सेकंड, क्या नहीं सर, हम तर्क करना कह रहे हैं, इंसान को तर्क करने की शक्ति अगर ईश्वर ने दिया है तो आप तर्क कर सकते हैं, ठीक है।
हुँ।
ऐसा नहीं है कि वो सारा चीज अगर एक मिनट एक मिनट एक, हाँ।
नहीं, वो वो तो अच्छा एक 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 1 मिनट, एक एक 1 मिनट 1 मिनट।
हम्म।
आप इतनी सारी बात कह रहे हैं, मैं स सिर्फ़ ये पूछ रहा हूँ कि आपके कुरान में कहीं भी बिग बैंग नाम नहीं है।
हम्म। हम्म।
आपने बिग बैंग नाम लिया और उसे जोड़ने की कोशिश की, मैं ये जानना चाहता हूँ, ये किसने आपको बताया?
नहीं आप
मोहम्मद साहब ने तो बिग बैंग का नाम नहीं लिया है। आपको अभी किसने बता दिया?
एक सेकंड, नहीं सर, पहले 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 मेरी बात सुनिए सर, सुनिए पहले मेरी बात, पहले हम ये जानकारी लेते हैं कि हाँ, सुनिए ना पहले मेरी एक,
अरे उस समय से सुन रहा हूँ। मिस्टर लकी जी, मैं उस समय से सुनें, थोड़ा-सा मेरी भी बात सुन लीजिए। मैंने उस समय से आपने बोला, मैंने एक शब्द बोला आपको? मैंने आपकी पूरी बात सुनी। अब जब मैं जो पूछ रहा हूँ, तो आप जो है फिर कह रहे हैं कि मेरी बात सुनिए। भई मैं कह रहा हूँ कि मोहम्मद साहब ने कहीं भी हाँ, बिग बैंग को ये कहा ही नहीं कि वो अ, ब्लास्ट हुआ या ये हुआ। आपने आपने अ, जो जोड़ा है, जहाँ तक मैं इस्लाम को जानता हूँ, इस्लाम में कोई भी बंदा अपनी तरफ से कोई चीज़ जोड़-तोड़ नहीं कर सकता। आपको ये ज्ञान किसने दिया बिग बैंग से जोड़ने का मैं ये जानना चाह रहा था कि कौन-सा ऐसा आपका स्कॉलर जो है वो अ, वो बता दिया कि इसमें बिग बैंग है या बिग बैंग की बात हो रही है कुरान में? ये मैं आपसे सिर्फ़ जानना चाह रहा था। जी, बताइए लकी जी।
देखिए मेरा ह्यूमैनिटी मतलब इंसान इंसान का जो ये होता है वो तर्क करना ज्यादा होता है, हर चीज में तर्क करना इसकी एक आ, आदत होती है, तो उस चीज में हम भी ये आदत में हमें कोई बताया नहीं है।
नहीं, आपने कहा लकी जी आपने कहा कि आप स्कॉलर नहीं हैं। लकी जी आपने ये कहा कि आप स्कॉलर नहीं हैं।
नहीं ना स्कॉलर है ना हम आम आदमी हैं।
सुन मेरी सु सुन हाँ, बिल्कुल ठीक है, आप आम आदमी हैं, आप स्कॉलर नहीं हैं।
हाँ।
तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आपको किस स्कॉलर ने ये ज्ञान दिया कि भाई कुरान में अ, बिग बैंग है या बिग बैंग से कुछ मैच करता है?
हम्म।
मैं आपसे जानना चाहता हूँ वो कौन-सा स्कॉलर है?
हम उस हिंदी को पढ़ने के बाद हम तर्क लगा सकते हैं, किसी ने बोला नहीं, जो हिंदी उसका वर्ड है कि मैंने एक बैग खोला तो मेरा
जी। फिर भी ठीक है, लेकिन आप स्कॉलर नहीं है ना?
आप स्कॉलर तो नहीं हैं?
नहीं स्कॉलर नहीं तो हम पढ़ने सर देखिए हम बताते हैं कि सेंस तो लगा सकते हैं ना।
अच्छा, आपने आपने सुनिए लकी लकी जी एक चीज़ और सुन लीजिए, आपको मैंने पूरा मौका दिया है बोलने का। आप स्कॉलर भी नहीं हैं, ना इस्लामिक स्कॉलर हैं, ना आप साइंटिफिक स्कॉलर हैं। तो ना आपको बिग बैंग के बारे में पता है, ना कुरान की ही ऑथेंटिसिटी है, दोनों में कुछ नहीं है, फिर भी आप बिग बैंग खोज रहे हैं। मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ, आप सोर्स बताइए ना ताकि आपकी बीमारी दूर की जा सके, कि वो कौन-सा ऐसा स्कॉलर है आपके यहाँ, जो मोहम्मद साहब से भी 2 कदम आगे निकल के और बता रहा है कि इसमें बिग बैंग हो गया है। अरे बिग बैंग नाम लेने की ही उसको ज़रूरत नहीं है। अभी जो है बिग बैंग आप बोल रहे थे, मैं थोड़ा-सा शेयर करता हूँ, देखिए बिग बैंग क्या होता है। अच्छा यहाँ पे अमित तिवारी जी ने लिखा है कि जय सर जय भीम, इनसे पूछिए कुरान चैप्टर अच्छा चैप्टर 7 वर्स 54 में क्या लिखा है, ठीक है। अल्लाह ने ज़मीन और आसमान को 6 दिन में बना दिया, बिग बैंग छोड़े कॉलर भाई ये आयत समझा दो। हाँ, ये बड़ा अच्छा आपने सवाल पूछा है, ये भी प्रश्न इनसे अभी ले लेंगे, लेकिन पहले थोड़ा इनको बिग बैंग दिखा देते हैं, इनको बिग बैंग भी नहीं पता है। बोल रहे हैं नासा की वेबसाइट मैंने खोल दिया है, ताकि किसी को ये ना लगे कि कहीं और से बताया जा रहा है। इन्होंने गूगल में कहीं से इनको किसी ने बता दिया है कि बम वम फोड़ दिया जाता है। बिग बैंग जो है, what is the big bang, NASA क्या कहता है, ये कह रहा है नासा, क्लियरली सबको दिख रहा होगा। The big bang is how astronomers explain the way the universe began. It is the idea that the universe began as just a single point, then expanded and stretched to grow as large as it is right now, and it is still stretching. ये कह रहा है। आप बोल रहे हैं एक धमाका हुआ, एक ब्लास्ट हुआ, इसमें कहीं तो ब्लास्ट की ही नहीं बात आई, ये तो एक्सपेंशन की बात कर रहा है, स्ट्रेचिंग की बात कर रहा है, ये स्टार्टिंग पॉइंट की बात कर रहा है कि एक स्टार्टिंग पॉइंट है।
स्टार्ट स्टार्ट कहाँ से हुआ सर?
आप जो है एक्सप्लोजन नहीं, आप अरे भाई साहब जीरो से स्टार्ट नहीं होता, आपको ये भी रुक जाइए।
जीरो से। जी। एक
लकी जी आपने आपने प्रॉपर बोला है, आपने प्रॉपर बोल लिया है ना, अब हमें भी कुछ बोलने दीजिए। यहाँ पे आपने जो कहा था ना उसका कोई भी यहाँ पे ना मीनिंग निकलता है, ना यहाँ पे कुछ बात आ रही है। अब मैं आपकी आयत भी खोल के दिखाता हूँ, आपकी आयत क्या कहती है, क्योंकि सारी चीज़ें क्लियर होनी चाहिए ना। आपको ऐसे-ऐसे लड़के बैठे हुए हैं, इतनी अनसाइंटिफिक बात बता रहे हैं। बताइए कुरान कहाँ, मोहम्मद साहब एक क्लास तक पढ़ाई नहीं किए थे, उनको कुछ आता जाता नहीं था, आप जो हैं उनके किताब में ये बिग बैंग दिखा दिए। बिग बैंग जब दिखा रहे होते तो ये तो पूरे के पूरे आसमान में सैटेलाइट भी बना के भेज दिए होते।
सर आप एक चीज इसमें इसमें एक, एक से एक है।
मोहम्मद साहब मोहम्मद आप
आप आप आप आप इस पे जा रहे हैं सर, हम बताएं एक चीज बताएं सर, हम एक तर्क बताएं।
रुक जाइए, देखिए लकी लकी जी आपने इतनी सारी बातें बोली है।
साहब की लिखी हुई किताब नहीं है वो, ईश्वरी किताब है और वो उनका।
अरे मुद्दा मुद्दा मत चेंज कीजिए, ईश्वरीय किताब है, सब जानते हैं, पूरी दुनिया जानती है कोई ईश्वरीय किताब नहीं होती है। थोड़ा-सा शांत रहिए ना। हम आप आपने अपनी बात रख ली है तो अब अब आपको इतना तो कम से कम होना चाहिए ना कि दूसरों को भी उसकी बात रखने का मौका देना चाहिए ना।
अब हमें भी अपनी बात रखने दीजिए, हम लोग भी तो देखें कि भाई आपकी कुरान क्या कह रही है। अभी हमने नासा से देख लिया बिग बैंग, अब हम देखेंगे आपकी किताब मैंने खोल ली है और चूँकि आपने कहा कि आप इंटरनेट वाली किताब नहीं देखते हैं, तो मैं आपकी ही किताब से स्क्रीनशॉट दिखाने का प्रयास करता हूँ ताकि ऑथेंटिक आपको ऑथेंटिसिटी का भी झमेला ना रहे। एक मिनट, आ, क्या कहती है आपकी आयत? हम्म, ये रहा, इसको शेयर कर देता हूँ। हाँ, ये रहा आपका सूरा अंबिया का 21 नंबर जो आपने कहा है उसका 30 नंबर आयत। ये लिख रहा है, क्या उन लोगों ने जिन्होंने कुफ्र अख्तियार किया देखा नहीं कि ये आसमान और ज़मीन बंद थे? आ? बंद थे? भाई साहब, ये ज़मीन और आसमान कैसे बंद रहेगा? भाई ज़मीन जो है कोई पेटी ओटी है क्या जो जिसको आपने बंद कर दिया? अलमीरा है क्या कि बंद कर देंगे, उसमें आसमान डाल के बंद कर देंगे फिर खोल देंगे? और आसमान क्या होता है? आसमान तो पूरा खुला हुआ है, स्पेस है, उसमें बंद होने की क्या ज़रूरत है? वो तो ऐसे ही इन्फिनिटी है, उसको कोई किसी चीज़ से सटा भी देगा तो भी उसका दूसरा सिरा जो है वो तो हमेशा खाली है। ये धरती ही खुद आसमान में है, तो आसमान में ही धरती है, चंद्रमा भी आसमान में है, सूर्य भी आसमान में है, सारे तारे आसमान में है, तो आसमान जमीन से कैसे बंद रहेगा? ये आपका आयत कह रहा है। और सुन लीजिए, फिर हमने उन्हें खोल दिया और हमने क्या है, पानी से हर जिंदा चीज बनाई। लो भाई साहब, ये तो और कमाल हो गया। ये तो कह रहा है कि फिर हमने उसे खोल दिया। भाई आसमान जो है वो एक इन्फिनिट प्लेस है, आप उसको कैसे खोल देंगे? और जमीन से सटा हुआ है, बंद है, कैसे बंद है कि आप उसे खोल देंगे? यहाँ पे एक चीज साफ-साफ यहाँ पे दिख रहा है कि जिस भी बंदे ने ये आयत लिखी है उसको ज्ञान नहीं है न स्पेस के बारे में कि जमीन कैसी होती है, आसमान क्या होता है उसके बारे में आइडिया नहीं है। वो खोलने की बात कर रहा है, ताला चाबी लग रहा है कि कहीं ताला चाबी मार के किसी ने रखा था, लगाया और खोल दिया, ऐसी बात कर रहा है। बिल्कुल अनसाइंटिफिक है। बिग बैंग तो ऐसी बात ही नहीं किया, वो तो एक्सपेंशन की बात कर रहा है, कभी बोला ही नहीं कि धरती थी, धरती तो बहुत बाद में आई है, बिग बैंग के काफी बाद में आई है धरती। आप बोल रहे हैं कि इस तीस में बिग बैंग दिख रहा है, ये तो सीधे सीधे धरती की बात कर रहा है आसमान के साथ, कहीं एक्सपेंशन की बात नहीं है। आप बोल रहे हैं विस्फोट हुआ। और सुने, और हमने पानी से हर जिंदा चीज बनाई, ये तो सबसे बड़ा अनसाइंटिफिक है। पानी जो होता है एच टू ओ होता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। जबकि जो एक जो ह्यूमन बॉडी है वो सिर्फ हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से नहीं बनती है, उसके अंदर बहुत सारे और भी एलिमेंट्स होते हैं। अब तो 130 से भी ज़्यादा एलिमेंट खोजे जा चुके हैं।
एक इंसान में एटी परसेंट एटी परसेंट पानी होता
तो ध, जो अरे भाई साहब पानी होता है 80% इसका मतलब क्या हो गया? 75% पानी होता है इसका मतलब क्या हो गया? पूरा बॉडी ही हो गया। पूरा इसका मतलब पूरा ए, ब ब जो पानी है वही इंसान है। कैसी बात कर रहे हो यार? पानी जो है शरीर में पानी होना चाहे 80% हो जाए, चाहे 90% हो जाए, उससे क्या मतलब है? टमाटर में 90% होता है, तो उसका मतलब क्या है? टमाटर पूरा पानी है। कैसी अनसाइंटिफिक बात कर रहे हो यार? मस्तिष्क जो है वो पानी है जिससे सोचता है वो पानी है। हैं? पूरा हमारी जो नसें हैं, हमारे जो शरीर बने हुए हैं, ये सब पानी है। भाई सबका कंपोज़िशन अलग-अलग है। हड्डियाँ जो हैं एच2ओ हाइड्रोजन और ऑक्सीजन पानी से नहीं बनती हैं। वो जो है अ, कैल्शियम, फास्फोरस इस तरह की चीज़ों से बनती हैं। इतनी अनसाइंटिफिक बात लिखी हुई है आपके कुरान में। अच्छा हुआ आपने खोल के सबको दिखा दिया पब्लिक में, कि इतनी अनसाइंटिफिक बातें आप लोग कुरान में रखे हुए हैं।
नहीं सर, देखा वो सच है जो तर्क।
रुके रुके, लकी लकी जी रुके आप, पूरी पब्लिक देखेगी।
हाँ सर, एक बार मेरी बात सुनिए कोई।
आपकी नहीं रुके रुके लकी जी मैंने आपको पूरा बोलने का मौका दिया था कि नहीं दिया था? अब मुझे बोलने दीजिए। जब मैं बोल भी दूँगा फिर आपको बोलने दूँगा। आपने बड़ा अच्छा काम किया आपने कि कुरान को खोल के सबके सामने दिखवा दिया। ये देखिए, मैं बता देता हूँ, राइटर भी बता देता हूँ कौन है इस कुरान के। ये कुरान जो मैंने दिखा रहा हूँ आपको, ये कुरान शरीफ है, हिंदी तर्जुमा और किया है मोहम्मद फ़ारूक खान ने, जो कि एक बेस्ट अ, सेलर या बहुत अच्छे माने जाते हैं, उनका ही ये किताब है। अब ये देखिए 31 जो है, ये क्या कहता है, और हमने ज़मीन में अटल पहाड़ रख दिए कि मबादा वह उन्हें देखकर लुढ़क जाए लुढ़क जाए और हमने उसमें ऐसे दर्रे बनाए कि रास्ते का काम देते हैं ताकि वो राह पाए। कमाल बात है भाई साहब। पानी से हर जिंदा चीज़ बना दिए। बताइए पेड़-पौधा बना हुआ है, पानी से बना हुआ है, पहाड़ बना हुआ है, पानी से बना हुआ है, हैं? हर चीज़ जो है पानी से बना हुआ है, सूरज भी पानी से बना हुआ है, ज़मीन भी पानी से बनी है, चंद्रमा भी पानी से बना है, सारे जीव-जंतु पानी से बने हैं।
उसमें ज़मीन की चीज़ पानी में बताई जा रही है, चंद ये सूरज और चंद्रमा के बारे में नहीं बताया जा रहा। देखिए तर्क करने वाला इंसान तर्क करेगा।
अच्छा किस की कौन-सी चीज़ पानी से बना है?
सुनिए सर आप आज साइंस
कौन-सी चीज़ पानी से बना है? ये बताइए तो? हर ज़िंदा चीज़ एक एक लकी लकी महोदय, आप काहे भाग रहे हैं? पूरी पब्लिक आपको दिख रही है कि यहाँ लिखा हुआ है कि हर ज़िंदा चीज़ हाँ, तो मैं हटा देता हूँ ना सीधे, ताकि आप बीच में डिस्टर्ब ना करें।
भाग नहीं रहे सर, आप बार-बार मैं म्यूट कर रहे हैं।
जब आपने बोला था, तो मैं तो शांत रहा था, मैं बोल रहा हूँ तो आप डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो उससे बढ़िया है कि शांति ही रहिए, ताकि पूरी पब्लिक देखे कि आपने क्या ए एक आपके कुरान में क्या लिखा है, क्या पब्लिक को अनसाइंटिफिक आप परोस रहे थे। अभी ये मैं नहीं खोलता तो ये घूम-घूम के हर जगह गाते हैं, बिग बैंग कुरान से टपक रहा है। भाई कहाँ यहाँ से बिग बैंग टपक रहा है? ये देखें, ये बोल रहे हैं कि ज़मीन में अटल पहाड़ रख दिए। भाई साहब बताइए, ज़मीन में कोई अटल पहाड़ रख सकता है?
पहाड़ जो है वो ज़मीन से, हिमालय कैसे बना है? एक सिंपल बंदा गूगल पे आप खोज लीजिए, किसी क्लास बुक में पढ़ लीजिए कि जो प्लेट्स हैं वो टकराई थी, मलबा ऊपर उठा था और वही जो है हिमालय पर्वत बना था। ये हुआ था ना, नीचे ज़मीन से नीचे से बन रहा है। और इनके किताब में क्या लिखा हुआ है कि हमने ज़मीन में अटल पहाड़ रख दिए, रखने की बात कह रहे हैं। एक आयत में तो ऊपर से गाड़ने की भी बात कर दिए हैं कि ऊपर से पहाड़ गाड़ दिए ताकि धरती न लुढ़क जाए। बताइए, ये इनके हाल है। और ये बता रहे इसमें बिग बैंग टपका रहे थे जिन बंदों को इतनी छोटी छोटी बातें नहीं पता है। ये थर्टी टू नंबर। और हमने आसमान को एक महफूज छत बनाया। लो भाई साहब, तो घर बना दिए। ये तो लग रहा था कि ज़मीन जो है ना फ्लैट है, बिल्कुल फ्लैट है, आसमान भी बिल्कुल फ्लैट है, दोनों चिपके हुए थे, दोनों चिपके हुए थे मतलब बंद थे। तो ये गए खोल दिए, दोनों को अलग अलग कर दिए, तभी ना ऐसा हुआ होगा जब दोनों फ्लैट होंगे तो। अब आगे ये देखिए थर्टी टू में क्या कह दिया इन्होंने, और हमने आसमान को एक महफूज छत बनाया। तो भाई फ्लैट था क्या कि ऊपर छत बना दिए? नीचे से जमीन से सटा हुआ था, मार के ढक्कन ढुक्कन करके ऊपर कर दिए, छत बन गया, बीच में स्पेस हो गया। कैसी अनसाइंटिफिक बातें हैं यार। और कौन स्कॉलर है जो ये बता दिया कि इसमें बिग बैंग टपक रहा है? ये अपनी किताब भी नहीं पढ़ते, अपनी किताब तक नहीं पढ़ते, जस्टिफिकेशन देने पहुंच जाते हैं ईश्वर का। और इस इस किताब के आधार पर ये बताएंगे कि ईश्वर होता है। जिस किताब में इतनी अनसाइंटिफिक बातें लिखी हैं, बिल्कुल उल्टी सीधी लग रहा है कि दूसरा तीसरा क्लास का बच्चा भी इससे ज़्यादा साइंस जानता होगा। इतनी अनसाइंटिफिक बात लिखी है और ये बता रहे हैं आकर कि बिग बैंग इसमें निकल रहा है। मतलब क्या बेवकूफ़ समझ रखा है क्या पूरी दुनिया को? या तो ये चीज डिस्कस ही नहीं करते, बोल देते कि हाँ भाई उन्होंने लिख दिया है, लिख दिया है, गलत लिख दिया है। अब खोल दिया है तो मैं तो पूरा दिखाऊंगा। अब ये देखिए थर्टी टू में ये ये अनसाइंटिफिक बात हो गई। और क्या कह रहे हैं, लेकिन वो हैं कि उनकी निशानियों से ऐतराज किए जाते हैं। अरे भाई साहब, ये कौन लोग हैं जो उसकी निशानी से ऐतराज किए जाते हैं? अल्लाह बोलेगा, कोई ईश्वर बोलेगा, इस तरह की वाणी इस्तेमाल करेगा कि लेकिन वो है कि उसकी निशानियों से ऐतराज किए जाते हैं। अरे कौन ऐतराज कर रहा है? सच से कोई ऐतराज करता है? हैं? ऊपर भी इन्होंने क्या लिखा, क्या उन लोगों ने जिन्होंने कुफ्र इख्तियार किया हुआ है। भाई क्यों कुफ्र कोई इख्तियार करेगा, क्यों इख्तियार करेगा? इसका मतलब ये है कि ये आयतें जो हैं उस दौरान लिखी गई, इस तरह से दिखाई गई, एक तरफा ये बातें कह रही हैं, अपने तरफ की बात कह रही हैं, दूसरा पक्ष लिख ही नहीं रही है।
एक होता है ना कि आप गए किसी बंदे के पास, अब वो अपनी एक तरफा बात बता दिया, लोग उसकी बात नहीं मान रहे हैं, गलत बोल रहे हैं, कह रहे झूठ बोल रहा है, ये कर रहा है। वो अपनी एक तरफा बात बता रहा है कि अरे वो लोग हैं मेरी बात ही नहीं मानते, उनको नहीं पता है कि ऊपर से ला के पहाड़ गाड़ दिया है, उनको नहीं पता है कि ये जो है पहले आकाश और धरती बंद थे, उसको धो के खोल दिया, छत बना दिया, उनको नहीं पता, एक तरफा बात किए जा रहे हैं, कोई साइंटिफिक एनालिसिस नहीं, कोई साइंटिफिक बात नहीं, पूरी तरह से गलत है। बिग बैंग इसमें टपका रहे हैं। ये थर्टी थ्री नंबर देखें, वही है जिसने रात और दिन बनाए, सूरज और चाँद हर एक अपने अपने मदार में तैर रहा है। लो भाई साहब, इन्होंने कह दिया कि वही है जिसने रात और दिन बनाए। भैया रात और दिन बनाने की चीज है, इनको तो ये तक नहीं पता है कि रात और दिन बनाने की चीज नहीं है भैया। वो तो सोलर पर, वो तो पृथ्वी जो है उस 24 घंटे अपने अक्ष पर घूम रही है और सूर्य का भी चक्कर लगा रही है, परिक्रमा कर रही है। तो जिधर को जब घूमती है, जिधर को लाइट पड़ती है वो दिन होता है। चूंकि दिन भर वो नाचती रहती है तो वो धीरे धीरे सरकता रहता है। जहाँ कभी सुबह है शाम तक नाचते हैं, 24 घंटे में एक चक्कर लगाती है लगभग 24 घंटे में। तो ट्वेल्व ट्वेल्व आवर का दिन और रात लगभग बराबर होता है। डिस्टेंस पर डिपेंड करता है, डिस्टेंस जैसे बढ़ती घटती है तो उस हिसाब से टाइम ड्यूरेशन भी घटता बढ़ता रहता है। ये तो नेचुरल प्रक्रिया, इसमें दिन और रात बनाने की अलग से क्या बात है। यानी कि इनको ये भी नहीं पता है कि भैया दिन और रात बनाने वाली चीज नहीं है, वो पृथ्वी परिक्रमा कर रही है। और उससे भी अनसाइंटिफिक बात नीचे लिख दी है। क्या कह रहे हैं कि अगर इनको ये बात पता होता कि पृथ्वी घूम रही है तो लिखते हैं यहाँ पे कि सूर्य मतलब पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगा रही है इसलिए दिन रात होती है, लेकिन इनको पता नहीं था तो इन्होंने ऊपर तो लिख दिया कि रात और दिन भगवान ने, ईश्वर ने, गॉड ने, अल्लाह ने बना दिए, और नीचे क्या लिख दिया, सूरज और चाँद हर एक अपने अपने मदार में तैर रहा है। भाई तैर रहा है, तैर रहा है, तैरना इस्तेमाल कब किया जाता है, दौड़ना इस्तेमाल कब किया जाता है, उड़ना इस्तेमाल कब किया जाता है, बताएगा कोई हमें? तैर रहा है इंसान जमीन पे तैरता है कि दौड़ता है, परिक्रमा लगाता है, स्पेस होगा तो उड़ता है। तैरने की बात तब आती है जब पानी में कोई चीज हो। ये तो और ज्यादा अनसाइंटिफिक हो गया कि इन्होंने सूरज और चाँद को तैरा दिए और इनको ये नहीं पता है कि यार दिन और रात पृथ्वी के चक्कर लगाने के, सूर्य के चक्कर लगाने के कारण होती है। तो इतनी ज्यादा ये जो है अनसाइंटिफिक यहाँ पे बात लिखी है, और इसको लकी महोदय आकर बता रहे थे कि चूंकि इस किताब में इतनी अनसाइंटिफिक बातें हैं तो इसलिए इस किताब को ये मानते हैं, इसीलिए ईश्वर को भी मानते हैं। तो जिसकी लिखी हुई आयतें ही गलत हैं, जिसकी लिखी हुई आयतें ही अनसाइंटिफिक है, उसके आधार पर जो चीज़ फॉल्स है, फॉल्स के आधार पर कोई अगर आप ट्रूथ मान रहे हैं तो वो ट्रूथ थोड़े रहा, वो भी फॉल्स हो गया। तो गॉड का कंसेप्ट ही इनका तो खत्म हो गया ना, अल्लाह का कंसेप्ट खत्म हो गया। मैं इनको जोड़ता हूँ, अब इनकी बात, इनकी राय ले लेता हूँ।
इससे पहले जो है अमित जी ने कुछ यहाँ पे सुपर चैट किया था, वो ही देख लेते हैं। अमित जी लिख रहे हैं, सर चेक कर लीजिए आजकल टुन्नी भी मुस्लिम बन के आते हैं, कल में पूछ लो इनसे। अच्छा, ओके ओके, ये भी हो सकता है कि ये मुस्लिम भी ना हो, आए हों जानबूझकर ये दिखाने के लिए कि अ, अ, मुस्लिम बन के आ गए हों। चलें पूछ लेते हैं इन्हीं से। हाँ जी लकी महोदय, बताएँ क्या आप मुस्लिम हैं?
सर उसका छोड़िए, पहले हम ये बता रहे हैं कि आप तर्क कर, कर सकते हैं।
नहीं आप नहीं, पहले आप ये बताइए आप मुस्लिम हैं? नहीं नहीं, पहले आप ये बताइए मुस्लिम हैं आप?
सर, हम जो भी रहे सर, देखिए हम एक स- बता रहे हैं आपको, क्या बताएं, एक आम इंसान है और आपसे सिर्फ तर्क करने की बात कर रहे हैं।
नहीं, आप आम इंसान नहीं, पहले आप ये बताइए कि आप आप भक्त हैं कि मुस्लिम हैं? पहले ये क्लियर कीजिए।
देखिए भक्त हम किसी के भक्त नहीं है। और रही बात, आप तो हम एक ईश्वरवाद हैं।
तो आप मुस्लिम हैं? नहीं, आप ये बताइए कि आप मुस्लिम हैं? आप ये बताइए आप मुस्लिम हैं?
देखिए हम जो भी हैं सर, जो भी रहे आप जस्टिफाई क्यों कर रहे हैं?
नहीं, जो भी नहीं, आप पहले ये बताइए कि आप मुस्लिम हैं कि नहीं हैं?
आप जस्टिफाई मत कीजिए आप।
नहीं, आ देखें, एक एक चीज़ एक चीज़ देखें दोस्तों, ये मुस्लिम भी नहीं है।
हम
ये यहाँ पे सिर्फ इसलिए आए थे ये दिखाने के लिए ताकि जो है इस्लाम की यहाँ पे चर्चा हो, ठीक है ना? इस्लाम की आयतें खुलवाने के लिए मुस्लिम बन के आए हुए थे और इनको अब बताने में शर्म आ रही है कि ये मुस्लिम है। इनसे मैंने बार-बार पूछा, अगर ये इस्लाम को डिफेंड करने आए थे या इस्लाम की बातें करने आए थे तो इनको बताना चाहिए था यहाँ पे कि ये है। अगर आप मुस्लिम नहीं हैं तो आपको हक भी नहीं था किसी दूसरे पर बात करने का। मैं आप एक बार फिर से पूछता हूँ लकी जी, क्या आप मुस्लिम हैं?
देखिए सर, हम इस्लाम को मानते हैं।
आप हाँ या ना में जवाब दीजिए।
हाँ मानते हैं, हाँ सर मानते हैं, हम इस्लाम को मानते हैं सर।
आप आ, आपका खतना हुआ है?
हाँ नहीं सर, लेकिन करवा लेंगे सर।
आपका खतना नहीं हुआ है? लीजिए, देखिए देखिए देखिए, इनका खतना भी नहीं हुआ है।
नहीं करवा लेंगे।
चले भागे यहाँ से लकी महोदय। इस्लाम में सबका जो खतना या मुसलमानी जो है बचपन में ही हो जाती है। बोल रहे हैं इनका खतना भी नहीं हुआ है, कर लेंगे। ये फर्जी आदमी था, ये पक्का फर्जी आदमी था ये। ये आए थे बंदा यहाँ पे इस्लाम का किताब खुलवाने के लिए, उसमें अनसाइंटिफिक बातें दिखाने के लिए। ऐसे ऐसे अच्छा हुआ अमित जी ने यहाँ पे एक अच्छा कोट कर दिया कि सर ये चेक भी कर लीजिए कि ये है कि नहीं है, ठीक है ना। तो ये इन लोगों का हाल है भाई। अगर आप मुस्लिम हैं तो कह के आइए, ठोक के कह के आइए ना कि मैं मुस्लिम हूँ, फिर डिबेट कीजिए। ये क्या है कि भक्त हो बन के आ जाते हो मुस्लिम और यहाँ पे दिखाने के लिए हिंदू मुसलमान करना है क्या यहाँ पे? यहाँ पे हिंदू मुसलमान नहीं होता है। जो बंदा आए पहले तो आए तो पहले अपने बता दे कि इस्लामिक है तो है, नहीं है तो फिर उससे कोई डिबेट दूसरे धर्म की नहीं होनी है यहाँ पे। आप अपनी बात रखिए, आपको हक भी नहीं है किसी दूसरे धर्म की बात करने की। तो चले इनको हटा ही देते हैं, ख़त्म इनका। अच्छा, इसके बाद से जो है और देखे कौन आए हैं। अच्छा, ये अर्चना जी भी आई हैं, इनसे भी दो बातें ले लेते हैं। जी अर्चना जी बताएं क्या कहना चाहते हैं?
हाँ, अर्चना जी क्या आप हमें सुन पा रही हैं? अर्चना जी की तो आवाज़ नहीं आ रही है, कोई बात नहीं। यहाँ पर रामक्लेश आए हुए हैं। रामक्लेश रामक्लेश आपकी बैकग्राउंड साउंड आ रही है रामक्लेश यादव जी। बोलिए क्या कहना चाहते हैं? आपकी बैकग्राउंड साउंड आ रही है, मैं फिर से आपको इत्तला दिला रहा हूँ। चलें, ये बैकग्राउंड साउंड लेकर मत आया करें भई। जुड़े तो क्लियर अपना ऑडियो लेकर आया करें, ताकि पब्लिक को भी तो सुनना है ना। है ना? पब्लिक पब्लिक को भी सुनना है ना। अच्छा जी, यहाँ पे आए हैं कृष्णा पतंग, इनसे बातें करते हैं। हाँ जी, कृष्णा पतंग बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
हेलो, थैंक यू मुझे ज्वाइन करने के लिए। <laughs> मैं कब से वेट कर रहा था आपसे बात करने के लिए।
हुँ, हुँ।
और ऐसा कुछ नहीं कि मतलब अ, मेरे बहुत बड़े बड़े सवाल है।
जी, जी, बोलें।
मैं बस अ, जो मुझे जितना आता है, क्योंकि अभी मैं एमएससी मैथ स्टूडेंट हूँ और अ, हाँ मैं हिंदू धर्म को मानता हूँ और इसमें मुझे कुछ ज़्यादा ये कहना नहीं कि मतलब कि I am ashamed of it, क्योंकि हाँ मानता हूँ क्योंकि मेरी माँ बचपन से सिखाती आ रही है वैसा कुछ है।
हुँ, हुँ।
और ऐसा नहीं कि मैं साइंटिफिक तर्क भी लेता हूँ कि सच में भगवान है तो कहाँ है, वो कैसे और फिर वो कैसे रहते हैं।
हुँ, हुँ।
आप मेरी बात समझ रहे हैं?
हुँ, हुँ।
हम्म। तो मैं बस यही कह रहा था कि maybe God's not real, I mean मैं भी मेरे को भी ऐसा लगता है कि जो रामायण है महाभारत है, लेकिन जिसमें जो बातें कही जाती है, जैसे बहुत सारे किस्से ऐसे जो हम रियल नहीं मान सकते, सही बात है। लेकिन अ, हम ये भी नहीं कह सकते कि वो पूरा तरह से झूठ है, क्योंकि अ, ऐसे मतलब आपके वीडियो मैंने देखे नहीं ज़्यादातर आपने, पर आप अभी कमेंट सेक्शन में किसी ने बताया कि वीडियो पूरे देख लो, पूरी बनावटी कहानियाँ है वगैरह वगैरह। तो जितना मेरा नॉलेज मैं उतना कहूँगा, वैसे ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा। कि आपने कहा था कि ये सारी कहानियाँ मतलब अ, अभी 2000 के बाद बनाई गई है, मतलब अ, मतलब इस 2000 सालों में ब्राह्मणों ने बनाई गई है, सही कहा ना आपने, ऐसा ही कहा ना?
हुँ, हुँ।
हाँ। तो मेरा बस यही कहना
अच्छा हाँ, बोलिए, बोलिए, बोलिए।
तो मेरा बस यही कहना है कि मतलब इतनी बड़ी बड़ी कहानियाँ और इतनी भगवत गीता, ये सब इन्होंने 2000 साल में मतलब एक नई लैंग्वेज संस्कृत बना लेना, क्योंकि संस्कृत आप कह रहे थे कि ज़्यादा पुरानी लैंग्वेज नहीं है, ये अभी ये 2000 साल में ही बनाई गई है। सॉरी मैं नर्वस हो रहा हूँ क्योंकि मैं पहली बार डिबेट में बात कर रहा हूँ।
कोई कोई बात नहीं कोई बात नहीं। आप आराम से साँस लीजिए, लंबी साँसें खींचिए और फिर बातें कीजिए।
Thank you so much. तो अभी 2000 साल में बनाई गई है, तो ये थोड़ा मतलब अजीब नहीं लगता कि ब्राह्मणों ने एक लैंग्वेज बना ली और एक मतलब अपने वेद पुराण सब कुछ लिख डाले इन 2000 सालों में, और वो मतलब स्प्रेड भी कर दिए, तो ये थोड़ा मतलब अजीब नहीं लगता? और हम ये भी नहीं कह सकते कि मतलब अ, कि सच में वो बना सकते हैं। और एक और बात मैं कहना चाहूँगा, कि हमारा जो इंडियन कल्चर है वो मतलब इतना भी तो बैकवर्ड नहीं हो सकता कि हमारे यहाँ पर कुछ हुआ ही ना हो अच्छा कुछ।
हुँ।
हाँ, मैं भी दो हजार तीन हजार साल से हम सिंधु घाटी की सभ्यता ले ले या फिर कोई और भी, अभी भी कुछ सबूत मिल रहे हैं जो मतलब दो हजार तीन हजार चार हजार साल पहले बता दे कि इंडियन मतलब अच्छे थे लोग वहाँ पर, मतलब एक अच्छी जो सिविलाइजेशन थी एग्जिस्ट करती थी और वो सिविलाइज तरीके से रह सकते। मैं ये नहीं कहता कि तब रामायण महाभारत हुई होंगी, क्योंकि उसके मतलब कुछ सबूत मिलते, लेकिन वो भी मतलब ये साबित नहीं करते कि वो सच में हुआ था। मैं ये भी नहीं कह रहा कि राम एकदम वैसे बताए हो जैसे वाल्मीकि रामायण में बताया कि वो एकदम दिव्य पुरुष थे वगैरह वगैरह। मैं भी वो बस एक आम आदमी हो जो अ, जिसने एक अच्छा काम किया, जिसकी मतलब ख्याति बढ़ गई, ऐसा ही कुछ हुआ होगा। तो इसलिए उनकी मतलब कहानियाँ बढ़ती गई, उसके बाद उनके लीजेंड्स बन गए। और जैसे महाभारत ले लो, एक युद्ध हुआ होगा जो भारत के कुछ राजाओं में लड़ा गया होगा और उसे महाभारत बना के पेश कर देंगे, ऐसा कुछ हुआ होगा। तो हम ऐसा नहीं कह सकते कि मतलब ऐसे हुआ था, लेकिन जो एग्जैक्टली सही नहीं हुआ मतलब।
होगा, होगा। आप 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 पतंग पतंग जी आपने जितनी बातें कही है उसमें हमेशा आपने एक शब्द जोड़ा हुआ होगा, हुआ होगा।
हाँ, मैं ये कह रहा हूँ कि मैं भी एग्जैक्टली नहीं कहूँगा।
आप आपकी इतनी होप इन कहानियों पर क्यों है? आपका इतना होप जो लगा हुआ है, इन कहानियों पर इतना होप क्यों है?
क्या कहा आपने? इतना होप क्यों है? क्योंकि पहली बात तो ये हमारे इंडियन, ठीक है मैं कहता हूँ कि हमारे इंडियन कल्चर मतलब जो भी लिटरेचर है उसका एक हिस्सा है। हम महाभारत और रामायण को देख ले, कहानियाँ बहुत अच्छी है, ये आप भी मानते हो कि बहुत अच्छी अच्छी कहानियाँ हैं। अगर कहानियाँ कहेंगे तो बहुत अच्छी कहानियाँ, इनमें अगर कोई फिल्में भी बनेंगे तो बहुत चलेंगी। सही बात है आपने कहा ना।
ये किसने कहा आपको कहानियाँ बहुत अच्छी हैं? अच्छा, एक चीज़ का जवाब दीजिए मुझे, एक चीज़ का मुझे जवाब दीजिए।
क्यों, इसमें कुछ बुराई नहीं? हाँ। हम्म,
आजकल एक अ, फुल्स गोल्ड गोल्ड भी आता है, एक रोल गोल्ड भी आता है। नाम सुना है आपने रोल गोल्ड?
हाँ।
और एक गोल्ड भी होता है।
हाँ।
तो जो रोल गोल्ड होता है ना, वो दिखता तो गोल्ड की तरह है लेकिन होता डुप्लीकेट है। है ना?
ओके, तो आप बताइए कि इसका इससे क्या कनेक्शन है?
तो आ, पहले कौन है, गोल्ड है या फिर अ, अ, ये रोल गोल्ड आया? पहले कौन आया?
गोल्ड ही होगा जो रियल वाला होगा।
गोल्ड होगा पहले। तो जो पहले आ रहा है, जो प्योर है, आप उसको लेना चाहेंगे या फिर बाद में जो उस पर डुप्लीकेट बनाया गया है वो आप लेंगे?
हाँ।
दिख तो वैसे ही रहा है।
मतलब आप कह रहे कि जो जो रियल में हुआ था, मतलब जो भी नॉर्मल तरीके से हुआ था, जिन्हों जिनको इन्होंने बहुत बड़ा चढ़ा के बता दिया, आप वो लोगे या फिर जो बड़ा चढ़ा के?
नहीं, मैं वो नहीं कह रहा हूँ, मैं वो नहीं कह रहा हूँ, आप समझे नहीं अभी अभी आप।
Okay okay.
मैं पूछ रहा हूँ कि आप जो गोल्ड है ओरिजिनल वो लेंगे या जो डुप्लीकेट गोल्ड है, रोल्ड गोल्ड वो लेंगे?
ओरिजिनली मतलब लेने के लिए तो ओरिजिनली लेगा ना कोई।
ओरिजिनल लेंगे। अच्छा ठीक है।
सही बात।
चलिए ये ये एक बात हुई।
हम्म।
दूसरी एक बात करते हैं। आपने मधु का नाम सुना है?
हम्म।
मधु का?
हाँ सुना है।
मधु, हनी हनी। तो हनी जो है वो मक्खियाँ बनाती हैं, मधुमक्खियाँ बनाती हैं।
हनी।
मधुमक्खियाँ बनाती हैं ना हनी?
हाँ मधुमक्खियाँ ही बनाती है।
हाँ, अब आर्टिफिशियल भी आजकल हनी बनने लगा है, सिंथेटिक।
हाँ सही बात।
तो आप कौन सा पसंद करेंगे, सिंथेटिक वाला या ओरिजिनल मधु वाला?
वैसे सिंथेटिक अच्छा बना नहीं अब तक इतना कोई अच्छा तो ओरिजिनल में जो मजा आता है वो सिंथेटिक में उतना नहीं आता है। ये बात तो सही है।
नहीं आता है, बस यही आपका जवाब था, यही आपका जवाब था कृष्णा पतंग जी।
हम्म।
अब जरा ध्यान से सुनिएगा, आपको जितना बात कहना था आपने कहा है, अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। विकास जी का सुपर स्टिकर आया है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका विकास जी। देखें कृष्णा पतंग जी, एक चीज़ आप ध्यान रखें, जैसा कि आपने बताया कि ओरिजिनल जो चीज़ होती है ना, ओरिजिनल ही होती है, वही पसंद की जाती है। अगर आप ध्यान से देखेंगे ना science journey Rational World को, विशेषकर जातक कथाओं वाला जो एपिसोड मैंने चलाया है वो देखेंगे। आपने कहा कि आपने ज़्यादा नहीं देखा है, किसी ने कहा कि आप ज़्यादा देखिएगा, तो आपके आपने जितनी भी बातें कही हैं सबका उत्तर ऑलरेडी मैं दे चुका हूँ। आपको बस ज़रूरत है समय निकाल कर वो चीज़ें देखने की, ताकि आप खुद को अपडेट कर सकें। आप उस चीज़ पर लोगों को प्रचार कर रहे हैं, भ्रमित कर रहे हैं या भ्रमित हैं, जो कि रोल्ड गोल्ड की तरह है, जो डुप्लीकेट है, जो बाद में लाया गया है, जो उसके सामने एक डुप्लीकेट की तरह खड़ा किया गया है। आप उसके प्रचार के, उसकी प्रशंसा के गीत गा रहे हैं, आप उसको फॉलो करने के लिए दुनिया को प्रेरित करने और कहने की बात कर रहे हैं। अब मैं कह रहा हूं कि आप ओरिजिनल को कीजिए। आपने कहा भी कि ओरिजिनल ही बेस्ट होता है, चाहे मधु का केस हो चाहे गोल्ड का केस हो। तो उसी तरह से जब आप जातक कथाएं देखते हैं, जहां से कहानियों को उठाकर जब रामायण महाभारत लिखा गया, तो आप ओरिजिनल पे जाइए ना, मूल पे जाइए। जब आपको अपनी संस्कृति प्यारी है, भारत की संस्कृति प्यारी है, तो मूल संस्कृति पे जाइए कि मूल संस्कृति से ही तो ये कहानियां बनी हैं, भले ही काल्पनिक हो, उस पे जाइए। आपके पास एविडेंस भी नहीं है, आपने हर जगह एक शब्द दोहराया, हुआ होगा, हुआ होगा। अरे भाई ये कहानी है जातक कथाओं की, एक बार जातक कथा पढ़ के देखिए कैसे वहां से कॉपी पेस्ट की गई है, उनके तो सबूत तक मिल जाते हैं लिखे हुए बने हुए, इनके तो वो भी सबूत नहीं मिलते कभी भी। तो मूल पे जाइए। समस्या यहाँ पे इस बात का नहीं है कि कोई रामायण को महाभारत को काल्पनिक कर रहा, नकार रहा है। हाँ, दरअसल एक्चुअल समस्या है यहाँ को कल्चर को, अपने कल्चर को छोड़ना है या अपनाना है। मेरा सवाल तमाम भक्त लोगों से है, तमाम हिंदुत्ववादी लोगों से है, तमाम उन लोगों से है, ब्राह्मणिकल लोगों से है कि अगर हमें अपना कल्चर अपनाना है तो हम मूल को क्यों नहीं अपनाएं?
मूल को अपनाएँगे ना। अगर आपके पास साबित करने के लिए है, तो आप साबित कर दीजिए कि आप मूल कथाओं को लिए हुए हैं। मूल कथाएँ जहाँ से आ रही है, वो मूल कथाएँ, जातक कथाएँ, बौद्धों की जातक कथाएँ, जैनों की समण कल्चर का है, वहाँ से आपने चीज़ें उठाई है। ये देखें, आपने कितने ब्राह्मण को देखे हैं? एक और दूसरा सवाल का मेरा जवाब दीजिएगा कृष्णा पतंग जी। आपने कितने ब्राह्मण देखे हैं जो ये इनके ऋषि मुनि जो हैं, जिसको बताते हैं कि हमारे ऋषि मुनि ऐसे रहते थे, हाथ में कमंडल लेके घूमते थे और वो एक छड़ी रखते थे और सर जो है जूड़ा बाँध के रहते थे, दाढ़ी बढ़ा के रखते थे, हैं, कपड़ा पहनते थे, ऊपर नंगे रहते थे, नीचे कपड़ा बांधते थे। ऐसे कितने ब्राह्मणों को देखा है आपने? बताएँ क्रुशा पतंग।
हाँ thank you. मैं बीच में कुछ कहना चाहता लेकिन कोई बात नहीं।
कितने कितने लोगों को आपने देखा है? हाँ, वो कोई मैंने दे दिया है जवाब। आप ये बताइए आपने कितने ऐसे ब्राह्मणों को देखा है जो अपने ऋषि मुनियों की तरह रहते हैं, जिसको बताते हैं कि हमारे ऋषि मुनि ऐसे रहते थे?
रहते थे, अभी तो नहीं रहते।
हाँ, मैं पूछ रहा हूँ, तो यही तो पूछ रहा हूँ ना कि कितने ब्राह्मण वैसे रहते हैं?
वैसे मैंने ठीक है, आप मुझे म्यूट तो नहीं करेंगे ना आंसर देने के बाद, क्योंकि मुझे कुछ कहना है।
कुरुषा पतंग जी, आप जब बोल रहे थे आपको म्यूट किया था मैंने।
हाँ मैंने अभी किसी को नहीं देखा है, किसी को नहीं देखा।
आप जब बोल रहे थे म्यूट किया था मैंने आपको, नहीं किया था ना? आपको जब बोलने का प्रॉपर मौका दिया जा रहा है तो आप बिल्कुल भी ना डरे, आप जवाब दीजिए। कितने ब्राह्मणों को आपने देखा है?
Thank you so much. नहीं नहीं, अभी नहीं देखा।
हाँ, कित, कितने आपने नहीं देखा ना? अच्छा, ये बताइए कितने बुद्धिस्टों को आपने देखा है जो बुद्ध की तरह चीवर पहन के रहते हैं?
दिख जाते हैं मतलब बहुत से वैसे।
हैं। अच्छा, आपने कितने जैनों को देखा है जो महावीर की तरह नंगे बदन रहते हैं?
बहुत से।
देखे हैं ना? बस यहीं पे आपका उत्तर छुपा हुआ है कुरुषा पतंग। जिनकी सभ्यता संस्कृति होती है ना, वो अपने जहाँ से शुरू होती है एज it is वैसे ही ढोकर लाते हैं। जिनकी सभ्यता संस्कृति नहीं होती है ना, वो कागज पे गप्पे खूब हाँकते हैं कि मेरे ऐसे होते थे, वैसे होते थे, और रहते वैसे नहीं है वो, क्योंकि वैसा वो कभी जानते भी नहीं है कि ऐसा हमारा कभी कोई था ना उनकी संस्कृति थी। वो तो कागज की गप हाँके हैं कि हमारे ऋषि मुनि ऐसे रहते थे, वैसे रहते थे, कहीं दूसरी जगह से चुरा के लिखे हैं वो। जब एक बुद्धिस्ट जो है बुद्धा को जो मानता है वो चीवर पहन के रहा। जैन जो हैं उन्हों के महावीर अगर नंगे रहते थे तो वो भी आज भी नंगे आप देख सकते हैं उन्हें। जो अपने जैसे महापुरुषों को देखा वैसे रहा, तो आपके ब्राह्मण धर्म के लोग जो हैं वो क्यों नहीं अपने ऋषि मुनि जो कहते हैं कि हम इतने साल से ये चीज़ ढो के ला रहे हैं, हमारी सभ्यता कभी नष्ट नहीं हुई, हम सनातन हैं, और सनातन भी हैं, आपने ऋषि मुनियों की तरह भी नहीं रहते हैं, वैसे भी नहीं रहते हैं।
यहीं से सारी घालमेल समझ में आ जाती है कि ये कागज़ पर खड़ा किया हुआ एक झूठा धर्म है, जिसमें लिखा कुछ और गया है, हकीकत कुछ और है। अब ये बताइए कितने इनके ऋषि मुनि जो है सर मुड़ा के चुड़की रखते थे? चलिए बताएँ, सर मुड़ाने की प्रथा कब से शुरू हुई? बताइए क्रुशा पतंग जी।
सॉरी सर, लेकिन आप मेरी बात सुन नहीं रहे, आपका सवाल पूछ रहे हैं। मैं कह रहा था कि आप एकदम ब्लैक एंड व्हाइट चश्मे से देख रहे हैं सब कुछ, मतलब हमारी मतलब
आपकी बात मैंने जितनी सुन देखें क्रुशा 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 पतंग, मैंने आपकी पूरी बात सुन ली है, आपने जितना कहा था पूरा देख लिया मैंने, सुन लिया।
हाँ।
अब आपकी बारी है कुछ सुनने की, समझ रहे हैं ना? और कुछ जवाब सवाल सवाल हाँ, कुछ कुछ सवाल जवाब भी लेने देने की।
हाँ, मैंने आपकी बात सुनी ना, ऐसा नहीं कि सुनी नहीं मैंने।
कभी-कभी क्या होता है ना कि कुछ ऐसे प्रश्न भी होते हैं, आपको क्या लगता है कि इस चैनल पर इतने दिन से इतनी बातें कही गई हैं, आप आएँगे बिना इस चैनल की वीडियो देखे, बिना कंटेंट देखे, आप सोच रहे हैं कि दो चार बातें कहेंगे और ये चैनल वाले जो हैं चुपचाप शांति से सुन लेंगे और वो पस्त हो जाएँगे। आप ऐसा सोच रहे हैं? भाई यहाँ पे कुछ ऐसे सवाल खड़े हैं जिसका जवाब आप लोगों के लिए तैयार किया गया है। आपको उनके सवाल ढूंढ के जवाब हमें देना है। आप लोग आज तक science journey Rational World को जवाब क्यों नहीं दे पाए? क्यों नहीं आज तक आपका एक भी ब्राह्मणिकल स्कॉलर क्यों नहीं आके जवाब दिया? क्यों नहीं एक शंकराचार्य आके यहाँ पे डिबेट कर लेता है? मैंने तो Open Invitation दिया हुआ है। हमारे तो बहुत सारे सवाल हैं ना, क्यों नहीं आके वो जवाब देते हैं? क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है। आपको जिस रोल गोल्ड पे जो झूठी कहानी दिखाई गई है उसकी हकीकत कुछ और है। आपने कहा कि उम, ए, इंडस हड़प्पा संस्कृति में ऐसे हुआ होगा। भाई आप कहानी बाद में लिख रहे थे इसीलिए आपको कुछ याद नहीं है। आप अपनी भी इतिहास छुपा रहे हैं, दूसरों का भी छुपा रहे हैं, इसलिए आपको झूठ बोलने की जरूरत होती है। झूठा धर्म धर्म नहीं होता है। हर व्यक्ति जो है, चाहे ईसाई हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, जैन हो, सिख अ, बौद्ध हो, कोई भी हो, आप सिखों को देख लीजिए, उनके गुरु अगर पग बांधते थे आज भी वो पग बांधते हैं। ब्राह्मण धर्मी ऐसा क्यों नहीं करता? अरे सर मुड़ा के बुद्धिस्टों की तरह सर मुड़ा के रह रहा है, हैं? चुटिया लटका ले रहा है, चुटिया लटकाते हैं सब, मंगोलिया लटकाते हैं, चाइना में कई लटकाते हैं, उधर थाईलैंड में लटकाते हैं, सब बुद्धिस्ट होते हैं वो, उसकी तरह सर मुड़ा के चुटिया लटका रहा है। और कहानी में बता रहा है कि हमारे ऋषि मुनि जो है वो ये, ये खोज कर दिए थे, वो खोज कर दिए थे, जूड़ा बाँध के रहते थे, दाढ़ी बढ़ा के रखते थे, हाथ में कमंडल लेकर रखते थे।
हेलो।
हाथ में कमंडल रखने की प्रथा जो है वो आई है तेरहवीं चौदहवीं सदी में।
हाँ।
बारहवीं तेरहवीं सदी के जो उत्तरवर्ती बुद्धिस्ट लोग थे उनके हाथ में कमंडल रहता था। उसको ये बता रहा है कि वो सबसे पुराना है।
तो आप आपसे जो सवाल पूछ रहा हूँ ना, उसका उत्तर आप दीजिए, आपके मन में ही वो चीज़ आ जाएगी जो आप मुझे बताना चाह रहे हैं ना, उसका सॉल्यूशन मिलता चला जाएगा। अब मुझे एक चीज़ बताइए कि आपने जितने धर्म देखे हैं, इसमें से कौन-सा ऐसा धर्म है जो अपने को प्राचीन बता रहा है और उसी की तरह अपने को फ़ॉलो नहीं कर रहा है, बोल रहा है कि हम सनातन भी हैं, अब वही चीज़ फ़ॉलो भी नहीं कर रहा है। बताइए ऐसे कितने धर्म आपने देखे हैं?
सॉरी सर, लेकिन आप मुझे बस म्यूट मत कीजिए, मतलब ऐसा लगता है जैसे मेरी बात दब रही है।
ए एक कृष्णा पतंग, आपकी कोई बात नहीं दब रही है, आपको शुरू में मैंने पूरा मौका दिया था बोलने का, आपने पूरा बोला, मैं कुछ नहीं बोला। जब मैं बोलता हूँ, आप बोल रहे हैं कि आपकी बात दब रही है। अब मैं अगला आपको दूँगा, 3 मिनट अगला देता हूँ। आप कुछ बोलना चाहते हैं, ऐसा आपको लगता है कि आपकी बात दब रही है, नहीं दबेगी यहाँ पे बात, पूरा मौका दिया जाएगा। मैं अगला 3-4 मिनट आपको देता हूँ, आप पूरे जम के अपनी बातें रखें। मैंने जो-जो सवाल खड़े किए हैं, उसका उत्तर देते हुए अपनी बात रखें, आपको पूरा मौका दिया जाएगा। चलें। कुरुषा पतंग बोलें।
Okay, thank you so much. और फर्स्टली तो मैं यहाँ पर यहाँ पर कुछ अक्यूजेशन मारने नहीं आया हूँ या फिर ऐसा कुछ कहने आया हूँ जिससे किसी को हर्ट हो। मैं बस अपनी कुछ पॉइंट रख रहा था। जैसे आपने बीच में कुछ कहा था कि अ, मैं अ, कोई यहाँ पर मेरे वीडियो बिना देखे यहाँ पर मुझे कुछ ये कहने आ जाएगा, हम ऐसे ही सुन लेंगे। मैं ऐसा मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, मैं बस अपना कुछ पॉइंट लेके आया था, वही मैं कह रहा था। अब आगे की बात, मैं बस यह कह रहा था कि हर कोई चीज़ ब्लैक एंड वाइट नहीं होती। जैसे आप कह रहे थे कि हिंदुइज्म हो या फिर सनातन जो भी कुछ हो, इन्होंने बीच में ये बना दिया, अपना कुछ नया चालू कर दिया और लोगों को फॉलो करने के लिए लगा दिया, ऐसा ही आपने कुछ कहा था। तो ये बहुत मतलब ये आप भी मान सकते हैं कि करोड़ों लोगों को इतना सब कुछ अचानक फॉलो करने को लगाना ये आसान बात तो नहीं है। और बुद्धिज्म की बात हो, जैनिज्म की बात हो, इस्लाम हो या फिर क्रिश्चियन हो या फिर हिंदुइज्म लो, कोई भी धर्म मतलब सब धर्म में अच्छी बातें हैं। ऐसा नहीं कि मतलब हिंदुइज्म बहुत ही बुरा है या फिर इसमें बहुत ही बुरी बुरी चीजें हैं, इसमें भी कुछ अच्छी चीजें थी। ये मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ कि जिस तरह से आप एकदम विलनाइज कर रहे हैं हिंदुइज्म को, वो वो अच्छा नहीं लगता। मैं बस ये कह रहा हूँ, मतलब बाकी।
कुरुषा पतंग आप जवाब जवाब नहीं दिए मेरे एक भी प्रश्न का। आपने अपनी बात एक तरफ़ा तो रख ली, लेकिन जवाब नहीं दिया।
हाँ हाँ, मैं बस अपनी बात रख रहा था, उसके बाद आपके सवाल का जवाब देता हूँ कि आप यही कह रहे थे कि कि आपका धर्म आपके वो जो पुराने कस्टम है उसे फॉलो क्यों नहीं कर रहा, यही आपका कह रहा कहना था ना।
हाँ, जवा अ, जवाब जवाब दीजिए। हुँ। हुँ, हुँ। यही कहना है।
हाँ तो वैसे वैसे आपका ये सवाल मतलब जायज भी है, क्योंकि जैसे तब का उल्लेख मिलता है तब आज के लोग वैसे क्यों नहीं रहते। तो ये सवाल मतलब जायज भी है, क्योंकि आज भी मतलब जो पंडित है या फिर कुछ लोग है वो वैसे नहीं रहते। ये मानता हूँ कि मतलब ये प्रश्नार्थक चिन्ह है, और इसका जवाब मतलब यही कहूँगा कि वो ऐसे नहीं रहते, इसका मुझे भी जवाब नहीं पता। हो सकता है कि आप कह रहे हो वो सही हो, लेकिन मुझे मैं बस ये कहूँगा कि ऐसा नहीं हो सकता कि हमारी संस्कृति बस 2000 साल पहले बुद्धा के पहले आई, उसके पहले भी कुछ अच्छा हुआ होगा हमारे यहाँ पर। उसकी आप मतलब मतलब बुद्धिज्म के पहले भी कुछ तो होगा ना जो अच्छा होगा। मे भी बुद्धा के बाद मतलब मतलब अच्छी चीजें और आई, मैं कह सकता हूँ। और मैं ये एक और बात कहूँगा, नहीं मैं ब्राह्मण नहीं हूँ।
आप ब्राह्मण हैं?
अगर मैं ब्राह्मण होता तो बहुत सारा नॉलेज और मतलब बांटता है यहाँ पर, लेकिन ब्राह्मण नहीं हूँ।
हुँ, हुँ।
हाँ मैं ब्राह्मण बना जरूर चाहूँगा क्योंकि सबको नॉलेज मिलना चाहिए, जैसे आप है, आप भी ब्राह्मण ही है ना।
अच्छा। अच्छा। अच्छा जी। अब आपको लग रहा है कि आप ब्राह्मण बन जाएँगे?
अरे ब्राह्मण का मतलब होता है कि जो दूसरों को नॉलेज दे, मैं ये कह रहा हूँ ब्राह्मण।
और आपने अच्छा, और आपको लगता है कि इसीलिए मैं ब्राह्मण हो गया हूँ क्योंकि नॉलेज है।
अरे आप वर्ड टू वर्ड मत लीजिए, मैं बस ये कह रहा हूँ कि ब्राह्मण इज मीनिंग a person who spread knowledge.
नहीं, आपके आप अब आप आप थोड़ी-सी अच्छा ठीक है, कुर कुरुषा पतंग और कुछ कहना है आपको? फिर मैं आपको इस मुद्दे पर बात करूँगा।
हाँ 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 मतलब वो कास्टिज्म पर आपने कुछ कहा था कि वर्ण वगैरह, क्योंकि ये वर्ण आज भी एग्जिस्ट करते हैं और हमेशा एग्जिस्ट करेंगे, क्योंकि हम इसे बदल नहीं सकते। अगर शूद्र है, शूद्र यानी मतलब जो काम करते जो मजदूर करते हैं, वो शूद्र ही रहेंगे। और और जो आप कहते हैं कि जो क्षत्रिय है, जैसे सोल्जर वगैरह हो गया, जो बाउंड्री पर जाके लड़ते हैं, भारत- मतलब देश की रक्षा करते हैं, वो सोल्जर है। जैसे पुलिस ले लो, ये सोल्जर मतलब ये क्षत्रिय का काम कर रहे हैं। और जो वर्ण है मतलब जो बिजनेस करते, जिसमें जो उसमें भी बिजनेस में आए वो वर्ण में मतलब वैश्य में आएँगी। तो ये चार सिस्टम हमेशा से एग्जिस्ट करती है और आगे भी रहेंगी। तो अब अच्छी बात है कि हम एक वर्ण से दूसरे वर्ण में ट्रांसफॉर्म हो सकते हैं। पहले जो ब्राह्मणों ने किया, मतलब जो सो कॉल्ड ब्राह्मण कहते थे खुद को, कहलाते थे कि हम बहुत नॉलेज है, जिन्होंने इनको रिस्ट्रिक्ट किया था कि आप एक वर्ण से दूसरे वर्ण में नहीं जा सकते, तो ये अब नहीं है कि अब कोई भी अपने हिसाब से कोई भी प्रोफेशन ले सकता है। जैसे आप यहाँ पर बहुत अच्छा अच्छा नॉलेज दे रहे हो, तो मैं आपको एक ब्राह्मण कह सकता हूँ। मैं यही कह रहा था कि उस हिसाब से ब्राह्मण कह रहा हूँ। जो टीचर्स वगैरह हो गए, जो कॉलेज में नॉलेज देते वो ब्राह्मण ही हुए ना, हम उसे और क्या कहेंगे। वैसे आप अपनी बात आगे रख सकते हैं।
अच्छा जी।
और मैं बस ये कहना था कि मैं कुछ ऐसा बहुत बड़ा क्लेम नहीं करना चाहता या फिर आप कुछ बातों को बहुत झुटलाना नहीं चाहता। मैं बस कह रहा हूँ कि आप भी अपना माइंड ओपन रखें, मतलब कुछ तो अच्छी बात होगी, ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा एकदम बुरा होगा। इसमें मतलब ये धर्म ही बहुत ऐसा है कि किसी किसी को मानना ही नहीं चाहिए, इसे फॉलो ही नहीं करना चाहिए। मैं ये बस यही कह रहा हूँ कि हिंदुइज्म में कुछ तो अच्छा है।
अच्छा, कुरुषा पतंग कुरुषा पतंग एक और बात बताइए मुझे, कॉन्स्टिट्यूशनल रूप से आप किस कैटेगरी में आते हैं?
हम्म।
OBC, SC, ST, general?
OBC OBC.
OBC में आते हैं, ठीक है। ठीक है, कुरुषा पतंग और कुछ आपको कहना है या मैं अपनी बातें शुरू करूँ?
नहीं, आप अपनी बात रख सकते हैं और thank you मुझे टाइम देने के लिए।
हुँ, ठीक है, ठीक है, कुरुषा पतंग।
आपने अभी वर्ण व्यवस्था का भी नाम लिया और जो मेरे पहले के जो प्रश्न थे उसका आपने ये कहा कि हो सकता है आपकी बातें सही हो, जो मैंने खड़ा किया था कि दुनिया के जितने भी धर्म ग्रंथ आए हैं सबने अपने अपने धर्म ग्रंथ का पालन किया और उसके हिसाब से वेशभूषा बनाए रखी, चाहे वो इस्लाम का हो या फिर ईसाइयत का हो या फिर आप देखें कि बुद्धिस्ट हो, जैन हो, सिख हो, सबका हमें कल्चर मिलता है। ब्राह्मणिकल कल्चर जो दावा करता है वो उसका हर चीज़ काल्पनिक निकलता है। इसलिए निकलता है कि वो एक झूठा धर्म है, उसने झूठ की इमारत पे, बालू की भीत पे खड़ा किया हुआ है अपना धर्म, इसलिए उसकी हर बात झूठी निकलती है और इसीलिए जितनी भी उसने कहानी बनाई है वो सब भी उसी तरह झूठी है। क्योंकि कोई भी व्यक्ति जिसको पता है कि उसके पिताजी कोई ऋषि मुनि थे, वो ऐसे रखते थे, दाढ़ी बढ़ा के रखते थे, वो जूड़ा बांध के रखते थे, कमंडल लेके रहते थे, वो उसी तरह उसी ट्रेडिशन को फॉलो करेगा। वो क्यों बुद्धिस्टों की तरह एक चीवर या धोती इस तरह की चीज़ें लपेट लेगा और फिर पूजा पाठ करने लगेगा, सर मुड़ा लेगा अपने पारंपरिक जो उसके ट्रेडिशन है उसको छोड़कर। पूरी दुनिया को ज्ञान बांटेगा कि बुद्धिस्ट खराब है, ये खराब है, वो खराब है और तुम मेरा कल्चर फॉलो करो, और साथ में जो है वो बुद्धिस्टों की तरह सारी चीज़ें कर रहा है। इससे ये पता चलता है कि उसने एक झूठ की बुनियाद पे एक धर्म खड़ा किया है जो कभी प्र-, उसको खुद ही नहीं पता है कि ऐसे उसके पूर्वज भी थे कि नहीं थे। पूरा झूठा इतिहास लेके चल रहा है। तो ये बात तो बिल्कुल क्लियर कट है। दूसरी बात आपने जब यहाँ पे ले आए थे वर्ण व्यवस्था पर कि आपको आप आपने बताया कि आप ओबीसी हैं, आपका ओबीसी का ब्रेन वॉश कैसे किया जाता है, इसका मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, उससे पहले सुपर चैट पढ़ लेता हूँ। मल्लिकार्जुन ऐसे यहाँ पे लिखते हैं, जय भीम नमो बुद्धाय सर, आज के बहुत सारे भक्त शिफ्ट हो गए हैं अपने ओल्ड गोल्ड से साईं बाबा को, इसका क्या राज है? हम्म, मल्लिकार्जुन जी आपका प्रश्न है, इसका जवाब हम लोग आगे देंगे क्योंकि यहाँ पे एक बहुत अच्छे टॉपिक पे डिबेट चल रही है और आपका प्रश्न जो है वो काफ़ी अच्छा प्रश्न है, उसका जवाब के लिए थोड़ा सा समय भी चाहिए। मैं मुद्दे को रखना चाहता हूँ यहाँ पे, इसीलिए उसका जवाब मैं बाद में देने का प्रयास करूँगा। गणेश मोहिते यहाँ पे, अच्छा इन्होंने मेंबरशिप लिया है, बहुत शुक्रिया आपका मेंबरशिप लेने के लिए। इसके बाद से यहाँ पे संदीप संदीप भारतीय जो हैं ये लिख रहे हैं, सर आपकी वजह से हमें अपना हिस्ट्री मालूम पड़ता, अभी हमने पूजा पाठ बंद कर दिया है और मंदिर को भी फोटो के साथ फेंक दिया। जय भीम नमो बुद्धाय। ओके, शुक्रिया आपका संदीप भारतीय जी।
जी, ये रेशनल जो भी बंदे बन रहे हैं इन सब का क्रेडिट आप सभी को जाता है क्योंकि आपकी सोच रेशनल है। आप में कोई डोगमा आपने नहीं पाला है, आप खुली आँखों विचार के हैं, इसीलिए आप लोग रेशनल बन पा रहे हैं। ऑब्जर्वेशन एंड थॉट्स लिखते हैं, धर्म से इंसान की कभी कोई प्रगति नहीं हो सकती। धर्म को मानने वाले ने एक दूसरे के दिल में सिर्फ और सिर्फ दरार लाया है। हाँ, ये बिल्कुल सही बात है। धर्म हमेशा दरार पैदा करता है, वो हमेशा दूसरे धर्मों की बुराई करता है। झूठे धर्मों की यही खासियत होती है, वो अपने धर्म ग्रंथ में दूसरों की जरूर बुराई करेगा, पक्का दूसरे धर्म की बुराई करेगा वो। तो ये है। अब हम आते हैं कृष्णा पतंग पे। इन्होंने वर्ण व्यवस्था को कहा कि मैं, मुझे भी इन्होंने ब्राह्मण कह दिया क्योंकि मैं पढ़ा लिखा हूँ। दरअसल ओबीसी का सबसे बड़ा भ्रम यही है कि कोई पढ़ा लिखा है उसको ब्राह्मण कहा जाए। ये दुनिया का सबसे बड़ा एक झूठा, आप कह सकते हैं कि एक एक प्रोपेगेंडा खड़ा किया गया है, एक डोगमा खड़ा किया गया है जो सबसे बड़ा झूठा है। इसलिए है कि ब्राह्मण हमेशा बना रहे। अगर ओबीसी का बच्चा, शूद्र का बच्चा ये बात कहने लगे कि देखो ब्राह्मण तो वो होता है जो विद्वान होता है, तो ब्राह्मण के लिए कितना फायदा हो गया, हो गया ना कि जिसको वो जिंदगी भर गाली देता रहा उसका लौंडा भी उठ के खड़ा होके आ कह रहा है कि देखो देखो सब सब लोगों को बोल रहा है कि नहीं ब्राह्मण शब्द बचा रहना चाहिए, क्योंकि वो तो जानता है कि मैं तो जाति से ब्राह्मण हूँ, मेरा तो ब्राह्मणवाद कहीं जाना नहीं है। शूद्र उठ के कह रहा है उसके लिए कि देखो देखो तुम लोगों को गुस्सा होने की जरूरत नहीं है, तुम लोगों को सोचने की जरूरत नहीं है, जो पढ़ लिखता है ना उसको ब्राह्मण कहता है, यानी अल्टीमेटली ब्राह्मणवाद को पाल पोस रहा है। तो ये दुनिया का सबसे बड़ा एक प्रोपेगेंडा खड़ा किया गया है कि जो पढ़ा लिखा है उसको ब्राह्मण कह दो। क्यों कहें, क्यों कह दे पढ़ा, पढ़ा लिखा ब्राह्मण? अरे जब कोई पढ़ा लिखा रहेगा उसको हम शिक्षित कहेंगे, इंटेलेक्चुअल कहेंगे, हम ब्राह्मण क्यों कहेंगे? ब्राह्मण तो सबसे बड़ा गाली है, सबसे बड़ा रेसिस्ट शब्द है, क्यों कहेंगे हम? प्राचीन काल में कहा जाता था, कहा जाता था, प्राचीन काल में कहा जाता होगा, कहा जाता था, क्या करें हम उसका अचार डाल लें अब? हम क्यों कहेंगे आज की डेट में? जब उसने उस समय जब ब्राह्मण नाम की जाति ही नहीं थी तब लोग कहते थे, आज जब ये जाति बना के बैठ गया है तो हम उस प्रोपेगेंडे को क्यों आगे बढ़ाएँ उसके कि भाई तुम जो है पढ़े लिखे हो, अब ब्राह्मण फूल रहे हैं मुँह में गच्छा लेके, ये है क्या नाम है कृष्णा पतंग, मुँह में लड्डू फूट रहे हैं कि मैं भी पढ़ लिख के ब्राह्मण बन जाऊँगा। अरे भैया ब्राह्मण काहे लिए खाक बनोगे? ब्राह्मण बन जाओगे ब्राह्मण, पहुँच जाना किसी ब्राह्मण ब्राह्मणी के यहाँ, ब्राह्मण के यहाँ कि बेटी दे दो अपनी, शादी करनी है, ब्राह्मणी से पता चल जाएगा तुरंत कितना ब्राह्मण बने हो पढ़ लिख के, तुरंत औकात वहीं पे पता चल जाएगी।
तो ये झूठापन जो है ना ओबीसी, एससी, एसटी को जो एक सिगुफा पकड़ा दिया गया है कहने का कि हाँ भाई हम ब्राह्मण हैं, ब्राह्मण है, जो पढ़ा लिखा है वो ब्राह्मण कहलाता है, ये सबसे बड़ा दुनिया का एक डोगमा खड़ा किया है ब्राह्मणों ने। इससे इजाद पाने की ज़रूरत है। और कोई बंदा पढ़े लिख ले उसको हम क्यों कहें ब्राह्मण? कोई बंदा सेना में चले जाए हम उसको क्यों क्षत्रिय कहें? कह के क्या उखाड़ लेंगे? सवाल ये है। अगर कोई बहुजन समाज का बंदा सबसे ज़्यादा जो सीमा पर लड़ते हैं नौजवान हमारे बहुजन समाज के होते हैं, जाते हैं, कितने क्षत्रिय अपनी बेटी दे देते हैं उनको बता दीजिए तो हमें। जो लोग अपने को परंपरागत रूप से कहते हैं कि हम क्षत्रिय इसलिए हैं क्योंकि हम लड़ते हैं, हम सैनिक हैं, भैया उन उन बहुजन बच्चों का शादी जब होता है, नौजवानों का शादी जो होता है, कितने जो अपने को क्षत्रिय कहते आए हैं, कितने अपनी बहू बेटी दे देते हैं, बहू दे मतलब बेटी दे देते हैं उनको, बताएँ जरा हमें। कोई नहीं देता, आकर उनको अपने ही जाति में शादी करनी पड़ती है। तो का बात का क्षत्रियपन? का हम कहें उनको क्षत्रिय? ये भी एक सबसे बड़ा डोगमा है दोस्तों दिखाने के लिए कि जो लड़ाई कर रहा है उसको क्षत्रिय, अरे क्यों कहें जब उनका नाम ऑलरेडी सोल्जर है, नौजवान है, हम क्यों कह दें उनको क्षत्रिय? और जो व्यापार कर रहा है उसको वैश्य, वैश्य कह दें उसको हम? क्या उखड़ जाएगा उसे कह के? व्यापार कर रहा है उसको व्यापारी? चाइना जो है सबसे बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा व्यापारी है, पूरे दुनिया, पूरे अमेरिका के 40% मार्केट को कब्जा करके पकड़ा हुआ है, इंडिया के तो 70-80% मार्केट को कब्जा करके पकड़ा हुआ है। वो क्या घूम रहा है क्या कि हमको वैसे कह दो वैसे कह दो तो फूल के गुप्पा होकर गाछ पर चढ़ जाएंगे? हैं? ये सिर्फ छद्म छलावा है उन अनपढ़ बच्चों के लिए, अशिक्षित बच्चों के लिए, गंवार बच्चों के लिए जो बैठ के घूम रहे हैं, झुनझुना बजा रहे हैं वर्ण व्यवस्था का। पूरा ब्राह्मण धर्म जो है वर्ण व्यवस्था स्थापित करना चाहता है, वो उसका सुप्रीम प्रायोरिटी है। और ये इस तरह तरह के सिगुफे छोड़ता है और ओबीसी और पिछड़े वर्ग के बच्चे जो हैं इस सिगुफे में फंसे रहते हैं। तो कृष्णा पतंग, आपने जितने भी हवा हवाई किले बनाए थे कि भाई हुआ होगा इसलिए उसमें कुछ अच्छाई है रामायण महाभारत में, उसका एक ही सटीक जवाब है, अगर अच्छाई खोजनी है तो डुप्लीकेट में नहीं, ओरिजिनल में जाइए, मूल में जाइए, मूल कल्चर को पहचानिए। और दूसरा वर्ण व्यवस्था जो है, इस पर मैंने अपनी टिप्पणी भी रख दी है और आपसे एक ही बात कहूँगा कि आप समय निकालिए, चूँकि आपने कह दिया कि आपने नहीं देखा है वीडियो, तो आप समय निकालिए। एक एक घंटे की प्रेजेंटेशन होती है, हर जो जितनी भी स्ट्रीम्स हैं उनके शुरू में एक एक घंटे की प्रेजेंटेशन है, एक घंटे डेढ़ घंटे उसको ज़रूर देखिए, science journey की सारी वीडियो देखिए। अब तो अनटोल्ड हिस्ट्री पर भी वीडियो पढ़नी शुरू हो गई है, रैशनल डिबेट पे भी वीडियो पढ़नी शुरू हो जाएँगी। तो ये देखें, समय निकाल के जितना भी समय मिलता है आपको सारा इतिहास पता चल जाएगा। उसके वीडियो जिस दिन देख लीजिएगा तब कुछ डाउट बच जाएगा, फिर आप आगे आइएगा अपनी बात को रखने के लिए कि अब मुझे कुछ डाउट आ रहा है, फिर मैं उसका जवाब दूँगा। चलें फिर। अच्छा जी, इसके बाद से अब कौन है? और कोई डिबेटी हो तो आ सकते हैं। अनिल तिवारी आए हुए हैं, चले इनसे दो बातें ले लेते हैं। जी अनिल तिवारी जी, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
हाँ, नमस्कार सर।
हाँ जी नमस्कार।
सर <clears throat> मैं डिबेट करने नहीं आया हूँ, लेकिन कुछ बातें बताने आया था। क्या मैं बता सकता हूँ?
हाँ ज़रूर रख सकते हैं, चमत्कार से रिलेटेड हो तो और भी अच्छा रहेगा।
जी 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 जी। अम, सर मैं आपका ये काफ़ी सालों से स्ट्रीम देख रहा हूँ और काफ़ी आपका प्रशंसक हूँ, आपका फ़ैन भी हूँ और धन्यवाद अदा करता हूँ आपने मुझे मौका दिया बात करने का। <clears throat> आज मैंने सर एक वीडियो देखा था, संग्राम पाटिल एक डॉक्टर हैं अमेरिका के।
ओके। हम्म हम्म।
नॉर्मली वो कोरोना पे वीडियो, अपना कोरोना पीरियड में कोरोना पे वीडियो पोस्ट करते थे और आज उन्होंने बहुत सुंदर एक वीडियो पोस्ट किया है और वीडियो है अपना इस पे हनुमान जी के ऊपर।
ओके।
तो उन्होंने बताया था कि जैसे जातक कथाओं में से कैसे इस इसको लिया गया, हनुमान जी का कॉन्सेप्ट जो लिया गया।
हम्म
और उन्होंने ये भी बताया था कि जो भगवान बुद्ध के जो लड़के थे राहुल, तो उनका चित्र बताया और जो उनके चित्र भी बताया और चित्र से कैसे मतलब उसको कॉपी किया गया ब्राह्मणिज्म कल्चर में, उसी चीज को एज it is उठा के उसको कन्वर्ट कर दिया गया कि कोई हनुमान जी का ऐसा अवतार हुआ।
हम्म हम्म। हम्म
तो इसलिए मैं चमत्कार की दुकान जो आपका जो सब्जेक्ट है उसी से रिलेटेड मुझे लगा, इसलिए मैं उसके ऊपर मैं सोचा
हम्म हम्म।
अरे उनसे रिलेटेड कुछ नहीं लगा।
गया,
ये फालतू गिरी मत किया करिए।
इसलिए तो सोचा मैं उस बारे में, उसमें उस, उन्होंने कुछ कुछ बातें उन्होंने रखी थी जो आपसे मैं क्लियर करना चाहता था।
सीधे से बंद करिए और चलिए, ये दुकान उनको ही चलाने दीजिए। ये क्या किया करेंगे?
आपकी वाइफ लगता है गुस्सा में है।
मोबाइल रखिए, ये सब फालतू का टाइम पास है।
अरे वो
चलिए खाने।
वो थोड़ा सा धार्मिक है इसलिए ऑब्जेक्शन लेते
अच्छा, वो धार्मिक हैं तो
खाने चलिए, मैं धार्मिक वार्मिक नहीं हूँ।
वो हाँ, वो वही जो उसका जो सब्जेक्ट था अपना, एक हनुमान जी का जो सब्जेक्ट था <clears throat> उसमें उन्होंने काफी कुछ रखा है।
ओके। हम्म हम्म।
तो उसमें उन्होंने बताया था कि अपना मैं थोड़ा सा उस चीज़ को ही नहीं बता पा रहा हूँ। तो उसमें उन्होंने जो आपको सब कुछ पता है उस बारे में कि कैसा उस कॉन्सेप्ट को लिया गया और सीता को शायद उसमें जातक कथा में बहन बताया गया है और उसके बाद फिर
हाँ वो अंतर्यामी है।
हुँ, हुँ, हुँ।
वो किस तरह से रावण का कॉन्सेप्ट लाया गया, किस तरह से हनुमान जी को उसमें डाला गया, किस तरह से कॉपी किया गया। तो जिस तरह से चमत्कार को जिस तरह से
अपने होने का सबूत तो कोई दे ही नहीं सकता कि वो किस बाप का है।
तो चमत्कार को जिस तरह से ये किया जाता है और लोगों को किस तरह से भरमाया जाता है, ये इसका सबसे बड़ा सबूत मुझे लगा और उन्होंने काफ़ी सबूतों के साथ इस चीज़ को बताया।
हुँ, हुँ।
और फिर महाभारत को भी आपने इस बारे में एक्सप्लेन किया है।
ओके। हुँ, हुँ।
महाभारत और जिस चीज़ का जैसे आपने कहा कि आप अपने मूल स्वरूप में रहें।
बस सारी जानकारी इसको ही है। दुनिया भर की जानकारी उसको ही है।
और लगता है आपकी मैडम बहुत ज़्यादा गुस्से में हैं।
सीधे से चलिए खाने नहीं तो फिर खाएँगे।
नहीं नहीं वो थोड़ा सा
खाने चलना चलिए नहीं तो बस कोई है। आज वही आपका पेट भर देगा।
हाँ तो सर ठीक है मतलब मैं ये आपने
उनसे उनसे कहें कि अगर वो अपनी बात रख सकती हैं अगर वो अपनी विचारधारा कुछ रख सकती हैं, तो उनको भी आप दे सकते हैं समय। वो अगर अपनी कुछ बात कहना चाहें तो।
हाँ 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 नहीं। ठीक है आप सम, नहीं आप इस मतलब समस्या को समझ सकते हैं।
उनसे रिक्वेस्ट करें। जी, जी, मैं समझ सकता हूँ, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है और भारत में अ, महिलाओं की समस्या ही है धर्म को कैरी करने में।
समस्या को समझ सकते हैं कि घर में हम्म।
मैं चाहूँगा कि अगर वो अपनी 2-4 बातें 2 मिनट लेकर अगर रखना चाहें तो वो रख सकते हैं।
हाँ हाँ।
आप उनसे रिक्वेस्ट करें कि उनके मन में जो भी बातें हैं अ, अगर वो sciencejourney कभी देखी है Rational World, तो अच्छा या बुरा जो भी उनके मन में बातें हैं, वो रख सकती हैं।
हाँ हाँ हाँ।
जी।
नहीं थोड़ी कट्टर किस्म की है। तो हो सकता है आपसे डिबेट करना चाहें तो डिबेट करना है तो कर सकती हो।
अच्छा जी। आप उनको बात रखने दीजिए ना डि डिबेट की बात नहीं है, वो अपनी बातें तो कम से कम रखें, हम लोग उनकी विचारधारा
वो हाँ।
हाँ क्या?
तो सुनें कम से कम।
नहीं। अपना कुछ विचार रखना तो विचार रख बोल रहे हैं।
नहीं क्या बोल रहे हैं आप? मेरे पास इतना फालतू टाइम नहीं है।
नहीं नहीं ठीक है ठीक है।
ये फालतू लोगों का काम है मेरा नहीं है। मेरे पास।
अच्छा ठीक है आ, सर वो थोड़ा सा बिजी हैं खाना बना रही हैं।
हुँ।
आ, तो मैं ठीक है उनका थोड़ा सा आ, मैं अपनी बात को रख लूँ पूरी तरह से।
ओके।
तो आपको मैं पहले भी इसमें आप मैं मतलब एंटर कर चुका हूँ और अपने बात दो तीन बार अपनी बातों को रखा हूँ कि जैसे चमत्कार की दुकान सिर्फ सर हिंदू धर्म में ही नहीं है, दूसरे धर्मों में भी है, जैसे अभी क्रिश्चियन धर्म में है, दूसरे अन्य धर्मों में है।
हुँ, हुँ।
तो वो उसका जो बेस रहता है कुछ ना कुछ ऐसा लोगों को भ्रम फैलाना है कि यहाँ चमत्कार हो रहा है। जैसे अभी हमारे यहाँ चर्च में ऐसा होता है कि ऐसा दो तीन लोगों को स्टेज पे खड़ा कर देते हैं और बोलते हैं कि अभी ये इसको पैरालिसिस हो गया था, उसके ऊपर पानी छिड़क दिया, देखो ये पैरालिसिस ठीक हो गया।
अनिल तिवारी जी जस्ट जस्ट एक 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 मिनट लूँगा, फिर आप अपनी बात रखिएगा।
भगवान।
यहाँ पे ब्लेस प्ले जी लिख रहे हैं, sir please reply to my mail, my research is stuck upon the certain points and need your valuable guidance, it's humble request.
hmm.
अच्छा ब्लेस प्ले जी, आपका मेल मुझे मिल गया था, मैंने आपको मेल को देखा है और मैं आपको रिप्लाई करता हूँ, कल तक मैं आपको रिप्लाई करता हूँ। शुक्रिया आपका। और यहाँ पे गणेश जी ने भी कुछ लिखा था, गणेश मोहिते लिख रहे हैं, बहुजन लोगों के लिए आज मनी, एजुकेशन और यूनिटी की ज़रूरत है। बहुत लोगों ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट करनी चाहिए, मान्यता धर्म कर्मकांड के खिलाफ। Thank you S J, love you. Okay, बहुत शुक्रिया आपका गणेश मोहिते जी आ, आ, बात रखने के लिए। हाँ अनिल तिवारी जी, रखें अपनी बात, क्या कहना चाहते थे?
हाँ, तो मैं ये कहना चाहता था कि जैसे कि हमारा जो मूल स्वरूप है अपना, जो अभी इसका जैसे कि अपना हड़प्पा और मोहनजोदड़ो सभ्यता के बाद से जिस तरह से आपने पाली और प्राकृत अन्य भाषाओं के विषय में बताया, तो उसके बाद से संस्कृत भाषा का किस तरह से प्रादुर्भाव और जब ब्राह्मणिज्म कल्चर जो इन्वॉल्व हुआ उसके बाद से किस तरह से, और आजकल काफ़ी वातावरण भी धार्मिक रूप से प्रदूषित हो गया है, तो आपके विचार काफ़ी मतलब लोगों को ज़रूरी है कि लोगों को थोड़ा सा रैशनल थिंकिंग की तरफ बढ़ाएँ, नहीं तो अपना देश का फ्यूचर मुझे बहुत ही डरावना लग रहा है कि पता नहीं क्या हो जाएगा। जब तक आप कट्टरवाद को छोड़ेंगे नहीं तब तक आप विकास की तरफ नहीं बढ़ सकते हैं सर। तो उसके लिए चमत्कार, अगर आप आजकल तो काफी लोग पढ़े लिखे हैं, पहले तो लोग पढ़े लिखे नहीं होते थे, हर चमत्कार पे विश्वास रख लेते थे। तो अब चमत्कार पे विश्वास रखना कितना योग्य है, मैं देखता हूँ काफी जो अच्छे पढ़े लिखे लोग हैं वो अभी पूजा पाठ कर रहे हैं, हर चीज को फॉलो कर रहे हैं, हर रिचुअल को फॉलो कर रहे हैं, लेकिन कोई क्वेश्चन नहीं कर रहा है। तो ये जो होता है कि बच्चे को क्वेश्चन अलाउ करना, छोटा बच्चा अगर पूछना चाहता है हम उसको बोलते हैं नहीं चुपचाप मुझे, मैं जो बोल रहा हूँ उसको फॉलो करो। तो मैं चाहता हूँ कि सबको अलाउ करें, जैसे आप अलाउ करते हैं, मैं बहुत अच्छा आपका जो किस तरह से आप स्ट्रीम लेते हैं सबको अलाउ करते हैं, उसमें आप ये देखते नहीं है कि वो कहाँ से आया है, किस कल्चर से आया है, कम पढ़ा लिखा है, उसको आप अच्छी तरह से कन्विंस करते हैं, उसके बाद वो कन्विंस भी हो जाता है और साथ साथ जो सुनने वाले वो भी कन्विंस हो जाते हैं। तो मैं आपका बहुत बड़ा समर्थन करते हुए मैं चाहता हूँ कि थोड़ा इस बारे में चमत्कार के विषय में और भी स्ट्रीम हो, जिससे कि लोगों को इस चीज को, और आपने बताया था पिछली बार सर कि जो साइंस वाले सब्जेक्ट हैं साइंटिफिक तरह से तरीके से आप उसके लिए अलग से स्ट्रीम लेंगे, तो आप शायद आप उसको शायद शुरू नहीं किए हैं, उसको भी शुरू कीजिए, जिससे कि लोगों को पता चले कि इसके पीछे साइंस बेस क्या है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
जैसे बहुत संतों के चमत्कार बताए जाते हैं, जैसे किसी ने दीवार चला दिया, कोई शेर पे बैठ के आ गया। परसों मैंने पढ़ा था कोई हठ योगी है, बीस साल से हाथ ऊपर रख के खड़ा है, लोगों को आशीर्वाद दे रहा है कि बच्चे हो रहे हैं लोगों को। यहाँ साईं बाबा के चमत्कार बताए जाते हैं, साईं बाबा ने क्या क्या कर दिया। तो जिस तरह से चमत्कार की दुकान जगह जगह चलाई जा रही है सर, सब्जेक्ट सर एक दिन का नहीं है सर, बहुत बड़ा बहुत बृहद सब्जेक्ट है और इसको अलग अलग आपको टॉपिक वाइज लेके इसको क्लियर करना पड़ेगा।
हम्म, हम्म, हम्म। ठीक है, ठीक है, ओके, ओके अनिल जी।
आप, आप, आप इसको सर समराइज कर दीजिए, आप समराइज कर दीजिए और मैं आपके अच्छे हेल्थ की कामना करता हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म। ओके, ओके अनिल जी।
हाँ, इसको समराइज।
देखिए, आपने बहुत अच्छी बातें कही हैं, जो भी बातें कही हैं, और अ, इसमें जो आपने साइंस वाली बातें कही, साइंस वाली स्ट्रीम की, तो अभी हमारे जितने भी दर्शक हैं ना, वो दर्शकों में हम लोग सामाजिक मुद्दों पे जो बात कर रहे हैं, हम साइ-, उसको हम लोग अभी डील कर रहे हैं। हिस्टोरिकल जो रिसर्च है इन पे अभी डील कर रहे हैं। साइंटिफिक बातें, अ, जो हैं उसमें हम लोग, अ, क्या, अ, पब्लिक को ला सकते हैं वो हम लोग देखेंगे। साइंस से किन चीज़ों पर, अ, हम कौन-कौन सी बातें रख सकते हैं वो भी हमें देखना पड़ेगा, क्योंकि जहाँ तक दो तीन मुद्दे हैं, बिग बैंग, एवोल्यूशन, उस पर तो बहुत बातें हुई हैं, अ, इस पे बहुत बातें हुई हैं, इतने सारे अवेलेबल हैं, मटेरियल इतने ज़्यादा अवेलेबल हैं, तो वही चीज़ें बार-बार रिपीट करना या उन चीज़ों को ही बार-बार डिस्कस करना, लेकिन हम, हम लोग कुछ ऐसा चाहते हैं कि जिससे हमारे जो हिस्टोरिकल देखने वाले जो दर्शक हैं, जो हिस्ट्री में पहचान रहे हैं, उनको उसमें हेल्प मिले। तो इस पे हम लोगों को पहले ये देखना होगा कि साइंटिफिक रूप से हम किन-किन चीज़ों को और ला सकते हैं जिससे हमारा दोनों चीज़ों का, जो हमारे चैनल का काम है और वो चीज़ों का सामंजस्य भी बन जाए। इस पर हम गौर करेंगे, फिर हम इन चीज़ों को आगे बढ़ाएंगे। ठीक है Anil ji, okay.
Okay, thank you sir, thank you sir, नमस्कार सर।
हम्म, नमस्कार। अच्छा, यहाँ पे मंजुला, अ, र-, रबाडिया, <laughs> रबाडिया, हाँ ओके जी ने मेम्बरशिप लिया है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका मंजुला जी। और यहाँ पे डॉक्टर पवन कुमार जी ने सुपर स्टिकर किया है, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर पवन कुमार जी। अच्छा, आप देखें और कौन डिबेट के लिए आए हुए हैं। ये मैं यहाँ पे लिंक डाल देता हूँ, और भी कोई आना चाहता है तो आ सकते हैं। जिनसे बातें हो चुकी है उन लोगों को बाहर, अ, चले जाएं ताकि नए लोग आ सकें। लाल एन लमाओ, आपका ना डिवाइस नॉट कनेक्टेड है तो मैं आपको ऐसे नहीं जोड़ पाऊंगा। रामकलेश जी का डिवाइस गड़बड़ था, एड करता हूँ, देखिए शायद सही है, अभी भी बैकग्राउंड साउंड आ रही है। रामकलेश जी, आपका अभी भी बैकग्राउंड साउंड है। चलें, मैं आपको नहीं मौका दे पाऊंगा, मैं उन्हीं कॉलर्स को मौका दे पाऊंगा, साउंड प्रॉब्लम ना हो। जितेंद्र कुमार भी आए हुए हैं, अखिल भी आए हुए हैं और विकास सिंह भी आए हुए हैं। विकास सिंह, बलजीत सिंह आए हैं, पहले थोड़ा बलजीत सिंह से थोड़ी सी बातें लेते हैं। जी बलजीत सिंह जी, बताएं कैसे हैं आप?
ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਸਰ?
नहीं, मुझे पंजाबी तो नहीं आती।
हेलो सर।
हाँ।
हाँ सर, थोड़ी थोड़ी हिंदी सर, यानी कि मेरी
आप थोड़ी-सी हिंदी मिक्स अप करके बोलिए। हाँ, थोड़ा-सा और कम शब्दों में रखिएगा।
ठीक है, ओके।
जी।
ठीक, okay okay. Thank you sir time देने के लिए। सर जैसे आप स्टीम करते हैं बहुत ही अच्छा लगता है कि आप जो ना बच्चे हैं आज की बच्चे हैं वो बहुत बढ़िया सीख रहे हैं।
हुँ, हुँ।
मैं ये कहना रहा ये कहना चाहता हूँ सर कि जैसे जो सिख धर्म है ना हमारा,
हुँ, हुँ। जी।
उसके बारे में लोग बहुत गलत अफवाहें फैलाते हैं कि ये कई हिंदू भी बोलते हैं कि ये हिंदू धर्म से निकले हैं, ऐसे ऐसी बातें करते हैं कि बट के ये सबसे अलग है। हम शब्द को गुरु मानते हैं। कि कभी मैंने स्टीम पर भी सुना था कि एक एक आदमी बोल रहा था कि इनके धर्म में ऐसा ऐसा है कि इनके धर्म में भी ये रब की बात करते हैं, वो बात करते हैं, लेकिन वो किसकी बात करते हैं?
ओके।
ज्ञान की बात करते हैं सिर्फ। हम ज्ञान को रब बोलते हैं सर।
हुँ, हुँ।
तो यही मैं यही मैं कहना चाहता था सर कि ये पता लगना चाहिए सबको, क्योंकि आपकी स्ट्रीम बहुत देखते देखते हैं।
ओके।
जो लोग नहीं देखते, जो जो जिनको नहीं पता है उनको पता चलना चाहिए सर।
हुँ, हुँ, हुँ। ओके।
सर जो आप काम काम कर रहे हो बहुत बढ़िया है सर।
जी।
मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है सर, क्योंकि मैं हिंदी पढ़ा नहीं हूँ।
नहीं, आप काफ़ी अच्छा हिंदी बोल रहे हैं, इसमें कहीं भी कोई अ, वो नहीं है, दिक्कत नहीं है, अच्छा आप बोल रहे हैं। ठीक है, ओके, ओके बलजीत सिंह जी, शुक्रिया।
Thank you sir, thank you sir, thank.
Okay. अच्छा, विनोद कुमार आए हैं, चलें इनसे भी दो बातें लेते हैं। जी, विनोद जी, आपका बैकग्राउंड साउंड आ रहा है।
हाँ सर, जय भीम।
हाँ, जय भीम विनोद बताएँ, ब- आपका बैकग्राउंड साउंड आ रहा है।
हेलो। सर अम, मैं बहुत दिन से ट्राई कर रहा था लेकिन मैं इंटर नहीं कर पा रहा था।
ओके।
सर वो मैं बहुत <laughs> नर्वस हो रहा हूँ मैं बात कर करने में थोड़ा। और
नहीं, नहीं, आप अ, आप साँस लीजिए, गहरी लंबी साँस लीजिए, पानी पीजिए और आराम से बात कीजिए बिल्कुल। जी।
हाँ जी सर। सर।
हाँ, बोले, बोले। आप बताएँ।
सर आपकी वजह से बहुत लोगों की रोटी पानी मतलब रोटी पानी जो भी है चल रहा है सर, आपकी वजह से।
क्या बात कर रहे हैं?
हाँ, सही सर, मैं सही है और की भी मतलब और चैनल में जाता हूँ, जहाँ देखता हूँ बस आपकी बात हो रही है, आपकी बुराई हो रही है। अब ये sciencejourney ने ये कहा, वो कहा। मैं कहा सर की वजह से कितने लोगों का क- मतलब रोटी-पानी चल रहा है।
अच्छा, मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि जो बहुत सारे लोग जो हैं, आलोचक जो हैं, उनके घर अ, चल रहा है, sciencejourney को गाली देकर। ये कहना चाहते हैं।
हाँ।
अच्छा जी।
अ, सर मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ मैं आपका क्योंकि मैं बहुत दिन से स्ट्रीम सुन रहा हूँ और वीडियो भी देखता हूँ। सबसे पहले मैं अ, क्या नाम है शकील प्रेम जी जो है वो जब मैं नास्तिक नहीं बना था मतलब ये सब बारे में पता नहीं था मुझे, तो मैं उनकी वीडियो देख के ही मैं मेरे को थोड़ा जानकारी हुआ कि हाँ भाई ये ऐसे ऐसा भी हो सकता है।
हुँ, हुँ।
फिर मैं उनका चैनल देखते-देखते हुए आपका चैनल मिला मुझे।
हुँ, हुँ।
सर आपका कोई जवाब नहीं है, कोई भी जवाब आपके जैसा किसी का भी चैनल नहीं है। मैं आपको बहुत लव you sir मतलब आपको मैं कहता हूँ। आप ऐसे काम करते रहिए सर। हेलो। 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 आवाज़
हाँ, हाँ, आप अपनी बात रखते रहिए, मैं सुन रहा हूँ आपकी बात को।
अच्छा, अच्छा सर, ठीक है। ठीक है सर, बस यही है और कुछ बात नहीं जो मैं अभी तो पहली बार जुड़ा हूँ सर मैं अभी मैं फिर अभी याद नहीं आ रहा जो सवाल थे वो भूल भूल गया मैं।
अच्छा, नहीं आपने बताया कि आप जो है अ, पहले चैनल देखे थे और उसके बाद से आप यहाँ पे आए, यहाँ देखें।
हाँ, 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 सर। हाँ जी।
तो ये बता ठीक है, ओके, शुक्रिया आपका विनोद जी जुड़ने के लिए और अपनी बातें रखने के लिए।
बहुत बहुत शानदार। ठीक है सर, जय भीम जय भीम।
हाँ, ओके, जय भीम। अच्छा जी, इसके बाद से विकास सिंह आए हैं, इनसे भी दो बातें लेते हैं। जी विकास जी, बताएँ।
नमो बुद्धाय सर।
हाँ जी, नमो बुद्धाय।
सर जैसे कि अभी कुछ टाइम पहले आपसे मेरी बात हुई थी तो मुझे सर कुछ बुकों का मतलब डिसाइड करना था कि बुक कौन सी लेनी है अपने इतिहास जानने के लिए।
हुँ, हुँ। ओके।
ठीक है जोन पे जो कि सर है फाहियान के वगैरह है सर ये है सर दा
आपका बार-बार कट जा रहा है। आप क्यों म्यूट क्यों कर रहे हैं बार-बार अपने?
हेलो।
हाँ, हाँ, हाँ।
हाँ
ये आपका अ, विकास सिंह, ये बार-बार म्यूट हो रहा है आपका, ऑटोमेटिकली हो रहा है या आप खुद कर रहे हैं?
सर, शायद अभी सही आ रहा है सर?
हाँ, तो अब साउंड कट के आ रही है।
हेलो।
बोलिए, बोलिए, बोलिए।
हाँ तो कंफ्यूजन हो रहा था कि मुझे लेने तो सर इसमें सर मैंने जैसे कि सर ये हेलो।
कट रही है, आवाज़ कट रही है। हाँ, हाँ, हेलो तो ठीक आ रहा है, बाकी चीज़ें आपकी कट जा रही है।
हेलो। हाँ।
विकास जी आप एक काम कीजिए, आप ना लिख दीजिए।
सर एक मिनट का टाइम मिल गया सर मैं जी।
आप मेरी बात सुनिए विकास जी, आपकी ना आवाज़ बिल्कुल भी क्लियर नहीं आ रही है।
अच्छा।
आप एक काम कीजिए, या तो प्राइवेट चैट में लिख दीजिए या चैट में लिख दीजिए, आपका जो है वो मैं पढ़ लेता हूँ, उसके हिसाब से आपको जवाब दे दूँगा, क्योंकि आपका ना साउंड बिल्कुल भी क्लियर नहीं आ रहा था। ओके, शुक्रिया विकास सिंह जी। बस मुझे इतना पता चला कि आपने कुछ किताब खरीदी है, बाकी आपकी साउंड ना बहुत कट रही थी। तो आप लिख दीजिए, मैं देख लेता हूँ, फिर उसको मैं, मैं बोल दूँगा। अच्छा, संजय जी का यहाँ पे सुपर स्टिकर आया है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका संजय जी। और यहाँ पे आए हैं अखिल आए हुए हैं, इनसे भी दो बातें लेने से पहले एक और हैं यहाँ पे जय सिंह राव, तो इनसे दो बातें लेते हैं। हाँ जी, जय सिंह राव, बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
जय भीम, नमो बुद्धाय सर।
हाँ जी, जय भीम, नमो बुद्धाय।
सर मैं एक बार आ चुका हूँ, अब दूसरी बार है, एक बार और आऊँगा आपके चैनल पे सर। अ, मेरा सर ये है कि मैंने मतलब आज चमत्कार पे बात हो रही थी सर, तो मतलब मैंने मामा को शेयर किया था ये चीजें, तो बोल रहे थे कुछ चीजों पे उनका तथ्य है कि मानते हैं भगवान नहीं होते हैं।
अच्छा जी। हम्म हम्म हम्म, ओके।
हम्म, फिर भी मतलब इतना होमोसेपियन से लेकर के इतना आज तक विकास होता चला आया है, तो मतलब कि प्रकृति का जो नियम, प्राकृतिक वर्ड भी इंसानों ने ही दिया है, हर चीज एक सोच भी, सोच वर्ड भी इंसानों ने ही बनाया है, हर एक चीज गुफाओं से लेकर आज तक। हम्म तो मतलब इस चीज को जो प्रकृति का जो चला मतलब क्या है, मतलब कि और भी मतलब इसके पीछे का भी क्या है, क्या हो रहा है, सौर मंडल का क्या है, ब्रह्मांड में मतलब इतने भी जो ग्रह हैं ये सब क्या मतलब किस बेस पे बन रहा है, मतलब इतना जो भी चल रहा है, अ, इतना इस चीज को अंधविश्वास को लेकर के तो नहीं मानता, बस वो कहते हैं कि ये मतलब जो चल रहा है हम उस चीज को लेकर के तो मानना ही पड़ेगा, उस चीज को लेकर तो उसमें क्या जवाब रहेगा सर आपका?
हम्म हम्म हम्म। देखें, इसका जवाब बिल्कुल क्लियर है कि आप मानना क्यों चाह रहे हैं, आपका उद्देश्य क्या है?
हम्म। नहीं मान हम्म।
यहाँ पे दो चीज़ें हैं, यहाँ पे बिल्कुल क्लियर है, दो चीज़ें हैं। एक चीज़ क्या है कि आप ईश्वर को मानना क्यों चाह रहे हैं, आपका ऐसा कौन सा स्वार्थ है कि आपको उसको मानना पड़ रहा है। एक एक ऑर्गेनाइजेशन है, आप वहाँ पे जॉब करते हैं, आप अपने बॉस को सल्यूट देते हैं, उसका कारण है।
आप उस आप या तो उससे कम लोअर रैंक पे हैं इसलिए उसको सैल्यूट देते हैं, उसकी बातें मानते हैं, या फिर आप जो है अ, उसके एहसान तले दबे हुए हैं इसलिए आप उसको सैल्यूट देते हैं या जो भी करते हैं।
हम्म।
तो यहाँ पे सवाल क्या है ना कि आपका उद्देश्य क्या है ईश्वर को मानना?
हम्म हम्म।
पहले ये तो तय करवाइए लोगों से, पब्लिक से। अगर वो ये तय कर पाते हैं उसका हाँ, क्या बात कर रहे हैं?
सर हम ईश्वर की बात नहीं कर रहे हैं। हम्म। सर हम एक्चुअली प्रकृति की बात कर रहे हैं, मतलब प्रकृति क्या है?
बोलिए। हाँ, तो वही प्रकृति की ही तो बात हो रही है ना प्रकृति की ही तो बात हो रही है ना।
हम्म
लोग क्या करते हैं, कभी गॉड कहेंगे, कभी प्रकृति कहेंगे, कभी कुछ कहेंगे, कभी कुछ कहेंगे।
हम्म हम्म हम्म।
कह तो अल्टीमेटली वही रहे हैं, शब्दों का हेर-फेर करते रहते हैं ना पब्लिक। तो पहले उनसे उनका एजेंडा क्लियर कीजिए, पहले उनका अपना एजेंडा क्लियर होना चाहिए, then फिर वो आके डिस्कस करें।
हाँ बट मैं उसकी हम्म।
और जय सिंह राव आप जो हैं अ, दूसरे का प्रश्न लेकर मत आइए, सेम जिस बंदे का प्रश्न है उसी को लेकर आइए।
नहीं ठीक है सर, मेरा ही प्रश्न है एक्चुअली सर मेरा ही प्रश्न है कि अ, जो है कि प्रकृति का जो नियम है, मतलब जो प्रकृति जो भी जैसा भी चल रहा है, मैं उस चीज को नहीं कर रहा हूँ।
हुँ, हुँ।
मैं ये चीज कह रहा हूँ कि वो है क्या चीज, मतलब अगर आप कुछ ऐसा बनाएं मतलब उस चीज को लेकर के, तो मैं आगे समझा पाऊँ लोगों को। और आपको तो मैं मतलब भेजता ही रहता हूँ, आपका वीडियोस लिंक सबको बताता रहता हूँ।
देखें अ, जय सिंह राव जी, आपको स- जो भी बंदा आपसे ये प्रश्न पूछ रहा है ना ईश्वर के बारे में, गॉड के बारे में, तो वहाँ पे 2-3 चीज़ें ना आपको पहले क्लियर करनी होगी।
हम्म। हम्म।
ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ का जवाब ही दिया जाए।
हम्म
पूरे दुनिया में हर सवाल का जवाब देना ज़रूरी नहीं है, जितना कि सामने वाले को एहसास दिला देना कि उसका सवाल का भी कोई अ, ऑथेंटिसिटी है, उसकी सवाल की भी ज़रूरत है कि नहीं है। आप किसी एक व्यक्ति के साथ रह रहे हैं, वो आपसे 100 सवाल पूछता है, उस 100 सवाल में से हो सकता है कि सिर्फ़ 5 सवाल ही जेन्युइन हो और ज़रूरी हो, बाकी हो सकता है 95% जो है टाइम काट रहा हो।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
समझ रहे हैं मेरी बात को? तो आप पहले ना जो वो सवाल पूछता है, उस सवाल के पीछे उसे ये पू- जानना चाहिए, उसको ये एहसास दिलाना चाहिए कि क्या इस सवाल के जवाब से तुम्हारी कौन-सी चीज़ें अ, वो सॉल्व हो रही हैं और कैसे सॉल्व हो रही हैं? ये भी जानना ज़रूरी है ना।
हम्म हम्म।
आप सवालों का जवाब देते जाइए, देते जाइए और उससे कुछ भी सॉल्व नहीं हो रहा।
हम्म।
उससे उसका कुछ भी सॉल्व नहीं हो रहा। वो अपने माइंड में बैठा हुआ है, वो ये सोच के आया हुआ है कि हमें तो अपना प्रोपेगेंडा सेट करना है और वो आपसे सवाल पूछ रहा है, यानी कि आपका टाइम काट रहा है।
हम्म।
आप उसका जवाब दे रहे हो, आप उसका जवाब दे रहे हो, आप उसका जवाब दे रहे हो, फिर वो एक नए क्वेरी करेगा वो तो उस उसका एजेंडा पहले आपको समझने की ज़रूरत है कि वो आपसे कुछ सीखने के लिए नहीं आया है, बल्कि वो टाइम पास कर रहा है ना वहाँ पे।
हम्म। यस।
आप उसके उस एजेंडे को समझिए, कोई ज़रूरत नहीं है कि आपसे कोई 100 सवाल पूछ दे आके कह दे, मैं देखो 100 सवाल पूछता हूँ, ये कर दोगे मैं तुरंत अ, बुद्धिस्ट बन जाऊँगा, मैं तुरंत नास्तिक बन जाऊँगा।
हम्म।
आपने ऐसे सुने होंगे।
हम्म।
ऐसे डायलॉग सुने होंगे।
हाँ, नहीं ऐ- ऐसा भी है मैंने सुना।
ये क्यों इ जो ऐसी बात कहता है, वो समझिए कि वो एक प्रॉपर एजेंडे पे है।
हम्म।
उसका पहले से एजेंडा सेट है, आपका टाइम बर्बाद करने के लिए आपको खोपचे में लेना चाहता है।
हम्म।
समझ रहे हैं मेरी बात को?
सर मैं ये चीज समझ रहा हूँ, लेकिन मैं सर आपसे पूछना चाहता हूँ कि सर अ, मतलब कि मतलब जो भी साइंटिस्ट हुए हैं आइंस्टीन या अ, मतलब न्यूटन, ये लोग मतलब एक चीज मतलब सुनने में आया, मुझे कंफर्म पता नहीं है कि वो कहते हैं म, प्रकृति को समझना इंसान के परे की बात है।
हुँ।
तो ये क्या चीज है, मतलब जो भी ऐसा कुछ?
अच्छा देखें, आप हमेशा ही 2 यहाँ पे एक टर्म होता है, उस चीज़ को समझिएगा। एक होता है साइंटिस्ट और दूसरा होता है साइंस।
हम्म।
इन दोनों के अंतर को बहुत लोग नहीं समझ पाते हैं। कभी-कभी लोग साइंटिस्ट को ही साइंस समझ लेते हैं और कभी-कभी साइंस को ही साइंटिस्ट समझ लेते हैं।
हम्म।
दोनों बिल्कुल अलग चीज़ है।
हम्म।
बात समझ रहे हैं ना? एक एक ग्वाला है और दूध है, दोनों अलग चीज़ है कि नहीं है?
हम्म।
अब दूध का मतलब ग्वाला कैसे हो जाएगा, ग्वाला का मतलब दूध कैसे हो जाएगा?
हम्म।
अलग है ना दोनों चीज़?
नहीं सर, हम वो नहीं कह रहे हैं, मतलब कि मैं उस चीज को मानता हूँ।
नहीं, नहीं, आप मेरी आप आप नहीं, आप मेरी बात समझिए, वो जवाब यहीं से मिलेगा आपको। तो यहाँ पे आप देखें कि आइंस्टीन हो गए, न्यूटन हो गए या कोई भी साइंटिस्ट हो गया, वो क्या कह रहा है, उसका कहना हुआ हर बात साइंस नहीं है।
हम्म, हाँ बिल्कुल।
अरे उसकी अपनी निजी ज़िंदगी है ना, आपने तमाम फ़िल्में देखी होंगी, आपने तमाम अ, डॉक्यूमेंट्रीज़ पढ़ी होंगी, देखी होंगी, समझी होंगी, किताबें पढ़ी होंगी, आपने देखा होगा कि हर नायक की अपनी एक पर्सनल ज़िंदगी होती है।
हम्म।
वो अपने लवर से कैसे बात करता है, अपने मदर से कैसे बात करता है, पिता से कैसे बात करता है, भाई से कैसे बात करता है, उसकी हर बात को आपको सीरियस लेने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपको उसके उस संदर्भ को लेने की ज़रूरत है जो साइंस का हिस्सा है, जिसका वेल डॉक्यूमेंटेड प्रूफ है, जिसका वेल डॉक्यूमेंटेड जो है सच्चाई रियलिटी जो उसने दिखाई है, समझाई है, उस पे आप गौर कीजिए, उसको सीरियसली लीजिए।
हम्म।
हर व्यक्ति की अपनी पर्सनल लाइफ होती है, पर्सनल लाइफ में वो बहुत सारी बातें बोलता है।
हम्म।
धार्मिक लोग क्या करते हैं, यहाँ पे स्यूडो गेम खोलते खो अ, खेलते हैं।
हम्म।
उसकी पर्सनल चीज़ों को, टिप्पणी को अब जैसे मान लीजिए आप हैं, आप आप बिल्कुल रैशनल हैं, न आस नास्तिक हैं।
हम्म। हम्म।
आप कहीं गए, आपने अपने दोस्तों के साथ कोई बात की, आपने किसी और के साथ कहीं कुछ बात की, उस पॉइंट को उठा के और वो क्या करेगा कि वो ऐसे दिखाएगा, देखो उन्होंने ये बात कह दी है।
हम्म।
अरे भैया उनका संदर्भ अलग है, ये अलग है, वो अलग है।
हम्म।
आपको जब उस बंदे का पॉइंट उठाना है ना, तो वो पॉइंट आपको उठाना पड़ेगा जो उसने साइंस के लिए दिया है, जिसमें साइंस ने स्वीकृति दी है।
हम्म।
तो तो साइंटिस्ट कुछ भी कहें, कितना भी स्टेटमेंट दें, वो उतना मायने नहीं रखता जितना कि साइंस ने उनकी जो पॉइंट को एक्सेप्ट किया है, स्वीकार किया है, सिर्फ वो ही मायने रखता है।
हम्म हम्म।
समझ गए इस बात को?
हम्म।
हाँ, बस यही चीज़ है। ठीक है, चलें अ, जय सिंह राव।
सर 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 अ, मैंने आपके वीडियोस को देखा तो मैंने एक क्वेश्चंस किया कि मतलब अपने सर से तो मतलब कि जैसे अंबेडकर जी को लेकर के काल मतलब कम्युनिस्ट नहीं चलते हैं हम्म तो ऐसा मतलब कि अंबेडकर जी को लेकर के मतलब कि थोड़ा इधर उधर कर देते हैं या उनके विचारों को लेते हैं अच्छ- मतलब जो अच्छे विचार होते हैं वो सब मतलब हर जगह से सबको लेते हैं।
हाँ, बोलिए, बोलिए। किसको लेकर क्या नहीं चलते हैं?
आपने भी बोला कि मुझे पढ़ना चाहिए सबको हम्म हर चीज को लेकर के।
अच्छा, आप तो मार्क्सवादी हैं ना, आप तो कम्युनिस्ट बच्चा है ना?
हाँ सर आप जानते हैं मेरे को आप बात किए थे हम आपसे।
पिछले बार आपने बताया था कि आप जो है कम्युनिस्ट बच्चा है, कम्युनिस्ट को सपोर्ट करते हैं। बताइए क्या कहना चाहते हैं?
नहीं सपोर्ट मैं सर ये कह रहा हूँ कि मैंने उनसे कुछ बोला कि अ, सर आपने बोला कि कार्ल मार्क्स जो वो तो जर्मनी के थे यहाँ के मतलब जो यहाँ की कमियाँ हैं उस चीज को नहीं समझते हैं हम्म और उन्होंने नहीं लिखा उस चीज।
हुँ। नहीं, मैं समझा नहीं आपकी जय स- अ, जय सिंह राव आप क्या कह रहे हैं? आपकी आवाज़ भी कट गई है। चलें चलें जय सिंह राव, आपकी आवाज़ भी सही से नहीं आ रही है। देखें, एक चीज़ तो आ, समझ जाइएगा कि अगर आपको कम्युनिस्ट पे या किसी पॉइंट पे डिबेट करनी है, बात करनी है, थोड़ा प्रिपेयर्ड होकर आइएगा, फिर उस पर बात करेंगे। क्योंकि कम्युनिज्म में बहुत सी ब्रांचेज हैं। एक तो ऐसी भी ब्रांच है जो लाल सलाम जय भीम, जय भीम लाल सलाम भी बोलती है, वो बाबा साहब को थोड़ा सा उनके विचार को कुछ लेती है। एक ऐसी भी ब्रांच है जो सिर्फ लाल सलाम बोलती है, और ऐसी भी कुछ ब्रांचेज हैं जो दल बदलती है, जैसे अटल बिहारी वाजपेयी थे, पहले कम्युनिस्ट थे, फिर जो है राइट लेफ्ट विंग में थे, फिर राइट विंग में पहुंच गए। तो ऐसे ऐसे भी लोग हैं, और ये लोग जो हैं दोनों तरफ रहेंगे, कहीं भी रहेंगे। ऐसे और भी बहुत सारे लोग हैं जो रहेंगे, कहीं किसी में भी रहेंगे, और इनको टारगेट जो है वो भी C S C S T को ही करना है, विंग कोई भी हो जाए, एजेंडा इनका अपना क्लियर है। तो उस पर हम लोग बातें कर रहे थे। आप तैयार होके आइएगा कभी, तब इस पर हम आपसे चर्चा करेंगे। टाइम ट्रेवलर जी ने मेंबरशिप लिया है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया टाइम ट्रेवलर जी मेंबरशिप लेने के लिए। यहाँ पे कोई एक बंदा व्यू न्यू 93 लिख रहा है, बुद्ध चरितम जो गौतम बुद्ध के जन्म लेने के समय उनका पार्श्व से पैदा होना बताता है। व्यू व्यू न्यू 93 एक चीज़ समझ जाइए कि बुद्ध मार्ग जो है किसी धर्म ग्रंथ और किसी उस पर नहीं डिपेंडेंट है, ये आप लोगों का काम है। सिर्फ बेवकूफ़ लोग स्क्रिप्चर से प्रमाण खोजते हैं, ठीक है ना। बुद्ध चरितम जो है अंग्रेजों के समय में खोजा गया था, बुद्ध चरितम को कोई नाम तक नहीं जानता था।
इत्सिंग की किताब पढ़ा गया, हैंसोंग की किताब पढ़ा गया, तब पता चला कि अच्छा बुद्ध चरितम नाम की किताब किसी ने लिखा था भारत में, तब खोजाई शुरू हुई थी अंग्रेजों के समय में। तब पता चला कि भारत में संस्कृत में एक आधा खंड जो है ब्राह्मणों ने रखा हुआ था कहीं पे। अब ब्राह्मण रखेगा बुद्ध की किताब को, अब बुद्ध को देवता भी बना के मंदिर में रखा हुआ है, तो वो आपको सही सही चीज़ दे देगा, हैं? तो इसीलिए ये स्क्रिप्चर का खेल जो है ना यहाँ पे नहीं चलता है कि कौन कहाँ से पैदा हुआ, किसमें क्या पैदा हुआ, कौन सपना देखा, ये सब फर्जी और बकवास चीज़ें हैं। इसका यहाँ से कोई मतलब ही नहीं है और मानना भी नहीं चाहिए किसी को। बार बार कहता हूँ कि इतिहास को आर्कियोलॉजी से माने। अगर बुद्ध थे तो इंसान ही थे, इंसान की तरह ही पैदा हुए। ये फर्जी ब्राह्मणों की नौटंकी है जो बुद्ध को बदनाम करने के लिए कुछ भी वो लिख सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे जो है किंग स्टोन जो है ये लिखते हैं साइंस इक्वल फैक्ट्स रियलिटी। हाँ किंग स्टोन बिल्कुल सही है। चलें अब कौन आए हुए हैं, रेशनल एडिशन आए हैं, इनसे दो बातें लेते हैं। हाँ जी रेशनल एडिशन बताएं क्या कहना चाहते हैं।
सर नमस्कार।
हाँ जी नमस्कार।
हेलो। जी सर, मेरा एक क्वेश्चन है कि मैं ये पूछना चाह रहा था कि ब्राह्मणवादी जो लोग हैं, जैसे कि लोग कहते हैं कि जो सीरिया से आए थे, मतलब कि मध्य एशिया से, तो मेरा ये सवाल है कि आखिर वो कौन लोग हैं, मतलब कि जो वाकई में यहाँ भारत में आकर उन्होंने ये जातिवाद शुरू किया है, मतलब कि वो क्या भारत के अंदर से ही कुछ लोग थे या भिक्षु के अंदर से ही वो लोग उत्पन्न हुए, या वो जो लोग कुषाण से या हूण से आए थे, आखिर वो लोग कौन थे, एक्चुअल वो लोग कौन है?
हाँ हाँ बोलिए। अच्छा देखें, कुछ चीज़ें जो है ना, इसका उत्तर वैसे तो इसका उत्तर मैं बहुत बार दे चुका हूँ, एक बार नहीं बहुत बार दे चुका हूँ।
हम्म।
आप अगर पुरानी स्ट्रीम्स देखेंगे तो उसमें आपको इसका उत्तर भी मिल जाएगा। और कुछ चीज़ें जो होती हैं ना वो आज भी आप देख सकते हैं। आज जातिवाद कौन कर रहा है? आज जो है ब्रा ब्राह्मणवादी लोग कर रहे हैं।
ब्राह्मणवादी लोग कर रहे हैं।
अच्छा, बहुजन लोग जातिवाद कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं?
हम्म। वो कर रहे हैं, लेकिन वो उनकी मानसिकता में वो ब्राह्मणवादी मानसिकता चल रही है, इसलिए वो कर रहे हैं।
कर रहे हैं ना। यानी कि अगर कोई आपको इन्फ्लुएंस कर दे तो बाकी की पब्लिक उसको बैठ के मान जाती है, वही चीज़। यही है ना इसका मतलब। बाकी पब्लिक जो उसे संघर्ष भी कर रही है अब वही चीज़ फॉलो भी कर रही है और आरोप भी उस पर लगा रही है कि उसी ने शुरू भी किया था। यही तो इसका मतलब हुआ ना रेशनल एडिशन। बताएं।
आपकी साउंड नहीं आ रही है रेशनल एडिशन। क्या आपकी साउंड आ रही है? मुझे तो आपकी नहीं साउंड आ रही है। चलें चलें फिर अगली बार आइएगा, फिर इस पर डिस्कशन करेंगे। चलें, ये आए हैं लोकेश अधान अधाना गुज्जर। हाँ बताएं लोकेश जी, क्या कहना चाहते हैं आप?
Hello sir.
हाँ जी, हेलो।
सर मैं पहली बार आया हूँ आपके चैनल पे। My friend suggest your video. Sir, I want to know about the what about the Gujars history.
okay. अच्छा, गुज्जर हिस्ट्री के बारे में आप जानना चाहते हैं। गुज्जर हिस्ट्री क्या जानना चाहते हैं बताइए मुझे।
Sir, as before one two month uh, the case was going on uh, between the Rajputs and the Gujar on the claiming the Mir Bhoj and the Prithviraj Chauhan. They, they claiming that he is the Chauhan and we are claiming that he is the Gujar. And some people are saying मतलब गिविंग मतलब नीचा दिखाना चाह रहे थे हम लोग को, बोल रहे हैं गुजर गौचर हो तुम तो ये हो, हो नीचे हो तुम ये हो। लेकिन uh, as I have gone through the Greater Noida in as we have celebrated the Gujar Day, but 22 March, and it is celebrated in all over the world. Then Kus- I came to know about the Kusana that he is the Gujar king. Then why we feel हम नीचे नीचे क्यों दिख- देखते हैं कि ये मतलब हम लोग का कुछ किंग नहीं था, ऐसा क्यों मतलब लोग बोलते हैं, मतलब जो भी किंग थे मीर मीर भोज को भी मतलब चौहान क्लेम कर रहे हैं, इनको भी। यस सर, आप वो-
देखें, ओके लोकेश जी, मैंने आपका प्रश्न सुन लिया। आपने कहा कि कुषाण भी जो है गुज गुज्जर थे, कुषाना भी, पृथ्वीराज चौहान हो, मिहिर भोज हो, सबके। लेकिन यहाँ पे एक पॉइंट आपने नोटिस नहीं की कि जो गुज्जर हैं उनका एक्चुअल इतिहास क्या है। अगर कुषाना गुज्जर था तो आज के जितने भी जो गुज्जर लोग हैं, क्या वो कुषाना की तरह बुद्धिस्ट हैं? जी लोकेश।
नहीं सर, वो, वो तो नहीं है, लेकिन सर हम लोग तो आ, स्टार्ट किया है कुछ पिछले आ, सालों से गुजर डे मनाना ट्वेंटी टू मार्च को। आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान की जो मुस्लिम कम्युनिटी है गुजर है, वो भी मना रहे हैं, इंडिया में भी मनाए मनाया गया है।
हम्म हम्म
अभी गौतम बुद्धा यूनिवर्सिटी नोएडा में मनाया था हम लोगों ने सेवनटीन एट्टी में। तो मैं गया था वहाँ पे, तो मेरे को पता चला कि मतलब हमारे भी किंग थे कोई कुषाण नाम के, जो मतलब और, मतलब लगभग हाफ ऑफ मतलब एशिया पे, मतलब ज्यादा बोल दिया कुछ, मतलब बहुत बड़े एरिया पे।
हम्म हम्म हम्म, अफगानिस अफगानिस्तान अफगानिस्तान से लेकर मथुरा पूरा कब्जा था, यही ना?
हाँ बहुत हाँ बहुत बड़े एरिया पे रूल किया था उन्होंने। तो वही पूछना था कि मतलब
हम्म हम्म। और भारत में मूर्तियां बनाने का श्रेय उन्हीं को जाता है।
S we have given the Mahayana to the, then I have read about them, they I came to know that he, he give, spread the Mahayana to the matlab, rest of the Asia.
मूर्ति कला की। hmm.
So, or then I have also read about the Mir Kul, and we are also claiming that he is, but he killing many Buddhists.
hmm, hmm.
And I confuse about the Mir Bhoj, what he is.
देखें, मिहिर भोज जो है ना वो अ, शकों की 5 अपनी वो थी ब्रांचेज थी, यूएचए उनको कहा जाता था। उसकी एक शाखा जो है वो पहले आई और दूसरी शाखा, तीसरी शाखा कुषाण, पहलव, शक और ये हूणों की शाखा थी जो बहुत बाद में आई थी। तो हूण जो है ना, मिहिर भोज जो है वो हूण भी कहा गया, प्रित-, अ, पृथ्वी भोज प्रतिहार, अ, जो है, प्रतिहार जो था, ये सब जो फ-, अ, 450 के करीब में, फिफ्थ सेंचुरी के करीब में जो आक्रमण किए थे, तो इनकी टकराहट हुई थी जो पहले से यहाँ के कुषाण थे और यहाँ के जो गुप्ता वंश जो था, इन लोगों से टकराहट हुई थी।
Hmm.
आए थे तो पश्चिम से ही, और पश्चिम में पूरा पश्चिम भारत जो है कुषाणों के और शकों के इनके कब्जे में था, तो इनसे टकराहट हुई उसकी।
But
तो स-, अ, हूणों में और शकों में, अ, थोड़ा सा सुन लीजिए, हूण और शक में टकराहट जो है ना भारत में आने से पहले भी हो चुकी थी।
it means you are saying that okay,
ये चीन के उस जगह पे रहते थे, पश्चिमोत्तर इलाके में रहते थे, वहाँ भी इनकी अपनी टकराहट थी, तो यहाँ भी टकराहट हुई।
or Xinjiang.
तो इन्होंने, अ, बुद्धा को, बुद्ध को इसलिए नहीं तोड़ा, बुद्ध मंदिरों को, क्योंकि ये, अ, हूण थे, इसलिए तोड़ा क्योंकि इनको, अ, दरअसल जो वो प्रतीक चिन्ह को तोड़ना चाहते थे जो कुषाणों के थे। लेकिन जब ये भारत में रह जाते हैं हूण, तो फिर इनके जो सिक्के हैं उन सिक्कों पर ये चैत्य बनवाना शुरू करते हैं, धम्मचक्र बनवाना शुरू करते हैं और बुद्ध मार्ग को फिर से ये आत्मसात कर लेते हैं, ये अपना लेते हैं और बनाकर यहीं भारत में रह जाते हैं। फिर गुप्ता एम्पायर और कई ट्राइबल्स ने और, अ, हर्षवर्धन ने, इन सब ने मिलकर और हूणों को भारत से वो किया था, हरा दिया था। तो इनको जो मध्य और सेंट्रल वाला इलाका छोड़ के पश्चिम भारत वाला इलाका पकड़ना पड़ा और फिर जाके इन्होंने समझौता कर लिया। समझौता करके बौद्ध भिक्षुओं के साथ ये भारत में ही भिक्षु वो बन के, बौद्ध मार्गी बन के रहने लगे थे। तो यहाँ पे, हाँ बोलिए।
Sir, you are talking about Mir Kul or Mir, Mir Bhoj?
देखें, मैं अभी जो है आप, अ, मैं फिफ्थ सेंचुरी का जो हूणों का आक्रमण है उसकी बात कर रहा हूँ मैं।
That means it Mir Kul.
हाँ, एग्ज़ैक्टली। तो वहाँ पे जो अ, ये अ, प्रतिहार जो है ना, प्रतिहार जो है भोज, वो गुज्जर कहलाता है। वो शायद बाद के हैं।
वो सर टेंथ सेंचुरी के हैं।
हाँ, 10th century वो बाद के हैं। ये मिहिरकुल जो है ये 4 5th century के करीब का है, तो उस समय ये टकराहट हुई थी। तो ख़ैर जो भी हुआ हो, लेकिन अल्टीमेटली आप देखें कि जो गुज्जर इतिहास है, अगर उनको आगे बढ़ना है तो उनको अपना ओरिजिनल आइडेंटिटी पकड़ना होगा कि भारत में आके उन्होंने जितने भी काम किए हैं, वो सारे बुद्धिस्ट के लिए ही काम किया उन्होंने। मूर्तियाँ बनवाई, गंधार कला बनवाई, उन्होंने मथुरा कला बनवाई, पूरे भारत को मूर्तियों से भर दिया और अवलोकितेश्वर बुद्ध की कल्पना इन्हीं की हुई।
Right sir. Yes, we have we have given the Mahayana to the rest of the Asia.
तो हाँ, उसको स्प्रेड किया क्योंकि सुल्क सिल्क रूट जो है उस पर इनका कब्ज़ा था, तो इन्होंने इस चीज़ को दिया। अभी क्या है कि अ, बहुत से ऐसे लोग हैं वो अपना हिस्ट्री भूल चुके हैं कि उनके पूर्वज क्या करते थे और वो ब्राह्मणिकल सिस्टम में फँसे हुए हैं। उनको यही तक नहीं पता है कि यार हमारा ओरिजिनल आइडेंटिटी क्या है, हमारी ओरिजिनल सभ्यता क्या है। इस कारण से वो कभी अ, बहुजनों के साथ यूनिटी तक नहीं बना पाए और उनको जो है ब्राह्मणिकल सिस्टम जो है उनको अ, नीच बना दिया, शूद्र बना दिया, पिछड़ा बना दिया, ऐसे करके उनको दबाने का प्रयास किया है।
Yes sir, you
जी।
you are absolutely right sir. जो मेरे फ्रेंड कलीग्स थे मतलब सब वही थे, मतलब राजपूत ब्राह्मण और कुछ ओबीसी जैसे जा, जाट्स वगैरह।
हुँ, हुँ।
लेकिन जब मैं कॉलेज में गया तो मेरा एक फ्रेंड था, ही फ्रॉम मतलब एस टी और एस सी में भी, ही सजेस्टेड मी your video, मतलब he tell about that we think they are lower, they have nothing history, but he tell they they have very great things, some Ashoka lies, and he tell me about that they are misguiding you. फिर हमने हमने खुद भी मतलब रिसर्च किया, थोड़ा पता करा कि इसके लिए तो आ, कुषाणास के जो मतलब ये गुजर डे हमने मनाया था, ये इसके लिए तो मैं खुद गया था।
हुँ, हुँ, हुँ।
आपको भी पता होगा सर, नोएडा में मनाया था सेवनटीन एटीन में।
मैं जानना चाहता हूँ कि गुज जो गुज्जर डे आप मनाए हैं, उस गुज्जर डे का अ, क्या है, ऐतिहासिकता क्या है उसका? मतलब किस नाम पर, किस किंग को लेकर आप लोगों ने इसको अ, गुज्जर डे साबित किया?
आ, सर ट्वेंटी टू मार्च को हम लोगों ने मनाया था। आ, मनाते थे मतलब पहले भी मनाते, लेकिन अभी जो नोएडा मना गया उसमें सर कश्मीर के जितने गुजर थे वो भी आए थे, ऑल मतलब ऑल ओवर इंडिया से लोग आए थे उसमें, राजस्थान वगैरह से। तो उसमें बाईस मार्च को मनाया था हम लोगों ने। तो उसमें सर ये शक संवत समथिंग।
हुँ, हुँ। नहीं, वो शक संवत को लेकर ना, कुषाणा ने जो शक संवत दिया है उसी को लेकर।
हाँ सर, हाँ सर। तो उसको लेके मनाया तो फिर मेरे को पता चला कि हमारे भी किंग्स हैं अच्छे, हमारी भी हिस्ट्री है जिस पे हम प्राइड कर सकते हैं और समथिंग लाइक है।
हुँ, हुँ।
और लेकिन लेकिन सर आ, अभी अभी जो हुआ है सर, आप मेरे को इन पे कंफ्यूजन है।
ठीक है, ठीक है। हाँ, बोलिए, बोलिए। हुँ, हुँ।
What Mihir Bhoj and Prithviraj Chauhan, what they are Rajput और they are Gujjar?
उनको अ, पृथ्वीराज पर तो बटे हुए हैं ना, गुज्जर लोगों ने क्लेम है कि वो गुज्जर थे। पृथ्वीराज राजपूत का तो नाम ही नहीं आया था उस समय तक। राजपूत जो शब्द है ना वो फिफ्टींथ सेंचुरी पंद्रहवीं सदी के बाद आया है। उससे पहले कोई राजपूत शब्द ही नहीं था।
हम्म।
भारत में राजपूत शब्द जो है पंद्रहवीं सदी से पहले था ही नहीं। इस पे आप sciencejourney पे एक वीडियो पड़ी है, वीडियो 108 उसको जाकर आप देखिएगा।
अच्छा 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 सर, एक एक बात और बतानी है, जो हमारे लोग हैं कम्युनिटी में, आ, जैसे वे मतलब थोड़े हम लोग मतलब लड़ंग टाइप के होते हैं गाँव में, आपको पता है।
हम्म।
तो मतलब किसी के बहकावे में कोई लड़ लड़ जाता है, मतलब कोई बहका दे ये बोल के ये तुम तो वो हो, ये हो, तुम तो इतने दबंग हो, लड़ किसी को मार दे। तो एक केस हुआ मेरे सामने रिसेंटली हमारे गाँव में, मतलब तो एक आ, महिला थी she from SC community and एक गुजर था, मतलब तो उन्होंने शादी कर ली आपस में। तो जो हमारे गाँव के जो ग्रामीण है वो बोले आ, कि हम तुम्हारा हुक्का पानी बंद कर देंगे, खाना पीना बंद कर देंगे, तुमने उसके साथ शादी कर ली, ये हम तुम्हारे साथ खाएँगे पिएँगे नहीं।
हम्म हम्म।
और उसको दूसरे लोगों से मतलब गुजरों से कह के उसको पिटवा दिया और उनकी मतलब नहीं होने दिया, मतलब सब कुछ मतलब तोड़वा दिया उनको। तो ऐसे लोग भड़का देते हैं, मतलब कुछ भी, मतलब एक ह्यूमन नेचर तो होनी चाहिए सर। एक्चुअली लोग क्या ना पढ़े लिखे नहीं है हमारे कम्युनिटी में ज्यादातर, और जो पढ़े लिखे हैं वो भी तो उसमें घुसे हुए हैं। और मैं भी घुसा था सर, एक्चुअली मेरे फ्रेंड ने सजेस्ट किया और हम लोग मतलब वहाँ पे बाय- नोएडा गए थे, तो थोड़ा मतलब इन्फ्लुएंस हुआ कि मतलब हमारी भी
Lokesh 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 you are educated and you have to think about this. आप समझ रहे हैं, आप एजुकेटेड है ना, आपको इस चीज़ के बारे में सोचना चाहिए कि पब्लिक आपको अपने एंशियंट जो हिस्ट्री है, जो आपका जो इतिहास पब्लिक को बताना चाहिए कि हमारा क्या इतिहास रहा है। आप इतिहास पर अपने पब्लिक को जोड़ पाएँगे, उनको समझा पाएँगे। बुद्ध मार्ग जो है वो उनको समझाने में सफल हो पाएगा अगर वो ये बात पता चलेगी कि यार हम लोग तो सील के पालन करने वाले थे, हम में तो कभी लड़ाई झगड़ा ही नहीं था। अगर हमारे भारत अगर हमारे पूर्वजों ने इतनी सारी बुद्ध की मूर्तियाँ बनाई, इतनी सारी चीज़ें बनाई, तो इसका मतलब कि वो भी अ, कहीं ना कहीं अ, जो है इस चीज़ से इंस्पायर्ड तो ज़रूर रहे होंगे। तो ये आपको यूनिटी लाने में मदद करेगी, लोगों को जोड़ने में मदद करेगी।
हम्म,
इस पर आप काम कर सकते हैं। आप एजुकेटेड है, जो लोग नहीं हैं, जो नहीं समझते हैं, ठीक है, आप उनके बीच में जाएँ, अपने हिस्ट्री को सामने लेकर आएँ, तब आप उनको जोड़ सकते हैं।
सर ले, लेकिन जो मैंने ट्राई भी किया है तो लोग लोग जो गाँव के हैं ना, मैंने समझाने की कोशिश करी तो they are saying that तो तो हमें बता क्या कर लो, का हमारा इतिहास है।
जी। <laughs> हाँ, वो नहीं समझेंगे, अभी नहीं समझेंगे ना, वो इतनी आसानी से समझ जाएँ, भारत के बहुजन समझ जाएँ, तो वो ब, वो स- दूर नहीं हो जाती प्रॉब्लम। बहुजनों को ये फाइट।
मेरे को भगा दिया, ऐसे करके भगा दिया, बोले तू मंत्री बन रहा हो, हैं तो बता
हुँ। हाँ, वो बोल देंगे तू ज़्यादा चौधरी बन रहे हो, ऐसे बोलेंगे वो। <chuckles>
हाँ। बस सर यही बात करनी थी।
तो
तो सर मैं ये चाहता हूँ आप ना हमारी हिस्ट्री पे भी सर वीडियो बनाइए, मीर भोज वगैरह पे, ये समथिंग जैसे दे आर क्लेमिंग, um, जैसे जो ये भी है, आपने एक वीडियो में बताया था दे आर, uh, ब्रांच ऑफ, uh, जो मीर भोज है वो सर कोई बुद्धिज्म की ब्रांच को फॉलो करते थे और they are claiming they are Sanatani Hindu.
हुँ।
What I have confusion about that.
<chuckles> ठीक है, ठीक है लोकेश जी, मैं ले आऊँगा। अ, गुज्जर इतिहास, कुषाणों का जो इतिहास आएगा ना उसमें ये चीज़ इंक्लूड हो जाएगी कि उनके कौन से वंशज थे और उनका एक्चुअल धर्म क्या था। पब्लिक को अपना इतिहास ना पता होने के कारण ब्राह्मण ब्राह्मणिकल सोसाइटी जो है उसने कितना भ्रमित किया है, कैसे-कैसे बर्बाद कर दिया पूरा बहु बहुजनों को। वो बेचारे हिंदू बने घूम रहे हैं, हैं पिछले 200-150 साल की जो भाषा अ, शब्द है उसको उठा के उसमें अपना धर्म खोज रहे हैं। ये एक सबसे बड़ी अ, व्यथा है। ठीक है लोकेश, चलें, ओके।
Okay sir.
हम्म। अच्छा, गणेश यहाँ पे लिख रहे हैं, इससे आपके ध्यान के बारे में क्या राय है? बुद्ध ने कहा था ध्यान से अज्ञान दूर होगा, अज्ञान से पूजा से न व्रत से न चढ़ावे से समाप्त होगा। गणेश जी यहाँ पे एस जे एल सिक्सटी एट आप देख लीजिए, शायद आपको नहीं पता है कि बुद्ध ने <chuckles> जो कहा था वो एक्चुअल स्टेटमेंट क्या है। ये प्रतीत समुत्पाद है। आप जाकर एस जे एल सिक्सटी एट का जो प्रेजेंटेशन है शुरू का 1 आवर उसको देखिए, आपको इसका उत्तर मिल जाएगा। और इसके बाद से और किसका आया हुआ है वो हमें देखने की ज़रूरत। अच्छा, यहाँ पे लालत लाहू जी हैं जो हैं, इनका सुपर स्टिकर आया हुआ है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका अ, ललत ल-, लोहू जी। नाम शायद मैं, अ, सही पढ़ रहा हूँ, गलत पढ़ रहा हूँ, लेकिन आप थोड़ा सा इसको देखिएगा, ठीक है ना। आपका शुक्रिया आपका। अच्छा, <clears throat> यहाँ पे आए हैं एक रियल रैशनलिस्ट। उससे पहले जो है कोई डिबेट के लिए आए हैं यहाँ पे, कुम, कुमदन नायक आए हैं। चले इनसे बातें करते हैं। हाँ जी बताएँ कुमदन नायक क्या कहना चाहते हैं?
सर जय भीम सर जी।
अच्छा जय भीम जी, बताइए क्या कहना चाहते हैं?
सर जी मैं तो डिबेट कर नहीं सकता आपसे, आप, आपका बड़ा फैन हूँ।
अच्छा, ओके ओके।
तीन, तीन साल हो गया आपका।
फैन मत बनिए आप, जो है साथ चलिए, फैन बनने की जरूरत नहीं है।
नहीं है फैन, मतलब फैन जी, फैन नहीं हूँ। को जो आप बोलते हो मैं सुनता हूँ। मैं उड़ीसा से हूँ, ठीक से हिंदी भी बोल नहीं सकता।
ओके।
प्रोफेशनल में मैं टीचर हूँ, लेकिन दोबारा मुझे पढ़ा दिया पार्ट आप के, जैसे कि ग्रेजुएशन है मेरा क्वालिफिकेशन, फिर भी मैं सिक्स क्लास का हिस्ट्री दोबारा पढ़ता हूँ सर जी आपको देख देख के, क्योंकि जब मैं पढ़ा था तो जब मैं पढ़ा मेरा स्टडी टाइम में, वो मेरे को क्या है कि मैं मार्क लेने के लिए पढ़ा था, अभी जानने के लिए कुछ पढ़ता हूँ सर जी।
हम्म, हम्म। ओके। जी, जी।
आपकी मेहरबानी से मेरे को ज्यादा थोड़ा उससे ज्यादा भी बोल नहीं सकता मैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
क्या बताऊँ आपको, आपका स्ट्रीम को मैं सब लोग को मैं शेयर करता हूँ, क्योंकि आपको देख देख के मैं थोड़ा क्या बोलूँ क्या क्या था, फिर आज थोड़ा ज्ञान भी आ गया।
ओके। हुँ, हुँ, हुँ। ओके, ओके, ओके अ, कुंदन नायक जी।
जी। आपको आपको मेरा कोटि प्रणाम जी।
शुक्रिया, शुक्रिया आपका। हुँ, हुँ।
कोटि कोटि प्रणाम आप
नहीं हाँ, ऐसे कोटि-कोटि प्रणाम।
क्योंकि आपको
अच्छा देखिए 1 मिनट, 1 मिनट। देखें इतनी वो की ज़रूरत नहीं है, आप लोग अ, सिंपली एक अभिवादन का जो तरीका होता है, लोग मुझसे पूछते हैं कि आप नमस्कार क्यों बोलते हैं? लोगों को ये तक नहीं पता है कि बुद्धा की जो 10 मुद्राएँ थीं, उसमें से 10वीं जो मुद्रा है वो नमस्कार की मुद्रा है। पाली में नमक्खार बोलते हैं उसको।
जी।
तो मैं नमस्कार बोलता हूँ, वो भारतीय कल्चर का एक हिस्सा है।
जी।
बहुत लोग सोचते हैं कि मैं नमस्कार क्यों बोलता हूँ। <laughs> तो एक सिंपल अभिवादन काफ़ी है, बहुत ज़्यादा अ, किसी को वो देने की भी ज़रूरत नहीं है।
जी, आपको देख के मैं जय भीम बोलना भी सीख गया।
अ, कुंदन नायक जी। ओके, शुक्रिया आपका आने के लिए और फीडबैक देने के लिए। Okay.
Thank you, thank you sir ji, thank you.
Hmm, okay. अच्छा एक आए हुए हैं, ये इसमें बड़ा गाली बक रहे हैं प्राइवेट चैट में, रियल रैशनलिस्ट बन के आए हैं। इनको बड़ा एलर्जी रहती है sciencejourney से, यहाँ रियल रैशनलिस्ट बन के आए हैं। देखें क्या बोलते हैं ये। हाँ, बताएँ रियल रैशनलिस्ट क्या कहना चाहते हैं? बोलिए। रियल रैशनलिस्ट देखिए ये भाग गया ये बंदा। ये बंदा जो है प्राइवेट चैट में खूब गाली-गलौज कर रहा था और अब यहाँ पे रियल बन के आया है, ये असली रैशनलिस्ट है। और जैसे ही मैंने जोड़ा अ, भाग गया यहाँ से। और ये बंदे जो हैं आते हैं ये डिबेट करेंगे। और देखिए ये दूसरे आईडी से आ गए कमलेश यादव बन के। चलें इनसे बातें कर लेते हैं। हाँ जी कमलेश यादव बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
क्या बोल रहे थे भाई साहब आप कि मतलब फर्जी आईडी?
बोलिए क्या कहना चाहते हैं? किसकी फर्जी आईडी?
हेलो, शकील जी बोल रहे हैं आप ना? मेरी
शकील जी बोल रहे हैं।
भाई साहब मेरी सही आ, अ, मतलब मेरी असली आईडी है ये। और मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाह रहा था
आपकी आपकी असली आईडी है, आपको कुछ नहीं कहा जा रहा है। हाँ, बोलिए, बोलिए।
नहीं, मुझे लगा आपने कहा कि जो है कि ये देखिए मतलब वैसे मतलब आ गए
नहीं, आपसे पहले एक आए थे ना, एक रैशनलिस्ट रियल रैशनलिस्ट बन के आए थे ना, एक बड़ी गाली-गलौज कर रहे थे, उनको कहा जा रहा था कि वो भाग गए वो।
अच्छा।
बताइए आप क्या कहना चाहते हैं?
नहीं नहीं एक्चुअली नहीं एक्चुअली एक्चुअली मैं ये आपसे पूछना चाहता जैसे एक मैं अ, राजीव रंजन प्रसाद का सुन मतलब कभी कभार आ जाते थे यूट्यूब पे तो मैं उनका सुन रहा था फिर आपका एक चाणक्य वाले पे था कि चाणक्य मतलब हाँ तो मुझे मतलब वो उसका लगता भी है सुन के भी लगता है कि गलत ही बोलता है ज़्यादातर वो फेक फाक वाले में।
वो तो वो तो बहुत बड़ा गपोड़ी लाल है।
लेकिन सवाल मेरा ये है कि जैसे आप एक चीज बताओ ना जैसे अ, आजकल मैक्सिमम लोग पढ़ने लिखने लगे हैं।
हुँ, हुँ।
सारा चीज उनको पता है जैसे आप साइंस जो भी पढ़ता है या जो जियोग्राफी पढ़ता है और भी बहुत सारी चीज जो भी अध्ययन कर रहा है सबको पता है कि सूर्य के बारे में पता है पृथ्वी के बारे में पता है पूरे ब्रह्मांड के बारे में पता है ठीक ना सारा चीज मतलब जीव की उत्पत्ति कैसे हुआ है लेकिन जब सा- मतलब सारा कुछ पढ़ने के बाद जो है वो ऐसा क्यों करता है मतलब जैसे कि सब भगवान की मर्जी मतलब उसको अगर आप बोलोगे कि वो उसको पता है कि पृथ्वी का कैसे बनी है क्या है पृथ्वी इसका मतलब इस पे कैसे कैसे जीव उत्पन्न हुआ लेकिन वो लास्ट में ये मानता है कि मतलब पृथ्वी शेषनाग के फन पर टिकी है।
हुँ, हुँ।
और ये मतलब अ, कोई अनपढ़ आदमी का बात छोड़ दीजिए कोई ब, जो बड़े बड़े मतलब अ, हम लोग का तो जैसे दवाइयों का कारोबार है और इसमें जो है डॉक्टर्स मतलब हॉस्पिटल भी है मेरा तो इसमें मैं बड़े बड़े डॉक्टर्स रहते हैं जो अच्छे अच्छे डिग्री एमसीएच और फलाना धमाका डिग्री लेकर सब बैठे हुए हैं वो भी यही मतलब उनको भी वही भगवान की मर्जी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
ऐसे ऐसे डॉक्टर मैं देखा हूँ मेरे अगल बगल में ऐसे ऐसे डॉक्टर मैं देखता हूँ आप यकीन नहीं मानेंगे मुझे मतलब समझ में नहीं आता कि ये पढ़ा था किसने अपने दिमाग को खूंटी में टांग दिया था ये कौन सा पढ़ाई किया है। मतलब अस्पताल के सामने मंदिर बनवाया रहेगा फिर ऐसे हनुमान जी का तो फलाना धमाका आएगा पहले उसमें दंडवत एकदम गिर जाएगा इसके बाद फिर एंट्री मारेगा फिर मैं मुझे नहीं समझ में आता कि ये, अ, फिर पेशेंट का इलाज क्या करता है आदमी जी जब इसको अपने ऊपर खुद कॉन्फिडेंस नहीं है तो ये पेशेंट का क्या इलाज करता होगा। तो मुझे नहीं समझ में आता कि जैसे जो आम जैसे आप भी आप आपसे पहले जब बात हो रहा था आपने बताया कि जो है उन मतलब जो गांव के लोगों को जल्दी बहुत मुश्किल होता है समझाना।
हुँ।
ठीक है गांव के लोगों को तो नहीं समझा सकते ना मान लीजिए थोड़ा सा उनको समझाने मुश्किल होता है लेकिन मुझे लगता है कि गांव के लोगों को आप आसानी से समझा सकते हैं अपनी बात।
हुँ, हुँ।
लेकिन ये लोग जो थोड़ा सा जैसे प- अपने आप को पढ़ लिख लिए हैं उनको लगता है कि उनसे बड़ा ज्ञानी कोई है ही नहीं वो बहुत बड़े मतलब अगर अ, पढ़ाई कर लिए मान लीजिए आप डॉक्टर बन गए इंजीनियर बन गए या बहुत बड़ी पोस्ट पे बन गए गवर्नमेंट सर्विस पे पहुंच गए आप तो उनको लगता है कि वो बहुत बड़े ज्ञानी हो गए। लेकिन पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है कि इन, इनका ज्ञान से कोई संबंध नहीं होता है। ज्ञान जैसे बौद्धिक जैसे आप किसी सब्जेक्ट मान लीजिए आप हिस्ट्री में अच्छे हैं तो आप हिस्ट्री के प्रोफेसर बन गए पीएचडी कर लिया डॉक्टरेट मिल गया आपको आप जियोग्राफी के बन गए आप केमिस्ट्री के बन गए बायो के बन गए हो सकता है कि उस सब्जेक्ट में आप टॉप कर गया कर जाएं तो इसका मतलब थोड़ी है कि आप बहुत बड़े बौद्धिक हो गए हैं। मतलब अ, आप मुझे ये बताओ कि जैसे आपको ये नहीं लगता कि जैसे हमारे यहाँ का एजुकेशन इस तरीके से जैसे ब- अ, बनाया गया है कि ज्यादातर लोग उस पढ़ें और वो केवल जो है एक ऐसे ही मतलब केवल हाँ काम चलाऊं वाला पढ़ाई रहे उनको ये भ्रम रहे कि हाँ पढ़ लिख रहे हैं वो और बाकी उनको कुछ भी नहीं आता मतलब लॉजिकल तो उनके मतलब उनके अंदर कुछ रहता ही नहीं मुझे लगता है।
हुँ, हुँ।
और मुझे बहुत तकलीफ़ होती है जब देखता हूँ कि मतलब कि ये हमारे देश की ये हालत है।
हुँ।
मैं तो सोचता हूँ कि मैं अपने बच्चों को जो है इस देश में रहने नहीं दूँगा, यहाँ से शिफ्ट कर दूँगा अगर मुझे मौका मिला तो। मुझे नहीं लगता कि ये रहने लायक देश है कहीं से भी।
हुँ, हुँ।
मतलब यहाँ पे तर्क नाम का कोई चीज़ नहीं है। अभी जो आपसे पहले जो एक मुझसे पहले जो एक कोई थे भाई साहब, उन्होंने बताया आपको कि आप जब जाते हो तो लोग मतलब बोलते हैं अरे तुम मुझे सिखाओगे। जैसे वही बताया ना आपको कि आप एक डॉक्टर है, बड़े मतलब अच्छा खासा पढ़ा लिखा, उसको वो ही भरोसा करता है कि जो है हनुमान ने सूर्य को निगल लिया था। मतलब उसको समझ में नहीं आता कि सूर्य को हनुमान निगलेंगे कैसे? मतलब सूर्य पृथ्वी से लाख गुना बड़ा है, आग का गोला है, मतलब क्या उसको मतलब फल समझ के रखा है क्या, कैसे लिया और उसको गटक गया, खा गया जो है, निकल गया पेट में।
हुँ।
मतलब अगर अनपढ़ आदमी कोई अगर इस चीज़ को माने तो ठीक समझ में आता है, तो ये पढ़ा लिखा क्यों मानता है अपने यहाँ का?
हुँ। हुँ।
हेलो।
जी, जी। और कुछ और कुछ कहना है आपको कमलेश यादव जी?
नहीं, नहीं, मैं वही आपसे पूछा मतलब जैसे अनपढ़ आदमी अगर इस सब चीज़ों पे भरोसा करता है, पाखंड में, अंधविश्वास पे, तो ठीक है, वो तो समझ में आता है कि उसको नहीं पता है। लेकिन जो पढ़ लिख लिया है, थोड़ा बहुत तो पढ़े होगा साइंस मान लो आप इंटर तक कोई हर हर आदमी बायो या केमिस्ट्री कुछ ना कुछ तो रहता ही रहता है ना। तो फिर इतना पढ़ने का मतलब क्या मतलब निकलता मुझे समझ में नहीं आता है। मतलब क्या नंबर बढ़ाने के लिए केवल नंबर गेन करके नौकरी ले लो और पैसा कमाओ अच्छा-सा, आप बस आपका मतलब आप अच्छे आदमी हो गए। मतलब कि अब उसके बाद आपको कोई ज़रूरत नहीं रहता ज्ञान का या कुछ और चीज़ का, लॉजिक का। कोई किसी ने कहा कि गोबर को गणेश बना दिया, बोला ये गणेश जी हैं, तो उसने कहा हाँ, गणेश जी हैं, चलो माथा टेक दिया फट से। मुझे तो समझ में नहीं आता है। और मुझे सबसे मैं आपको सही बताऊँ भाई साहब, सबसे मुझे सबसे ज़्यादा तकलीफ़ तब होती है कि जब पढ़ा-लिखा आदमी मतलब बहुत अच्छी पोस्ट पे रहे और इसके बाद एक अनपढ़ पंडित, जो मुझे लगता है कि जब हर जगह से रिजेक्टेड रहता है, ना नौकरी धंधा किसी लायक जब वो रह नहीं जाता है, तो ₹10 का जाता है, खरीदता है, वो वो पोथी खरीद लेता है। इसके बाद जो है घूम-घूम के जो पढ़े-लिखे लोग रहते हैं, उनको वो मूर्ख मूर्ख बनाना शुरू करता है और वो लोग बड़े खुश होकर उसके पैर पे भी गिरते रहते हैं। मुझे समझ नहीं आता मतलब कि तुमसे तो लाख गुना अच्छा ये है, तुम इतना पढ़ लिख कर क्या किए जो एक अनपढ़ के पैर पे गिर रहे हो? है कि नहीं? हेलो।
कमलेश यादव जी आपके देखें एक आपके एक कृष्ण का फ़ोटो लगा के एक बंधु जो हैं, वो लिख रहे हैं कि आपसे सावधान करा रहे हैं, बोल रहे हैं इससे सावधान ये लोग आपको ही भगवान बना देंगे और खुद निश्चित हो जाएँगे।
हेलो।
तो ये आपके कृष्ण का फ़ोटो लगा के आए हुए हैं ये। गणेश जी।
हुँ।
कमलेश जी, मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि क्या आप ईश्वर आत्मा को मानते हैं?
हुँ। अच्छा एक सवाल भी याद आ गया। हुँ।
मैं नहीं मानता हूँ। मुझे भगवान में कोई इंटरेस्ट नहीं है, भगवान नाम की चीज़ से मैं दूर रहना चाहता हूँ। और मैंने अपने बच्चों को भी समझाया मतलब मेरे बच्चे भी बिल्कुल नहीं मानते हैं और इस मतलब भगवान पे कोई भरोसा नहीं उनका, कहीं तक नहीं, कुछ भी दूर-दूर तक नहीं भरोसा है।
ओके। हुँ, हुँ।
क्योंकि मुझे लगता है कि मतलब हर एक आदमी में म- मतलब बहुत पहले जब मैं काफ़ी मतलब पहले की बात है 2000 अ, 2000 की बात है, तो अ, मुझे एक आदमी मिला था, मतलब ऐसे ही कुछ अ अ, प्ले ग्रुप था, वहाँ पे मिले थे।
हुँ, हुँ।
तो उन्होंने मुझसे पूछा कि कमलेश ये बताओ तुम जब खाना भूख लगती है तो क्या करते हो? तो मैं बोलता है कि सर खाना खाता हूँ। तो बोले पेट के लिए तो तुम खाना खाते हो, उसको शांत कर देते हो, ये बताओ तुम दिमाग के लिए क्या करते हो? तो फिर मैं बोला कि दिमाग के लिए क्या करेंगे सर? तो फिर उस उसने फिर उस आदमी ने मुझे बताया, जैसे हम पेट के लिए खाना खाते हैं ना, पेट की आग को शांत करते हैं खाना खा के, भोजन करके, वैसे ही दिमाग की आग को या दिमाग को आप जब कुछ डालोगे अच्छा, तब आप अच्छा चीज़ सोचोगे, फिर आगे बढ़ोगे। इसलिए अपनी कमाई का कुछ हिस्सा आप किताबों पे खर्चा करो। अपने घर में आप एक छोटा-सा लाइब्रेरी ज़रूर बनवाओ। इससे क्या होगा कि जो वहाँ पे घर में आएँगे वो भी पढ़ेंगे, आपके घरवाले भी पढ़ेंगे, तो इससे जो है लोग जब पढ़ेंगे चीज़ों को समझेंगे तो ऑ- ऑटोमैटिक वो समझना और सब चीज़ों में उनका दिमाग जाना शुरू हो जाएगा। तो तब से मैं जो है अपने मतलब किताबें पढ़ना, कलेक्ट करना और अ, इसमें कड़ी में बहुत सारा मैंने जो है पढ़ा, जैसे अंबेडकर साहब का 21 वॉल्यूम पढ़ा, इसके बाद आपका मतलब जितने भी मे- मतलब जितने भी मेरे हाथ लगते गए जो भी चीज़, मैं सब चीज़ पढ़ते गया। तो मैं आपसे एक सवाल पूछूँ क्या जो अंबेडकर साहब की किताब पे?
हुँ, हुँ, हुँ।
हेलो। अंबेडकर आपने एक मुझे वॉल्यूम का नाम याद नहीं आ रहा है।
हाँ, बोलिए।
अब मुझे वॉल्यूम का याद नहीं आना नाम याद नहीं आ रहा, लेकिन मैं आपसे वो सवाल तो आपको याद होगा, आपने अगर उनको पढ़ा, मुझे पता है कि आप पढ़े ज़रूर होंगे। अ, अंबेडकर साहब ने एक जगह पे लिखा हुआ है, जैसे कृष्ण को अभी जो आपने बताया था कृष्ण का लगा के, तो मैं भी पूछना चाह रहा हूँ जैसे कृष्ण और शिव, ठीक ना?
हुँ, हुँ।
अंबेडकर जी एक जगह लिखते हैं कि अ, कृष्ण और अंबेडकर यहाँ के जो मूल अ, मतलब क्या बोलते हैं, मूल निवासी या जो भी यहाँ के जो अ, लोग थे जो है, उनके जो है ये कुल देवता थे, कृष्ण।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
और इनको स- मतलब कृष्ण को अ, जैसे जब इनको जो है गुप्त गुप्तकालीन ऐसे ही कुछ था कि गुप्तकालीन जब राजाओं ने इनको जो है अपने कुल देवता की मान्यता दे दी। तो इसके बाद जो है ब्राह्मण पहले इनका विरोध करते थे ज़्यादा, मतलब इनको एक्सेप्ट नहीं करते थे। फिर जब देखा इनको राजाश्रय प्राप्त हो गया तो धीरे-धीरे, धीरे ब्राह्मणों ने जो है कृष्ण को जो है एज़ अ भगवान के रूप में जो है बढ़ाना शुरू कर दिया। और इसके बाद फिर धीरे-धीरे, धीरे ये भगवान बन मतलब कृष्ण कृष्ण भगवान बन गए। पहले भगवान नहीं एक ऐसे ही कुल देवता के रूप में लोग मानते थे इनको। मतलब आप क्या ये सहमत हैं अंबेडकर साहब से?
देखें, एक चीज़ आप समझिए अ, कृष्ण जो है ना, कृष्ण नाम का शब्द ही नहीं पाया गया है 9वीं 10वीं सदी तक। और जो यादव समाज आज को जो पकड़ा दिया गया है आज कृष्ण ना, वो दरअसल कृष्ण है ही नहीं। उनको एक झूठा चीज़ पकड़ा दिया गया है कृष्ण नाम का।
हम्म
कृष्ण नाम का कोई इतिहास में कैरेक्टर ही नहीं है। ना कोई ऐतिहासिक अ, चरित्र है, ना कोई इतिहास की कोई ऐसी सच्चाई है।
हम्म।
वासुदेव नाम आता है एक।
हम्म।
एक घत जातक कथा आती है जातक कथाओं में जिसमें एक चरित्र है जिसका नाम वासुदेव है।
हम्म।
उसके 2 मामा रहते हैं, उसकी ए और उसके मामा रहते हैं, उसकी माँ को उसके जो दोनों मामा हैं ना, वो एक घर में बंद करवा देते हैं उसके पति के साथ कि इसका जो बच्चा होगा उसको हम लोग मार देंगे क्योंकि वो हमें मार देगा।
हम्म। हम्म।
तो ये घत जातक कथा है, जातक कथाओं की उसमें आता है। फिर क्या होता है कि अ, उसकी जो दासी रहती है, उसके बच्चे होते हैं, उसका लड़का होता है नहीं लड़की होती है और इनका लड़का होता है। तो बार-बार उस लड़की को ले जाकर दिखा आती थी, 10 बच्चे हुए थे, दसों बच्चे दिखाए कि देखो दसों लड़की हुई है, तो वो छोड़ देता है।
हम्म। हम्म।
इनके मामा और वो 10 जो बच्चे होते हैं उनके नाम थे कृष्ण, बलराम, अर्जुन भी नाम था उसमें।
हम्म।
अर्जुन भी नाम था।
हम्म।
तो वो 10 बच्चे जब बड़े होते हैं ना तो दासी दासी के यहाँ दासी के यहाँ पलते-बढ़ते हैं।
अच्छा ऋग्वेद जैसे हम्म।
ये कहानी है और उस कहानी से चोरी करके उस कहानी में लास्ट में होता है कि वो आपस में ही लड़कर र- पहले तो कंस को मार-उर के वहाँ कब्ज़ा कर लेते हैं और फिर लास्ट में जो है आपस में लड़-झगड़ कर समुद्र किनारे अ, पूरा अपना वंश पीढ़ी खत्म कर देते हैं।
हम्म। हम्म।
ये है और उसमें जो कृष- अ, जो वासुदेव है हाँ, बोलिए, बोलिए।
अच्छा ये ये चीज अच्छा जैसे ऋग्वेद में मैंने ऋग्वेद पढ़ा था एक बार। एक्चुअली एक अ, मतलब एक पंडित था, एक पंडित जगह मैं बैठा था तो एक पंडित थे, बहुत बोल रहे थे जबरदस्त, मतलब कि यदि हमारे वेदों में लिखा, हमारे वेदों में लिखा, काफी दिन पहले की बात है, तो मुझे थोड़ा थोड़ा याद है।
हुँ, हुँ।
तो इसके बाद फिर इसके बाद मैं बोला कि अ, कुछ बोला नहीं, फिर मैं आया घर पे।
हुँ, हुँ।
इसके बाद मैंने जो है ऋग्वेद मंगाया, फिर ऋग्वेद पढ़ा पहले, पूरा पढ़ने के बाद मतलब एक दो दिन लगा पढ़ने में, फिर पढ़ के मैं तुरंत फिर गया वहां पे पंड, उस पंडित के यहाँ उसके, तो मैंने उसको बुलाया, मतलब बोला इधर आओ बैठो।
हुँ, हुँ। हुँ।
फिर मैंने मतलब बोलना शुरू किया, तो मैं बोला कि वो बोला भैया मुझे इतनी डीप नॉलेज नहीं है। तो मैंने बोला कि तुम पढ़े पहले बताओ कि नहीं ऋग्वेद। तो वो फिर हाथ जोड़ के खड़ा हो गया कि ऋग्वेद नहीं पढ़ा हूँ। तो उस ऋग्वेद में मैंने देखा था जैसे हर मतलब पूरे ऋग्वेद का इंद्र जो है मेन देवता है, सबसे मुख्य देवता है कि है ना इंद्र।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
अब सवाल ये है कि इंद्र जो है उस टाइम का मुख्य देवता रहता है, मतलब उसको देवों का देव भी लोग कहते थे, देवराज कहते थे इंद्र को अलग अलग नाम से।
हाँ, हाँ।
अब सवाल ये उठता है कि वो इंद्र कहाँ चला गया आखिर? आज जो है अलग अलग देवता पैदा हो गए, लेकिन सबसे श्रेष्ठ जिसको ब्राह्मण कहता है कि हमारा वेद, वेद हमेशा जब वो गर्व की बात करेगा वेद की बात करेगा, तो उस वेद का देवता इंद्र कहाँ चला गया आखिर?
हुँ, हुँ। देखें, एक एक चीज़ समझें इन
मैं वही आपसे पूछ रहा हूँ कि मतलब वो इंद्र गया कहाँ?
देखें, ब्राह्मणों का अपना कोई देवता ही नहीं था, यही तो मैं प्रश्न करता हूँ कि बुद्ध के अनुयायी बुद्ध की तरह कपड़ा पहनते हैं, जैन के अनुयायी जैन की तरह। भारत का ही तो कल्चर है ना।
हम्म।
तो भाई साहब आपका जो ये जिसको आप गाना गा रहे हो कि इंद्र था, आपके ऋषि-मुनि थे, वैसा ब्राह्मण क्यों नहीं पहनता है?
हम्म हम्म।
पूछिए ना एक बार उनसे।
हम्म।
सब हर धर्म वाला अपने पूर्वज की तरह पहनता है और तुम अपने पूर्वज की तरह क्यों नहीं पहनता है?
हम्म।
जैसे पूछिएगा ना उसको पता चल जाएगा कि यार हमारी तो पोल खुल गई यहाँ पे। उसने एक झूठी चीज़ है, झूठी किताबें बना के रखी है ना आपको।
हम्म।
वो बता रहा है कि हम वैदिक लोग हैं, वैदिक में वेद ही सबसे बड़ा ए, वो है और अ अ, ज पूरे मंदिर एक आज उस आज तक उसने एक इंद्र का मंदिर नहीं बनवाया, ना उसने वरुण का बनवाया। आपको कहानी बता देगा कि देखो, देखो हमारे ना पुराने लोग जो हैं प्रकृति पूजक थे, इंद्र के पूजक थे, ये थे, वो थे, तरह की कहानी सुनाएगा।
हम्म।
भैया क्यों नहीं एक मंदिर बनाया? क्यों वो जातक कथाएँ, बौद्धों की जो जातक कथाओं का किरदार है, उन्हीं के मंदिर क्यों बनवा रहा है? क्योंकि वो जानता है कि भारत का कल्चर जो है बौद्धों का कल्चर रहा है।
हम्म हम्म।
आपका वासुदेव का नाम बदल दिया।
हम्म।
बौद्धों की जातक कथा थी घत जातक, उसका जो वासुदेव जो चरित्र था, उसका नाम बदल के उसने कृष्ण रख दिया।
हम्म।
पूरे इतिहास में कहीं कृष्ण नाम का नाम ही नहीं है पूरा।
हम्म।
लिखा ही नहीं जा सकता कृष्ण।
हम्म।
इतिहास में वो शब्द ही नहीं लिखा जा सकता, उस तरह की ध्वनि ही नहीं थी भारत में।
हम्म।
तो इसीलिए कृष्ण वृष्ण जो है ना, वो भारत का कोई चरित्र नहीं है।
ये तो आप सही बोल रहे हो ना।
हाँ, हाँ। ये बिल्कुल सही है।
वो तो मुझे पता है कि ये सब
आप एक काम कीजिएगा हाँ, ये Rational World पे ही 74 नंबर वीडियो आप देख लीजिएगा।
काल्पनिक है। अगर ये लोग इतने बड़े ज्ञानी हैं तो सिंधु घाटी की सभ्यता जो है हम्म।
हुँ, हुँ। हाँ, बोलिए, बोलिए।
ट्वेंटी फोर हाँ।
74 74।
नहीं, वो तो मुझे पता है कि अगर ये लोग इतने बड़े ज्ञानी थे, हाँ जी, ये तो मुझे पता है कि अगर ये इतने बड़े ज्ञानी थे तो इस देश में पहली बात तो इतिहास अंग्रेजों ने लिखना शुरू किया, उसके पहले तो कुछ इतिहास चीज नहीं था।
हुँ।
और दूसरा तो प्रिंटिंग प्रेस था नहीं, अंग्रेजों ने लगाया इस देश में। तब इसके पहले ये लोग क्या लिखते थे, कैसे लिखते थे? तो ये तो मुझे पता है कि जिस लिपि को आज तक जो है सिंधु घाटी की जो लिपि मिली है, आज तक ये पढ़ नहीं पाए हैं।
हुँ।
और ये कहते हैं कि हमारा गीता फलाना इतना पुराना है, महाभारत इतना पुराना है, नौटंका इतना पुराना है। तो मैं तो मानता ही नहीं इस चीज को। ये मतलब जब एक भारत में जो मिलती है, जो भारत की सभ्यता है, उसको नहीं पढ़ पाए आज तक, ये उसकी लिपि नहीं पढ़ पाए, तो ये क्या जो है उसके पहले के रहेंगे जो है पुराने रहे। मुझे जहाँ तक डाउट लगता है कि ये सब अंग्रेजों के समय का ही सब लिखा रहा है, इनका रहता है, जहाँ तक मुझे लगता है, पता नहीं सही है कि नहीं, मैंने इतना डीप नहीं पढ़ा इसमें जो है। लेकिन यह है कि मुझे लगता है कि ये सब अंग्रेज या इसी सब समय में काल में कुछ लिखा पढ़ा गया है। क्योंकि मेरे एक दोस्त थे, वो बता रहे थे कि दादर में जो है इनका एक कुछ ऑफिस है, वो गए थे वहाँ पे, तो फिर वहाँ पे देख रहे थे, वहाँ पे बहुत सारी किताबें थी, मतलब उनकी री राइटिंग हो रही है सब, आप समझ लो। वो ऐसा बता रहे थे, पता नहीं क्या सही क्या गलत मुझे नहीं पता। मतलब बता रहे सब चीज बदला जा रहा है, सारा चीज बदला जा रहा है।
अब ये नहीं पता कि मतलब क्या सही है क्या गलत है।
कमलेश यादव जी, इन्होंने यादव समाज को भ्रमित करने के लिए दो गेम खेला है। पहला गेम खेला है कि इन, इन्होंने ऋग्वेद लिखी पंद्रहवीं सदी में, और पंद्रहवीं सदी में एक कृष्ण नाम का चरित्र ऋग्वेद में बनाया, जिसकी बहुत बेरहमी से इसने उससे इंद्र से हत्या करवाता है और उसकी गर्भवती बीवियों तक को भी मरवा देता है, उसको उल्टा टंगवा के मरवाता है कृष्ण नाम का ऋग्वेद में।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ से जिन लोगों ने माना कि ऋग्वेद पुराना है, उन्होंने कृष्ण को मूल वो मान लिया, मूल निवासी मान लिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
जिन्होंने ऋग्वेद को पुराना इसको ठहरवाना था, इसकी तो सारी बातें झूठी होती हैं, झूठ खड़वाया और उसको मूल निवासी मनवा लिया।
हम्म। हम्म।
तो ये इसने किया। अब इसने क्या किया, जितने ब्राह्मणिकल ग्रंथ लिखे हर जगह जो है इंद्र से कृष्ण की लड़ाई दिखवाया।
हम्म।
इसने देखा कि भाई जब इसने कृष्ण लीला लिखी, इसने महाभा कृष्ण लीला में क्या दिखाया कि इंद्र खूब पानी बरसा रहा है और कृष्ण कह रहा है कि देखो यज्ञ वग हवन मत करो, यज्ञ हवन करने की जरूरत नहीं है, कृष्ण जो है ये क्या मैं देख लूंगा इसको कैसे क्या करता है।
हम्म।
अब पहाड़ कांदी उंगली पे पहाड़ खड़ा कर लेता है।
हम्म।
तो इसका जो ऋग्वेद में इसने कृष्ण का जो वो किया, बेरहमी से मौत करवाई, आगे भी इसने कृष्ण और इंद्र में दुश्मनी दिखाई कि ब्राह्मण का देवता में और कृष्ण में हमेशा लड़ाई रहती है, ये इसने दिखाया।
हम्म।
सच्चाई की कहानी इसके पास नहीं थी, इसके पास अब कहानी नहीं थी कि कहानी कहाँ से लाए, तो कहानी इसने चुराया बौद्ध की जातक कथा से।
हम्म।
बौद्ध की जातक कथा में, घत जातक कथा में वासुदेव नाम का एक किरदार था। उस वासुदेव के कहानी थी कि उसके मामा थे, दो मामा थे, उसकी क्या जो मैंने पहले कहानी आपको सुनाई वो कहानी वो कहानी उठाया वहां से, और ऋग्वेद वाले में जो कृष्ण नाम का जो इसका लड़ाई इंद्र से दिखा रखा था उस पर ये कहानी चेप दिया। यादव समाज पूरा भ्रमित हो गया। ये क्या सोच रहा है कि वही जो बौद्धों की जो जातक कथा वाला वासुदेव है वो कृष्ण है।
हम्म।
इसने ये बोलना प्रचारित करना शुरू कर दिया कि नहीं नहीं उनका ही नाम वासुदेव है, उनका ही नाम कृष्ण है। अरे कृष्ण नाम भारत में ग्यारहवीं बारहवीं सदी से पहले नहीं पाया गया है।
हम्म।
महाभारत में नाम कभी कृष्ण था ही नहीं, वासुदेव नाम था। इसने डुप्लीकेट महाभारत लिखी है, इसने उसमें हर जगह नाम चेंज करके जबरदस्ती कृष्ण लिखा ताकि इसका वेद को फिट कर सके कि इसके वेद में भी कृष्ण का नाम आया हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
समझ रहे हैं इस बात को? इसने पूरा ब्राह्मणीकरण किया है, इस गेम को ये लोग नहीं समझ पाए हैं।
हम्म, समझ रहा हूँ।
हाँ ठीक है, ओके कमलेश यादव जी चलें।
अच्छा, ये आपको ये नहीं लगता है जैसे, बस एक सवाल एक छोटा सा, कि आपको ये नहीं लगता है कि जैसे जो इतने सारे जो देवता इस अ, हिंदू धर्म में हो गए हैं, आपको नहीं लगता कि मतलब जैसे ज्यादा करके जैसे आप देखेंगे जो आज भी जो है आदिवासी जो रहते हैं जो है जो अलग-अलग कटे हुए समाज से जो है जंगलों में जो भी सबके अपने सिस्टम होते हैं, मतलब उनकी पूजा पद्धति होती है, उनका अपना जीने का पूरा तरीका होता है, शादी-ब्याह सब चीज़ के लिए अपना उनका अलग सिस्टम होता है।
हम्म।
तो सारे जितने से जितनी जातियाँ हैं, करीब-करीब सब जो है मैक्सिमम एक अलग-अलग, अलग-अलग कबीलों के लोग रहे होंगे। फिर बाद में जैसे ब्राह्मणों ने मिलाया, जैसे अभी कहते हैं आदिवासियों को कहते हैं हिंदू हैं, जबकि वो हिंदू है ही नहीं, फिर भी ज़बरदस्ती कहते हैं हिंदू है। उसपे उसको जो कन्विंस करते रहते हैं अपने हिसाब से लगे रहते हैं उसके पीछे उसको अपने साइड मोड़ने के लिए। फिर उसके देवता जो उसके कुल देवता है या उसके जो जिन कबीले को जो जो देवता रहते हैं, उनको वो लोग एक्सेप्ट कर लेते हैं धीरे-धीरे। तो इसीलिए ब्राह्मणों के कोई देवता नहीं, सब बाहर, बाहर, बाहर वाले हैं। फिर बाद में एक कहानी बना के उसको अपने में ले समेट लेता है वो, एक नया खड़ा कर देता है कहानी, बढ़िया से बना के। हेलो।
देखें कमलेश यादव जी, मैंने इस पर ना बहुत सारी स्ट्रीम कर रखी है। आप एक बार कभी समय निकाल के देखिएगा ना, आपका क्लियर हो जाएगा। ब्राह्मणों का अपना कोई देवी देवता नहीं है, वो सारे बौद्धों की अवलोकितेश्वर बुद्ध की मूर्तियाँ हैं। दुर्गा काली कोई भी नहीं है, बौद्धों की जो तारा देवी और डाकिनी की मूर्तियाँ हैं, उसको ही कब्जा किया है।
वो तो पता है।
इस देखें, जब कोई मूर्ति होती थी ना, बौद्ध की मूर्ति, तो बौद्धों की मूर्ति ब्राह्मणों के लिए, देखिए बौद्ध जब उस मूर्ति को देखेगा तो उसमें देखेगा कि हाँ हमारी एक शिल्प कला है।
हुँ। हुँ।
और ब्राह्मण जब किसी मूर्ति को देखता है तो उसमें उसको जॉब नजर आता है, नौकरी नजर आती है।
हुँ।
जैसे कहा जाता है ना कि एक बनिए को जब कोई अपॉर्चुनिटी दिखती है कि यहाँ पब्लिक है तो अपना सामान बेच देगा, तो उसी तरह से ब्राह्मण जब एक मूर्ति को देखता है, एक पत्थर को देखता है, तो उसमें जॉब नजर आता है कि उसका रोजगार मिल गया वहाँ पे।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो उसने भारत की जो शिल्प कला थी उसी को उठा के मूर्ति बना के तरह-तरह के नाम दे के उसने और गपोड़ गाथाएं लिख के उसने अपना जॉब रोजगार हासिल किया है।
हुँ। हुँ।
ये बस कहानी है। हम लोग कभी भ्रमित हो जाते हैं या पब्लिक भ्रमित हो जाती है कि कहाँ से लाया क्या लाया। आपको बौद्ध हिस्ट्री पढ़नी पड़ेगी, श्रमण कल्चर पढ़ना पड़ेगा, सारा इतिहास सामने आ जाएगा ए टू जेड। चलें, ओके कमलेश जी।
अच्छा, ठीक, धन्यवाद।
देखें कुछ कहना चाहते थे ये, हाँ बोलिए। अच्छा चलिए, इसके बाद से यहाँ पे निर्वाणा लिख रहे हैं, रिडल्स इन हिंदुइज्म में कृष्णा की पोल खुल चुकी है। अच्छा हाँ, वो बाबा साहब ने कृष्ण का भी क्रिटिसाइज किया है, बताया है कि लोग यही भ्रमित करना है ना। बाबा साहब ने जो बात की थी ब्राह्मणिकल सिस्टम की, और यादव समाज को बताया जाता है कि वो यादव समाज जिस कृष्ण को मानते हैं उसकी आलोचना है। यादव समाज खुद ही बुद्धिस्टों के वासुदेव की कहानी पकड़े हुए हैं। कहानी पकड़ाया बौद्धों की जातक कथा, और नाम धीरे से अपने ऋग्वेद में एक कृष्ण नाम डाल दिया।
कृष्ण नाम का पूरे इतिहास में कोई राजा तक का नाम नहीं था। वासुदेव नाम के राजा कई हो गए, शिलालेखों पे वासुदेव मिलता है, पढ़िए ना इनसे। घोषंडी हाथीवाड़ा का कहेगा कि उसमें जो है हेलोडोरस पिलर का नाम पूछिए ना, हेलोडोरस पिलर्स में किसका नाम आया है, कहेगा उसमें ना वासुदेव का नाम आया है। तो वासुदेव का नाम आया है तो वासुदेव अगर कृष्ण है तो कृष्ण होना चाहिए था ना उसमें, विष्णु कैसे हो गया वहां पे? पूछिए इनसे। जहां मन करेगा वासुदेव शब्द बौद्धों का शब्द है, उसको जहां मन करे वहां विष्णु कह देगा, जहां मन करे वहां कृष्ण कह देगा। वासुदेव शब्द जहां भी आ जाए, भगवत शब्द जहां भी आ जाए, ये दोनों बौद्धों के शब्द हैं, इंस्क्रिप्शन से प्रमाणित हैं, सारी चीजें ऑलरेडी प्रमाणित हैं। तो जो नहीं समझ पाता है उनको ये बेवकूफ़ बनाते हैं। तो चलें, अब टाइम भी हो ही गया है, देखें और कोई आया हो तो एक आध लोगों को और ले लेते हैं। यहाँ पे आ, सुनील जी भी आए हैं, परमिंदर कुछ कहना चाहते हैं, दो बातें इनसे लेते हैं। जी बोलिए परमिंदर जी।
हेलो।
हाँ हाँ बोलें।
हाँ जी, जय भीम सर।
जी जय भीम।
अ, मैं पंजाब से हूँ, सिख रिलीजन से अ, लुधियाना सिटी है मेरी। मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर जो सिख सॉरी स्कूल एजुकेशन है उसमें ना एट्थ तक के बच्चों को फ्री एजुकेशन देते हैं।
हम्म
तो मैंने कई बार अपने पेरेंट्स के साथ, कई बार अपने रिलेटिव के साथ और कई बार अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर किया है कि इनको ये चीज़ नहीं देनी चाहिए। एट्थ तक के जो बच्चे हैं ना उनको फ्री में दे रहे हैं कि इनको बस पास कर देना है, चाहे ये पढ़ें चाहे ना पढ़ें। तो मेरी उनसे कई बार मतलब कि तो क्या बोलते हैं उसको वाद विवाद हो जाता है उनसे। कई बार मेरे मुंह से भी निकल जाता है कुछ, मतलब कि उपशब्द कुछ निकल जाते हैं। तो मैं उनको सिर्फ यही बोलता हूँ कि इनको सिर्फ मतलब कि आपको ये एजेंडा नहीं पता इनका कि ये सिर्फ बच्चों का जो अगर बेस ही नहीं बनेगा तो बाद में वो सिर्फ मतलब कि मोटे दिमाग वाले रह जाएंगे। उनको फिर बाद में पढ़ाई वढ़ाई उसको कुछ भी नहीं समझ आएगी अगर बच्चों का बेस ही नहीं बनेगा। और इनका जो फंडा है ये भी क्लियर ही है, पर पता नहीं क्यों पंजाब के लोगों को ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये सारे बच्चों को एट तक बस पास करवाना है, जैसे मर्जी हो जाए, चलो बच्चा एट तक पढ़ लेगा बहुत है, दसवीं तक पढ़ लेगा बहुत है, ये चीज़।
जी जी बिल्कुल आपने सही कहा है। और कोई भी चीज़ जो है फ्री के नाम पर और अंधविश्वास परोसी जाए या तरह तरह की इस तरह की चीज़ें परोसी जाए।
हाँ, और एक बात और भी है, और जहाँ पर जैसे एससी कैटेगरी के जो मतलब कि नीची जो भी बोलते हैं कैटेगरी के, मैं तो जात पात को मानता नहीं हूँ, और उनको ये दे रहे हैं ₹2 की आटा दाल फ्री वाली। तो मैं कभी अपने फ्रेंड सर्कल में ये बहुत बहस होती है कि यार ये क्यों दे रही हैं? ये इनको हमको चाहिए कि नहीं चाहिए हमें, हमें सिर्फ़ पढ़ाई चाहिए, ठीक है? जिससे हमारे सोच का जो दायरा है वो खुल सके और भी, जिससे हमें पता लग सके कि क्या भारत क्या था और हम कहाँ पर स्टैंड कर रहे हैं और हम कितने पानी में हैं। हमें सिर्फ़ एजुकेशन दो स मतलब कि स सही वाली एजुकेशन दो। सारे चाहे 8th तक मतलब कि मेहनत से पास हों, ठीक है? ये चीज़ चाहिए, ₹2 की आटा दाल नहीं चाहिए वो।
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल। क्वालिटी चाहिए ना हमें, क्वांटिटी और ये तरह-तरह की चीज़ें हाँ, एजुकेशन।
क्वालिटी चाहिए, एजुकेशन, मेन चीज़ एजुकेशन है सब हाँ, डॉक्टर भीमराव ने भी यही कहा था कि हाँ जी, हाँ जी।
हाँ, हाँ, तो ये फँसाना चाह रहे हैं ना। ये फँसाना चाह रहे हैं कि सरकारी के नाम पर देके पढ़ाई कुछ नहीं हो, दिन-रात रोटी-चावल में फँसा दो उनको, क्वालिटी खत्म कर दो।
हाँ। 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 हाँ, और आपने अभी देखा ही होगा कोविड के टाइम में बच्चों के हाथ में मोबाइल पकड़ा दिए कि एजुकेशन आपके मोबाइल के थ्रू ही होगी। बच्चे मोबाइल पे कहाँ पर पढ़ पढ़ते हैं? ये ये सब कुछ इनका प्रोपेगेंडा है, सब कुछ इनकी चाल है, ये सब कुछ जो भी इनका पीछे से सब कुछ है कि इनको बस नीचे ही रखो, दबा कर रखो। ये चीज़ है।
नहीं, बच्चा मोबाइल पे भी तभी पढ़ पाएगा ना जब उसके पेरेंट्स भी उतने ज़्यादा अ, वो होंगे, एक्टिव होंगे और प्रॉपर प्रॉपर पेरेंट भी वहाँ पे बैठा रहे कि हाँ, बच्चा पढ़ रहा है कि नहीं मोबाइल पे, देख रहा हो हमेशा, वॉचिंग अ, वो चाहिए फिर।
पेरेंट्स एक्टिव होंगे पर आपको हाँ, हाँ। एक एक्चुअली ना पंजाब में एक्चुअली पं
अब ऐसा कौन करेगा? पेरेंट्स तो सारे काम कर रहे हैं। हुँ, हुँ।
अ, एक्चुअली पंजाब में जो जो गाँव वाली साइड है उसमें ज़्यादा है अभी भी, शहर वाले जो इलाके हैं वो तो चलो एजुकेटेड हैं। जो श अ, गाँव में है वो तो आपको पता ही है पिछले टाइम में वो भी इतना पढ़े-लिखे नहीं होते थे, तो अब क्या बच्चों के ऊपर के कितना ध्यान देंगे वो भी। समझ रहे हो ना बात को?
हाँ, हाँ, ठीक है, ठीक है परमिंदर जी, ओके, ओके, शुक्रिया फीडबैक देने के लिए।
हुँ। चलो thank you thank you sir, thank you.
Hmm, hmm, okay. अच्छा, यहाँ पे गणेश जी कुछ लिख रहे हैं या लिख रहे हैं इस ध्यान दें, साइकिक पावर प्रकट होती है इंसान में, ट्रू और फॉल्स। गणेश जी, आप एक काम करें ना, नाम आपका गणेश जी है, कृष्ण का फोटो लगाए हुए हो, एक बार आ जाते हैं यहाँ पे, आकर थोड़ा समझाते हैं हम लोगों को साइकिक पावर क्या होती है। तो <laughs> यहाँ पे आपने पूछा है कि ध्यान से साइकिक पावर प्रकट होती है, कोई साइकिक पावर प्रकट नहीं होती है, ठीक है ना। उसको जब तक आप यहाँ पे जुड़कर थोड़ा एलोबरेट नहीं करेंगे ना, तब तक ये चीज़ें ना समझ में आएंगी नहीं। अच्छा, ये लोल, लोल और लमाओ, आपका डिवाइस नॉट कनेक्टेड है, तो ठीक है, फिर आज जो है, आज यहीं पे हम लोग क्लोज करते हैं और फिर हम लोग मिलते हैं, संडे को मिलते हैं, फिर आगे हम लोग इस पर बातें करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सभी का जुड़ने के लिए और अपनी बातें रखने के लिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि, अ, सब लोगों को जानकारियाँ जो हैं वो हासिल हो सके। ओके, सभी को गुड नाइट।